नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Rational World में। दोस्तों, जैसा कि मैंने बताया था, आज डिबेट होने वाली है गीता पे और जो गॉड का एग्जिस्टेंस है उस पे होने वाला है। इसमें जो जो गेस्ट आए हुए हैं, गेस्ट या जो डिबेटी आए हुए हैं, जो डिबेट करेंगे, उनका परिचय के से है, उन्होंने के नाम दिया है और वो इस पे डिटेल में बातें करेंगे और ये डिबेट अमूमन डेढ़ से दो घंटे चलने वाली है। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। ये स्ट्रीम तो वैसे चार घंटे तक भी चलेगी, लेकिन ये जो डिबेट होना है ये अगले दो घंटे तक चलता रहेगा। तो आप इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए ताकि जितने भी लोग देखना चाहते हैं इस डिबेट को वो इसे देख सकें। और ये डिबेटी आ भी चुके हैं, तो हम लोग समय न गंवाते हुए सीधे आते हैं मुद्दे पर आ, और मैं इनको ऐड कर रहा हूँ। जी, आ, स्वागत है आपका हमारे यहाँ के जी।
जी जी हरे कृष्णा।
हम्म।
हाँ,
तो यहाँ पे आ, सबसे पहला तो हमारा आपसे ये जानने का क्रम होगा कि आप लोग गीता को प्रेफरेंस देते हैं कि गीता जो है, गीता में ज्ञान है, गीता में ज्ञान विज्ञान है और ये मानव के लिए ज़रूरी है, ऐसा आप लोगों का कहना है।
हम्म, जी जी जी।
जबकि हम लोगों का ये कहना है कि आज जो वैज्ञानिक युग है इसमें गीता की वैसे कोई अनिवार्यता नहीं है और न ही इस कोई ऐसा ज़रूरी भी है।
हम्म,
इवन गीता का जो सोर्स है, जो गीता के बारे में कहा जाता है कि ये कहाँ से आया है, कैसे आया है, उस पर भी हम लोग प्रश्न खड़े करे खड़े करते हैं।
जी
इवन जो कृष्ण है, इसका जो चरित्र है, उस पर भी हम लोगों के काफ़ी ढेर सारे प्रश्न हैं। तो सबसे पहले तो मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि आप हमें जो एक-एक करके हम इन मुद्दों पर चर्चा करेंगे, तो उसमें सबसे पहले मैं जानना चाहूँगा कि जो इनका चरित्र है गीता का, जो कृष्ण का जो चरित्र है, उसकी एग्जिस्टेंस वो कब से है, आ, क्या टाइम ड्यूरेशन है, क्या उसका कोई साइंटिफिक एविडेंस है, क्या कोई प्रमाण है, सबूत है जिसके आधार पर हम कृष्ण को माने कि कोई ऐसा व्यक्ति हुआ था या कोई ऐसा ईश्वर अवतार लिया था या कुछ भी ऐसा हुआ था। अगर हुआ था तो किस कालखंड में हुआ था, इसके रिलेटेड सबूत जो आपके पास एविडेंस होंगे वो हम पहले जानना चाहते हैं, देन हम इस पर आगे चर्चा करना चाहेंगे। क्योंकि अगर ये पॉइंट हमने कवर कर लिया तो तब हमें ये समझ में आएगा कि हाँ ऐसा कोई व्यक्ति था, देन उसने क्या कहा, अब उस पर हम लोग चर्चा करेंगे कि वो उपयोगी है कि नहीं है। जी।
जी जी जी। अभी मैं आपको एक चीज, आपने बहुत अच्छा प्रश्न किया, पर मैं पहले आपको बता कि पहले हम ये प्रूव करते हैं इस डिबेट में कि पहले भगवान का अस्तित्व है, फिर हम जाएंगे कि उस ईश्वर ने कब अवतार अवतार लिया था। क्योंकि आपका जो चैनल है वो एथिज्म के बेस्ड है, आप भगवान में मानते ही नहीं है। तो अगर मैं ये प्रूव कर भी दूं कि हाँ भाई कृष्ण एक हिस्टोरिकल पर्सनालिटी, मतलब एक वो ऐतिहासिक अ, व्यक्ति थे, फिर भी उससे वो तो प्रूव होगा नहीं कि वो भगवान है। तो इससे पहले ये प्रूव करना होगा कि भगवान का अस्तित्व है, फिर हम जाएंगे कि वो भगवान कौन से रूप में, कौन से कालखंड में इधर अवतार लेते हैं। सही ना?
जी, ये आपके लिए मैंने स्वतंत्र छोड़ा है, आप जैसे चाहें इसको प्रूफ़ करें। जी।
जी। नहीं देखो, पहले मैं भगवान, आप देखो आप कहते हो भगवान का अस्तित्व नहीं है, तो मैं आपको पूछना चाहूंगा आप भगवान पे क्यों नहीं मानते हो? पहले मैं आपका पर्सपेक्टिव जान लूं कि आपको भगवान पे बिलीव करने का क्या प्रॉब्लम है, फिर उसको सॉल्व करते रूप में I will give answer.
Okay, okay. देखिए, जैसे हम पानी पीते हैं, तो पानी जो है वो हमारे लिए उपयोगी होता है।
हाँ। <clears throat>
पानी से अगर हम पानी ना पिएँ तो हमारे मरने के चांसेस हैं।
जी।
अच्छा, इसी तरह से हवा है, हवा हमारे लिए ज़रूरी है, अगर हवा हम साँस नहीं लें, उसमें जो ऑक्सीजन जो एलिमेंट है वो अगर हमें नहीं मिले, तो हमारे मरने के चांसेस हैं। उसमें नाइट्रोजन होता है, वो ह हाइट बढ़ने के लिए, पे पेड़-पौधों के ग्रो करने के लिए उपयोगी होता है।
जी जी।
तो इसी तरह से हर किसी न किसी एलिमेंट का, हर किसी न किसी तत्व का हमारे जीवन में उपयोग है और इसलिए हम लोग उसे ग्रहण करते हैं, चाहे वो भोजन ही क्यों ना हो।
हम्म हम्म
ठीक उसी तरह से लोगों से मेल-मिलाप के लिए भी हमें अ अ, चाहिए होता है।
हम्म
बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो किसी से मिलते-जुलते नहीं हैं, बहुत सारे ऐसे भी लोग होते हैं जो मेल-मिलाप रखते हैं। तो एक समानि- सामाजिक एक अ, जो कहते हैं कि संतुष्टि होती है एक लोगों से मिलने-जुलने की, ये भी चीज़ें होती हैं।
हम्म हम्म
लेकिन ऐसा ये प्रेफ़रेंस नहीं होता है, ये ज़रूरी नहीं होता है। लेकिन हवा सबके लिए ज़रूरी है, खाना-पीना सबके लिए ज़रूरी है।
हम्म हम्म,
तो यहाँ पे एक सवाल ये खड़ा होता है कि हमें कोई एक वर्चुअल बताता है कि भई अरब में कृष्ण को कोई नहीं जानता, अरब में अल्लाह को बताया जाता है।
जी जी।
इसी तरह से विदेशों में जो क्रिश्चियन देश हैं, वहाँ पे ईसाई को बताया जाता है।
हाँ हाँ।
भारत में कहीं पे कृष्ण को बताया जाता है, जैसे iskcon कृष्ण को प्रेफ़रेंस देता है, आर्य समाजी जो है वेद को प्रेफ़रेंस देते हैं, परमात्मा को बात करते हैं, कबीरपंथी कबीर की।
जी जी। हम्म।
तो हर तरह के लोग अलग-अलग चीज़ों की बात करते हैं, तो हमें कहीं से भी ये जो जितने भी मॉडल हमें जो बताए गए हैं, कहीं से भी इनका अस्तित्व सही नहीं लगता, एक रूप नहीं लगता, क्योंकि इन सारे लोगों को हवा तो चाहिए, ऑक्सीजन ही चाहिए सबको, लेकिन ईश्वर अलग-अलग अ, ढंग की चाहिए।
जी। हम्म। अच्छा, हम्म हम्म,
तो हमें इसमें कोई एकरूपता नहीं लगती, हमें इसमें कोई इस मॉडल पे बहुत सारी हमें त्रुटियाँ लगती हैं और एविडेंस भी नहीं बटे सन्नाटा लगता है।
अच्छा, हम्म।
तो इसीलिए हम लोग इस तरह के सारे मॉडल को अ, इनकार करते हैं कि ये सारे अ, जो है आपस में ही कॉन्ट्राडिक्ट हैं।
जी।
जी, आप बताएँ।
ठीक है, ठीक है। देखो मैं आपको <clears throat> बताना चाहूंगा, पैसे से मैं अ, मैं एक नेशनल फुटबॉल प्लेयर हूँ। मैं दिल्ली तक मैं टीम से खेल चुका हूँ। उसमें क्या होता है, देखो हम आपको आ, मुझे नहीं लगता आपको मतलब पता, मुझे नहीं पता आपको कुछ मालूम है फुटबॉल के बारे में, पर बहुत सारे खिलाड़ी होते हैं। तो कोई ना कोई एक जो फुटबॉल प्लेयर होता है उसको आइडल मानता है, उसको वर्ल्ड का बेस्ट प्लेयर मानता है। जैसे मैं अपना खुद का बोलूँ तो अभी तो मैं नहीं खेलता हूँ, पर जब मैं खेलता था तब मैं लियोनेल मेसी वो करके प्लेयर है उसको, और सही में अर्जेंटीना का प्लेयर है वो, उसको मैं वर्ल्ड का बेस्ट मानता है। मैं ही नहीं, बहुत लोग मानते हैं। कुछ लोग रोनाल्डो को बेस्ट मानते हैं, ठीक है। कुछ लोगों के लिए डेविड बेकहाम, कुछ कुछ के लिए डिएगो मैराडोना, कुछ के लिए पेले।
तो अभी ये स्टैटिस्टिक्स पर नहीं जाते कि भाई फुटबॉल की जो वो है वो क्या कह रही है। खुद का गेम देख लिया, उनको जो पसंद आता है वो सिलेक्ट करते हैं, पर ये बेस्ट वे नहीं है सिलेक्ट करने के लिए कि कौन प्रमुख है, ठीक है। आज कोई हो सकता है कि जिसको योगी आदित्यनाथ पसंद है, किसी को केजरीवाल पसंद है, पर हमको समझना चाहिए कि वो चीफ मिनिस्टर है, प्राइम मिनिस्टर एक ही है, वो मोदी है, मोदी जी है। तो ऐसा जो गड़बड़ी होता है वो क्यों होता है, मैं आपको उसके दो रीजन बताना चाहूँगा। अगर हम इतिहास में बहुत पहले पहले जाए ना, तो पहले इतना ज्यादा वो विभाग नहीं थे। मुगल और ब्रिटिश ब्रिटिशर्स, इनका जब आगमन हुआ, उन्होंने बहुत सारे मंदिर ध्वस्त, औरंगजेब ने ही साठ हजार से ज्यादा वो ध्वस्त किए। वो कितने, वो तो आपको पता होगा इतिहास में, वो कितना कत्लेआम होता था। उन्होंने गुरुकुल जो है जहाँ पे ये वैदिक सिस्टम की शिक्षा दी जाती थी, वो ध्वस्त कर दिए। तो एजुकेशन सिस्टम बदल गया और ब्रिटिश एजुकेशन सिस्टम आ गया। तो इसके वजह से लोगों का जो श्रद्धा है वो विभाजित हो गया, ठीक है। आज भी हम हम भी कुछ लोगों को bhagavadgita बांटने जाते हैं, वो बात कर रहे हैं कि भाई हम पैदाइशी ब्राह्मण हैं, पैदाइशी। वो भले फिर मांस मच्छी खाते हो, कुछ भी खराब हरकत करते हो, लड़की को छेड़ती करते हो, वो बोलते हैं हम ब्राह्मण हैं। एक हाथ में सिगरेट है और दूसरे मुख से वो bhagavadgita के श्लोक बोल रहे हैं। ये गीता के श्लोक क्या काम? वो हमसे गीता नहीं लेंगे, वो हमको बोलेंगे कि हमको आपसे ज्यादा ज्ञान है। पर गीता का ज्ञान पैदाइशी ब्राह्मण होने से सिद्ध नहीं होता और ना ही श्लोक याद रखने से सिद्ध होता है, उसको जीवन में उतारना अनिवार्य है, ठीक है। तो ये जो श्रद्धा का विभाजन हो गया है, कोई कहता है कि भाई ये भगवान है, वो भगवान है, पर शास्त्र एक मत है, वो मैं आपको बताना चाहूँगा। अगर आप आपको लगता है कि शास्त्र एक मत नहीं है, अलग अलग भगवान की उपासना करने का कहते हैं, तो आप मुझे वो सामने रख सकते हैं कि देखो भाई ये वेद इसको कह रहा है, ये पुराण इसको कह रहा है, उसको हम रिकॉन्साइल कर देंगे। पर भगवान तो एक ही है, शास्त्र में बोला गया है। और देखो हमारे जो वेद है वो सबसे पुराने है, आप विकिपीडिया में भी जाए उधर भी मिल जाएगा, ठीक है। उसमें सिर्फ ओम तत् विष्णु परमम पदम ऋग्वेद का श्लोक, वेद हो पुराण हो या इतिहास हो, वो विष्णु को या हरि को, उसको ही परम भगवान घोषित करते हैं, ठीक है। बाकी के जो है वो उनके अंदर आते हैं, वो चीफ मिनिस्टर की तरह है। जैसे आज वो योगी आदित्यनाथ बहुत फेमस है, तो वो है फेमस, पर वो मोदी के अंदर आते हैं, वो हमको जानना चाहिए। तो इसके वजह से ये श्रद्धा विभाजित हो जाती है। पर हम जब शास्त्र का अध्ययन अच्छे से करते हैं, प्रामाणिक गुरु के अंदर करते हैं, ढोंगी गुरु नहीं, तब हमको पता चलता है कि शास्त्र सही में एक मत है। और स्कूल में भी ऐसा होता है, वो जो एच के जी के एल के जी के बच्चे होते हैं, वो कोई कहता है मेरा क्लास टीचर ही मेन है, उसको लगता है मेरी क्लास टीचर प्रिंसिपल है, वो छोटे बच्चे हैं। पर जब वो धीरे धीरे उनका मैच्योरिटी बढ़ेगा, वो एट्थ नाइन्थ में आएगा, तो उनको पता चलेगा ये सब है एडमिनिस्ट्रेटिव हेड, ये तो जो स्कूल का ट्रस्टी है वो मेन है।
तो इस तरीके से यही तो आज प्रॉब्लम हो गया है कि अपने अंदर ही बहुत सारा बंटवारा हो गया है। इसको हमको रिकॉन्साइल करना है और इसीलिए शास्त्र का अध्ययन जरूरी है और इसीलिए हम bhagavadgita का प्रचार करते हैं, क्योंकि जो bhagavadgita है वो समस्त शास्त्रों का सार है। अगर गीता का अध्ययन कर ले तो दूसरे शास्त्र की इतनी जरूरत नहीं पड़ती है कलयुग में, आज के युग में, क्योंकि आजकल लोग की इतनी उम्र ही नहीं है वेद पढ़ सकते हैं। वेद कितने हैं, ये चार वेद है, उपवेद है, कितनी शाखा है वेद की। और वेद में सिर्फ आध्यात्मिक ज्ञान नहीं है, भौतिक ज्ञान भी है, ठीक है। तो शिल्प शास्त्र ले लो, उसमें आर्किटेक्चरल साइंस है, वो कैसे सब बिल्डिंग वगैरह बना था। विमान शास्त्र ले लो, विमान में मैं आपको बताऊं, मैं आपको प्रूफ के साथ बताऊंगा, एक प्लेन होता है उसको कैसे बनाना चाहिए, पायलट होता है उसका ड्रेस क्या होना चाहिए, पायलट का डाइट क्या होना चाहिए, उसका माइंडसेट और उसकी प्रैक्टिस फिटनेस क्या होनी चाहिए, इतना तक बताया गया है। अगर आप धनुर्वेद ले लो, धनुर्वेद तो वो मिलिट्री साइंस है, वो कितनी सेना होती है, उसको कैसे, उसका क्या चक्रव्यूह, मतलब उसको टैक्टिक्स कहते हैं, वॉर टैक्टिक्स, कहाँ कहाँ सेना रखनी चाहिए, वो तलवार ये वगैरह तीर वगैरह कैसे बनाना चाहिए, और उसमें वो ऐसा भी है, वो जहरीले तीर भी कैसे बनाना चाहिए। आप नीम के पेड़ के अंदर एक लिक्विड मिलता है, वो लो, गौमूत्र लो, गौ छान लो और एक और दो चीज लो, मैंने पढ़ा था, अगर मिलेगा तो दिखाऊंगा। उन सबको मिक्स करो, उसका एक अर्क बनाओ, उस अर्क को आप तो तीर पे लगा लो तो वो तीर बन जाएगा जहरीला तीर। तो भले सामने वाले को उंगली में छू जाएगा, वो जहर जहर से ही मर जाएगा। तो ऐसे वेद की आयुर्वेद ले लो, आयुर्वेद तो मतलब पूरी दुनिया को पता है, सभी आयुर्वेद यूज करते हैं, वो मेडिकल साइंस है, ठीक है। सुश्रुत संहिता ले लो, और दुनिया वो आप देख लो, कैलिफोर्निया की यूनिवर्सिटी है, उसमें सुश्रुत जो है, सुश्रुत ऋषि, उनकी उन्होंने प्रतिमा बनाई है, मूर्ति बनाई है कि फादर ऑफ सर्जरी, नीचे नीचे लिखा है, इधर सर्जरी होते हैं उनके पिता। अभी वो लोग कैलिफोर्निया वाले तो पागल नहीं, वो तो विदेशी है, उनको तो वैसे भी हमारा ये भारतीय कल्चर ऐसे ही नहीं उनको अच्छा लगता, तो उन्होंने भी वो रखा है। वो राइनोप्लास्टी ले लो, लेंस रिमूवल ले लो, पोस्टमार्टम ले लो, वो सब चीजें कैसे करती है वो पहले सुश्रुत संहिता ने बताया। और उसमें सुश्रुत पहले वो लिखते हैं पहले ही अध्याय में कि ये जो ज्ञान है वो मुझे धन्वंतरी ने दिया है। अभी देखो उनका संस्कृत में से इंग्लिश में हम ट्रांसलेट करते हैं तो सही में सर्जरी हो जाती है। आज बहुत सारे आयुर्वेदिक डॉक्टर हैं, तो वो आयुर्वेद के डॉक्टर कैसे बनते हैं? अथर्ववेद, अथर्ववेद है ना जो चार वेद में से, उसका एक भाग है आयुर्वेद, और आयुर्वेद के श्लोक संस्कृत में है, उसको इंग्लिश में ट्रांसलेट करेंगे, उसमें लिखा है ये रोग है तो ये दवा दे दो, ये अर्क बना लो जड़ी बूटी से, और वो जैसे ही इंसान लेता है वो सही हो जाता है। उसका मतलब वो जो संस्कृत के श्लोक लिखे हैं वो एकदम प्रामाणिक है। और वही सुश्रुत क्या बोलते हैं, ये मुझे धन्वंतरी ने दिया है। अगर आपने पुराण वगैरह पढ़े होगे तो पता चलेगा धन्वंतरी कौन है, विष्णु के एक अवतार है, और उन्होंने मेडिकल साइंस का ये जो ज्ञान है उसका पूरी पृथ्वी पर प्रचार किया। तो अगर वेद का मतलब पता है क्या होता है? वेद का मतलब होता है नॉलेज। तो ऐसा नहीं है कि वेद में सिर्फ आध्यात्मिक नॉलेज है, उसमें सारा भौतिक नॉलेज मैं आपको बताऊंगा। Speed of light three lakh kilometre per second in an vacuum, ये स्पीड का लाइट नॉर्मली अभी के मॉडर्न युग में एक्सेप्ट होता है, वो ऋग्वेद में दिया है। पर लोग उसको माइथोलॉजी क्यों समझते हैं, उसका एक रीजन है।
जी, जी, आपने जी, आपने काफ़ी अ, बोला इस पे और जो मेरा मूल प्रश्न था कि गॉड के एक्जिस्टेंस या कृष्णा का एक्जिस्टेंस उस उस मैं थोड़ी देर आपको म्यूट करूँगा ताकि मैं अपनी बात रख सकूँ।
हम्म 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 क्या है?
तो उस पे आपने अभी जवाब एक भी नहीं दिया है कि इसमें गॉड का एक्जिस्टेंस कैसे हो? अ, जैसे मेरा सबसे अ, जो प्रश्न था कृष्ण के एक्जिस्टेंस पे, तो वो अभी तक मुझे सवाल का जवाब नहीं मिला या आपने कहा कि गॉड का एक्जिस्टेंस का जवाब दूँगा, वो भी मुझे उसका उत्तर अभी तक नहीं मिला।
जी जी हाँ वो देता हूँ ना, चलो चलो देता हूँ मैं आप आपको अ, ज- हाँ,
हाँ, रुक रुके रुके, थोड़ा-सा थोड़ा-सा रुकें। लेकिन उसके जगह पे आपने कुछ और भी अ, चीज़ें, बातें खड़ी कर दी, जैसे आपने तो ए थोड़ा थोड़ा रुकें थोड़ा रुकें, क्योंकि मैंने आपको बोलने दिया है, तो ये हम लोगों का नियम रहेगा कि जब भी हम दोनों में से कोई भी बोलेगा तो दूसरा शांत होकर सुनेगा, ठीक है ना?
नहीं वो भी जरूरी है कि शास्त्र की अथॉरिटी, क्योंकि मैं जो कृष्ण जी जी
हाँ, तो अब ये जो आपने ए, यहाँ पे जो बातें कहीं उसका मैं आपका जवाब लूँगा, फिर से वो जवाब लूँगा गॉड के एक्जिस्टेंस पे, लेकिन आपने कुछ और भी बातें कह दी, जैसे आपने कहा वेद सबसे पुराना है, फिर आपने विमान शास्त्र की भी चर्चा की, देन सुश्रुत संहिता की भी चर्चा की और भी आपने बातें कही, आयुर्वेद की भी बातें कही, तो इस पर मैं थोड़ी-थोड़ी चर्चा करना चाहूँगा। सबसे पहले तो आपने कहा कि वेद सबसे पुराने हैं, लेकिन वेद जो है कितने पुराने हैं इसका आप अगर सबूत हमें बता सकें तो उस पे हमारी चर्चा और अ, बेहतर हो सकेगी। क्या आप हमें बता पाएँगे कि वेद कितने पुराने हैं?
जी। देखो, वेद जो है ना, वेद एक ओरली ट्रांसमिटेड नॉलेज है। मतलब अगर हम वेद की ही माने तो वो खुद क्या है, जब सृष्टि भगवान ने सृष्टि रची, ठीक है, तो सृष्टि रचने के बाद जब सतयुग का, तो पहले ही उन्होंने वेद का ज्ञान निकला। वेद का अ, भागवतम का पहला श्लोक है तेने ब्रह्म हृदय आदि कवि। जो वेद का ज्ञान था वो पहले विष्णु ने ब्रह्मा के हृदय में प्रकाशित किया और फिर ब्रह्मा ने वो पूरी पृथ्वी पर वेद के ज्ञान का प्रचार किया। तो सृष्टि के प्रारंभ से ही वेद का ज्ञान है, ठीक है। अभी लिखित फॉर्म में, मैं लिखित की बात कर रहा हूँ, सुनो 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 एक सेकंड सुनो।
अच्छा, अच्छा, जी, जी, जी। हाँ, हाँ, बोलें, बोलें।
लिखित फॉर्म में पांच हजार साल पहले लिखा गया, वो व्यासदेव ने लिखा, नोट में लिखा। उसका रीजन यही था कि कलयुग के लोगों का इतना बुद्धि अच्छा नहीं है कि वो सब याद रख सके, और अगर बुद्धि अच्छा है कि याद रखेंगे तो कलयुग में बहुत सारे ढोंगी जीव पैदा होंगे, वो कुछ अलग अलग श्लोक वो अपने आप बोल देंगे।
हुँ। हुँ। हुँ।
इसीलिए पांच हजार साल पहले लिखा गया, पर ये जो ज्ञान है वो तो सनातन है।
ठीक है, ओके, ओके, ओके। ठीक है, ओके, हमें आपका मिल गया, आप 5000 साल पुराना बता चुके हैं।
हम्म
अब यहाँ पे मेरा एक दूसरा सवाल यहाँ पे ये खड़ा होता है कि जो 5000 इयर्स का आपने जो समय डेटा बताया है, क्या आप हमें बता सकते हैं कि कोई भी अ, वेद जैसे आपने लिखित रूप में कहा कि 5000 साल पहले लिखा गया और मौखिक रूप से ये सृष्टि के शुरू से ही आया हुआ है। तो मौखिक रूप का भी हम छोड़ देते हैं क्योंकि मौखिक रूप पे जो चर्चाएँ होंगी वो काफ़ी दूर तक चली जाएँगी। हम अभी सिर्फ़ लिखित पे चर्चा करते हैं कि 5000 इयर्स पहले जब वेद व्यास ने लिखा, तो उस समय उन्होंने कौन-सी लिपि इस्तेमाल की लिखने के लिए?
जी।
जी।
हेलो।
हाँ, हाँ, बताएँ कौन-सी लिपि इस्तेमाल की उन्होंने?
हाँ, मतलब आप, आपका क्वेश्चन मैं नहीं समझा।
जी, देखिए जब हम जैसे आजकल हम जब इंग्लिश लिखते हैं, तो इंग्लिश लिखने के लिए एबीसीडी रोमन लिपि की इस्तेमाल हम करते हैं। और जब हम अ, बात करते हैं कि किसी अ, धार्मिक ग्रंथ को जब हम लिखते हैं, जैसे आप देखें आप अगर आप गीता पढ़ रहे होंगे तो मेबी आप जो है इंग्लिश लैंग्वेज यूज़ करेंगे और उसकी रोमन अ, लिपि इस्तेमाल करेंगे।
हम्म। हम्म। ट्रांसलिटरेशन, हाँ हाँ हाँ।
हाँ, रोमन। इसी तरह से हिंदी में हम लोग देवनागरी लिपि इस्तेमाल करते हैं।
हम्म हम्म।
तो मैं जानना चाहूँगा कि जो व्यास ने जब लिखा था 5000 साल पहले, तो उन्होंने कौन-सी लिपि इस्तेमाल की थी लिखने के लिए?
देवनागरी, हाँ हाँ। हम्म। जी देखो, देखो ब्रह्मिणी अ, जो अ, ब्रह्मिणी मैनुस्क्रिप्ट होती है, इंडस मैनुस्क्रिप्ट देवनागरी होती है। तो सबसे पुराना था वो तो है। अगर देखो हम बहुत सारी मैनुस्क्रिप्ट्स मिलते हैं, हम देखे भी है वो पुणे। एक सेकंड ना, मुझे कॉल आ रहा है, मैं काट देता हूँ एक मिनट। हाँ यार। हाँ, आवाज आ रही है मेरी?
हाँ, हाँ, आ रही है, बोलें, बोलें।
हाँ, तो सबसे पुरानी अभी हमको, क्योंकि देखो वो शास्त्र में वर्णन नहीं है कि कौन सी मैनुस्क्रिप्ट, देखो जो सबसे पुरानी जो हमको मैनुस्क्रिप्ट मिलती है वो होती है palm leaf manuscripts, palm tree palm leaf manuscripts. अभी भी बहुत हजारों साल पहले की, लाइक अभी देखो वन फाइव जीरो पंद्रह सौ बीसी का जो ऋग्वेद का मैनुस्क्रिप्ट था वो यूनेस्को, यूनेस्को ऑर्गेनाइजेशन है अमेरिका ने, उन्होंने कंजर्व किया था और उसको दिया था कि भाई पृथ्वी का सबसे पुराना डॉक्यूमेंट जो मनुष्य को पता है वो ऋग्वेद है।
हुँ।
यूनेस्को वाले बोल रहे हैं, मैं नहीं बोल रहा, यूनेस्को वाले बोल रहे हैं।
अच्छा, वो कितना पुराना कित कितना पुराना उन्होंने मैन्युस्क्रिप्ट दिखाया था उसमें?
अगर आप भाई नहीं, पंद्रह सौ बीसी। अभी देखो मैनुस्क्रिप्ट है वो मैनुस्क्रिप्ट, हाँ।
1500 1 मिनट 1 मिनट, एक 1 मिनट, थोड़ा रुकें थोड़ा रुकें।
हम्म।
1500 बीसी दिखाया था या अ, 16 अ, 1464 एडी दिखाया था मैन्युस्क्रिप्ट?
एडी नहीं है। अगर देखो मैं ना आपको पता है ये अ, बोरी अ, अ, भद्रंकर ओरिएंटल रिसर्च इंस्टीट्यूट नाम का एक इंस्टीट्यूट है, आप, आपको शायद मालूम होगा।
हुँ। हुँ, हुँ। हाँ, हाँ, आप आप वेबसाइट ओपन कर सकते हैं?
हाँ, वो उधर वो पुणे में है।
आप वेबसाइट ओपन करके दिखा सकते हैं, कहाँ पे लिखा हुआ है ये?
हम्म। नहीं, मेरे पास एक वीडियो है, मैं आपको वो वी- इसमें होगा सर।
हुँ। वीडियो तो नहीं, वीडियो से हम लोग नहीं, हम लोग ऑफ़िशियल वेबसाइट ही मानते हैं सबूत।
रुको।
अगर आप
नहीं नहीं, वो उसमें उसमें ऑफिशियल वेबसाइट ही है, रुको मैं देखता हूँ, मिलता है तो देखता हूँ एक सेकंड।
हुँ, हाँ, ज़रूर, ज़रूर उसको अ, दिखाएँ हमें।
हम्म, जी जी।
और ये ये मैं आपको ये मैं आपको हाँ, हाँ, कौन-सी लिपि?
और हाँ, तो आपका जो वो जवाब था ना कि कौन सा, तो वो, वो पाम लीफ है, ठीक है, पाम लीफ।
नहीं, पाम लीफ आप बता रहे हैं ना, लीफ पत्ता हो गया ना, आप तो लिखने की बता रहे हैं, आप जो है नहीं, पाम लीफ तो ताड़पत्र हो गया ना, आप ताड़पत्र बोल रहे हैं ना?
हाँ उस पे लिखा था, वो बता रहा हूँ मैं। हम्म।
जो ताड़पत्र होता है वो, लेकिन ताड़पत्र सिर्फ़ जो साउथ इंडिया है उसमें ताड़पत्र इस्तेमाल होते थे, नॉर्थ इंडिया में अ, भोजपत्र इस्तेमाल होते थे।
नहीं पर एक बात बताओ, पाँच हजार साल पहले इस पूरी पूरा भारतवर्ष था, समझो आप।
तो रुके, थोड़ा-सा रुके। पहले मेरी बात सुने आप। पाँच हज़ार साल पहले भारत नाम का कोई चीज़ भी नहीं था, जम्बूद्वीप पाया गया है प्राचीन काल में, जम्बूद्वीप।
हाँ हाँ ना, क्यों नहीं था? था था इंस्क्रिप्शन एविडेंस है, इंस्क्रिप्शन एंड एविडेंस है।
हाँ। हाँ, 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 बताएँ इंस्क्रिप्शन एविडेंस हमें दिखाएँ कि कहाँ पे आपका सुने देखिए 1 मिनट 1 मिनट रुके रुके आप आप क्रॉस ना करें, बातों को क्रॉस ना करें।
हाँ एक एक सिंपल चीज है, हम कोई भी देखो मैं आपको, हाँ ठीक है।
मैं आपकी बातों को पूरे ध्यान से सुना हूँ। हम एक-एक पॉइंट मैंने नोट भी किया है, हम सब पे चर्चा करेंगे। तो इसीलिए क्रॉस ना करें बातों को, ध्यान से सुनें और उसका उत्तर दें। पहला सवाल मेरा ये है कि बे अ, जो व्यास है उसने 5000 साल पहले कौन-सा लिपि इस्तेमाल किया? आपने उत्तर दिया पाम लीफ, उत्तर पाम लीफ नहीं होगा। पाम लीफ एक मटेरियल है जिस पर लिखा जाता है। मैं लिपि पूछ रहा हूँ कि कौन से लिपि अ, देवनागरी लिपि इस्तेमाल किया, रोमन लिपि इस्तेमाल किया, हिब्रू लिपि इस्तेमाल किया, अरबी लिपि इस्तेमाल किया, कौन-सी लिपि उन्होंने इस्तेमाल किया था लिखने के लिए? अभी भी मेरा ये प्रश्न है। जी। ये बताएँ।
हम्म, हाँ नहीं, हम।
अच्छा, आप कट गए हैं। अगर आप मुझे सुन पा रहे हैं तो आप कट करके चले गए हैं। अ, साथियों मुझे लगता है कि या तो टेक्निकल प्रॉब्लम है या कुछ तो है, ये चले गए हैं और हमें उम्मीद करनी चाहिए कि वो वापस फिर से लौटेंगे। और अ, अगर आप हमारी बात को सुन पा रहे हैं तो आप जल्द से जल्द ज्वाइन करें, इस पर हम लोग चर्चा करेंगे। क्योंकि यहाँ पे इन्होंने बहुत सारे क्लेम किए हैं, हमें एक-एक पॉइंट पर चर्चा करनी है, हमें तो इन्हें विमान शास्त्र पे भी चर्चा करनी है अभी। और इन्होंने वेद को 5000 इयर्स पहले कौन सी लिपि में, इस पे भी हम चर्चा करेंगे। बहुत ही सुश्रुत संहिता पे भी चर्चा होगी, सारे पॉइंट्स पे हम चर्चा करेंगे। पर आप सभी उम्मीद करें कि वो जल्द ही लौटें।
अच्छा, ये तब तक कुछ कमेंट्स लेते हैं, कुछ साथियों के कमेंट्स क्या-क्या आ रहे हैं। पत्थर पानी लिख रहे हैं, भाग गया पसीना छोड़ रहा था। अरे नहीं है, ऐसा ना कहें, अभी वो लौटने वाले हैं, तब तक उनको आ, देखते हैं, हम लोग वेट करेंगे, ज़रूर वेट करेंगे, क्योंकि उन्होंने समय लिया था स्पेशली। एक दिन पहले उन्होंने समय लिया था कि मैं पूरे 2 घंटे चर्चा करूंगा और इन सारे मुद्दों पर चर्चा करूंगा। अच्छा, यहाँ पे सम्राट अ, लिख रहे हैं, उम्मीद छोड़ दे दो सर। अच्छा, नहीं नहीं, उम्मीद नहीं छोड़नी है, उन्होंने ऑलरेडी अपॉइंटमेंट लिया है। इस तरह से कोई भाग नहीं सकता ना, जिनके इतने बड़े दावे हों वो ऐसे नहीं भाग सकते, वो अपनी बात जरूर आएंगे रिपीट करने के लिए, अब मतलब उस पर चर्चा करने के लिए, क्योंकि हम जब कुछ बोलते हैं वो क्लेम होता है, हमें उसके एविडेंस भी देने होते हैं डिबेट में, और सारे प्रमाणिक होना होता है। विमान शास्त्र में इन्होंने कितने बड़ी-बड़ी बातें की, इन्होंने वेद कितना पुराना इन्होंने बताया कि सृष्टि के शुरू से है, तो सृष्टि के शुरू से कब है, सृष्टि कब की बनी है, वेद व्यास ने 5000 साल पहले किस लिपि में लिखा, इस पर भी तो बात होनी है। हाँ, आ गए हैं ये, हम लोग इनसे
गया था गलती से। अरे जी जी, मेरा एग्जिट हो गया था गलती से।
अच्छा, कोई बात नहीं, कोई बात हम्म, कोई बात नहीं।
मैं अब तक ऐसे ही बोल रहा था, मेरा ध्यान मुझे अभी देखा कि मैं निकल गया हूँ।
हाँ, हम्म, चलिए कोई बात नहीं। हाँ, तो आप हमें फिर से इस बात का, हाँ, इस बात का फिर से जवाब दें कि 5000 इयर्स पहले कौन सी लिपि इस्तेमाल की थी वेद व्यास ने?
हाँ, तो अभी मेरी बात सुनिए। हाँ। हम्म।
जी।
जी देखो, जहां तक शास्त्र कंसर्न है, शास्त्र में ये नहीं आता कि व्यासदेव ने कौन सी लाई- व्यासदेव ने ही लिखा है, तो उन्होंने ऐसा कहीं वर्णन नहीं किया कि मैं इस लिपि में लिख रहा हूँ। पर जो गुरु परंपरा होती है उसके द्वारा एज it is transfer होकर अभी तक आ रहा है।
अच्छा।
समझ रहे हो आप?
आप आप मतलब आप आ, ये बताएं हमें कि क्या 5000 इयर्स पहले आपने जो सबसे पहले ये बात कही थी कि वेद व्यास ने लिखा और सृष्टि के शुरू में वेद तब तक अ, श्रुति दर परंपरा से आ रहा था, लेकिन 5000 इयर्स पहले वेद व्यास ने लिखा, तो क्या आप इस स्टेटमेंट से अब यू टर्न आप ले रहे हैं कि उन्होंने नहीं लिखा था तब भी?
तो नोट हम्म। जी। लिखित फॉर्म में। हम्म, लिखा था ना, कहाँ नहीं लिखा था, लिखा था, जरूर लिखा था।
अच्छा, लिखा था, ओके ओके ओके, लिखा था। कौन सी लिपि इस्तेमाल की थी उन्होंने?
मैं वही कह रहा हूँ, उन्होंने लिखा था, पर हमको शास्त्र में ये कोई वो कंजक्शन नहीं मिलता कि उन्होंने कौन सी लिपि में लिखा था।
जी।
पर अभी हमारे पास जो है वो उन्होंने लिखा था, वो गुरु परंपरा थ्रू आ रहा है। देखो, कोई भी शास्त्र होता है हमारे वैदिक परंपरा में, उसको कंजर्व करने की, जैसे बोला ना शास्त्र के प्रारंभ, सुनो सुनो, शास्त्र के प्रारंभ में ज्ञान दिया और पांच हजार साल पहले तक आया, तब उन्होंने लिखित फॉर्म में लिखा, तो वो उधर तक कैसे आया?
ओके ओके। जी जी जी। हम्म।
उधर तक ओरल ट्रांसमिशन से आया।
रुके रुके, ओके ओके, रुके रुके, थोड़ा सा मैं आपको जो है एक चीज शेयर करता हूँ, वो थोड़ा सा समझना आपको जरूरी है।
हम्म।
आपने 5000, आपने इंडस वैली सिविलाइजेशन का नाम सुना है?
हम्म। हाँ हाँ, सुना है।
ओके, तो इंडस वैली सिविलाइजेशन में आपने देखा होगा कि उसे भी कहा जाता है कि वो 5000 साल से लेकर और 3500 साल के बीच का है।
हम्म हम्म हम्म।
तो उस दौरान वहाँ भी लिखावटें होती थीं। वहाँ भी उस दौरान जो है लिखावटें होती थीं।
हम्म।
ये बात तो आप समझते होंगे?
हम्म।
अच्छा, तो मैं आपको एक जो है ना यहाँ पे कुछ शेयर कर रहा हूँ, इस चित्र को थोड़ा-सा देखें। ये आप चित्र देख पा रहे हैं?
जी करेंगे। नहीं, अभी कुछ दिख नहीं रहा है। हाँ, अभी दिख रहा है।
अच्छा, इस स्क्रीन पे, हाँ। ये जो है ना, ये स्क्रीन पे आपको दिख रहा होगा, इन चित्रों में कुछ-कुछ लिखा हुआ है। ये सील हैं जो उस समय की मिली है इंडस वैली civilization से।
हम्म हम्म, ठीक है, हाँ हाँ जी।
हमारी एंस- एंशिएंट जो सभ्यता है। तो उस समय जो जो लिखावट होती थी उस समय वो इस तरह से आप देख रहे हैं कैसे-कैसे लिखा गया है।
हाँ हाँ हाँ।
इस लिखावट को हाँ, इस लिखावट को अभी तक हम लोग पढ़ नहीं सके हैं।
हम्म हम्म हम्म, नहीं पढ़ सके, हाँ।
नहीं पढ़ सके हैं। तो अब ये देखें आप हमें कि 5000 जिस समय में आप वेद व्यास का बता रहे हैं कि उस समय से श्रुति दर परंपरा आ गई, उस समय अगर कोई लिखावट होती जिसको अभी भी हम सक्षम नहीं हैं और उसी समय का आप बता रहे हैं कि कोई चीज़ें लेकर कोई आया हुआ है।
हम्म।
ये क्या पॉसिबल है ये?
हाँ हाँ हाँ, वो अभी मैं आपको एक चीज सिंपल बताता हूँ, ठीक है। आप आपका बहुत ऑथेंटिक सवाल है, पसंद आया हमको भी, इसको उत्तर देने में मजा आएगा।
हुँ। हुँ।
अभी मैं आपको एक सिंपल बताता हूँ।
हुँ, बताएँ।
ये आप आप अ, कोई भी एक चीज होती है ना, वो कैरी फॉरवर्ड कब होती है पता है?
हुँ।
जब उसके जो प्यूपिल्स होते हैं, उसके फॉलोअर्स होते हैं, वो बहुत ज्यादा होते हैं।
हुँ।
समझ रहे हो? लाइक अभी वो रिसेंट में,
मतलब इंडस वैली में आपका कोई नहीं था।
नहीं नहीं, ऐसा नहीं कह रहा हूँ, सुनो, आपको बता रहा हूँ।
हुँ।
जैसे वो कश्मीर फाइल्स मूवी है, उसका, नहीं नहीं, मैं आपको आपको साधन बता रहा हूँ, आप सुनो, ये रिलेट होगा।
हुँ। नहीं, उसको छोड़ दीजिए। देखिए अब अभी अब मैं देखिए पहली बार मेरी बात सुनें, मेरी मेरी नहीं मैं सुनूँगा।
नहीं सुनो सुनो, आप पहले सुनो, अभी मैं बोल रहा हूँ तो आप सुनो, आप प्रयत्न करो सुनने का।
नहीं सुनूँगा, मैं सुनूँगा आपकी बात।
हाँ
मैं थोड़ा-सा आपको कुछ नियम बता दूँ। पहली बार मैंने आपको पूरा फ्री दे दिया था कि आपको जो मन में आया आपने जो कहा हमने सुना।
हाँ। जी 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 बिल्कुल।
अब हम जो आगे चर्चा करेंगे ना टू द पॉइंट चर्चा करेंगे। हम लोग कोई भी अ, हाँ, अननेसेसरी हाँ, कोई अननेसेसरी या जो हमारे से रिलेवेंट नहीं होगा उसको हम इसमें शामिल नहीं करेंगे।
टू द पॉइंट, हाँ तो ये टू द पॉइंट ही है। हाँ हाँ।
हम सीधे टू द पॉइंट बात करेंगे।
जी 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 बिल्कुल बिल्कुल।
आप हमें हाँ, आप हमें ये बताएँ क्या इंडस वैली civilization में आपके लोग थे?
ये ये टू द पॉइंट ही है। हाँ। मैं आप नहीं देखो सुनो, मैं आपको आपको क्या पता पॉपुलेशन कितनी थी इंडस वैली civilization की, उधर एग्जीबिशन हुआ है, तो उसका जो एरिया है, उस, आप बताइए उसका मिनिमम पॉपुलेशन कितना होगा इंडस वैली civilization
हुँ। आप हाँ, बताएँ। हुँ। आप हमें बताएँ ना, वो तो पूरा पूरा उसका एरिया ही आ जाता है, कवर हो जाता है।
पॉपुलेशन।
यूपी से लेकर राजस्थान, गुजरात से लेकर और पाकिस्तान का एरिया तक कवर हो जाता है। इधर अ, सिनौली वगैरह जो है, बागपत, सिनौली और दिल्ली, ये मेरठ, ये पूरा कवर होता है, पंजाब कवर हो जाता है।
हाँ, उससे भी आएंगे बागपत से।
तो पूरा भारत का एक नॉर्थ का जो पोर्शन है, नॉर्थ अ, वेस्ट का जो पोर्शन है, वो पूरा कवर हो रहा है, पाकिस्तान पूरा कवर हो रहा है।
हम्म। जी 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 जी।
हुँ। आप हमें बताएँ कि इसमें आप आप इस पूरे एरिया में आपके लोग थे क्या?
अभी मैं आपको, हाँ थे ना, क्यों नहीं थे, फाइन है।
इंडस अच्छा, तो उनको ये लैंग्वेज लिखने-पढ़ने तो आती होगी ना अगर वे- वेद व्यास ने उस समय लिखा होगा, तो इसी तरह का कुछ लि- अ, इसी तरह का कुछ इंस्क्रिप्शन इस्तेमाल किया होगा, इसी तरह का कुछ लिपि इस्तेमाल किया होगा।
हाँ, संस्कृत आता होगा। हम्म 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 हम्म।
तो वहाँ की लैंग्वेज भी फिर संस्कृत होनी चाहिए, अगर उसने लिखा होगा तो।
तो जरूरी नहीं जरूरी नहीं है ना।
अच्छा, कौन-सी लैंग्वेज में लिखा था?
जरूर एक मैं सिंपल बात है।
वेद को उसने कौन-सी लैंग्वेज हुँ, बताएँ।
हाँ नहीं, वेद देखो संस्कृत में है, देखो वेद संस्कृत में है।
हुँ।
अभी आज हमारा पूरा वो ये जो अभी अभी का भारत है, हम इधर गुजरात में गुजराती यूज होता है, मुंबई साइड जाओ तो हिंदी यूज होता है, और एक ऐसा गांव भी है, आपने शायद सुना होगा, वो एक गांव में सिर्फ संस्कृत यूज होता है। आपने आई थिंक सुना होगा।
नहीं, वो फेक न्यूज़ है वो फेक न्यूज़ है। वो फेक न्यूज़ वो वो नहीं, वो फेक न्यूज़ साबित हो चुका है, आपने शायद अपडेट नहीं किया है, वो जब पता लगाया गया मैं बताता हूँ, रुकें, रुकें, ठीक है, रुक जाएँ।
नहीं है, यूज करते हैं। अच्छा चलो वो भी मान ले, फिर भी आप ये तो मानते हो ना, बंगाली, ओरिया, गुजराती, हिंदी, इंग्लिश, इतनी लैंग्वेज तो है ना, ये तो आप मानते हो ना?
हाँ। हाँ, रुक जाएँ, थोड़ा-सा रुक जाएँ थोड़ा-सा रुक जाएँ। वो जो आपने कहा ना कि 1-2 अ, ऐसे गाँव हैं जहाँ पे आज भी संस्कृत बोली जाती है, वो फेक न्यूज़ है। दरअसल वहाँ पे कई सारे रिपोर्टर गए थे जाँच करने के लिए, पता चला कि वहाँ पे कुछ लोग जो हैं संस्कृत गाँव वालों को सिखाना चाहते थे और 1-1 घंटे का ट्यूशन देना चाहते थे। 1 साल बीत गया, क्या प्रोग्रेस आया, तो वहाँ पे जब जाँच टीम पहुँची तो पता चला कि उस ट्यूशन में कोई बंदा तक नहीं गया था। 1-2 बंदे ज़बरदस्ती पकड़ के लाए गए थे, कोई नहीं सीखा, लेकिन मीडिया ने ऐसा हौवा बना दिया कि यहाँ पे फ्री में संस्कृत पढ़ाया जा रहा है, यानी पूरे गाँव में ही लोग संस्कृत में बोलते हैं, तो ये फेक न्यूज़ निकल गई थी। चलें, दूसरी बात आपने अभी एक बात और कही कि अ, लैंग्वेज जो है भारत में कहीं पे उड़िया पाई जाती है, मराठी पाई जाती है, हिंदी पाई जाती है, ये पाई जाती है।
जी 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 जी।
तो ये देखिए हमारे पास ऐसे कुछ सबूत हैं पुराने समय में जब भारत जम्बूद्वीप हुआ करता था, जब सम्राट अशोक का शासन था, तब हमारे पास कुछ ऐसे इंस्क्रिप्शन मिले हैं पूरे भारत में, जिससे ये साबित होता है कि उस समय पाली प्राकृत जो है साउथ से लेकर इवन पाकिस्तान अ, का जो मनसेहरा क्षेत्र है इधर तक भी और इवन जो पूरा ये गुजरात और राजस्थान एरिया है, पूरे भारत में लगभग पाली प्राकृत जो है पाई जाती थी।
हाँ। जी। अशोक हम्म। हम्म। हम्म।
थोड़ी बहुत अ, वि विभिन्नता थी, लेकिन फिर भी एक ही लैंग्वेज जो है वो लगभग लोग समझते पढ़ते थे, ये हमारे पास सबूत है।
हम्म। हम्म।
आज की डेट में सुनें सुनें ओके, ओके, कोई बात नहीं।
लगभग नहीं, वो परफेक्ट थी लगभग नहीं। हाँ।
तो मैं यहाँ पे ये हमारा मूल प्रश्न नहीं है, मेरा मूल प्रश्न अभी भी यही था कि 5000 इयर्स पहले वेद व्यास ने किस लिपि में वेद को लिखा?
हाँ।
जी।
मैं आपको बोल तो चुका हूँ एक बार, आप सुने तो, सबने सुना जो लाइव में है सबने सुना कि शास्त्र में ऐसा व्यासदेव ने कहीं नहीं लिखा है कि मैंने ये इस लिपि में लिखा था, पर इतना श्योर है कि अभी जो हमारे पास ज्ञान है वो एज इट इज है।
हुँ। अच्छा। अच्छा, ऐज़ इट इज़ है, ठीक है।
कंजर्व्ड, कंजर्व्ड, गुरु परंपरा वाला, हाँ, ओ लोकल वाला नहीं।
अच्छा, मतलब आपको मत मतलब आप इस बात से ठीक है, मतलब आप इस बात पे एग्री करते हैं कि आज से 5000 इयर्स पहले भाषा और लैंग्वेज वेद की कुछ और हो सकती है, आज कुछ और है।
हम्म। नहीं नहीं, संस्कृत क्या और हो सकती है, संस्कृत ही है और नहीं है, संस्कृत ही है।
अच्छा, अच्छा, संस्कृत ही है संस्कृत ही है।
संस्कृत को देव भाषा बोला गया है, मतलब जो देवी देवता और भगवान भी जो स- भाषा यूज करते हैं वह संस्कृत है।
अच्छा, तो ठीक है। हुँ। हुँ। ठीक है, ओके। तो आपने कहा कि 5000 साल पहले संस्कृत थी, यही कहा ना आपने?
ठीक है। हाँ।
थी थी।
अच्छा, तो ये जो लिखावट आपको देखने को मिल रही है, ये कौन-सी लिखावट है और यहाँ पे कौन-सी अ, भाषा और लिपि पाई गई है इंडस वैली civilization में?
नहीं, ये कौन सी लिखावट है ये मैं नहीं पढ़ सकता।
अच्छा, आप नहीं पढ़ सकते।
ये इंडस लेवल इंडस का है ये।
अच्छा अ अच्छा, ठीक है।
हाँ, पर ये ये नहीं प्रूव कर सकता कि इसका मतलब संस्कृत नहीं था।
अच्छा, आपके किसी भी हुँ।
ये जैसे कि भारत में भी ओरिया होती है, हिंदी होती है, उसका मतलब ये नहीं कि गुजराती नहीं होता।
अच्छा, अच्छा। हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
समझ रहे हो आप?
ठीक है, ठीक है। अभी अब उस पर भी बात कर लेंगे। आप मुझे ये बताइए कि ओल्डेस्ट संस्कृत का इंस्क्रिप्शन कितना पुराना मिला है?
हम्म। हम्म।
ओल्डेस्ट संस्कृत का इंस्क्रिप्शन, जब भारत में कोई ऐसा इंस्क्रिप्शन, जैसे ये इंस्क्रिप्शन हम पढ़ने में सक्षम नहीं है, लेकिन आपका दावा है कि ये संस्कृत अ, संस्कृत इस समय थी।
हम्म।
अब मेरा ये सवाल है कि जो ओल्डेस्ट इंस्क्रिप्शन है संस्कृत का, वो कितना पुराना है पुराना मिला है भारत में? और भारत में जितने भी ओल्डेस्ट इंस्क्रिप्शन मिले हैं, उन पे अ, कौन-सी भाषा में अ, सबसे लिखे गए हैं, जो सबसे पुराने जो पाए गए हैं?
हम्म।
क्योंकि संस्कृत अगर 5000 साल पहले था, तो ऑफ़ कोर्स सबसे पुराने जो इंस्क्रिप्शन मिलने चाहिए, वो संस्कृत के ही होने चाहिए। तो मैं ये जानना चाहूँगा कि आप एक बार सर्च करें गूगल पे और यहाँ पे शेयर करें कि ओल्डेस्ट इंस्क्रिप्शन किस लैंग्वेज में पाए गए हैं भारत में?
हम्म। हम्म। पर वो मुझे तो नहीं मालूम ओल्डेस्ट कितना साल, देखो मिले हैं संस्कृत के ज्यादा से ज्यादा मैंने एक हजार के दो हजार के देखे। ओल्डेस्ट कौन सा है उस पर मैंने रिसर्च नहीं किया है। पर एक चीज है कि वेद ही अथॉरिटी है, समझ रहे हो आप? जो वेद है, जो गीता है, वो खुद अपने आप में अथॉरिटी है, समझ रहे हो? और उसकी लैंग्वेज जो कंसिस्टेंसी है, पाँच हजार साल का जो कल्चरल और लैंग्वेजुअल कंसिस्टेंसी है, उसको प्रूव करने के लिए एक्सटर्नल प्रूफ की जरूरत नहीं है, क्योंकि वेद खुद ही नॉलेज का एक्सपोनेंट है, समझ रहे हो आप? तो नॉलेज को प्रूव करने के लिए नॉलेज की जरूरत नहीं होती, वो आप समझ रहे हो? ठीक है, आप समझे मैं क्या कहना चाहता हूँ? कल्चरल कंटिन्यूटी होती है ना, कल्चरल कंटिन्यूटी।
मतलब आप हुँ। मतलब आप ये कहना चाहते हैं कि जो सबूत जो हमें मिल रहे हैं, उनको हम लोग इग्नोर कर दें।
नहीं, किसने बोला, कहाँ इग्नोर करना है? करना है ना इग्नोर।
हाँ, तो हमें हाँ, तो हमें ये चीज़ जानना होगा ना कि संस्कृत का संस्कृत भारत में कब पाई गई? उसको जानने के लिए हमें सबूत की ज़रूरत होगी ना।
वो तो मैं बोल रहा हूँ ना, पाँच हजार साल पहले।
हमें जो जो इंस्क्रिप्शन रुकें थोड़ा-सा, ये जो मैंने अभी दिखाया आपको 5000 इयर्स का पहले, यहाँ का आपको पता है ये लैंग्वेज कौन-सी बताई जाती है?
हम्म।
जो एक्सपर्ट्स हैं, दुनिया के जो इतिहासविद हैं, उन्होंने इंडस वैली civilization की लैंग्वेज को कौन-सी लैंग्वेज बताया है?
हम्म। हम्म,
क्या इस पे आपने कभी स्टडी किया है?
नहीं नहीं, हमने इंडस वैली तो नहीं किया है, हाँ।
नहीं किया है नहीं किया है। मैं बता देता हूँ आपको।
हम्म, बताओ।
इसको लोगों ने बताया है कि ये जो दक्षिण भारत की जो द्रविड़ लैंग्वेज है, उसके सबसे ज़्यादा करीब हो सकती हैं।
जी।
इसके बारे में ये कहा गया है।
हो सकती है, हो सकती है ना, है तो नहीं ना।
हाँ, हाँ, लेकिन किसी ने भी किसी ने संस्कृत तो नहीं कहा ना, सवाल तो ये है ना?
हाँ, तो जरूरी नहीं है ना, अगर एक सिविलाइजेशन है वो संस्कृत यूज नहीं करती।
आप कह रहे हैं 1 मिनट रुकें, 1 मिनट रुकें।
हाँ जी, बताए बताए बताए, बोलो बोलो बताओ।
अरे रुकें थोड़ा-सा, सुन लीजिए मेरी बात को, मेरी बात सुनें।
हाँ।
अगर जहाँ पे ये पॉसिबिलिटी आ जाए कि बारिश हो सकती है, तो इसका मतलब ये है कि प्रेडिक्शन है कि बारिश हो सकती है।
हम्म। हम्म।
इसका मतलब ये नहीं है कि आज जो है बिल्कुल सूखा पड़ेगा।
जी। हम्म।
ये इसका प्रेडिक्शन नहीं है। आप यहाँ पे अभी जो मैंने कहा कि जो जितने भी इतिहासविद हैं, इन सबने कहा है कि दक्षिण भारत की जो द्रविड़ अ, शाखा है, उसकी लैंग्वेज यहाँ पे हो सकती है, लोगों की ये आशंका लोगों ने जताई है।
जी जी।
लेकिन किसी ने भी ये आशंका तनिक मात्र भी नहीं जताई है कि यहाँ पे संस्कृत पाई जाती थी।
हाँ।
आपने कहा कि यहाँ पे हाँ, तो बताएँ हमें हमें बताएँ किसी एक एक्सपर्ट की आप हाँ, किसी एक एक्सपर्ट की आप मुझे रिसर्च दिखाएँ जिसने कहा हो कि इंडस वैली सिविलाइज़ेशन में संस्कृत थी, ये हमें इसका सबूत दिखाएँ।
किसने बोला नहीं जता? वो इंडस वैली में नहीं जताई है ना। पूरे हाँ, मैं ही बत, बता रहा हूँ। मैं मैं इंडस वैली को गिन ही नहीं रहा हूँ, मैं पूरे भारत की बात कर रहा हूँ।
हुँ, हुँ।
इंडस वैली को आप अकेले को क्यों गिन रहे हो?
हाँ, तो पूरे भारत में कहाँ स हाँ, ठीक है, सबूत दिखाइए हमें।
पूरे भारत की बात कर रहा हूँ।
अब मैं सबूत आपसे देखना चाहूँगा।
हाँ देखो, मैं आपको एक सिंपल, आपने इसके बारे में तो सुना होगा ना, अ, आपको नाम बता दो, हेलीडोरस पिलर इंस्क्रिप्शन।
जी। अच्छा जी, दिखाइए क्या है हेलोडोरस पिलर?
सुना है आपने उसके बारे में?
हाँ जी, सुना है मैंने।
जी मैं निकाल के देता हूँ एक सेकंड।
कब का है कब का है वो? कौन-सी सदी का है?
जो स्कॉलर्स है वो इसको कम से कम second century to fourth century BCE का बताते हैं, बराबर, बिफोर ईसा पूर्व।
हुँ। 4th सेंच 4th सेंचुरी 4th सेंचुरी का नहीं बताते हैं, 2nd सेंचुरी बीसी का बताते हैं।
हाँ मतलब उसके बीच में बताते हैं, कुछ फोर्थ भी बोलते हैं कुछ इतिहासकार।
4th बी बीच नहीं 4th 4th वो गलत बोलते हैं क्योंकि वो स मौर्यन से पहले का नहीं है, मौर्यंस के बाद का है। तो यहाँ लेकिन हाँ, अरे अंदा अंदाज़ा तो उन्होंने यहाँ पे भी लगाया है कि यहाँ पे आपका संस्कृत नहीं है।
नहीं नहीं यार, इतिहासकार क्यों झूठ बोलेंगे? वो उन्होंने अंदाजा लगाया है कि दो से चार के बीच है।
लेकिन आप तो कह रहे हैं कि है लेकिन आप तो कह रहे हैं कि है तो हाँ, तो आप थो रुकिए।
है ना? किसका? हम तो दे रहे हैं, हम तो प्रूफ दे रहे हैं। देखो मैं आपको इसमें जो इंस्क्रिप्शन है, इसमें जो इंस्क्रिप्शन है, हाँ बोलो।
मिस्टर के मिस्टर के आप मेरी बात सुनें। मैंने आपसे सबूत माँगा है 5000 इयर्स ओल्ड का।
जी।
आप मुझे सबूत बता रहे हैं 200 बीसी से 400 बीसी आपने जो अभी क्लेम किया, जिस पर मैं चर्चा बाद में करूँगा।
हम्म। हाँ।
ठीक है ना?
जी।
गरुड़ा का जो आप हेलोडोरस का बता रहे हैं, उसका आप लोगों से कुछ भी कनेक्शन नहीं है, वो एक विदेशी था हेलोडोरियस, कुछ भी नहीं है।
हाँ हेलो है ना, क्यों नहीं है? उसमें वासुदेव का इंस्क्रिप्शन है ना।
अरे वास वासुदेव कौन है वासुदेव कौन है?
है।
Who is Vasudev?
वो कृष्ण का एक नाम है, कृष्ण का नाम है एक वासुदेव, वासुदेव कृष्ण।
अच्छा, कृष्ण कृष्ण का एक नाम है। अच्छा, कृष्ण का देख एक नाम है।
जी। वासुदेव उनका नाम क्यों है?
अच्छा, अच्छा, अच्छा।
क्योंकि वो वसुदेव के पुत्र थे, इसीलिए उनका नाम वासुदेव है।
अच्छा। अच्छा, अच्छा, अच्छा। अच्छा, कृष्ण कब नाम आया है?
मतलब
कृष्ण नाम कब आया है? अगर उनका नाम वासुदेव था, तो वो कृष्ण नाम कब आया है?
हम्म। कृष्ण भगवान के जो सारे नाम होते हैं ना, वो एक साथ ही आते हैं।
हुँ।
भगवान के अनंत नाम है कृष्ण, और उनके अवतार भी बहुत है, राम विष्णु, इसमें कोई फर्क नहीं है, राम विष्णु कृष्ण।
अच्छा। अच्छा, अच्छा। अच्छा अच्छा, कृष्ण आए कब थे कृष्ण कब आए थे?
हम्म?
कृष्ण कब आए थे?
तकरीबन तकरीबन पांच हजार साल पहले, सौ दो सौ साल का अंतर हो सकता है, पर मेन पांच हजार साल पहले।
5 5000 साल पहले। अच्छा।
मतलब द्वापर युग, द्वापर युग के और कलयुग के जो बीच का है।
5000 साल पहले, अच्छा। कैसे पता चला कैसे पता चला?
हाँ, शास्त्रों में से।
पता कैसे चला कि 5000 साल? अच्छा शास्त्र।
देखो हाँ वो और और है, सिर्फ शास्त्र नहीं, सिर्फ शास्त्र नहीं, रुको रुको बताने तो दो।
अच्छा ठीक है ठीक है, ओके। अच्छा। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
कोई भी हिस्ट्री हो, जैसे हम इसकी बात, एक आपको मैं बात बताता हूँ, अलेक्जेंडर द ग्रेट है ना,
हुँ, हुँ, हुँ।
उसका आप, आप बिलीव करते हो उस पर कि वो था?
नहीं, नहीं, मैं इधर-उधर की बात नहीं करूँगा, मैंने बोल दिया ना मैं टू the topic मैं मैं थोड़ा अरे थोड़ा रुकें थोड़ा रुकें, थोड़ा थोड़ा चैन लें।
नहीं नहीं, मैं पूछ रहा हूँ, आप बताओ, इसके रिलेटेड ही है, इसके रिलेटेड ही है, इसके रिलेटेड ही है, नहीं बताओ आप, इसके ही रिलेटेड है।
मैं ये कह रहा हूँ कि मैं सिर्फ़ टू द पॉइंट बात करूँगा। अभी मैंने जो सवाल खड़ा किया है कि 5000 इयर्स पहले आपको संस्कृत का एविडेंस देना था, जो आपने कहा कि यहाँ पे संस्कृत का था और ये आपको एविडेंस देना था। आपने ये भी कहा कि पूरे भारत में संस्कृत थी। मैं उसका एविडेंस माँग रहा हूँ, आप वहाँ से जंप करके 200 बीसी पे पहुँचे हैं, जो मुझे नहीं चाहिए। मुझे 5000 इयर्स का चाहिए। अभी आप सिकंदर पे जंप कर रहे हैं, वो भी ईसा से 400 साल पहले 400 बीसी के करीब का है, वो भी मुझे नहीं चाहिए। अभी मुझे सिर्फ़ इंडस वैली में कि 5000 साल पहले व्यास ने कैसे संस्कृत अ, क- था, ये आप लोगों को कैसे पता चला कि उस समय संस्कृत थी, सिर्फ़ उसका मुझे सबूत चाहिए। देन मैं आगे उसके बाद से उसके बाद से वेद पे चर्चा करूँगा।
जी जी वही तो। जी जी
हम लोगों का टॉपिक जो है ना, आपने जो पहली बार जितने स्टेटमेंट दिए हैं, उन सब पे मुझे चर्चा करनी है।
जी जी जी। हम्म।
जी, तो आप हुँ।
जी अभी सुनो, देखो कोई, हाँ देखो, कोई भी एक हिस्टोरिकल पर्सनालिटी होती है, या तो कोई भी एक आपको इवेंट दे दिया कि भाई ये इतिहास है या नहीं, इसको जान के बताओ, तो उसका हम कैसे जानेंगे? पहली बात होती है जो सा- जो एविडेंस इवेंट के अंदर ही दिए है या तो शास्त्र के अंदर दिए है, उन एविडेंस है। दूसरी चीज है आर्कियोलॉजी, जियोग्राफी, बॉटनी, ठीक है, ओशियनोग्राफी, इंस्क्रिप्शंस, डायनेस्टीज, कमेंट्रीज।
आप आप सबूत दीजिए ना, आप ये सब तो हम लोग जानते हैं।
हाँ दे रहा हूँ, सुनो तो नहीं आप, अरे वो आप पढ़े लिखे हैं, जो जनता है उनको ये नहीं पता, इसीलिए जनता के लिए बता रहा हूँ।
आप सबूत हाँ, सबूत दिखाएँ। नहीं, नहीं, जनता को जो हमारी स्ट्रीम देखते हैं उन सबको पता है। आप बस एविडेंस दीजिए आप एविडेंस दीजिए बस।
ठीक है, हाँ हाँ चलो, मतलब आप स्वीकार करते हो ना कि इन्हीं फैक्टर से किसी को हम हिस्टोरिकल बता सकते हैं, यही फैक्टर है ना प्रूव करने के लिए कि कोई हिस्टोरिकल है।
मेरे ख़्याल से आपको सबूत देना चाहिए। हम लोग वेट कर रहे हैं आपका।
नहीं आ, मैं आपको क्या बोल रहा हूँ, यही वो फैक्टर है ना जिससे हम एक चीज हिस्टोरिकल है उसको प्रूव करते हैं, समझ रहे हो आप?
नहीं, ये तो हम लोग समझ रहे हैं ना, आप एविडेंस दिखाएँ ना, आप एविडेंस दिखाइए।
हाँ ठीक है ठीक है ठीक है।
हुँ।
पहली बात हम करेंगे एस्ट्रोनॉमिकल रेफरेंसेस की, कि जो खुद महाभारत में आता है।
नहीं देखिए, उससे पहले आपको साबित करना पड़ेगा ना कि ये आपने लिखावट वो लिखावट पहले पाई कहाँ गई? आप जो एस्ट्रोनॉमिकल की बात करेंगे अरे अरे!
बोल तो रहा हूँ, अभी तक पाई जा रही है, आप देख नहीं सकते, अभी तक पाई जा रही है वेद में, शास्त्रों में।
थोड़ा स- अच्छा, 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 तो वो दिखाना पड़ेगा ना कि वो कितना साल पहले आपको मिली है।
तो सर
जैसे एक एक समझे अरे शास्त्र क्या खाक कहेंगे, सुने मेरी बात को, शास्त्र कुछ नहीं कहते हैं।
शास्त्र खुद कहते हैं पाँच हजार साल पहले, वो वही अथॉरिटी है। है ना।
सुने थोड़ा-सा, थोड़ा-सा सुने आप क्वेश्चन समझ नहीं रहे हैं मैं क्या पूछ रहा हूँ। शास्त्र कभी कुछ नहीं कहते हैं, जैसा कि आपने बताया कि 5000 इयर्स पहले व्यास ने लिखा था। भैया व्यास ने अगर लिखा था तो उसने एस्ट्रोनॉमिकल डेटा भी लिखा होगा 5000 इयर्स पहले।
हाँ हाँ लिखा लिखा है ना।
तो वो आपको हाँ, वो आपको अभी बताना पड़ेगा मुझे कि भैया वो चीज़ जो उन्होंने उस समय लिखा था वो कहाँ किसको पाया गया और ऐज़ इट इज़ वो आज तक आई है।
हाँ।
क्योंकि अभी मैं कुछ ऐसे एविडेंस दिखाना शुरू करूँगा कि आपके गीता में ही इतनी सारी गलतियाँ हैं।
हाँ।
यानी कि आप लोग जो है संस्कृत भी जो है ना वो जिन लोगों ने लिखा है गीता को उनको संस्कृत भी ढंग से नहीं आती थी।
बताओ।
तो इतना साल पहले से आज की डेट में अच्छा मैं दिखाऊँ?
जी जी दिखाओ। हाँ।
ये तो पॉइंट चेंज हो जाएगा अभी, अभी आपको संस्कृत का दिखाना था।
गीता गीता जो है ना, एक पूरा स्पॉटलेस ग्रंथ है, गीता में एक भी भूल नहीं है।
ए- नहीं एक रुके, थो- थोड़ा रुके, अरे रुके, रुके थोड़ा, रुके पहले वो क्लियर कर दीजिए ना आप कि 5000 इयर्स पहले आपका संस्कृत था।
समझ रहे हो? हाँ हाँ
देन मैं अभी दिखाता हूँ ना एरर भी दिखाऊँगा मैं गीता में।
हाँ। जी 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 जी।
हुँ।
हाँ तो एस्ट्रोनॉमिकल रेफरेंसेस, अभी आपको श्लोक बताओ कौन से कौन से श्लोक में है।
नहीं एस्ट्रोनॉमिकल 1 मिनट रुके, रुके, थोड़ा-सा रुके, एस्ट्रोनॉमिकल ए, रेफरेंसेस क्या होते हैं?
हम्म हम्म।
क्या रेफरेंस होते हैं एस्ट्रोनॉमिकल रेफरेंस?
एस्ट्रोनॉमिकल रेफरेंस वो होते हैं कि जो सेलेस्टियल प्लेन्स है, कॉन्स्टेलेशंस है, जो प्लैनेट्स की गतिविधि है, उनकी पोजीशन है, और जो स्टार्स है उनकी जो, इन सबका जो कंजक्शन होता है, इनका जो हवा में जो चित्रण होता है, पोजीशंस होता है, उसको रिकॉर्ड किया जाता है कि जैसे अभी सैटर्न इधर है।
हुँ। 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 हुँ, हुँ, हुँ। किसने रिकॉर्ड किया किसने रिकॉर्ड किया?
हम्म, वो व्यासदेव ने किया।
किसने रिकॉर्ड व्यासदेव ने 5000 साल पहले किया।
जी जी और वो आज का जो हाँ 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 हम्म,
अच्छा, अच्छा 1 मिनट रुक जाएँ, आप थोड़ा रुकें थोड़ा रुक जाएँ। 5000 साल पहले व्यास ने, व्यास का कोई सबूत मिला है व्यासदेव का?
हम्म, क्या है ना,
व्यासदेव का कोई सबूत मिला है कि 5000 साल पहले व्यास नाम का कोई व्यक्ति था व्यक्ति था?
तो क्यों नहीं थे, थे ना।
अच्छा थे। हाँ, तो सबूत उसका दिखाएँ हमें, हमें सबूत चाहिए उसका।
हाँ शास्त्र ही सबूत है, वही तो बता रहा हूँ मैं।
अच्छा, शास्त्र सबूत है। अच्छा शास्त्र कितने साल पहले लिखे गए?
स्वयं एवं सबूत है।
शास्त्र कितने साल पहले लिखे गए?
पांच हजार साल पहले, वैसे अनन्य है वो, लौकिक लेखिक रूप से पांच हजार साल पहले।
5000 साल पहले। ओके, ओके, रुकें, ठीक है, ठीक है, 5000 साल पहले आपके शास्त्र लिखे गए।
जी जी
कौन-कौन से शास्त्र 5000 साल पहले लिखे गए?
जी। अ, वेद, इतिहास, पुराण, तीन कैटेगरी है।
अच्छा, वेद लिखे गए प- इति- इतिहास अच्छा इति
उपनिषद, फिर वेद में सारी अ, उपवेद आ जाते हैं, उपनिषद आ जाते हैं, ब्राह्मण, अरण्य, ये सब आ जाता है।
अच्छा, अच्छा। अच्छा इतिहास वे- वेद भी लिखा गया।
हाँ वेद वैसे तो मौखिक रूप से आया सृष्टि से, क्रिएशन से, पर पांच हजार साल पहले उसको लिखित फॉर्म में लिखा गया।
अ, वेद भी लिखा गया। अच्छा, हाँ। पहले लिखा गया। अच्छा, अच्छा लिखा गया 5000 साल पहले, ठीक है।
जी जी जी
और और पुराण भी लिखा गया 5000 साल पहले।
जी इतिहास पुराण दोनों।
अच्छा, पुराण भी लिखा गया।
हाँ पुराण लिखा गया।
अच्छा, अच्छा, तो भविष्य पुराण भी लिखा गया होगा 5000 साल पहले?
हाँ।
कन्फर्म है?
हम्म हम्म, कंफर्म है।
एक बार और स- एक बार और स- अच्छा, तो भविष्य पुराण आपने पढ़ा है ढंग से?
हम्म, नहीं भविष्य पुराण नहीं पढ़ा।
अच्छा भाई साहब, विष्णु पुराण पढ़ा है आपने?
पूरा नहीं पढ़ा है।
अच्छा, पूरा नहीं पढ़ा है। अच्छा, आपने वायु पुराण या और भी जितने पुराण हैं, वो कोई भी पढ़ा है आपने पुराण?
हम्म। समस्त पुराणों में से जो सबसे सर्वश्रेष्ठ पुराण है वो है भागवत पुराण, वो पढ़ा है।
हुँ। अच्छा, अच्छा, भागवत पुराण ही पढ़ा है।
दूसरे पुराण पढ़ने की जरूरत नहीं है अगर आप एक एक पुराण पढ़ना है।
चलिए चलिए, ठीक है ठीक है। ये इस टॉपिक इस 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 टॉपिक को मैं यहाँ रखता हूँ क्योंकि यहाँ पे आप बुरी तरह से फँसे हुए हैं, क्योंकि भविष्य पुराण जो है, भविष्य पुराण में महारानी विक्टोरिया की चर्चा है।
श्रीमद् भागवतम। हाँ।
5000 साल पहले कैसे लिख देगा?
हम्म।
भविष्य पुराण में जो है आपके ये तक लिखा हुआ है कि जो अकबर था, मुगल का जो अकबर था, उसने क्या किया कि उसने जो अ, गाय का जो दूध पी रहा था, उसमें जो एक रेशा बाल जो है वो डल गया, वो पी गया तो इसीलिए अगले जन्म में मुस्लिम पैदा हो गया।
हम्म। हम्म। जी।
तो उसके बारे में, अकबर के बारे में लिखा है, महारानी विक्टोरिया के उ- वो अ, जो राजस्व हो रहा है, हम मुगलों के बारे में लिखा है।
जी। हम्म। हाँ, मुगलों के बारे में भी लिखा है, मुस्लिम के बारे में भी लिखा है।
ये आप जो है बता रहे हैं कि अ, उस इनके होने से साढ़े 4000 साल पहले लिख दिया, यानी 5000 साल पहले लिख दिया है।
हाँ। हम्म।
चलिए और बताता हूँ, आपका जो पुराण है, आपका जो विष्णु पुराण है हाँ, जो भागवत पुराण है, आपके जितने भी पुराण हैं, इन सब में 9वीं, 10वीं, 11वीं स- 12वीं सदी के राजाओं तक की चर्चा हुई है।
हम्म। हम्म। भागवत पुराण। हम्म। हाँ।
ये सब 5000 साल पहले कैसे लिखे जा सकते हैं?
चर्चा है। जी, ये क्यों नहीं लिखा जा- क्यों, हाँ वो बता रहा हूँ, वो बता दूँ।
आपको आप शायद थोड़ा रुकें थोड़ा रुकें, आपके पुराणों में जो सातवाहन राजा हैं, इन सब के बारे में लिखा हुआ है, जो चौथी, 5वीं सदी तक आए हुए थे।
हाँ। जी।
तो आपके पुराण जो है ना सुनें अ, अरे अरे रुके थोड़ा-सा, थोड़ा रुकें, साँस लें, थोड़ा चैन लें।
जी जी, अरे आज से चार लाख साल बाद क्या होगा वो भी लिखा है। हाँ। हम्म।
तो ये किताब जो अब की बात कर रहे हैं, ये चले गए 5000 साल पहले, तो एक चीज़ तो ये गलत हो गई, ये तो कोई नहीं मानेगा, यहाँ दर्शक भी नहीं मानेंगे कि पुराण जो है अ, 5000 साल पहले लिखे गए।
हम्म। हम्म। क्यों गलत हो गया?
अच्छा आपने अरे रुके थोड़ा।
क्यों मानना, अरे क्यों मानना ही तो पड़ेगा, क्यों नहीं मानना पड़ेगा?
अच्छा अच्छा, तो सबूत दिखाइए हमें, कोई एक ऐसा सबूत दिखाइए जो पुराणों का आज से 5000 साल पहले सबूत मिला हो। कोई लिखित प्रमाण कोई लिखित प्रमाण मिला हो, कोई भी लिखित सबूत मिला हो।
जी। देखो मैं, हाँ, नहीं नहीं, मैं आपको बता, आपको पता होगा कि जब बुद्ध आए, बुद्ध आए जब जब गौतम वीर बुद्ध आए।
हुँ। हुँ, अच्छा बुद्ध की भी चर्चा है। आपके पूरे-पूरे पुराणों में बुद्ध की चर्चा है, हर जगह बुद्ध की चर्चा है और उनको अवतार माना गया है और उनको अवतार माना गया है।
हाँ है ना, बुद्ध बुद्ध भगवान के अवतार है, अवतार है हाँ।
अब ये बताइए तो बुद्ध पाँच हज़ा- 5000 साल पहले लिखे जा रहे थे पुराण और बुद्ध की चर्चा कर रहे हैं वो।
जी जी जी। बिल्कुल। हाँ, क्योंकि वो भगवान का अवतार है, जितने भी भगवान के, इसीलिए आजकल वो आपको पता होगा जो ढोंगी अवतार घूमते हैं ना कि मैं ये हूँ, मैं वो हूँ, ये सब झूठ है, ये ढोंगी है सब।
अच्छा अच्छा, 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 अच्छा। हुँ, हुँ। मतलब आपके जितने भी मतलब आपके जितने लेखक थे, वो जिस समय लिखते थे, अपने से ढाई हज़ार साल पहले आगे की चीज़ें लिखते थे, पाँच हज़ार साल आगे की चीज़ें लिखते थे।
जी। सारे नहीं, सारे नहीं, सिर्फ व्यासदेव, क्योंकि व्यासदेव को भगवान का अवतार बताया गया है और वो त्रिकाल ज्ञानी है।
हाँ। अच्छा। अच्छा। अच्छा।
त्रिकाल ज्ञानी का मतलब क्या होता है?
अच्छा।
जो पीछे जो हो गया पास्ट देख सकता है, जो वर्तमान देख सकता है और जो भविष्य देख सकता है।
अच्छा। हुँ। अच्छा। अच्छा।
समझ रहे हो, जो भविष्य देख सकता है। इन सारी चीजों को।
अच्छा, आपने कहा था सुनें सुनें, आपने कहा था कि आप कंप्यूटर साइंस में भी स्टडी किए हुए हैं, कहा था ना आपने?
हम्म। हम्म। हम्म।
आपने कंप्यूटर साइंस मतलब कि आपने उसमें इंजीनियरिंग की है, ये भी कहा आपने कहा।
नहीं, अभी मेरा last year last year last year में हूँ।
लास्ट ईयर लास्ट ईयर है, देखिए।
जी।
अब ये बताइए आप कि इतना साइंटिफिक आप जो है एक पढ़ने के बाद भी, अगर आप इस तरह की बातें करते हैं कि कोई व्यक्ति जो है अ लिख रहा था, अपने से ढाई हज़ार, 5000 साल आगे की चीज़ें लिख रहा था और जब ये इतने बड़े आप क्लेम कर रहे हैं और जब आपसे एविडेंस माँगा जा रहा था कि किस लिपि में लिख रहा था, तो आप उसको गोल-मोल कर रहे हैं।
हम्म। जी जी। हाँ। जी।
आप उसका सबूत नहीं दे हाँ, तो आप कौन-सी लिपि कौन-सी लिपि इस्तेमाल की कौन-सी लिपि इस्तेमाल की?
गोलमोल कहाँ कर रहा हूँ, एकदम स्पष्ट है, सारी पब्लिक सुन रही है, एकदम स्पष्ट है, एकदम क्लियर है। मैं बोला तो व्यासदेव ने नहीं लिखा है कि उसने कौन सी लिपि में लिखा, पर है संस्कृत वो पक्का है। समझ रहे हो?
अरे भाई साहब तो सुनो हाँ, तो सुने तो मेरी बात को, मेरी बात भी तो सुने।
हाँ बताओ।
जब उस उसने ये नहीं लिखा कि कौन-सी लिपि में तो आप लोगों को कैसे पता चला कि कौन-सी लिपि में लिखा उसने, कि उसने कौन-सी लिपि में लिखा?
बताओ बताओ। क्या?
आपको कैसे पता चला?
उस- उसने संस्कृत भाषा में लिखा, वो समझ रहे हो, गुरु परंपरा के थ्रू। गुरु परंपरा उसे ही कहते हैं, शिष्य के शिष्य के शिष्य के शिष्य।
अरे! अच्छा, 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 अच्छा। अच्छा भाषा में लिखा जाता है या फिर लिपि में लिखा जाता है?
हम्म।
भाषा में लिखा जाता है या लिपि में लिखा जाता है?
लिपि की भी कोई भाषा होती है ना कि उसको डिकोड कर सकते हैं। तो अगर हम सिस्टम अगर पूरा साइंटिफिक वे में देखें ना, तो वो एक कोड कोड है जिसको हमको समझने होते हैं, डिकोड करना होता है।
अंस अगर अच्छा आज की आज की डेट आज की डेट में कौन-सी भाषा में और कौन-सी लिपि में आपके धर्मशास्त्र लिखे हुए हैं?
तो ज्यादातर मतलब देवनागरी में ज्यादातर पाए जाते हैं।
देवाना अच्छा देवनागरी कब आई हुई है?
उसका डेट
देवनागरी लिपि कब आई है?
उसका डेट आराम से अगर हम सर देखें ना, तो मतलब कितना आराम से फर्स्ट फोर्थ सेंचुरी, मतलब हाँ, जो स्कॉलर्स है वो बताते हैं कि फोर्थ सेंचुरी सी के आसपास आई है।
4th century CE?
के आसपास ये स्कॉलर बताते हैं, जो ये लोग तथाकथित
कौन से कौन से स्कॉलर कौन से स्कॉलर बताते हैं? कहाँ से आप पढ़ते हैं कि 4th 4th century आपको पता है कि च 14th century तक, 14वीं सदी तक 14वीं सदी तक के जितने भी इंस्क्रिप्शन थे, उसको ब्राह्मण नहीं पढ़ पाए थे, अंग्रेज़ आकर पढ़े हैं भारत में।
स्कॉलर क्या है। हम्म। जी।
उन्होंने जो फोर्थ 4th century की जो आप बात कर रहे हो, 4th century.
<laughs> क्या अंग्रेज आके पढ़े हैं ये बताओ, अंग्रेज आके कहाँ पढ़े हैं वो बताओ मेरे को।
अरे रुक अ, अच्छा रुक थोड़ा थोड़ा रुकें, अरे थोड़ा रुकें, आराम से थोड़ा रुकें।
अंग
गुप्त वंश जो है, जो 4th century, 5th century, 3rd century में है, थोड़ा सर्च करें तो गू गूगल पे कि गुप्त वंश की लिपि किसने पढ़ी थी पहली बार, थोड़ा सर्च करें तो।
हम्म।
आपने कहा ना 4th century में देवनागरी लिपि थी, थोड़ा सर्च करें 4th गुप्त वंश की लिपि पहली बार किसने पढ़ी?
हम्म। हम्म।
सर्च करें गूगल पे और शेयर करें यहाँ पे।
हम्म। किसने पढ़े आप ही बता दो।
नहीं, आप सर्च करें, पढ़े ना, मैं तो अभी बता दूँगा तो आप तो आपको तो हँसी आ जाएगी ना कि भैया आपने कुछ भी बता दिया। आप खुद सर्च करके हमें बताएँ कि गुप्त वंश की लिपि किसने पढ़ी?
हम्म। हम्म, इसमें आ तो नहीं रहा।
नहीं, सर्च करें ना, मिल जाएगा।
या ना, ये विकिपीडिया में ही हूँ मैं।
विकिपीडिया से ही पढ़ते हैं, पढ़ लीजिए, कहीं से पढ़ लीजिए, मैं इस पर कोई अ, नहीं जताऊँगा कि कौन ऑथेंटिक सोर्स है। आप खुद पढ़ के एक बार बताएँ, क्योंकि आपके क्लेम बहुत बड़े-बड़े आपने यहाँ पे आज किए हैं।
है ना, सही ही है।
हुँ, आप वो कीजिए ना पहले।
संस्कृत का जो ज्ञान है वो ब्रिटिशर्स ने सब सभी जहाँ ज्ञान है जितना भी ज्ञान है वो भारत से ही लिया है।
अरे वो वो सब वो हाँ, लिया है उस पे भी हम चर्चा करेंगे ना, इतने सारे आपके क्लेम है ना, एक-एक करके चर्चा कर रहे हैं ना, अभी तो आप 5000 इयर्स
समझ रहे हो? हम्म। जी नहीं मुझे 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 नहीं मिल रहा है आप निकाल दो मुझे नहीं मिल रहा।
नहीं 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 मिल रहा है आपको ब आप बताइए आप हाँ, अब आपको नहीं मिल रहा है, आपको अब नहीं जानकारी है तो इसमें हम क्या कह सकते हैं?
आप निकालो आप आप निकालो आप आप शेयर करो। शेयर करो।
अच्छा चलिए एक चीज़ और बताइए अच्छा अब कर रहा हूँ, वो कर दूँगा, वो भी कर दूँगा, आप काहे इतना टेंशन काहे ले रहे हैं?
करो सर शेयर करो। हाँ हाँ जी जी कोई बात नहीं।
अच्छा ये बताइए ये बता अब मुझे ये बताइए भारत की ओल्डेस्ट इंस्क्रिप्शन किसके कौन से राजा की मिली है? भारत में।
अशोक तक जाती है। Most probably till I know till I know.
अशोक की मिली है।
देखो मैं हिस्टोरियन नहीं हूँ मैं एक हाँ
हाँ जी। अ, नहीं, कोई बात नहीं, नहीं है तो आप हिस्ट्री की ही तो आज चर्चा कर रहे हैं ना, किसकी चर्चा कर रहे हैं?
हाँ, आप करें पर वो शास्त्र के बेस पर कथित हिस्ट्री नहीं।
कर रहे हैं ना? हाँ, स नहीं स शास शास्त्रा ऑथेंटिक थोड़े होता है, शास्त्र थोड़े हिस्ट्री ऑथेंटिक होती है।
है, वो ऑथेंटिक है ना। अरे इतना फ्यूचर बता रहे हैं तो ऑथेंटिक का ही का नहीं।
हिस्ट्री अच्छा, अच्छा। अच्छा फ्यूचर बता रहे हैं अच्छा फ्यूचर बता रहे हैं, उसकी भी हम चर्चा करेंगे।
इतना
थोड़ा रुके, थोड़ा साँस लें ना आप आप तो इतना अभी पता है आपने कितने टॉपिक चेंज की है। दर्शक देख के परेशान हो गए हैं।
टॉपिक आप चेंज कर रहे हो मैं चेंज नहीं कर रहा हूँ आप भगवान
नहीं, नहीं मैंने अच्छा, अच्छा, अच्छा रुके थोड़ा-सा रुके, साँस लें थोड़ा-सा।
आप भगवान के टॉपिक से इधर लेके आए मैं चेंज
नहीं, नहीं कोई अ, नहीं आपने चेंज किया था ना, आपने चेंज किया था। मैंने अभी भी माँगा था भगवान का सबूत, आपने क्या किया अरे फि- फिर फिर आप नहीं, नहीं, नहीं आप अब अब मुझे लग रहा है कि आप होवर हो रहे हैं।
घुमो घुमो मत। मैं तो दे ही रहा था सबूत मैं तो सबूत दे ही रहा दिया। मैं तो कृष्ण का सबूत दे ही रहा हूँ।
आपको कोई प्रॉब्लम आ रही है क्या?
नहीं नहीं मैं तो सबूत दे ही रहा था बता तो रहा हूँ आपको।
आप सबूत सबूत दे रहे हैं ना आप? आप सबूत दे रहे हैं तो थोड़ा थोड़ा-सा शांत रहें।
हाँ।
जब आप आपको बोलने का ऐसा तो नहीं है कि बोल हाँ, आप आप बोलने दीजिए, बी- बीच में इस तरह से क्रॉस मत कीजिए, इस तरह से क्रॉस हाँ, क्रॉस ना करें इस तरह से।
जी जी कोई बात नहीं। आप अपना टाइम ले लो। टाइम ले लो अपना। ले लो ले लो टाइम ले लो टाइम ले लो अपना।
चलें, अभी जो है हम लोग एक-एक करके चर्चा करने वाले थे, जब मैंने गॉड का आप पर बोला था कि गॉड का सबूत दीजिए, लंबा-चौड़ा आपको सबूत दिया था, आप नहीं दिए थे। फिर हम लोग दूसरे टॉपिक पर आए थे कि वेद वेद व्यास कहाँ दिए थे कहाँ दिया था कहाँ दिया था?
दिए तो था गॉड का सबूत दिया था मैं आप घूम रहे हो। दिए तो था।
फिर से दीजिए।
मैं आपको गॉड का साइंटिफिक सबूत देता हूँ चलो कि भगवान का अस्तित्व है और है।
हुँ, ठीक हाँ, दीजिए।
जी मैं आपको बताता हूँ।
अभी फिर फिर टॉपिक चेंज हो रुके नहीं, नहीं, रुक जाएँ अभी, थोड़ा रुक जाएँ। मैंने जब समय फिर अरे यार रुको, नहीं ऐसे नहीं डिबेट हो पाती है, ऐसे नहीं डिबेट होती है।
भगवान ही तो नहीं है भगवान ही नहीं
आप इस तरह से करेंगे तो नहीं, नहीं ऐसे ब्रो नहीं होती है।
है ऐसा ही होती है ब्रो।
आप थोड़ा-सा रुकें, थोड़ा शांत रहें। अभी जो हम लोग टॉपिक फिर आप टॉपिक चेंज कर रहे हैं, अभी जिस मुद्दे पर हम आए हैं लोग बार-बार टॉपिक चेंज कर नहीं, ऐसे नहीं नहीं, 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 नहीं ऐसे
नहीं नहीं टॉपिक चेंज है अभी हर बार आप ही मुझे पूछ तो पूछता हूँ ना हर बार आप ही पूछोगे क्या मैं पूछ?
नहीं, आप भी पूछेंगे आप भी पूछेंगे, मैं कभी मना नहीं किया।
हाँ तो पूछना तो।
नहीं तो यार क्या क्या है ये क्या है ये? इस तरह से डिबेट होगी? आपने अभी 10 मिनट बर्बाद कर दिया और अभी तक आपको मैंने एक सबूत माँगा था कि 5000 इयर्स में किस लिपि में व्यास ने लिखा, उसका आप सबूत अभी तक नहीं दे पाए हैं। अभी तक आप नहीं दे पाए हैं, सिर्फ क्लेम पे क्लेम, शास्त्र प्रमाण है, फिर कह रहे हैं मैं हिस्टोरियन नहीं हूँ। ओल्डेस्ट इंस्क्रिप्शन ओल्डेस्ट इंस्क्रिप्शन अ, पे आप फिर फँस रहे हैं।
अभी मैंने पूछा कि भाई ओल्डेस्ट इंस्क्रिप्शन किसका है? सम्राट अशोक की जैसे बात आई, आप भागना शुरू कर दिए। भाई सबूत होता है, सम्राट अशोका जो है वो उनके इंस्क्रिप्शन मिल रहे हैं, लेकिन उनकी हिस्ट्री गायब थी। आपके शास्त्र मौजूद हैं, आपके शास्त्र मौजूद हैं, लेकिन आपके शास्त्र जिस लिपि में लिखे हुए हैं उससे भी पुरानी लिपि के इंस्क्रिप्शन मौजूद थे, उसके बारे में आप लोगों को कोई जानकारी नहीं। अंग्रेज आके पढ़ता है। किसने पढ़ा था सम्राट अशोक का? कहाँ गए, भाग क्यों गए? ये देखिए, ये भाग भी गए। मुझे उम्मीद है अगर ये सुन पा रहे होंगे तो वापस ये लौटेंगे। हाँ, वापस लौटे और ये बताएं हमें कि सम्राट अशोक का इंस्क्रिप्शन किसने पढ़ा था। क्योंकि सम्राट अशोक का जो इंस्क्रिप्शन है वो पूरे भारत में पाया गया, इवन अफगानिस्तान और पाकिस्तान तक में भी पाया गया है, आज के पाकिस्तान में पाया गया है। इवन उनका इंस्क्रिप्शन आज का जो नेपाल है वहां पे भी पाया गया है लुम्बिनी में। तो मैं आपसे जानना चाहता हूं कि सम्राट अशोक का इंस्क्रिप्शन किसने पढ़ा था, चलें बताएं हमें। अगर आप हाँ बताएं, सम्राट अशोक का इंस्क्रिप्शन किसने पढ़ा था?
बोलो अभी। देखो अभी अभी मैं बता रहा हूँ, अगर जब मैं कुछ प्रूफ दे रहा हूँ तो आप मुझे बोल रहे हो कि टू द पॉइंट.
हाँ बताएं।
अभी आप तो आप पॉइंट से बाहर जा रहे हो, आप, आप बाहर जा रहे हो,
न, नहीं, हाँ मैं मैं वही पूछ रहा हूँ। नहीं, एक मिनट, एक मिनट, नहीं नहीं भाग, कोई भाग नहीं रहा है। आप इस तरह से इस तरह से नहीं डिबेट होगी।
आप बाहर जा रहे हो अशोक क्या मैं
नहीं, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, इस तरह से नहीं बात हो पाएगी। अभी मैंने आपसे कुछ सवाल पूछे हैं, उन सवाल का जवाब दीजिए। आप मुझसे पूछेंगे, मैं आपका जवाब दूंगा। आप बीच में क्रॉस क्यों कर रहे हैं? इससे डिबेट होती है, ऐसे डिबेट होती है? अरे भैया, जब मैं पूछ रहा हूं उसका आप जवाब दीजिए। आपको कुछ अगर प्रश्न है तो फिर पूछिए मुझसे, मैं जवाब दूंगा ना। आपने पूछेंगे तब तो मैं जवाब दूंगा। आप हर चीज को क्रॉस किए जा रहे हैं, क्रॉस किए जा रहे हैं, ऐसे नहीं होता। अभी मेरा सवाल जो खड़ा किया उसका जवाब दीजिए। आपके कोई प्रश्न है वो पूछें, मैं भी जवाब दूंगा। चलें बताएं, सम्राट अशोक का इंस्क्रिप्शन किसने पढ़ा था और ब्राह्मणों को वो लैंग्वेज क्यों नहीं आती थी, ये बताएं हमें।
जी बताओ।
हम्म, बताएं। हाँ बताएं।
मैं आपको ये बता रहा हूँ, हमारी जो चर्चा है वो स्पिरिचुअल चर्चा है। अब इसमें मटेरियल चीज अशोक का इतिहास बीच में मत रहे।
हम्म।
आप महाभारत का वो इतिहास बीच में भाई, अशोक का इतिहास बीच में ना आए।
हम्म। हाँ हाँ, ठीक है। अच्छा अच्छा। अच्छा अच्छा।
ऐसे तो भाई कोई अलेक्जेंडर का लाएगा, कोई अकबर का लाएगा, तो हम इधर
हम्म। हाँ, कौन ला रहा था इससे पहले? इससे पहले कौन ला रहा था? अभी आप हेल्डोरियस, हेल्डोरियस पे पहुंच गए थे और सिकंदर पे कौन ला रहा था?
हम गीता की बात कर रहे हैं। वो इंस्क्रिप्शन था। देखो वो जो वासुदेव को, वो जो भगवान का बता रहा था वो था, उसको हेरोडोटस का
इंस्क्रिप्शन था ना? हाँ तो ठीक है, ठीक है। हाँ हाँ, नहीं था, नहीं था ना, नहीं था। हेलोडोरियस पे वासुदेव शब्द लिखा हुआ नहीं है, वो मिटा हुआ शब्द है, उसको नहीं लिखा हुआ है, नहीं लिखा हुआ है।
है ना, लिखा हुआ
मैं बोल रहा हूँ ना, नहीं लिखा हुआ है।
है, है लिखा है,
अरे रुको यार, नहीं लिखा हुआ है, मैं बोल रहा हूँ ना, नहीं लिखा हुआ है। उसको जबरदस्ती बनाया गया है न, उसको जबरदस्ती बनाया गया है वासुदेव।
लिखा है, मैं बोल रहा हूँ लिखा है।
उसके आद उसके हाँ, प्रूफ है ना, मैं दिखाऊंगा ना अभी, प्रूफ भी दिखाऊंगा ना मैं, दिखाऊंगा मैं प्रूफ।
नहीं नहीं, क्या प्रूफ है, क्या प्रूफ है? नहीं नहीं, वो लिखा, अरे कार्बन डेटिंग कह रहा है।
अरे अरे कोई कार्बन डेटिंग नहीं होती है, पत्थर की कार्बन डेटिंग होती है। आपको ये भी नहीं पता है कि कार्बन, अरे नहीं होती है ना, शांति रहें, थोड़ा सा, थोड़ा शांत रहें।
देखो आप, हाँ, होती है ना नहीं नहीं, देखो घूम रहे हो आप, घूम रहे हो, भाग रहे हो।
नहीं नहीं नहीं, भाग आप रहे हो ना, आप भाग रहे हो, ऐसे थोड़ा ही होता है यार।
ऐसे नहीं होता है। आपको अगर डिबेट करना है तो आप तो पहले तो इतने मुद्दे चेंज कर रहे हो। सबूत अभी तक नहीं दिया आपने कि वेद व्यास ने 5000 साल पहले कैसे लिखा और क्या कह रहे हो? अकबर की बात व वेद व्यास लिख रहा था। हैं? इस पर आप चले हो और इस पर आप बता रहे हो कि बीटेक कर रहे हो। बीटेक कर रहे हो? फाइनल ईयर में आप बता रहे हो। बीटेक फाइनल ईयर का बंदा जो है वो ये बात गपोड़ रहा है यहाँ पे बैठ के कि भैया आज से 5000 साल पहले बैठ के अकबर के बारे में लिख रहा था कि दूध में अ, बाल पी लिया तो वो ब्राह्मण से जो है सीधे मुस्लिम बन के पैदा हो गया। वो विक्टोरिया के राजा अभिषेक की बात लिख रहा है, हैं? पूछ रहा हूँ कि भैया लिखा तो किस लिपि में लिख दिया? तो लिपि पे आप भाग जा रहे हो, झूठ बोल रहे हो। हैं? लिपि आपको पता नहीं है। आपने देवनागरी लिपि क्या बता दिया था अभी कि देवनागरी लिपि 4th अ, बीसी में आया और 4th बीसी में जब मैंने बता दिया कि गुप्ता लिपि चलती थी, वहाँ पे आप भाग गए। फिर मैंने पूछा कि उससे पुरानी अशोका लिपि, वहाँ पे आप भाग गए। अब भाग क्यों रहे हो? मुझे तो ये नहीं समझ में आ रहा। चलो अभी मेरा अभी वही प्रश्न है, या तो आप बताओ व्यास ने किस लिपि का इस्तेमाल किया या फिर आप मुझे बताओ कि भारत का जो ओल्डेस्ट इंस्क्रिप्शन मिले हैं सम्राट अशोक के, वो कौन से लिपि में लिखे गए हैं? इसका आप जवाब दो हमें। अभी भी सवाल वही है।
पहली बात ये आउट ऑफ द टॉपिक बात है, समझ रहे हो आप? अशोक का आउट ऑफ द टॉपिक है।
नहीं, अच्छा, अच्छा, अशोका अच्छा अ, ठीक है ठीक है ठीक है, अ अ, ठीक है ठीक है, अशोक अच्छा कौन से लिपि में लिखा गया है?
अब गीता की बात, हमको हमको की बात करनी थी, वेद की, गीता की और भगवान की बात करनी थी।
हम हटा देते हैं ना इस टॉपिक को, ये बता दो कौन से लिपि में लिखा गया है?
मैं बताया तो आपको, मैं आपको बोला तो पाँच बार पब्लिक ने भी सुना कि भाई शास्त्र में वेद व्यास ने नहीं लिखा कि मैं कौन सी लिपि में लिखा हूँ।
कौन से? कौन से? कौन से? अरे अरे, तो कौन सी लिपि कौन अ, ठीक है, नहीं लिखा है, आपको कैसे पता चला आपको कैसे पता चला?
हम्म। क्या?
कि वेद व्यास क्या लिख के गया है? जब उसने कुछ लिखा ही नहीं, आपको पता कैसे चला कि कौन-सी लिपि में लिख के गया है?
हमारे पास इधर चला रहा ये तो ये ये जो इतने सारे ग्रंथ है, वेद है, पुराण है, वो इसी ने तो लिखे हैं।
हुँ। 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 ये सब कब कब लिखे गए हैं?
अब देखो अभी आप वापस पूछ रहे हो शुरू पाँच हजार साल पहले, कितने फाड़ फाड़ के बोल रहा हूँ मैं आपको।
अरे यार, कितना झूठ क्यों बोल रहे हो? कह रहे हो 5000 साल पहले लिखा गया, पूछ रहा हूँ तो फिर कह रहे हो कि 5000 साल पहले नहीं लिखा गया।
हाँ।
वो कहीं नहीं लिखा कि कौन-सी लिपि में अरे अरे तो लिखा गया है तो बताओ ना।
अरे पाँच हजार साल पहले ही लिखा गया है, सुनो, पाँच हजार साल पहले ही।
यही तो पूछ रहा हूँ कि किस लिपि में लिखा गया? कब लिखा गया? आज जो अवेलेबल है आज जो अवेलेबल है वो कब लिखा गया है?
मैं क्या बोल रहा हूँ आपको?
ये पहले बताओ। आज जो अवेलेबल है ये कब लिखा गया है?
हम्म, आज जो अवेलेबल है ना वो उसकी ही एग्जैक्ट रेप्लिका कॉपी है, समझ रहे हो?
हुँ।
आज जो लिखा गया है
हाँ, तो कब लिखा गया है ये बताओ ना, कब लिखा गया है? यही तो बताओ ना हमें, कब लिखा कब अरे ओरिजिनल 5000 साल पहले उसका सबूत दिया अभी तक?
ओरिजिनल पाँच हजार साल, ओरिजिनल पाँच हजार साल पहले।
उसमें तो भाग जा रहे हो।
दिया तो दिया तो आपको दिया तो मैं आपको एक मैं मैं आपको एक सिंपल चीज बताता हूँ आपको, मैं आपको बताता हूँ।
कहाँ क्या क्या दिए? शेयर करो यहाँ पे, शेयर करो शेयर करो यहाँ पे पब्लिक देखेगी। शेयर करो। नहीं, आप शेयर करो यहाँ पे यहाँ पे शेयर करो।
नहीं बो, बोल, बोलता हूँ ना, सुनो तो।
अच्छा एक नहीं सुनूँगा नहीं मैं, मैं अब सबूत चाहिए। अब मैंने बहुत बोली सुन ली आपकी। आप हमेशा 5000 बोल रहे हो, 5000 साल पहले लिखा गया लिखा गया, सबूत माँग रहा हूँ तो आप भाग जा रहे हो।
हाँ तो बोल।
आप मुझे अब सबूत शेयर करो, कहाँ कहाँ किसने 5000 साल पहले लिखा है?
स- मैं क्या कह रहा हूँ, शास्त्र खुद अथॉरिटी है, समझ रहे हो?
एक हाँ, तो तो शेयर करो ना हमें।
शास्त्र खुद अथॉरिटी है।
शेयर करो यहाँ पे शास्त्र अथॉरिटी है तो शेयर करो कि किस शास्त्र ने लिखा है?
एस्ट्रोनॉमिकल एविडेंस।
किस किस शास्त्र।
पहला है एस्ट्रोनॉमिकल एविडेंस दू।
हाँ, एस्ट्रोनॉमिकल एविडेंस भी जब आप दोगे ना तो आपको दिखाना पड़ेगा कि वो लिखावट कब की है, कितने साल पुरानी है।
वही तो मैं कह रहा हूँ, वो पाँच हजार साल पुरानी है, समझ रहे हो?
हाँ, हाँ, तो पाँच पाँच हज़ार साल पहले अगर लिखा हुआ आप दिखाओगे तो मैं मानूँगा। दिखाओ कहाँ पे 5000 साल पहले एस्ट्रोनॉमिकल कोई सबूत मिले हैं, दिखाओ हमें।
हाँ हाँ, वही जो महाभारत में जो एस्ट्रोनॉमिकल।
हाँ, दिखाओ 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 मुझे दिखाओ दिखाओ दिखाओ, चलो दिखाओ।
हाँ जी जी, रुको रुको, शेयर करता हुआ।
हम्म हम्म, शेयर करो, दिखाओ हमें।
सब्र रखो थोड़ा।
हम्म, मैं सब्र करूँगा।
स्क्रीनशॉट कहाँ है? हम्म,
अच्छा, वाइब्स स्टूडियो यहाँ लिख रहे हैं अंधभक्त टुन्नी है, गुड जॉब सर। जी बहुत शुक्रिया आपका। हाँ जी दिखाएं, हम लोग आज देखेंगे पूरा आपका पाँच हजार पाँच हजार साल पहले लिखा किस पर जाता था, थोड़ा ये भी बताएं हमें।
एक सेकंड ना, मैं पहले वो आपका प्रूफ निकाल देता हूँ आपको।
हाँ, निकालते रहें तब तक थोड़ा सा बातें भी जारी रखें, पब्लिक बोर थोड़े होगी यहाँ पे बैठ के। आपको ये भी तो बताना पड़ेगा ना कि पाँच हजार साल पहले जो है, जैसे सम्राट अशोक जो है वो पत्थर पे लिखवाते थे।
जी जी, रुको एक ही सेकंड। हम्म।
गुप्त वंश जो है, चाहे ईसा से पहले के जितने भी वंश हैं वो सब पत्थर पे लिखवाते थे।
जी। हाँ।
तो पाँच हजार साल पहले जो है वो कौन सी किस चीज पर लिखवाते थे लोग? वेद व्यास कौन सी चीज पे लिखता था? मतलब स्लेट उलेट रखा था या कोई चीज पार्टिकुलर कोई चीज रखा था जिस पर लिखता होगा, इसका जवाब दीजिए।
आवाज आ रहा है? चला गया।
अच्छा, यहाँ पे जयप्रकाश कांबले जी का सुपर स्टिकर है, बहुत शुक्रिया आपका। और यहाँ पे आरआर जी का भी सुपर स्टिकर आया है, आपका भी बहुत शुक्रिया। हाँ, के आप ये बताएं कि पाँच हजार साल पहले जो है वेद व्यास किस चीज पर लिखता था? लिखने के लिए कागज इस्तेमाल किया, हाँ किस चीज पे बताएं हमें।
बोला तो मैं आपको, Palm leaf.
पाम लीफ पे। अब पाम लीफ भारत में पहली बार कब इस्तेमाल हुआ है, एक बार गूगल पे सर्च करके भी हमें सबूत दिखाएं।
जी। हम गु- देखो, सुनो सुनो, हमारी अथॉरिटी ना शास्त्र है, हमारी अथॉरिटी।
हम्म, हाँ। आपकी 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 अथॉरिटी जो है ना वो इसी का सबूत मैं मांग रहा हूँ। आपकी अथॉरिटी है तो सबूत भी होगा ना। आपके शास्त्र जो है मुंह खोला शब्द गपोड़ा ये नहीं होता है, सबूत भी होता है। अगर आपका शास्त्र लिखा गया है तो पाम लीफ होगा तो इतिहासकारों को भी पता होगा। सारे इतिहासकार आपके ब्राह्मण ही तो बैठे हुए हैं, कोई दूसरा थोड़े बैठा हुआ है। भारत में पढ़ने लिखने की जो बात है ब्राह्मण ही किए हैं। अगर आप पाम लीफ होगा पांच हजार साल पहले तो ये बात सिर्फ आप थोड़े जानते होंगे, आपके ब्राह्मण जो बैठ के इतिहासकार बैठे हुए हैं सारे, ये जितने पालियोग्राफी आपका लिखा है, ओझा जी ने लिखा है, इन सबको पता होगी कि पाम लीफ कब पाया गया है। ये अ, बर्च अ, जो है अ, ये कब पाया गया है? हुँ? सारी चीज़ें उन लोगों को पता होगी तो आपको बताना पड़ेगा कि भैया वो किस चीज़ पर लिखता था।
हम्म।
हुँ।
जी जी बोलो।
अब 5 हाँ, बताएँ, बताएँ।
हाँ ठीक से ना मैं कॉल काट देता हूँ। हाँ यार।
हुँ। हाँ, तो बताएँ आप कि व्यास किस चीज़ पे लिखता किस चीज़ पे था?
जी पाम लीफ पर।
पाम लीफ पर। आप इसका सबूत प्रोवाइड करा सकते हैं?
एक ही सवाल अभी बीस बार मत पूछियो। क्या?
नहीं, नहीं काटेंगे ना, नहीं काटेंगे।
हाँ हाँ।
अच्छा इंडस वैली civilization में पाम लीफ मिला है क्या?
वो, वो मेरे को नहीं पता।
अच्छा, नहीं मिला, उससे पहले उससे अच्छा लेकिन आपको मिल गया है।
उसमें मिला हो या ना मिला हो अपना तो श्योर है, समझ रहे हो।
अब अच्छा उसका उसका नहीं मिला है लेकिन आपको मिल गया है उस उसका 5000 साल पहले का।
हाँ इंडस देखो इंडस वैली में मिला हो, देखो पाँच हजार साल पहले का कोई भी मटीरियल है ना अभी तक नहीं बचा होगा, समझ रहे हो आप।
अच्छा, अच्छा। अच्छा, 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 अच्छा। हुँ, हुँ। अच्छा, अच्छा, अच्छा। आप
पाँच हजार साल पहले का जो मटेरियल है, जो कि खास करके कागज ले लो या कोई भी ले लो, वो चीज अगर अभी तक होगी तो अभी तक वो भस्म हो गई होगी, बिगड़ गई होगी, समझ रहे हो।
हुँ, हुँ। अच्छा। हुँ। अच्छा, अच्छा, अच्छा। मतलब आप गपोड़ो- मतलब मत- मतलब अरे ये ये समझाएँ ना हमें, थोड़ा-सा सब्र रखें।
पर हम और तो भी हम किसकी अथॉरिटी पर कहते हैं, समझ रहे हो। वो बोल रहा हूँ।
यहाँ पे मैं समझने के लिए नहीं बैठा हूँ, यहाँ पे सबूत के लिए बैठा हूँ। यहाँ हम लोग जो भी डिबेट में अरे सुन लूँगा ना थोड़ा रुके मेरी ब- जब मैं बोलता हूँ क्रॉस क्यों करते हो यार?
हाँ तो समझा रहा हूँ, सुनो तो।
सुन लिया करो पूरा ना, क्रॉस कर गए तो नहीं, नहीं क्रॉस कर रहा हूँ ना, मैं नहीं क्रॉस कर रहा हूँ।
आप मुझे क्रॉस कर रहे हो, मैं बोल रहा हूँ। कर रहे हो।
अगर नहीं कर रहा हूँ, श- शांत रहें थोड़ा-सा, थोड़ा शांत रहा करें। देखिए ओल्डेस्ट पाम लीफ जो है मैंने आपसे सबूत माँगा है, आपने कहा कि पाम लीफ पर व्यास लिखता था। अगर व्यास 5000 साल पहले होगा तो आपको व्यास का भी सबूत देना पड़ेगा, जो आप नहीं दे पाएँगे, चलिए ठीक है। तो मैंने दूसरा चीज़ माँग लिया कि भैया अगर लिखा होगा तो पाम लीफ पे लिखा होगा तो पाम लीफ तो 5000 साल पहले का मिलना चाहिए। क्योंकि आज भारत की या पूरी दुनिया की जितनी इतिहास की जो चीज़ें आती हैं, वो सबूत खोजा जाता है। आपने कहा भी कि आर्कियोलॉजी होती है, आर्कियोलॉजी से अगर सबूत अगर कोई पत्ता होगा, सड़ा-गला कुछ होगा तो वो मिल जाएगा, तो आपको सबूत देना पड़ेगा पाम लीफ का। अगर आप सबूत देंगे तो सब लोग देख लेंगे, सब लोग देख लेंगे तो क्लियर हो जाएगा, आपकी विश्वसनीयता बढ़ जाएगी ना, मैं आपकी विश्वसनीयता की बात कर रहा हूँ।
जी जी। जी जी जी। हाँ नहीं नहीं सही है, बताता हूँ।
हाँ।
देखो अभी मैं एक चीज मान लो, मैं आज एक पाम लीफ पर मैं अभी कुछ लिख रहा हूँ, ठीक है।
हाँ, बताएँ। हुँ। हुँ।
अभी मैंने कुछ पाम पाम लीफ पर मैंने लिखा।
हुँ।
अभी क्या आपको लगता है कि पाँच हजार साल बाद मैंने जो पाम लीफ पे लिखा है वो होगा?
नहीं, इस सब का नहीं, ये सब कहानी से हम लोगों को कोई मतलब नहीं है, हम लोग सबूत वाले इंसान हैं।
कहानी नहीं, सही है।
स- हम लोग सबूत वाले इंसान हैं, हम लोग ये सब कथा कहानी सुनकर नहीं विश्वास करते।
हाँ, नहीं नहीं, सबूत
ये थोड़ा पढ़िए, ये 1 मिनट रुके थोड़ा, ये पढ़े तो ये कुछ मैंने इसमें शेयर किया है।
नहीं नहीं वो पढ़ने की जरूरत ही नहीं है। वो
अरे भैया नहीं पढ़ने की ज़रूरत है तो सबूत कहाँ से दोगे? मुँह से शब्द गपोड़ने से थोड़े सबूत हो जाएगा। आप कुछ भी बोल दोगे हम लोग थोड़े मान लेंगे। आप जो है ऐसे तो कुछ भी गपोड़ दो ना, कुछ भी गपोड़ दो, कह दो कि भैया मैं तो डायनासोर बच्चे पैदा करता हूँ। ऐसे बोल दो कि श्री कृष्ण जो है वो डायनासोर के बच्चे पैदा करते तो आप लोग थोड़े मान लेंगे।
जी जी। अभी आपने ये जो शेयर किया है ना उसमें पढ़ो, आपने जो शेयर किया है उसमें पढ़ो, इसमें क्या लिखा है, one of the oldest surviving Sanskrit manuscripts on the palm leaves of the वो लिखा।
हाँ, हाँ, पढ़ें। हुँ। हुँ। hmm, hmm. हुँ।
अभी क्या लिखा है इसमें, ये बहुत अच्छी चीज लिखी है, one of the surviving.
हुँ। हुँ। हाँ, हुँ।
Surviving का मतलब क्या होता है?
हाँ, हाँ। हुँ।
हाँ, पढ़ें ना पूरा पढ़ें, काहे आधा काहे पढ़ रहे हैं?
अब नहीं ना, आप बताएं, आप पहले बताएं सर्वाइविंग मतलब।
आधा अरे वो हमें बताने की ज़रूरत नहीं है, आप पूरा पढ़ लीजिए ना सेंटेंस।
ठीक है, चलो पूरा पढ़ता हूँ। One of the oldest surviving Sanskrit manuscripts on palm leaves is of the Parameswarantra as Saiva Siddhanta text of Hinduism.
हाँ, पढ़ें। hmm. hmm.
It is from the 9th century and dated to about 8 to 8 CE.
hmm. hmm.
Christ exist.
हाँ, क्या मतलब होता है इसका? सीई का मतलब क्या होता है?
Christ exist. Christ exist.
अच्छा, अच्छा और 9th century का क्या मतलब होता है?
नौवीं सदी।
9वीं सदी, तो ये आपका ओल्डेस्ट है 9th century का मिल रहा है, बता रहा है।
हाँ। हाँ, सही है, सही है। अब अभी इसमें क्या लिखा है?
हाँ, palm leaf palm leaf palm leaf ओल्डेस्ट हाँ।
हाँ बता दो। हाँ बताओ। हाँ वो, वो बता दो।
अरे थोड़ा रुकें, साँस लीजिए साँस लीजिए, आप ही से हम लोग जानेंगे, आप ही से पढ़वाया है, आप ही से जानेंगे। 9th सेंचुरी में आपका जो है ओल्डेस्ट अ, पाम लीफ मिल रहा है।
हाँ।
आप 5000 पहले का क्लेम कर रहे हैं।
जी।
अच्छा गूगल पे मैंने ये सर्च किया है, आपका फ़ेवरेट जो है विकिपीडिया उसी से दिखा दिया। हम लोग विकिपीडिया को भी ऑथेंटिक नहीं मानते हैं, आप मानते हैं, वो भी कह रहा है 9वीं सदी का।
हम्म, वो तो मैं भी नहीं मानता।
आप भी कह रहे हैं कि अ, तो रुकिए थोड़ा-सा ये नौ 9th century बता रहा है पाम लीफ।
हाँ बता दो।
आपने क्या कहा पाम लीफ पर नौ 5000 साल पहले लिखता था।
हम्म,
अब मुझे एक सिंगल सबूत दिखाइए मुझे कि ईसा पूर्व कहीं भी पाम लीफ इस्तेमाल हुआ हो, क्योंकि इतिहास गवाह है जितने भी ए, हमारे ओल्डेस्ट इंस्क्रिप्शन मिले हैं, वो सारे के सारे जो हैं अ, रॉक पे, लोगों के पास पाम लीफ या लिखने का कागज़ नहीं था, तो लोग पत्थरों पे लिखवाते थे और जो लोहे का जो खोदने वाला होता था उसको कलम रहता था, पत्थर पे खोद-खोद के लोग लिखते थे और सम्राट अशोक ने वैसे लिखवाया, गुप्ता वंश ने लिखवाया।
जी।
अगर व्यास के पास पाम लीफ था, तो ये प्रथा कैसे गायब हो गई? ब्राह्मणों ने कैसे गायब कर दी? जब पीढ़ी दर पीढ़ी 5000 साल से लेकर आ रहे हैं, पाम लीफ पर वो लिखता था, ये अनपढ़ बन गए, इनको पता ही नहीं है पाम लीफ का। पाम लीफ आ रहा है इधर 9वीं 10वीं सदी में। आपको सबूत भी देना होगा कि 5000 साल पहले व्यास किस चीज़ पे लिखता था।
हम्म,
जी।
हाँ जी सुनो, मैं क्या कह रहा हूँ, अगर पाँच हजार साल पहले उन्होंने लिखा पर वो अभी बची नहीं है, इसीलिए इसमें क्या लिखा है कि one of the oldest surviving, इसमें क्या लिखा है कि जो सबसे पुरानी पाम लीफ है, सुनो सुनो बोलने दो।
बोलिए। हुँ। हुँ। अच्छा क हाँ, कहीं ये हुँ, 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 हुँ।
इसमें क्या लिखा है कि भाई जितनी भी पाम लीफ है ओल्डेस्ट, उसमें से जो अभी बची है, इसमें से जो अभी बची कुची है वो ये वाली है, और उसका नाइन्थ सेंचुरी और एट टू एट सी ई इसका सही वो डेट है।
हुँ, हुँ। हुँ। हुँ, हुँ। हुँ।
तो इसमें क्या लिखा है, सर्वाइविंग, कि मतलब ये वाली बच गई थी, इसका मतलब यह नहीं है कि इसके पहले कोई नहीं थी, इसके अगर पहले थी तो वो तबाह हो।
हुँ। हुँ। अच्छा इस अच्छा, इसका मतलब ये भी हुआ क्या कि आज से 5000 साल पहले पाम लीफ थी? इसका मतलब तो ये भी तो नहीं हुआ। आप कह रहे हैं 5000 साल पहले वेद व्यास थे।
तो इसका मतलब, इसका मतलब ये भी तो नहीं हुआ था।
भई अरे थोड़ा रुकें रुकें, आपने बोला और सुने थोड़ा-सा।
हम्म, हम्म।
यहाँ पे कहीं भी ये मतलब नहीं लिखा हुआ है कि 5000 साल पहले पाम लीफ थी।
अरे 9th century बता रहा है तो चलो ठीक है, हम मान लेते हैं कि 100-200 साल, 50 साल आगे पीछे हो सकता है। आपने कहा 5000 साल पहले पाम लीफ पर लिख रहा था वेद व्यास। आपको सबूत इसका देना पड़ेगा, नहीं देंगे हम लोग ऑथेंटिक नहीं मानेंगे क्योंकि पाम लीफ नहीं नहीं एक सुने थोड़ा-सा रुकें, वो जब कहूँगा तब आप बोलिएगा।
नहीं, हर चीज का सबूत नहीं होता, समझ रहे हो, फिर भी हम अपने हम्म।
आप हर चीज़ का सबूत होता है कि नहीं होता है, लेकिन सबूत नहीं देंगे तो हम लोग नहीं मानते, बिना सबूत के कोई चीज़ नहीं मानी जाती है।
जी।
सबूत आप देंगे उसी को हम लोग अ, अस्तित्व में लेंगे या एक्ज़िस्ट करेंगे। मान लीजिए कि अ, 5000 साल पहले आपके पास नहीं सबूत है, लेकिन जैसा कि मैंने आपको इंडस वैली सिविलाइज़ेशन का दिखाया कि उस समय भी लोग सील पे लिखा करते थे। मैंने पूरा आपको खोल के दिखाया और पत्थरों पे वहाँ पे जो अ, जो मिट्टी है उस पर लिखे हुए चिन्ह लिखित हुए मिले हुए हैं। पाम लीफ तो नहीं मिल रहा, पूरे इंडस वैली के सिविलाइज़ेशन के स सबूत मिल गए। अगर वहाँ पे भी पाम लीफ मिलता तो हम लोग समझते कि हाँ, चलो कोई पाम लीफ 5000 साल पहले था और कोई वे अ, व्यास नाम का व्यक्ति लिखा होगा, उसके कोई सबूत नहीं है। इंडस वैली में कोई अ, पाम लीफ नहीं मिलता, वहाँ पे लोग पत्थरों पे लिख रहे हैं या अ, मिट्टी पे लिख रहे हैं।
जी।
फिर ईसा से 200-300 साल पहले के राजा भी पत्थरों पे लिख रहे हैं, ईसा के बाद के राजा भी पत्थर पे लिख रहे हैं, तो भाई साहब पाम लीफ था कहाँ? और जैसा कि आपने यहाँ पे देखा कि इ पाम लीफ की बात आ रही है सीधे 9th century में, ये बात आ रही है। हम लोग कैसे अब मान लें कि 5000 साल पहले व्यास ने लिखा? ये बताएँ हमें।
जी। ठीक है, अभी मैं आपको क्या बताता हूँ, सुनो।
बोलिए। हुँ।
पाम लीफ था पर अभी तक पाँच हजार साल तक कोई पत्ता बच सकता है, वो मुझे बताओ। पाम लीफ का
अरे मैं सबूत मतलब आप ये कह रहे हैं कि आप ऐसे तो मैं भी कल्पना गढ़ दूँ ना, ऐसे तो मैं भी कल्पना गढ़ दूँ।
कल्पना नहीं है, हमको हमको गुरु परंपरा से पता चलता है, समझ रहे हो।
अ, नहीं ये कल्पना है। नहीं, नहीं गुरु क आप आप गुरु परंपरा है तो आप मुझे दिखाइए ना सबूत कि आपके कैसे 5000 साल पहले गुरु थे और 4000 साल पहले वाले गुरु कौन-सी भाषा लिपि इस्तेमाल करते थे, जो इंडस वैली के दौरान में।
हम्म। हम्म।
बताएँ ना हमें सबूत दिखाइए फिर।
हाँ, उससे ही तो गुरु परंपरा कहते हैं, समझ रहे हो।
सबूत तो दिखाना पड़ेगा आपको।
हमको हमारे गुरु से आता है नॉलेज, ठीक है, उसको ही चेन कहते हैं, उसको डिसाइप्लिक सक्सेशन कहते हैं अगर इंग्लिश में जाए तो।
गुरु सब अच्छा, अच्छा, अच्छा। अच्छा आज आज अच्छा रुकिए, नहीं अब सुन नहीं, नहीं काट नहीं रहा हूँ काट नहीं रहा हूँ।
ठीक, अब अगर मैं आपको अभी नहीं, सुनो सुनो, बोलना नहीं, काटो मत।
आपने जो सवाल खड़ा किया है उसी पे बोल रहा हूँ।
काटते हो।
ये बताइए आपके गुरु जितने भी हैं आज के डेट में, वो कौन-सी भाषा और लिपि इस्तेमाल कर रहे हैं, आज की डेट में? आपके जितने गुरु हैं, कौन-सी भाषा लिपि आज इस्तेमाल कर रहे हैं?
मतलब कि इसमें से ट्रांसलेट कर रहे हैं या लिख रहे हैं, ये स्पष्टीकरण कीजिए।
नहीं, जो आज की भाषा होगी उसी में तो लिखेंगे, पढ़ेंगे ना।
हाँ, इंग्लिश में, मोस्टली इंग्लिश में, इंग्लिश हिंदी गुजराती, ये तीन भाषा होती है मोस्टली, इंग्लिश और हिंदी होती है।
हाँ, तो कौन-सी भाषा इस्तेमाल कर रहे हैं? इंग्लिश अच्छा, अच्छा। अच्छा, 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 ये इस्तेमाल कर रहे हैं।
जी।
अच्छा ठीक है।
और उसमें ट्रांसलेट तो संस्कृत के श्लोक किए जाते हैं।
जब हिंदी नहीं था अच्छा गुजराती कब आया है?
हम्म, उसका कोई आइडिया नहीं।
नहीं आइडिया। हिंदी कब आया है?
होगा कुछ नहीं, तीन सौ चार सौ साल।
अच्छा, 300-400 साल भी नहीं है, 200 साल के अंडर का ही है, चलें।
हाँ, दो सौ तीन सौ साल।
इंग्लिश कब आया है? भारत में इंग्लिश कब आया है?
इंग्लिश तो तकरीबन दो सौ या डेढ़ सौ साल ही हुआ होगा, उससे ज्यादा नहीं हो सकता है अगर इतिहास माने तो।
हाँ, और यही यही 3 लैंग्वेज आ आज के जो है आपके गुरु इस्तेमाल कर रहे हैं, आप ये कहना चाह रहे हैं।
जी।
तो अब ये अब हाँ, हाँ, अब देखिए अब ये देखिए अब रुके, अब यहाँ पे पॉइंट अब आ गया आपका।
हाँ अभी मैं बता, हाँ आपका बहुत सही पॉइंट है। हाँ देखो।
सुने थोड़ा ध्यान से सुनिएगा। पिछले 200 साल के अंदर की लैंग्वेज आपके गुरु आज इस्तेमाल कर रहे हैं और आपका ये दावा है कि 5000 साल पहले की जो लैंग्वेज थी वो ऐज़ इट इज़ आज तक चली आई।
हम्म। जी।
जबकि 200 साल के अंदर ही आपने 3 लैंग्वेज अलग-अलग जनरेट कर ली और 5000 साल पहले क्या लैंग्वेज थी वो पता ही नहीं है।
जी।
इंडस वैली civilization की लैंग्वेज नहीं पता है।
जी जी।
इतना लाइम ड्यू टाइम ड्यूरेशन में आपका लैंग्वेज ही नहीं बदला और 200 साल में आपने 3 नई लैंग्वेज पकड़ ली। अंग्रेज़ों की अंग्रेज़ी पकड़ ली, आपने जो है हिंदी जन पकड़ ली, जो हिंदी जो है इधर जनरेट हुई है पिछले 150 साल के 100 साल के अंदर जनरेट हुई है, उसको आपने अपना हथियार बना लिया, लेकिन पिछले 5000 साल में आपकी लैंग्वेज ही नहीं चेंज हुई और लिपि का पता ही नहीं।
जी बट हम्म। हम्म जी।
तो ये ये इत अ, आपसे सुनेंगे ना स्पष्टीकरण तो हम आपसे सुनेंगे ही सुनेंगे।
जी जी बताओ।
यहाँ से ये पता चलता है कि जिस तरह से 200 सालों में आपने इतनी लैंग्वेज चेंज की है, उसी तरह से आपने लैंग्वेज बीच में हर समय कालखंड में भी चेंज हुई है। इंडस वैली civilization की जो लिपि भाषा है आप लोगों को नहीं आती, आप लोगों को तो इंडस वैली civilization का पता भी नहीं था। अंग्रेज़ों ने आके खोजा 1922-23 में उन्होंने खुदाई जब करवाते हैं, रखुलदास बंदोपाध्याय खुदाई करते हैं, तब एक नई सभ्यता पता चलती है। आपको जो है अ, मौर्यंस का नहीं पता था, मौर्यंस का भी जब इन लोगों ने खुदाई किया, जेम्स प्रिंसेप ने पहला पहली बार मौर्यंस का अभिलेख पढ़ा था 1937 में, 1837 में, तब जाके मौर्यंस का पता चला था, उनकी भाषा लिपि आप लोगों को नहीं पता थी। तो आप लोगों जो है ना, आप लोगों को कुछ भी नहीं पता होता है और क्यों नहीं पता होता है? क्योंकि हमेशा भाषा और लिपि चेंज होते रहती है। आप लोग झूठ बोलते हो कि 5000 साल से आप कैरी करके लाए हो। अगर कैरी करके 5000 से लेके आए होते तो आज की डेट में भी आपकी नहीं चेंज होती। जो 5000 से नहीं चेंज हुआ वो आज आके हिंदी बोलने लगेगा, गुजराती बोलने लगेगा। अरे आज भी वो संस्कृत ही बोलेगा, आज भी वही बोलेगा। जब सृष्टि के शुरू से आप ए, रुके थोड़ा-सा, सृष्टि के शुरू से आप लेकर चीजें आ रहे हो, ये आपका दावा है, तब तक नहीं बदला।
जी बोलो।
इधर आते ही पिछले 200-300 साल में आपकी भाषा लिपि सब चीज बदल गई, आप लिखने भी लगे। गुरु दर पुर गुरु परंपरा इतने हजार करोड़ों साल, लाखों साल आप लोगों का दावा है कि आप लोग नहीं बदले, ना लिखे कभी, आज आके लिखने लगे। तो ये आप लोगों का जो दावा है ना, ये बहुत ही इतना ज्यादा मतलब वो है, हास्यप्रद दावा है ये। ये कोई प्रमाण नहीं होता है। अब मुझे जो हम लोग चर्चा कर रहे थे पाम लीफ का, उसका आपने नहीं दिया। अब मैं आपसे जो है अब दूसरे मुद्दे पर बात करूँगा।
पहले इसका स्पष्टीकरण दूं मैं, ये लैंग्वेज वाला।
हाँ, कर लीजिए कर लीजिए कर लीजिए, स्पष्टीकरण कर लीजिए।
जी जी जी। एक सिम एक सिंपल जी, मैंने आपको जो आपने बोला ना हिंदी, गुजराती और इंग्लिश, सही बात है, ये 300 मतलब 200 साल 300 साल के अंदर की ही लैंग्वेज है, ठीक है।
हुँ। हुँ। हुँ।
ये लैंग्वेज जो है वो लोगों को समझाने की चेंज हुई है, जो ओरिजिनल जो ग्रंथ है संस्कृत की वो चेंज नहीं हुई है।
हुँ।
जैसे कि मान लो अगर हम विदेश में जाके संस्कृत बोलेंगे या किसी को भी संस्कृत बोलेंगे तो कोई संस्कृत समझ पाएगा? नहीं समझ पाएगा। तो आज के लोग क्या समझते हैं, तो भाई जो भारत में रहते हैं वो गुजराती, हिंदी, इंग्लिश, ओरिया, बंगाली वो समझते हैं। जो विदेश में रहता है वो ज्यादातर इंग्लिश या और उनकी देश की भाषा समझाते हैं। तो जो संस्कृत है उसको उनकी भाषा में ट्रांसलेट करके उनको समझाना रहता है, समझ रहे हो? और यही रीजन है कि लैंग्वेज चेंज हुई। वरना आप देखो, जैसे आपने बहुत बोला कि गुरु परंपरा है, नहीं सुनो, बोलना तो बोलना तो, नहीं काटो मत, काटो मत, बोलने दो, काटो मत।
चलें, हो गया हो गया हो गया हो गया। समझ ठीक है, बोल लो बोल लो, बोले बोले।
जी जी। संस्कृत जो ग्रंथ है, जैसे कि ले लो bhagavadgita ले लो, हम अभी ये ये पकड़ते हैं, हम दावा करते हैं कि पांच हजार साल पहले लिखा है, तो हमारी जो गुरु परंपरा है तो वो bhagavadgita तो सेम है, वो 700 श्लोक संस्कृत के श्लोक तो वो सेम ही है, ठीक है।
हुँ। हुँ।
पर उनको समझाने का तरीका अलग अलग होता है, वो समझ रहे हो? अगर अभी अगर अभी हमको जैसा मेरे मेरा ही ले लो, मुझे संस्कृत के बहुत श्लोक आते हैं, अभी मैं अगर बोलूंगा तो ये जितने भी दर्शक है वो संस्कृत नहीं समझ पाएंगे, तो उनको उसका गुजराती या इंग्लिश में भाषांतर देना होगा।
हुँ। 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 हुँ।
तो वो समझाने की लैंग्वेज चेंज हुई है। जो पांच हजार साल से जो गुरु परंपरा वाली भाषा है संस्कृत, वो कभी भी नहीं बदली है, ठीक है। तो वो आपका जो क्लेम था कि तीन बार बदली तो कितना बदला होगा, वो दरअसल गलत है, समझाने के लिए बदला है।
च
पर जो संस्कृत है वो तो एज it is ही रहा।
चले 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 आपने बहुत बहुत बोल दिया, वो गलत नहीं है, वो बिल्कुल सही है। अब उसका मैं सबूत भी आपको दिखाने की बात करूँगा। थोड़ा रुकें यहाँ पे कुछ सुपर स्टिकर आए हैं, उनको भी मैं पढ़ दूँ। अ, विवेक कुमार जी यहाँ लिखते हैं अनएजुकेटेड है, कब स्पिरिचुअलिटी पर बोलते हैं, कब हिस्ट्री पर पता है नहीं चलता, मैं समझ नहीं पा रहा हूँ इनको। अच्छा जी, विवेक कुमार जी, थैंक यू। और अकबर अली जी यहाँ अ, ठीक है।
जी अभी मेरा आप, आप, आपने बहुत सवाल पूछ लिया मैं।
अ, ठीक रुके रुके थोड़ा-सा रुके थोड़ा सुपर स्टिकर पढ़ लेने दीजिए, लोगों की प्रतिक्रियाएँ भी तो आ रही हैं ना, वो भी तो देखना पड़ेगा। अकबर अली यहाँ पे इनका सुपर स्टिकर है, बहुत शुक्रिया आपका अकबर अली।
जी जी जी
अच्छा, यहाँ पे मैं आप यहाँ पे आपने भाषा लिपि की जो बात की है, मैं एक स्क्रीनशॉट आपको शेयर कर रहा हूँ, थोड़ा-सा इसको देखें ये क्या कह रहा है।
जी अभी हाँ। हम्म,
क्या आप इसे देख पा रहे हैं?
हम्म। जी।
हाँ, पढ़ें जो थोड़ा पढ़ें तो ये क्या लिख रहा है?
नहीं, मुझे हिंदी वो पढ़ना नहीं आता।
अच्छा, हिंदी पढ़ना नहीं आता, आप साउथ इंडिया से हैं।
नहीं नहीं, साउथ इंडिया से नहीं हूँ मैं, अहमदाबाद साइड से हूँ, तो मुझे वो सिर्फ थोड़ा थोड़ा गुजराती मेन इंग्लिश आता है। हमारे इधर हिंदी का थोड़ा कम है।
अच्छा, कोई बात नहीं। कोई कोई बात नहीं, मैं आपको बता देता हूँ भाषा लिपि पर क्या चक्कर क्या है।
हम्म
जो भारत में कहीं पे भी जब भी कोई स- जो स्वर होते हैं, 12 स्वर होते हैं, देवनागरी लिपि में 12 स्वर होते हैं। आज की जो देवनागरी लिपि है उसमें 12 स्वर हैं।
हम्म,
इन 12 स्वर में से जो संस्कृत में जो प्रयोग होते हैं, ये 12 स्वर प्रयोग होते हैं।
हम्म, हम्म।
जैसे अ, संस्कृत में हलंत का इस्तेमाल होता है, किसी भी शब्द के लास्ट में हलंत का इस्तेमाल होता है। अ, अनुस्वार अ, विसर्ग, इन सब का जो है इस्तेमाल होता है और औ औ इस्तेमाल होता है और ए अ, इस्तेमाल होता है। लेकिन ये सारी चीज़ें जो है ना, जब आज से ईसा पूर्व में जब हम जाते हैं तो जितने हमारे लिखावट इंस्क्रिप्शन मिले हैं, उस समय ये स्वर भारत में विकसित नहीं हुए थे। और इसके सबूत के तौर पे भारत के जितने भी ओल्डेस्ट इंस्क्रिप्शन हैं ये मौजूद हैं कि उस समय भारत के लोग ये स्वर प्रयोग नहीं करते थे, क्योंकि जितने भी राजा थे और उनके जितने भी इंस्क्रिप्शन मिले उनमें ये स्वर और ये सारी चीजें नहीं मिलती हैं। तो यहाँ पे ये जो लिखा हुआ है ये धम्म लिपि की बात कर रहा है। धम्म लिपि बेसिकली उन लिपि को कहा जाता है जो पिछले थाउजेंड ईयर्स से पहले और बुद्ध के बाद की जो जो सभ्यता थी, पिछले डेढ़ हजार साल की जो सभ्यता थी, उसमें ये लिखावट प्रचुर मात्रा में पाई गई है। और इसमें सिर्फ अकेले सम्राट अशोक के तीस से ज्यादा इंस्क्रिप्शन मिल चुके हैं, बड़े छोटे सब मिलाकर। और गुप्ता वंश से लेकर शुंग से लेकर अनेकों राजाओं के इसमें इंस्क्रिप्शन मिले हैं। इवन साउथ इंडिया के जितने इंस्क्रिप्शन मिले हैं इन सब में इसका प्रयोग हुआ है। तो इन सब की जांच की गई है और ये पाया गया है कि जो बारह खड़ी आज इस्तेमाल हो रही है वो ईसा पूर्व या गुप्ता वंश से पहले जो है पाई ही नहीं जाती थी, यानी संस्कृत विकसित ही नहीं थी, डेवलप ही नहीं हुई थी संस्कृत। इससे ये पता चलता है। अब यहाँ पे आप एक सिंबल देख रहे होंगे, इंग्लिश में लिखा होगा के ए का और का का के ए ए की और ये की के ई ई कु कु के। और यहाँ पे आप देखे होंगे कि टोटल जो है ग्यारह यहाँ पे आपको दिखाए गए होंगे, वॉवेल्स दिखाए गए होंगे और इस जिसको हम स्वर कहते हैं। लेकिन इसमें से ये भी यहाँ पे लिखा हुआ है, लेकिन याद रहे सम्राट अशोक की धम्म लिपि में प्राप्त अभिलेखों में ऐ और औ स्वर का उपयोग नहीं हुआ है, ये ऊपर लिखा हुआ है। इससे ये पता चलता है कि ऐ और औ जो है ना, ये बाद में गुप्ता लिपि के बाद में इस्तेमाल की गई है और ये ऐसे स्वर हैं जो कि संस्कृत लिखने के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। बिना इन सब के और अह के बिना प्रयोग के संस्कृत लिखी ही नहीं जा सकती है।
तो संस्कृत तभी लिखी गई या तभी डेवलप हो सकती है जब वो स्वर और व्यंजन इस्तेमाल हो, अगर नहीं है तो नहीं कर सकते हैं आप। तो संस्कृत का जो डेवलपमेंट हुआ है वो ये माना गया है कि ईसा के बाद जो पाली थी, ये जो धम्म लिपि आप देख रहे हैं, इसमें लिखी जाने वाली जो भाषा थी पाली प्राकृत, उनका धीरे-धीरे संस वो हुआ है, संस्कारित किया गया है और यही धीरे-धीरे संस्कारित होकर स्वर भी बढ़ रहे हैं। जैसे 8 खड़ी से 9 खड़ी हुई, 9 से 11 खड़ी हुई, या 11 से जब 12 खड़ी हो जाती है देवनागरी लिपि में, तब कंप्लीट संस्कृत लिखना पॉसिबल होता है। तो आप अगर किसी चीज को नहीं लिख पा रहे हैं मुंह से, मुंह में भी अगर आप कुछ बोलना चाहते हैं कि हम मुंह से ही कुछ हम दोहे, छंद या मंत्र बना लें, तो उसके लिए जरूरी है कि वो जो है उसको हम बोली कहते हैं, वो भाषा नहीं होती है। तो जब जो आप अभी तक दावा कर रहे थे कि हम लोग वेद को या ये जितने भी आपके धर्म ग्र- ग्रंथ और जितने भी शास्त्र हैं हम लोग पीढ़ी दर पीढ़ी ढोते हुए लाए हैं, उसके लिए संस्कृत भाषा होनी जरूरी थी। संस्कृत भाषा अगर होती तो ये सारे बारह खड़ी ऑलरेडी पहले से अवेलेबल होती, और अ- अगर ऑलरेडी पहले से अवेलेबल होती तो ये जितने भी राजा हैं, जितने भी जैसे गुप्त वंश को अ- अक्सर हाँ इतिहासकार बहुत सारे लोग जो हैं दावा कर देते हैं कि ब्राह्मण इसमें थे, ब्राह्मण थे, तो फिर आप अशोक पर भी दावा करते हो, पुष्यमित्र शुंग पे दावा करते हो, सब पे आपने दावा किया है, या फिर आपने हेलोडोरियस का एग्जाम्पल दिया, वहां पे भी ये सब नहीं पाई गई हैं। तो वहां पे भी अगर संस्कृत होता तो ये सारे जो स्वर हैं वो जरूर पाए गए होते हैं, लेकिन नहीं मिलता है क्योंकि संस्कृत तब तक डेवलप ही नहीं हुई थी। आपका जो धर्म ग्रंथ है वो आया है तकरीबन अ, जो बौद्ध मार्ग है उसके बाद डेवलप हुआ है। अब मैं ये तो एक एग्जाम्पल दिखाया।
जी ये बिल्कुल गलत है।
अब अब मैं हाँ, हाँ, वो उसका थोड़ा रुक जाइए, अब बोल तो लेने दीजिए, कंप्लीट करने दीजिए।
ये आखिरी पॉइंट बोला वो बोल।
अब मैं इसका एक सबूत दिखाता हूँ आपके गीता से।
बोलो बोलो।
गी, हाँ, गीता से आपका सबूत दिखाना जरूरी है क्योंकि आप लोगों का जो दावा है ना वो आपके यथा, चूंकि आप iskcon के जो प्रभुपाद हैं उन्हीं का आप मानते हैं, तो मैं उन्हीं का ही सबूत अ, दिखाऊंगा। और
जी निकालिए, दूसरे अध्याय का श्लोक निकालिए, निकालिए।
अ, एक मिनट, क्या बताया आपने?
हाँ निकालिए श्लोक।
हाँ, वो मैं आपको निकाल के बताता हूँ, थोड़ा सा आप वो रखें, एक मिनट, सिक्सटी,
हाँ, छब्बीस नंबर वाला क्या?
रुके रुके, थोड़ा सा रुक जाइए।
छब्बीस ना, दो पॉइंट छब्बीस, अथ चैनम नित्य जातम वाला।
हम्म, थोड़ा सा रुक जाइए, इत्मीनान थोड़ा सा रखिए, मैं आपको ओपन करके ही दिखा देता हूँ।
जी निकालिए निकालिए।
हम्म। और ये बात जो है सिर्फ एक दो की बात नहीं है, पूरा का पूरा जो है जितने भी जो एक्सपर्ट लोग हैं उन सभी का ये दावा है, तो ये चीज आपको भी जाननी जरूरी है।
हम्म हम्म।
हम्म, कहाँ चला गया गीता यथारूप।
हम्म, ये 26 नंबर है, है ना?
जी, व्यवहारिक वाला ना, पता है मेरे को ये पहले से।
चलें। हाँ, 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 बताएँ क्या इसमें आपके जो प्रभुपाद जी हैं, देखिए ये क्या कहते हैं।
वैभाषिक। जी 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 जी।
ये चैप्टर टू का 26 श्लोक है, इसमें प्रभ हाँ, इसमें प्रभुपाद जी जो हैं इसका अनुवाद करते हैं कि किंतु यदि तुम यह सोचते हो कि आत्मा अथवा जीवन का लक्षण सदा जन्म लेता है तथा सदा मरता है, तो भी हे महाबाहु तुम्हारे शोक करने का कोई कारण नहीं है।
छब्बीस श्लोक है। जी जी जी। हम्म।
अच्छा, ये जब कहते हैं तो इसको चूंकि गुरु की जरूरत पड़ती है एक्सप्लेनेशन की, क्योंकि आमतौर पर लोग समझ नहीं पाते, तो प्रभुपाद जी जो हैं वो इसका एक्सप्लेनेशन करते हैं।
जी जी।
एक्सप्लेनेशन में वो लिखते हैं, तात्पर्य सदा से दार्शनिकों का एक ऐसा वर्ग चला आ रहा है जो बौद्धों के ही समान यह नहीं मानता कि शरीर के परे भी आत्मा का स्वतंत्र अस्तित्व है। ऐसा प्रतीत होता है कि जब भगवान कृष्ण ने bhagavadgita का उपदेश दिया तो ऐसे दार्शनिक विद्यमान थे जो लोकायतिक तथा वैभाषिक नाम से जाने जाते थे। ठीक है, ये इन्होंने कह दिया। अब वैभाषिक की इन्होंने चर्चा कर दी, देखिए ध्यान दीजिएगा, लोकायतिक दो कहा इन्होंने कि भगवान कृष्ण से पहले लोकायतिक भी थे और वैभाषिक भी थे।
हाँ हाँ हाँ। जी।
ऐसे दार्शनिकों का मत है कि जीवन के लक्षण भौतिक संजोग की एक परिपक्व अवस्था में ही घटित होते हैं।
हम्म।
आधुनिक भौतिक विज्ञानी तथा भौतिक भौतिकतावादी दार्शनिक भी ऐसा ही सोचते हैं। देखिए ये प्रभुपाद कह रहे हैं कि आधुनिक भौतिक विज्ञानी भी वैसा ही सोचते हैं जैसा वैभाषिक सोचते थे।
हम्म हम्म हम्म,
ठीक है ना, ये बात कह रहे हैं।
जी जी।
अच्छा, उनके अनुसार शरीर भौतिक तत्वों का संजोग है और एक अवस्था ऐसी आती है जब भौतिक तथा रासायनिक तत्वों के संजोग से जीवन के लक्षण विकसित हो उठते हैं।
हम्म हम्म।
नृतत्व विज्ञान इसी दर्शन पर आधारित है। संप्रति अ- अनेक छद अ, छद्म धर्म जिनका अमेरिका में प्रचार हो रहा है इसी दर्शन का पालन करते हैं और साथ ही शून्यवादी, ये देख लीजिए, ये लिख रहे हैं, साथ ही शून्यवादी अभक्त बौद्धों का अनुसरण करते हैं।
हम्म।
अब ये यहाँ पे दो चीजें, अ, दो शाखाओं का नाम लिए हैं।
जी
पहली बौद्ध की एक शाखा है वैभाषिक, उसका नाम लिया है कि कृष्ण से पहले थे।
जी जी
दूसरा यहाँ पे फिर इन्होंने शून्यवाद का भी नाम लिया है और शून्यवाद भी बौद्ध मार्ग की ही शाखा का नाम है।
जी।
दूसरी शाखा है शून्यवाद, जिसको कि माध्यमिक भी कहा जाता है, और जो दक्षिण भारत के रामानुजा, अ, रामानुज जो थे उनका फा-, उनको कहा गया है फाउंडर, कि जब वो बुद्धिस्ट थे तो उन्होंने इसको फाइंड आउट किया था शून्यवादी, तो इसका भी इन्होंने नाम लिया।
जी। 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 जी जी जी।
अब आगे ये लिखते हैं, यदि अर्जुन को आत्मा के अस्तित्व में विश्वास नहीं था, जैसा कि वैभाषिक दर्शन में होता है, तो भी उसके शोक करने का कोई कारण न था। अब यहाँ पे ये अर्जुन की तुलना भी कर रहे हैं कि अर्जुन जो सोच रहा है कि आत्मा के अस्तित्व में मुझे विश्वास नहीं है, और ऐसा वैभाषिक दर्शन यानी कि जो बौद्धिस्टों का जो वैभाषिक दर्शन है, बुद्धिस्ट जो है आत्मा नहीं मानते, वो उससे तुलना कर रहे हैं कि तो भी ऐसा कारण न था, कोई भी मानव थोड़े से ये आगे देखें, हाँ, रसायनों की क्षति के लिए शोक नहीं करता तथा अथवा कर कर्तव्य पालन नहीं त्याग देता।
हम्म हम्म। जी जी जी। हम्म।
दूसरी ओर आधुनिक विज्ञान तथा वैज्ञानिक युद्ध में शत्रु पर विजय प्राप्त करने के के लिए न जाने कितने टन रसायन फूंक देते हैं। अब आगे फिर वैभाषिक दर्शन की ये चर्चा करते हैं कि वैभाषिक दर्शन के अनुसार आत्मा शरीर के क्षय होते ही लुप्त हो जाता है। अतः प्रत्येक दशा में चाहे अर्जुन इस वैदिक मान्यता को स्वीकार करता कि अणु आत्मा का अस्तित्व है या कि वह आत्मा के अस्तित्व को स्वीकार नहीं करता, उसके लिए शोक करने का कोई कारण न था। मतलब प्रभुपाद यहाँ पे ये कह रहे हैं कि चाहे आत्मा है चाहे नहीं है, दोनों ही केस में वो चर्चा कर रहे हैं कि यहाँ पे अर्जुन को शोक का कारण न था। और तुलना कर रहे हैं वैभाषिक से क्योंकि वो आत्मा को नहीं मानते। आगे देखिए, इस सिद्धांत के अनुसार चूंकि पदार्थ से प्रत्येक क्षण असंख्य जीव उत्पन्न होते हैं और नष्ट होते रहते हैं, अतः ऐसी घटनाओं के लिए शोक करने की कोई आवश्यकता नहीं है। यदि आत्मा का पुनर्जन्म नहीं होता तो अर्जुन को अपने पितामह तथा गुरु के वध करने के पाप फलों से डरने का कोई कारण न था। किंतु साथ ही कृष्ण ने अर्जुन को व्यंग पूर्वक महाबाहु कहकर संबोधित किया क्योंकि उसे वैभाषिक सिद्धांत स्वीकार नहीं था। अब ये देखिए यहाँ पे कह रहा है कि कृष्ण ने अर्जुन को व्यंग पूर्वक महाबाहु संबोधित किया क्योंकि उनको वैभाषिक सिद्धांत यानी बौद्धों का जो वैभाषिक ब्रांच है वो स्वीकार नहीं था, जो वैदिक ज्ञान के प्रतिकूल है, क्योंकि वैभाषिक ज्ञान जो है वैदिक मार्ग से उल्टा होता है, प्रतिकूल है ये कह रहे हैं।
जी जी।
क्षत्रिय होने के कारण और अर्जुन का संबंध वैदिक संस्कृति, ये आगे अपनी जो भी बात है इसके बाद से आपका जो है ये देखिए कि 27 श्लोक शुरू हो जाता है।
जी जी जी।
तो कुल मिला के चैप्टर 2 का जो आपका ये श्लोक था चैप्टर ये यथारूप iskcon का, इसमें प्रभुपाद जी जब एक्सप्लेन कर रहे हैं तो बार-बार नाम लिया इन्होंने किसका, तो बौद्धों का, उनकी ब्रांचेस का। अब आप हमें ये बताइए कि प्रभुपाद जी ने एक्सप्लेनेशन में बौद्धों का क्यों उदाहरण दिया, क्या उनको भी ऐसा, और उन्होंने साफ-साफ लिखा है यहाँ पे कि ऐसा लगता है कि ऐसा एक मत जो है पहले से चला आ रहा था, ठीक है ना, जो आत्मा को नहीं मानते थे, और अर्जुन भी उसी तरह के प्रश्न खड़ा कर रहा है।
जी जी।
अब ये बताइए मुझे कि कृष्ण, ये सारी चीजें जो है वैभाषिक और शून्यवाद, ये तो आई है दूसरी तीसरी सदी में भारत में, तो ये चीजें जो है आपका गीता, ये कैसे 5000 साल पुराना हो गया?
जी। जी।
बताओ मैं अभी आपको।
हुँ। हाँ, बताइए।
अगर देखो, अगर आप अच्छे से देखो तो स्टार्टिंग का जो पहला सेंटेंस है, देखो मेरे पास इंग्लिश में है, इंग्लिश में बोलूंगा, फिर मैं समझाऊंगा।
हुँ। हुँ, हुँ।
There is always a class of philosophers almost akin to the Buddhist.
hmm.
Prabhupada कहते हैं कि हमेशा से ऐसा दार्शनिकों का वर्ग रहा है कि जो कि बुद्धिस्ट जो बौद्ध धर्म वाले हैं उनसे मिलता जुलता है। अभी इधर प्रभुपाद ये नहीं कह रहे हैं कि वो बौद्ध धर्म वाले ही हैं, अभी प्रभुपाद ये कह रहे हैं कि वो बौद्ध से मिलता जुलता है।
हुँ। हुँ। हुँ।
अभी प्रभु अगर हम हाँ पढ़ते हैं।
आगे पढ़े ना, आगे आगे पढ़ें आगे पढ़ें। हुँ, हुँ।
जी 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 जी।
हुँ।
अभी ऐसा है कि इसमें when Lord Krishna spoke the Bhagavad Gita, it appears that such philosophers existed and they were known as the Lokayatikas and Vaibhasikas. जी।
हुँ, हुँ।
और प्रभुपाद फिर ये भी लेते हैं कि ये लोग जो है ये आत्मा में नहीं मानते हैं, ये ऐसा मानते हैं कि रसायनों से और भौतिक शरीर के कॉम्बिनेशन।
हुँ। साउंड आपकी चली गई है। आपकी साउंड हाँ, अब आ रही है।
आ रही है आवाज?
हाँ, बोलें।
हाँ हाँ जी जी। फिर प्रभुपाद लिखते हैं कि जो वैभाषिकास है और ये लोकायतिकास है वो ऐसा मानते हैं कि आत्मा नहीं है और जो रसायन है उनके कॉम्बिनेशन से ही जीव उत्पन्न होता है और शरीर के मृत्यु के बाद सब खत्म हो जाता है। और फिर वो भी मार्क करते हैं कि आजकल के जो भौतिक साइंटिस्ट हैं वो भी उसी चीज को मानते हैं। ठीक है, अभी अगर मैं बात करूं तो प्रभुपाद ने ये जो लिखा है कि इसका नाम क्या है, वैभाषिकस, वैभाषिकस।
हुँ।
अभी प्रभुपाद ने ये कहीं नहीं लिखा है कि ये बुद्ध वाले वैभाषिकस थे कि जब उस टाइम उनका इन्फ्लुएंस था।
हुँ। अच्छा, वैभाषिका और अच्छा, अच्छा, आप नीचे पढ़िए ना उसमें, उन्होंने अभक्त बौद्ध का भी चर्चा किया है जो अमेरिका को मानते हैं, शून्यवाद की भी चर्चा की है।
ठीक है, हाँ पढ़ रहा हूँ, पढ़ रहा हूँ, पढ़ रहा हूँ, पढ़ रहा हूँ, पढ़ रहा हूँ।
पढ़ें आगे, आगे पढ़ें अभी।
जी हाँ, जी जी जी।
हुँ।
The science of anthropology is based on this philosophy. Currently, many pseudo religions now becoming fashionable in America are also adhering to this philosophy, as are the nihilistic non-devotional Buddhist sects. अभी प्रभुपाद ये कह रहे हैं, ये bhagavadgita के जब बोला अर्जुन ने, तो उस समय भी ऐसे कुछ दार्शनिक लोग थे। तो दार्शनिक लोग तो सब जगह होते ही है फिलोसोफर। तो प्रभुपाद कह रहे हैं तब भी ऐसे जो लोग थे कि जिनका मान्यता ऐसी थी कि जैसी अभी बुद्धिस्ट लोगों की है कि भाई शून्यवाद, वो उनकी भी मान्यता थी। और आज का अभी प्रभुपाद क्या लिखे, currently many pseudo religion, pseudo religion का मतलब क्या होता है, तथाकथित धर्म, तथाकथित धर्म।
हाँ, हाँ, बोलिए, बोलिए, पढ़िए। फिर आपकी साउंड चली गई है।
अभी आ रही है?
हाँ, अभी आ रही है अभी आ रही है, बोलिए।
आ रही है या नहीं आ रही है?
आ रही है आ रही है, ब- बताएँ बताएँ, बोलते रहें।
हाँ हाँ हाँ, तो प्रभुपाद जी अभी ऐसा लिख रहे हैं कि जो अभी के ऐसे जो तथाकथित धर्म है वो भी कुछ नाम लेकर नहीं बोला है, पर ऐसे बहुत सेक्ट है वो भी फॉलो करते हैं और उनकी श्रेणी में अभक्त बुद्धिस्ट लोग भी आते हैं। अभी इसमें प्रभुपाद जी ने ऐसा कहीं भी नहीं कहा है कि पाँच हजार साल पहले बौद्ध धर्म था, उसके पहले इसीलिए प्रभुपाद ने स्पेसिफिक मेंशन कर दिया कि अकाइन बुद्धिस्ट, कि बुद्धिस्टों के जैसे, बुद्धिस्ट नहीं उनके जैसे, समझ रहे हो, बुद्धिस्ट नहीं उनके जैसे, उनकी फिलोसॉफी मैच होती हो ऐसा, पर वो बुद्ध का नहीं बताया है, क्योंकि भागवतम में ही ऐसा आता है कि भाई बुद्ध धर्म कलयुग में जन्म लेंगे।
हाँ। हुँ। हुँ। हुँ, हुँ। अच्छा। हुँ। हुँ, हुँ। अच्छा, अच्छा। अच्छा, आप आप ये ये आप ये कहना चाह रहे हैं कि इन्होंने जो लोकायत तथा वैभाषिक की बात की और इन्होंने कहा कि वैभाषिक जो हैं वो आत्मा को भी नहीं मानते।
जी।
इन्होंने ये भी कहा कि वैभाषिक जो है वो ब- जो आधुनिक जो भौतिक वैज्ञानिक तथा भौतिकवादी दार्शनिक है वो भी वैभाषिक की तरह सोचते हैं।
जी जी।
उन्होंने ये तक कह दिया कि वो भी वैभाषिक की तरह सोचते हैं और उन्होंने ये भी कह दिया कि अमेरिका में इस तरह का प्रचार होता है और शून्यवादी अभक्त बौद्ध का अनुसरण करते हैं।
जी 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 जी। जी जी।
इन्होंने इतनी बड़ी-बड़ी बातें वैभाषिक अब ये बताइए भारत में वैभाषिक दर्शन क्या है?
जी जी।
थोड़ा गूगल पे सर्च कीजिए तो। आपने तो अभी कह दिया कि भई ये वो वाले नहीं हैं, लेकिन थोड़ा सर्च कीजिए कि वैभाषिक दर्शन जो है भारत भारत में वैभाषिक दर्शन आप मेरी बात सुने हाँ।
नहीं नहीं, अभी जो बाद बाद नहीं नहीं, हाँ वो मैं समझ गया अभी। नहीं नहीं, मैं समझ गया आप क्या कह रहे हो, वो बताता हूँ सुनो।
हुँ। हुँ।
जो बा- अभी लिखा ना कि अमेरिका में जिसका प्रचार प्रसार हो रहा है और लोग ये बुद्धिस्ट का मान रहे हैं।
आप आप सुनिए मेरी बात मेरी बात सुनिए।
सुनो, मुझे बोलने दो, खत्म करने दीजिए।
आप ये बताइए आपने कहा आपने कहा कि वैभाषिक दर्शन जो है वो बौद्धों की नहीं बात कर रहे हैं। मैं आपसे कह रहा हूँ कि आप एक बार अच्छा वैभाषिक बौद्ध है ना?
किसने बोला? ऐसा नहीं बोल रहा हूँ मैं, सुनिए आप।
बौद्धों की बात कर रहे हैं ना?
हाँ वो तो बहुत है, पर अभी सुनो मैं क्या कह रहा हूँ, सुनो।
बौद्ध अच्छा, शून्यवादी कौन है शून्यवादी कौन है?
सुनो तो मैं बोलूं, बोलूं मैं?
आप सुनिए मेरी बात को, पहले मेरी बात सुनें, शून्यवादी कौन होते हैं?
हाँ। शून्यवादी वो होता है कि जो उनको इंग्लिश में वॉइडिज्म कहा जाता है कि भाई मरने के बाद सब खत्म हो जाता है, कुछ नहीं है, सब जीरो है, शून्य, शून्य मतलब जीरो, मिंडा, खत्म, सब ओवर हो जाता है, इस शरीर के साथ खत्म होने के बाद सब खत्म हो जाता है, वो शून्यवाद है।
हुँ। अच्छा। किसकी ब्रांच है? किस किस किसकी अच्छा, किस किसकी ब्रांच है वो?
हम्म?
वो किसकी ब्रांच है?
वो वैभाषिकस के ब्रांच के अंदर आती है, शून्यवाद की फिलोसॉफी जो है।
शून्यवाद और वैभाषिक कौन से अ, धम्म के ब्रांचेज़ हैं?
अभी का जो करंट वैभाषिकस है वो बुद्धिस्ट की ब्रांच है।
अच्छा, अब पहले किसी और की ब्रांच थी क्या?
नहीं, पहले तो वो नाम था, इसीलिए प्रभुपाद बता रहे कि पाँच हजार, इसीलिए देखो पहले क्या मेंशन किया कि बुद्ध के जैसे, बुद्ध नहीं।
अच्छा। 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 <laughs> थोड़ा थोड़ा रुक जाए, थोड़ा चैन से साँस लीजिए। देखिए, अब मैं अब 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 थोड़ा थोड़ा थो- थोड़ा रुक जाइए रुक जाइए।
सही समझ रहे हो ना, इसीलिए पहले ही प्रभुपाद ने मेंशन कर दिया है कि वो बुद्धिस्ट नहीं थे,
आपको जो है ना आप हाँ, ठीक है, बुद्धिस्ट नहीं थे ना थोड़ा-सा और आपको ज्ञान दे हाँ, थोड़ा-सा और दिखा हाँ, उनके जैसे थे ना, दिखा दे थोड़ा-सा और ज्ञान दे देता हूँ।
उनके जैसे थे, उनके जैसे थे। ये दिखाओ दिखाओ।
थोड़ा-सा आप ये भी पढ़िए, ये ब्रह्मसूत्र का नाम सुना है क्या आपने?
हम्म, हाँ सुना है।
थोड़ा अच्छा आपको तो देवनागरी लिपि पढ़ने नहीं आती है, मैं पढ़ के सुना देता हूँ।
हम्म।
देखिए, गीता में ब्रह्मसूत्र का बिल्कुल क्लियरली उल्लेख किया गया है। ब्रह्मसूत्र पदे की चर्चा आई हुई है, चैप्टर 13 जो है उसका फोर्थ श्लोक में चर्चा है।
जी। जी जी जी।
तो उसमें जो है ये साफ-साफ ये बात क्लियर कही गई है कि ब्रह्मसूत्र लिखे जाने के बाद ही गीता की रचना हुई है। आप जो ये बार-बार 5000 साल 5000 साल का जो बोल रहे थे, यहाँ पे जो एक्सपर्ट्स लोग हैं उन्होंने साफ-साफ ये चीज जाहिर की है कि गीता की रचना तभी हुई है, गीता से पहले ब्रह्मसूत्र ऑलरेडी अवेलेबल था और तभी ब्रह्मसूत्र पद की चर्चा हुई है इसमें।
हाँ हाँ। जी। जी।
अच्छा, इसके बाद से अब क्या होता है कि एक जैकोबी एक एक्सपर्ट हैं, उनके अनुसार जो है उन्होंने बताया है कि ब्रह्मसूत्र की रचना कब हुई है।
जी। हम्म।
तो उन्होंने कहा है कि दूसरी सदी से लेकर पांचवी सदी के बीच में ब्रह्मसूत्र की रचना हुई है।
हम्म।
ये जैकोबी का कहना है।
जी।
हम लोग तो ये भी नहीं मानते, हम तो इससे भी नीचे जानते हैं, लेकिन भाई जो लोग जिसको सब लोग मानते हैं या जो लोग थोड़ा ये लोग पीछे रखते हैं तो उनको मानते हैं, वही हम ले लेते हैं।
जी।
तो ये कह रहे हैं कि दूसरी से पांचवी सदी के बीच में ब्रह्मसूत्र की चर्चा हुई है।
जी जी।
चलो ठीक है जी।
जी। जी।
अब पांचवी सदी तक में अगर ब्रह्मसूत्र की रचना हुई है, आप ब्रह्मसूत्र की चर्चा अगर गीता में आ रही है, इसका मतलब पांचवी सदी के बाद गीता की रचना हुई है। आगे देखें, ब्रह्मसूत्र में बुद्ध दर्शन के चार संप्रदाय, वैभाषिक, सौतांत्रिक, योगाचार और माध्यमिक, माध्यमिक मतलब शून्यवाद, इनका खंडन है। अब ये जो ब्रह्मसूत्र है, ये शंकराचार्य ने ब्रह्मसूत्र का वो किया था, भाष्य किया था नौवीं सदी में।
हम्म। हम्म।
उसने क्या किया कि इन ब्रह्मसूत्र में बौद्धों का ही खंडन किया। किसका किसका? बौद्धों की जो चार मुख्य ब्रांच थी, वैभाषिक, सौतांत्रिक, योगाचार और माध्यमिक, उसका खंडन किया।
हम्म।
आपके गीता में भी प्रभुपाद ने इसी वैभाषिक का खंडन किया, इसी वैभाषिक का उदाहरण दिया, वैभाषिक और शून्यवाद का, जो इसमें माध्यमिक लिखा हुआ है इसका।
हम्म। हम्म। जी।
और देखें, योगाचार का विकास असंग और वसुबंधु वसुबंधु नामक भाइयों ने 350 ईस्वी के दौरान किया था।
हम्म हम्म।
इससे 40-50 वर्ष बाद ही योगाचार इतना प्रसिद्ध हुआ होगा कि इसको पृथक खंडन करने के लिए ये आपके ब्रह्मसूत्र बनाए गए होंगे।
जी।
तो जो जो भी एक्सपर्ट हैं वो बोल रहे हैं कि गीता जो है पांचवी सदी के बाद की ही रचना है, जब पांचवी सदी में ब्रह्मसूत्र ऑलरेडी बन गया था। ये बात यहाँ पे कही जा रही है।
हम्म।
और ये वो लोग हैं जो इतना फ्लेक्सिबल रखे हैं।
जी।
मैं मेरे जो सबूत हैं उसमें तो मैं 10वीं 11वीं सदी तक कोई सबूत ही नहीं मिलता है आपके गीता का, फिर भी इनकी अगर मैं बात मान लूं, जो ये आपके लोग जो कहते हैं, उनके अनुसार भी आपका गीता जो है पांचवी सदी से पहले का साबित ही नहीं होता, गुप्ता वंश तक का भी आपका साबित नहीं होता। और आप लोग जो है 5000 साल का आप क्लेम कर रहे थे शुरू से ही।
जी।
ये देखिए, अब मुझे आप बताइए कि जो गीता देवनागरी लिपि में आज अवेलेबल है, जो आ, और गुप्ता वंश में देवनागरी लिपि नहीं चलती थी, गुप्ता वंश में गुप्त लिपि चलती थी, धम्म लिपि चलती थी।
जी।
और धम्म लिपि जो है, ये सारी लिपियां जो है अंग्रेजों ने पढ़ी हैं 20वीं सदी में, किसी को नहीं आता था, भारत के कोई नहीं पढ़ पाया था। आपको जो ये 13वीं सदी में जब मोहम्मद ये तुगलक जो था उसने बुलवाया सारे ब्राह्मणों को कि अशोका इंस्क्रिप्शन है स्तंभ पे, उसको पढ़ ले, नहीं पढ़ पाए कोई भी। फिर जो है नाइनटीन सेवेंटीन सेवनटीन नाइंटी फोर में विलियमसन ने पूरे अशोका का इंस्क्रिप्शन का कॉपी किया और उसको भेज दिया काशी के पंडों के पास कि भैया ये पढ़ के दिखाओ, तुम लोग कहते हो 5000 साल पहले का तुम लोगों को लिखावट आती है, वेद व्यास पढ़े हैं। उन लोगों ने उसको पढ़कर क्या बताया, पूरी एक मोटी किताब तैयार की और बोला कि ये भीम की गदा है और उसमें महाभारत की बात लिखी हुई है। फिर जो है नाइनटीन उसके, नाइनटीन सेवनटीन नाइंटी फोर के बाद 1837 में जेम्स प्रिंसेप ने पहली बार पढ़ लिया अशोका वो स्तंभ लेख जो था उसको, तब पता चला कि नहीं नहीं ये तो कोई और राजा है जो ईसा से 250 साल पहले 300 साल पहले का व्यक्ति है। तब जाके पता चला था कि ये लिपि इन लोगों को नहीं पढ़ने आती है, ये झूठ मूठ का इसको भीम की गदा बता दिए थे। तब यहां से पोल खुली है। तो गीता जो है ना, मैंने आपको 3-4 प्रमाण दिखा दिए कि आपके प्रभुपाद भी इन व्यभासी की चर्चा करते हैं, शून्यवाद की चर्चा करते हैं, जो दूसरे अदर लोग भी हैं, जो विदेशी स्कॉलर्स हैं, वो भी इस बात की चर्चा करते हैं कि आ, जो गीता जो है वो फिफ्थ सेवेंथ सेंचुरी के बाद ही रची गई है। और इसमें स्पष्ट तौर पे जो जिस तरह से ब्रह्मसूत्र ने बौद्ध मार्ग का खंडन करने के लिए लिखा गया था, उसी तरह से गीता भी जो आत्मा का अनात्मा का जो कंसेप्ट है, बौद्ध मार्ग में आत्मा नहीं मानते लेकिन गीता में आत्मा लाई गई है, तो इन लोगों ने बाद में आत्मा को प्रूफ करने के लिए गीता की रचना की है और उसमें प्रूफ भी बाकायदे कर रहे हैं। ये सारी बातें आई हुई हैं। अच्छा, आपका जो गीता है ये वेदों का खंडन भी करता है। आपका गीता जो है वो बताइए वेद से इसका कंट्राडिक्शन है कि नहीं है, ये बताएं हमें। के महोदय अपनी माइक अनम्यूट कर लीजिए, कहाँ चले गए?
जी जी।
हाँ बताइए, आपका जो गीता है उसका वेदों से कंट्राडिक्शन है कि नहीं है?
हाँ। जी बिल्कुल नहीं है।
अच्छा, बिल्कुल भी नहीं है, बड़ी अच्छी।
बिल्कुल।
अच्छा अच्छा, मतलब आपका जो है वेद को सपोर्ट करता है, वेद वेद विरोधी नहीं है।
जी हाँ, क्योंकि अगर आप अगर आपके पास श्लोक है तो निकाले और bhagavadgita के पंद्रहवें अध्याय का पंद्रहवां श्लोक निकालो। मैं मैं शेयर करता हूँ, रुको।
हाँ शेयर कीजिए, शेयर कीजिए, आप दिखाइए, दिखाइए, हम लोग देखेंगे आज।
तेरे कहाँ से?
और आप जो आपने कहा कि आपका जो है वो नहीं है, मैं, मैं आपको दिखाता हूँ अध्याय 2 का 42।
एक मिनट। निकाल लीजिए, आप भी निकाल लीजिए ताकि आप दिखाएँ कि भैया वेद जो है आपसे इनका कंट्राडिक्शन है कि नहीं है। ये जो है आप लोगों ने हालाँकि जितनी भी लीपा-पोती या कुछ भी किया है, उसके बावजूद भी जो है एक मिनट, कहाँ ये चले गए क्या ये? आप चले गए थे क्या?
नहीं नहीं, वो बाहर खड़ा था, आप अंदर नहीं ले रहे थे। आपका ध्यान नहीं होगा शायद।
नहीं, नहीं। नहीं, मैं तो आपको अंदर ही तो रखा था, आप चले कोई बात नहीं, बताएँ।
हाँ निकालो हाँ। इस- इसमें मेरा शेयर मेरा शेयर नहीं हो रहा, आप शेयर करो।
आपका बार-बार कट जा रहा है, आपका बार-बार
आप पंद्रहवें अध्याय का पंद्रहवा श्लोक शेयर करो, हिंदी वाला।
अच्छा, 1 मिनट।
आपके पास पड़ा है ना?
अध्याय 15 का
फिफ्टीन फिफ्टीन फिफ्टीन।
अच्छा, अध्याय 15 का 15।
हम्म।
देखें ये कौन-सा शेयर हो रहा है। क्या कुछ दिक्कत आ रही है क्या इसमें शेयर में? एक मिनट। बोलिए, बोलिए, अगर आप बोल सकते हैं तो बोल दीजिए तब तक, हम लोग सुन लेंगे।
और वो अगर वो हिंदी का दिखाएगा तो ज्यादा अच्छा रहेगा ना, इसीलिए आप शेयर करो ना मेरा, क्योंकि पीसी नहीं है, मैं फोन में कर रहा हूँ तो शेयर नहीं हो रहा मेरा।
अध्याय हाँ। कर अच्छा ठीक है, ठीक है, मैं करता हूँ, शेयर कर देता हूँ आपका जो है, वो भी कर देता हूँ। देखिए अब 8 सिर्फ़ 10 मिनट बचे हैं, आपने 2 घंटे का समय लिया था। और
बा- हाँ निकालो तो आप पंद्रह का पंद्रह। और वेद को कॉन्ट्रेडिक्ट नहीं करता है क्योंकि गीता।
1 मिनट अ, आप अच्छा वेद ये प्रभुपाद जी ने जो अनुवाद किया है उसमें आप बता रहे हो ना?
नहीं नहीं, वो ट्रांसलेशन में ही आएगा, अनुवाद तो ठीक, जो ये ओरिजिनल श्लोक है उसमें ही आएगा, आप निकालो आप।
अच्छा। अच्छा, ओरि ओरिजिनल जो श्लोक है उसी में आ जाएगा, ठीक है, उसी में निकाल उसी में निकाल लेते हुँ, हुँ।
आता है जैसे उसी में आ जाएगा। मुझे मुंह पर श्लोक याद है पर अ, क्या हिंदी का ट्रांसलेशन अगर दिखाई देगा सबको तो अच्छा रहेगा।
अच्छा, मैं तब तक तब तक पढ़ देता हूँ ना, कुछ और भी लोग ट्रांसलेट किए हैं, आपके प्रभुपाद जी भी ट्रांसलेट किए हैं, वो भी हम देखेंगे। कुछ और लोग भी ट्रांसलेट किए हैं, तब तक मैं पढ़ देता हूँ।
या आपके पास अगर प्रभुपाद का है तो वही निकालो ना।
अच्छा हाँ, वो भी निकालूँगा ना, सबका देखना पड़ेगा ना कि सबने क्या-क्या ट्रांसलेट किया है, वो भी देखेंगे, मैं तो मना तो कर नहीं रहा।
जी जी निकालो निकाल निकालिए।
हुँ।
तो इसमें जो है अध्याय 2 का 42 श्लोक है, 43 श्लोक है।
अरे अभी आपको पंद्रह का पंद्रह बोला था, आप क्यों घूम गए अभी?
अरे रुके, अरे आप काहे भा देखिए आप काहे इत इतने टेंशन में आप काहे आ जाते हैं?
नहीं देखो अभी देखो पूरा ऑडियंस देख रहा है, आप घूम रहे हो, आप घूम गए आप।
मैंने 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 तो आप शेयर कर दीजिए ना, अगर आप शेयर कर देंगे तो मैं आपका दिखा दूँगा।
मैं तो बोला फोन है, शेयर नहीं हो रहा है, पीसी नहीं है, फोन है।
तो नहीं हो रहा है तो थोड़ा-सा शांत रखिए ना, थोड़ा-सा मौका दीजिए कि मैं भी अपनी बातों को रख सकूँ। आप तुरंत ही होवर हो जा रहे हैं।
पर नहीं नहीं देखो अभी मेरा बारी है, अभी मेरा बारी है, आप देखो घूम रहे हो।
नहीं, आप आप जो है नहीं आपका बारी है तो आप शेयर करेंगे ना, अगर आप शेयर करेंगे तो मैं दिखा दूँगा, नहीं शेयर करेंगे तो फिर मेरा थोड़ा-सा समय चाहिए, फिर मुझे भी अपनी बात कहने दीजिए। देखिए, अध्याय 2 का 42, 43, 44 श्लोक जो है उसको थोड़ा-सा सुनिए, फिर मैं आपकी भी बात ले लूँगा। इसका अनुवाद है, अज्ञानी वेदवादी इसके सिवा और कुछ नहीं है।
हम्म।
यह कहने वाले, कामना वाले और स्वर्ग को श्रेष्ठ मानने वाले लोग जन्म मरण रूपी कर्म के फल देने वाली भोग और ऐश्वर्य प्राप्ति के लिए के लिए किए जाने वाले कर्मों के वर्णन से भरी हुई बातें बढ़ा चढ़ाकर करते हैं। भोग और ऐश्वर्य में आसक्त रहने वाले इन लोगों की बुद्धि मारी जाती है। इनकी बुद्धि न तो निश्चय वाली होती है और न वह समाधि में ही स्थिर हो सकती है। तो यहाँ पे जो है पूरी तरह से वेद का खंडन किया गया है। और देखिए अध्याय अ, रुक आप आ रु हाँ, हाँ, रुक जाइए रुक जाइए, बोल लेने दीजिए।
जी जी अब मैं बताऊँ, रुको इधर ही इसी श्लोक पे रुको, सुनो इसी श्लोक पे रुको।
फिर अध्याय 2 का 45 और 46 श्लोक, इसमें क्या लिखा है? हे अर्जुन, सारे वेद सत्व, रज और तम इन तीनों गुणों का प्रतिपादन करते हैं, अर्थात तीनों गुणों से युक्त हैं। इसीलिए तुम उन्हें त्याग कर अ असंसारी सुख दुख आदि के द्वंद्वों से रहित केवल नित्य सत्व गुण में स्थित एवं योग क्षेम को न चाहने वाले आत्मपरायण बनो। जैसे बड़े और सब ओर से जल से परिपूर्ण जलाशय को प्राप्त करके छोटे जलाशय गड्ढे में कोई प्रयोजन नहीं रहता, उसी प्रकार ऊपर वर्णित तथ्यों को जानने वाले निर्द्वंद व्यक्ति के लिए वेदों का कोई प्रयोजन नहीं रहता। ये कह रहा है आपका 45 और 46 श्लोक। अच्छा, इसमें जो है आपका आ, कहाँ गया, चलिए पहले इसी का हम लोग चेक कर लेते हैं, यही जो अ, बात आई है, फिर आगे मैं और भी आपको चर्चा करूँगा कि आगे क्या क्या अ, कहा गया है इसमें।
जी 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 अभी बोला, अभी आपने पहले कौन से दो श्लोक निकाले थे?
हाँ।
फोर्टी कौन सा?
हाँ, ये मैंने 42, 43, 44 श्लोक।
ये एक सेकंड मैं अपना निकाल रहा हूँ।
हम्म।
आप ये आपका कौन सा किसका ट्रांसलेशन है?
ये मैंने दिखाया है, गीता प्रेस वाला दिखाया है मैंने, और ये जो शेयर किया है मैंने, ये आपके यथारूप का है, आपके iskcon वाले का है।
हाँ, तो उसका उसका दो पैंतालीस फोर्टी टू फोर्टी थ्री निकालो इसमें यथारूप में।
हाँ। हाँ, ये ये आ रहा है, दिख रहा है स्क्रीन पे? फोर्टी फोर्टी टू है ये, ये 42 है।
दिख रहा है स्क्रीन पे तो बताएं एक बार मुझे, कंफर्म करें।
नहीं थोड़ा नहीं, ये इस ये तो अध्याय अलग है। इसमें एक अध्याय आपने पहला अध्याय खोला है, ये देखो।
अच्छा एक ए, अच्छा एक मिनट एक मिनट, अध्याय टू खोल देता हूँ मैं।
दूसरा दूसरा अध्याय।
अध्याय टू खोल देता हूँ मैं, रुक जाइए रुक जाइए, इसको जो है ना मैं यहाँ शेयर करता हूँ। यहाँ अध्याय टू जो है,
आपने फोर्टी फोर खोला है, फोर्टी टू खोलो अभी।
हाँ खोल रहा हूँ, एक मिनट। अध्याय टू में शेयर कर देता हूँ, थोड़ा एक मिनट रुक जाएं इसको।
आपका नहीं हो रहा तो मैं प्रयत्न करता हूँ।
देख लीजिए अगर आपका खुल रहा हो तो बता दीजिए।
ये मेरा तो कैमरा चालू होगा, वो शेयर नहीं हो रहा है, वो डेस्कटॉप नहीं है ना, फोन में से खोला है।
अच्छा अच्छा अच्छा, कोई बात नहीं, रुकिए मुझे ही कुछ करने दीजिए। अध्याय टू का ये स्क्रीन पे दिख रहा है क्या?
हाँ दिख रहा है दिख रहा है। फोर्टी टू खोलो, फोर्टी टू फोर्टी थ्री साथ में होंगे दोनों।
हम्म हम्म हम्म। फोर्टी आ गया आपका, फोर्टी वन और ये रहा फोर्टी टू। हम्म, बताएं।
हाँ जी पढ़िए, ट्रांसलेशन पढ़िए हिंदी वाला।
हम्म, मैंने तो पढ़ दिया ना। अल्पज्ञानी मनुष्य वेदों के, आपके आपके जो प्रभुपाद जी हैं जिन्होंने थोड़ी सी लिपापोती की है, उन्होंने देखिए क्या लिखते हैं। अल्पज्ञानी मनुष्य वेदों के उन अलंकारिक शब्दों के प्रति अत्यधिक आसक्त रहते हैं जो स्वर्ग की प्राप्ति।
हम्म।
अब देखिए वेदों के, इन्होंने क्या कहा, वेदों के उन अलंकारिक शब्दों के प्रति अत्यधिक आसक्त रहते हैं। वेदों को ही टारगेट कर रहे हैं कि उनमें जो बातें लिखी हैं, जो शब्द लिखे हैं, उसमें आसक्त रहते हैं, जो स्वर्ग की प्राप्ति।
जी जी जी। नहीं नहीं, पढ़े पढ़े, पूरा पढ़े पूरा पढ़े।
हाँ, अच्छा, पढ़ रहा हूं। जो स्वर्ग की प्राप्ति, अच्छे जन्म, शक्ति इत्यादि के लिए विभिन्न स, आ, सकाम कर्म करने की संस्तुति संस्तुति करते हैं, संस्तुति करते हैं।
हम्म।
इंद्रिय तृप्ति तथा ऐश्वर्यमय जीवन की अभिलाषा के कारण वे कहते हैं कि इससे बढ़कर और कुछ नहीं है। अब ये देखिए यहाँ पे इन्होंने कह दिया ना कि जो अल्प ज्ञानी है वो लोग वेदों में जो शब्द प्रयोग हुए हैं उसमें आसक्त रहते हैं।
जी चलो अब मैं,
ये तो खुद कह रहे हैं।
हाँ आपको, हाँ अभी मैं आपको, अभी मैं आपको समझाता हूँ, ठीक है।
हुँ।
बोल दिया, अब मैं समझाता हूँ, देखो।
समझाइए। हाँ, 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 समझा दिया।
अभी अगर अगर हम पढ़ते हैं तो प्रभुपाद क्या लिखते हैं? अल्प ज्ञानी मनुष्य वेदों के उन अलंकारिक शब्दों के प्रति अत्यधिक आसक्त रहते हैं। अभी कौन सा शब्द, अभी वो कौन सा शब्द है अभी इसकी स्तुति कर रहे हैं?
हुँ। हुँ, हुँ। हुँ।
जो स्वर्ग की प्राप्ति, अच्छे जन्म, शक्ति इत्यादि के लिए विविध सकाम कर्म करने की संस्तुति करते हैं।
हुँ। हुँ।
हाँ अभी दर्शकों को पता हो या नहीं, मैं आपको बताता हूँ, वेद है ना, वेद, उसमें बहुत सारे भाग है।
हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
उसमें से एक आपको पता हो, कर्मकांड, कर्मकांड है, ज्ञान कांड है, उपासना कांड है।
अच्छा। हुँ।
तो जो कर्मकांड रहता है, कर्मकांड क्या रहता है वो मैं सबको समझाना चाहूँगा। कर्मकांड में ऐसा होता है कि आप किसी भी देवी देवता है, ठीक है, आप उनकी पूजा करते हो या तो आप कुछ यज्ञ करते हो अपने पर्सनल स्वार्थ के लिए, समझ रहे हो? लाइक मुझे ये चाहिए, मुझे बड़ा पैसा चाहिए, मुझे अच्छा जन्म चाहिए, मुझे स्वर्ग प्राप्त करना है, तो मुझे अच्छी बीवी चाहिए, मुझे बहुत शक्तिशाली बनना है। इसके लिए, इस स्वार्थ को, इसको प्राप्त करने के लिए किसी भी देवी देवताओं की पूजा करते हैं या यज्ञ करते हैं, ये भौतिकता पाने के लिए, इसमें कोई स्पिरिचुअलिटी नहीं होती है, समझ रहे हो? वो भी वेद का एक भाग है।
मतलब अ, यहाँ पे यहाँ पे आप भी यही बात कह रहे हो कि वेदों में जो चीज़ लिखा है, उस पर जो लोग आसक्त रहते हैं, वो चीज़ से उनको लाभ नहीं मिलने वाला।
हम्म। हम्म।
यही बात तो प्रभुपाद कर रहे हैं, वही बात आप भी कह रहे हो और वही बात तो मैं भी क सुनो रुकें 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 थोड़ी अरे मैं बो नहीं, नहीं काट नहीं रहा हूँ, आपको समय तो दिया मैंने ना।
हाँ, कौन सी थी? हाँ वही तो, हाँ वही, सुनो सुनो, हाँ तो मैं- बोलने तो दो, आप बीच में क्यों काट रहे हो? हाँ तो ये काट ही रहे हो।
नहीं समय दिया ना मैंने आपको, ऐसे आप कैसे बोल सकते हैं कि मैंने समय नहीं दिया आपको? आप कहिए ना थोड़ा शॉर्ट में कहिए, आप आप थोड़ा-सा शॉर्ट में कहिए, ज़्यादा समय ना लीजिए।
खत्म होने दो। हाँ जी, कह रहा हूँ, कह रहा हूँ, कह रहा हूँ।
हाँ, हाँ, बोलें।
तो ये कर्मकांड क्यों होता है वो मैं आपको बताता हूँ। कर्मकांड इसीलिए होता है कि जब एक ऐसा, मतलब ये जो लिखा है ना स्वर्ग की प्राप्ति, ये सब क्यों वेद में दिया गया है कि बंदा जब नया नया आएगा तो वो ये सब करेगा, तो उसको मतलब उसको ये सब मिलेगी चीज, उसको ये सब अच्छी अच्छी चीजें जो उसको भौतिक चीजें चाहिए वो उसको मिलेगी।
हुँ।
उससे क्या होगा, उसका श्रद्धा बढ़ेगा, उसका वेदों में श्रद्धा बोलेगा कि भाई इसमें जो लिखा था वो मैंने किया तो मुझे जो चाहिए था वो मुझे मिल गया। अभी इसके बाद वो जो अंदर उतरेगा तब उसको पता चलेगा कि ये जो देवी देवता है ये मेन नहीं है, अगर मैं स्वर्ग जाऊँगा तो वापस पृथ्वी पर आना होगा, वो मृत्यु जन्म ये चालू रहेगा। तो अभी फिर क्या आता है, फिर आती है मुक्ति की बात, फिर आती है मोक्ष की बात। तो वो कर्म कांड से लेके योग तक, योग तक जाएगा, ठीक है। तब उसको पता चलेगा कि सही में स्वर्ग प्राप्त करना, बहुत शक्ति प्राप्त करना, सुंदर स्त्री प्राप्त करना, ये मेरा उद्देश्य नहीं है। उद्देश्य मुक्ति प्राप्त करना है। तो इधर भगवान ये कह रहे हैं कि जो अल्प ज्ञानी होता है, जिनमें ज्ञान नहीं होता है, वो वेदों के ऐसे चीजों में उलझ उल, उलझन हो जाता है। वो ऐसा सोचते हैं कि ये स्वर्ग प्राप्ति, अच्छा जन्म, शक्ति इत्यादि के लिए विविध सकाम कर्म करने की संस्तुति करते हैं। और इसलिए आखिरी में प्रभुपाद क्या लिखते हैं ट्रांसलेशन में, इंद्रिय तृप्ति तथा ऐश्वर्यमय जीवन की अभिलाषा के कारण वह कहते हैं कि इससे बढ़कर और कुछ नहीं है, समझे? कि वो वेद का वो ये जो भाग है ना, जो उनको आगे लेके जाने के लिए बना है, उसमें ही चिपक जाते हैं, भाई यही मेन है, यही मेन है। और जो वेद का अल्टीमेट एम है, मोक्ष की तरफ जो ले जाता है, वो समझ नहीं पाते। तो bhagavadgita में ये लिखा है, इसमें ऐसा कहीं नहीं लिखा है कि वेद गलत है, समझ रहे हो?
हाँ, तो चलिए चलिए, ठीक ठीक है, ठीक। हाँ, म- स- आपने समझा दिया ना, आप थोड़ा रुके, आप मैं बता देता हूँ। तो यहाँ पे क्लियरली हम देख पा रहे हैं कि इस श्लोक जो है ना, अध्याय टू का जो श्लोक था 42, 43, 44, इसमें प्रभुपाद साफ-साफ कहते हैं कि वेदों में जो शब्द लिखे हैं उसको जो फॉलो करते हैं वो लोग वास्तव में उनको कुछ हासिल नहीं होता है। और उसका एक्सप्लेनेशन नहीं, नहीं, नहीं बिल्ड कर रहे हैं।
नहीं नहीं, आप मैनिपुलेट कर रहे हो, देखो आप घूम आप घूम रहे हो, मैं समझाया।
रुकिए तो रुकिए, आप भी वही बात कहे हैं, नहीं घूम नहीं रहे हैं, नहीं रुके, आप फिर बीच में क्रॉस कर रहे हैं, मुझे बोलने दीजिए। आपने अभी वही बात कही है एग्जैक्ट कि वेदों में जो लिखा है उसको जो लोग जो सोचते हैं कि स्वर्ग की बात लिखा है तो स्वर्ग की बात करेंगे, अच्छे जन्म की बात लिखा है उसके लिए आसक्त होंगे, उसमें लिखा है विविध कर्मकांड की बात, उसके लिए लोग आसक्त होंगे, तो उससे उनको कुछ नहीं मिलने वाला।
जी।
आप यही तो कह रहे हैं ना?
हाँ जी जी जी।
तो भाई साहब वही तो मैं कह रहा हूँ, आप क्यों दिक्कत कर रहे हैं? मैं यही कह रहा हूँ कि वेद में जो बात लिखा हुआ है, आपका गीता ये बात का खंडन करता है कि उसमें जो चीजें लिखा है, अरे यही ख-, एक मिनट रुके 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 शांति से।
नहीं नहीं, वो अभी अभी आप गलत, अभी गलत, अभी गलत बोल रहे हो आप।
क्या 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 तो फिर क्यों क्यों वेद में वो चीजें लिखी हुई है? क्यों वो वेद में लिखी हुई है?
मैं वही मैं मैं, मैं वही समझाया था कि उनको मोक्ष,
अरे भाई साहब ये ये रुके, थोड़ा थोड़ा रुके, आप समझ नहीं पा रहे हैं।
उनको मोक्ष की तरफ लेके जाने की।
अरे रुको यार, क्यों नहीं रुक रहे हैं? मैं ये कह रहा हूँ, नहीं एक नहीं, न, न, आप आपको बोलने का मौका दिया आपने, आपको बोलने का मौका दिया, आपने बोल लिया, आप मुझे नहीं बोलने दे रहे हो क्योंकि आप फंस गए हो यहाँ पे।
देखो आपका वो झूठ साबित हो रहा है, इसीलिए रोक रहे हो मेरे को। आप पकड़े गए, फंस गए हो।
आपका यहाँ साफ-साफ इस श्लोक में ये बात पता चल रही है कि आपका जो भी वेद में जो बातें लिखी हुई हैं वो चीजों का साफ-साफ गीता खंडन कर रहा है कि अरे वेद में लिख दिया है कर्मकांड मत कर, कर्मकांड करेगा तो तुझे कुछ नहीं मिलेगा, तुझे मोक्ष नहीं मिलेगा, कर्मकांड करेगा तू स्वर्ग की इच्छा करेगा क्योंकि वेद में स्वर्ग की बात लिखी है, वो करेगा तुझे नहीं मिलेगा, तुझे अच्छे जन्म की बात तू सोच रहा है क्योंकि वेद में लिखा है अच्छे जन्म कर्मकांड करेगा, तो ये सारी जो चीजें लिखी हैं इससे तुझे कुछ नहीं मिलने वाला है, तुझे मोक्ष नहीं मिलने वाला है, इस बात का खंडन करता है आपका ये गीता। और यही बात लिखी हुई है, लेकिन आप, आपके प्रभुपाद भी यही बात कर रहे हैं, तात्पर्य में भी यही बातें कह रहे हैं, लेकिन आप क्या कह रहे हैं कि, और अल्पज्ञानी तक कहा है उन्होंने कि जो अल्पज्ञानी, वो अल्पज्ञानी व्यक्ति है जो वेदों में जो शब्द लिखे हुए हैं वो जो फॉलो करता है वो बात तक लिखे हुए हैं, और आप यहाँ पे कह रहे हैं कि नहीं कोई कंट्राडिक्शन ही नहीं है। अरे झूठ क्यों बोलते हो, साफ साफ यहाँ पकड़े जा रहे हो। आगे मैं दिखाता हूं आपको, अभी ये तो सिर्फ 40, 42, 43, 44 का था ना। हम्म, ये देखिए ना, ये लिखा तो है यहाँ पे, वेदों के कर्मकांड भाग में ये कहा गया है, वो कहा गया है, सोमरस पीने के अधिकारी होते हैं, सबका खंडन कर रहे हैं कि ये सब करने से तुमको मोक्ष नहीं मिलेगा। भैया उसमें क्यों लिखा हुआ है फिर वेद में? और बोल रहे हो कि वेद सृष्टि के शुरू से आया हुआ है। जब सृष्टि के शुरू से आया है और गीता जो 5वीं सदी के बाद आप कह रहे हो कि 7वीं, 8वीं, 9वीं, 11वीं, 12वीं जब भी लिखा गया, वो उसका खंडन कर रही है, वेदों के विरोध में, वेदों की निंदक है। ये 44 में और 45 में देखिए क्या लिखता है, ये लिख रहा है यहाँ पे कि जो लोग इंद्रिय भोग तथा भौतिक ऐश्वर्य के प्रति अत्यधिक आसक्त होने से ऐसी वस्तुओं में से मोहग्रस्त हो जाते हैं, उनके मनों में भगवान के प्रति भक्ति का दृढ़ निश्चय नहीं होता। यहाँ पे साफ-साफ कह रहा है कि जो आपकी वैदिक है, जो आपका जो वैदिक ये कर्मकांड की जो बात हो रही है, उन उनमें जो आसक्त हो जाता है वो वस्तुओं के मोहग्रस्त हो जाता है, उसको नहीं मिलनी है, उसको उसके मन में जो है भगवान की भक्ति नहीं मिलनी है। वेद का आप यहाँ साफ-साफ खंडन कर रहे हो। यहाँ 45 श्लोक देखो, यहाँ पे क्या लिखा है, इसमें भी वेद शब्द आया है। इसमें आपके प्रभुपाद लिखते हैं कि वेदों में मुख्यतः प्रकृति के तीनों गुणों का वर्णन हुआ है। हे अर्जुन, इन तीनों गुणों से ऊपर उठो। अब यहाँ पे तो इन्होंने साफ-साफ कह दिया है कि भैया वेद में जो प्रकृति के तीन गुण है, रज, सम, तम और ये क्या नाम है इसका, रजोगुण, तमोगुण, सतोगुण, इन तीनों से ऊपर उठने की बात कह रहे हैं। यानी कि इन तीनों का मतलब हुआ कि इन्हीं से वर्ण व्यवस्था स्थापित हुई है आपकी, तीन वर्णों से तीन ये ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य की, शूद्र को बाद में आपने जबरदस्ती उसमें घुसेड़ लिया है, ये बना हुआ है, उन्हीं से ऊपर उठने की बात कह रहा है। और ये कह रहा है कि मुख्यतः प्रकृति के तीनों गुणों का वर्णन हुआ है वेद में, इन्हीं तीनों से ऊपर उठने की बात कर रही है। चलिए अब बताइए तो इसका एक्सप्लेनेशन कीजिए, कहाँ गए ये? बोल रहे हैं कि वेद का ही विरोध नहीं है, इन्हीं से ऊपर उठने की कृष्ण बात कर रहे हैं, बताएं ये हमें।
जी सुनिए, मैं आपको वही, हाँ जी बता, फोर्टी, जी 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 जी।
अच्छा हाँ बताइए, क्या ये क्या कह रहे हैं 45 श्लोक में क्या कह रहे हैं ये?
इस फोर्टी फाइव श्लोक मैं वही बोला, ये जो कर्मकांड होता है ना, कर्मकांड वगैरह वो भी प्रकृति के तीन गुणों के अंदर आता है।
हम्म, हम्म। वेदों का, वेदों का, वेदों वेदों का, वेदों का कर्मकांड।
मैं बता रहा हूँ वेदों का, वेदों का, हाँ वेदों, क्योंकि देखो वेद में ही लिखा है कर्मकांड मेन ही नहीं है।
हाँ, तो वेदों के वेदों के कर्मकांड से, वेदों के कर्मकांड से आपका गीता ऊपर उठने की बात कह रहा है, यही कह रहा है ना?
हाँ जी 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 जी।
हाँ, तो बस यही तो मैं भी कह रहा हूं कि आपका कंट्राडिक्ट है, आपका कंट्राडिक्ट है।
नहीं तो कॉन्ट्राडिक्ट नहीं है, वो कॉन्ट्राडिक्ट नहीं है।
आप क्यों नहीं है तो फिर क्यों नहीं कर्मकांड करेंगे आप बताओ, कर्मकांड फिर क्यों नहीं करेंगे वो लोग?
सुनो सुनो, बताता हूँ, मैं बताता हूँ, मैं, मैं बताता हूँ आपको,
वेद वाले कर, वेद वाले हवन क्यों करते हैं, यज्ञ क्यों करते हैं, बताएं हमें।
मैं आपको बताता हूँ, बोलने दो।
आप iskcon, आप बत, अच्छा ठीक है, ठीक है, रुके थोड़ा सा रुक जाएं आप।
देखो सारे हवन, सारे हवन कर्मकांड में नहीं आते, सारे हवन कर्मकांड में नहीं आते,
जो अच्छा, आप लोग यज्ञ हवन करते हो?
सारे हवन नहीं आते। हम्म, करता है ना।
आओ, कौन से मंत्र पढ़ते हो वहां पे?
हम्म, वो तो वो जो यज्ञ होता है उसका बहुत अलग अलग यज्ञ होते हैं।
कौन से कौन नहीं, यज्ञ होते हैं लेकिन मंत्र कौन से पढ़ते हो, मंत्र कौन से पढ़ते हो ये बताओ हमें।
और देखो सारे यज्ञ कर्मकांड में नहीं आते। वेद के मंत्र।
वेद के मंत्र पढ़ते हो और यहाँ पे तो सीधे-सीधे कह रहा है कि भैया तीनों गुणों से ऊपर उठो।
जी। पर कर्मकांड वाले देखो, उसमें वेद में कर्मकांड से ऊपर भी मंत्र है।
अरे तो कर्मकांड वाले कौन से अब बताओ अ, अच्छा चलो ये मुझे बताओ कि वेद जो हैं कितने तरह के वेद होते हैं? बताओ हमें।
मुख्यतः चार वेद।
4 वेद होते हैं। अच्छा जो चतुर्वेदी होते हैं और जो ये अ, त- ये उपाध्यायी होते हैं, ये कौन से वेद को अ, वो कर्म का को कर्मकांड करते हैं या जब अपना हवन करते हैं तो कौन-सा वेद पढ़ते हैं?
हम्म। देखो, मेनली ऋग्वेद में हवन के बहुत सारे श्लोक है, अलग अलग देवी देवता।
हुँ। हुँ।
अभी उसमें कर्मकांड वाले जो श्लोक है ना, मैं बता रहा हूँ, सुनो सुनो।
लेकिन ल- लेकिन ये लोग तो लेकिन ये लोग तो ऋग्वेद ही नहीं पढ़ते हैं, ये तो यजुर्वेद पढ़ते हैं।
नहीं, यजुर्वेद चतुर्वेदी सारे चार वेद पढ़ते हैं, चतुर चतुर्वेदी चार वेद पढ़ते हैं।
आप कौन-सा वेद पढ़ते हैं? आप आप कौन नहीं च अरे बीस हज़- 20,000 श्लोक कोई नहीं पढ़ता है, 20,000 मंत्र कोई नहीं पढ़ता है।
देखो, किसने बोला?
हाँ, मैं बोल रहा हूँ ना, अरे मैं बोल रहा हूँ।
अरे मैं महाभारत एक लाख श्लोक की है, लोग महाभारत पढ़ते हैं।
अरे आ महाभारत पढ़ते हैं। आप बताओ आप कौन-सा पढ़ते हो?
हाँ।
वेद में कौन-सा मंत्र पढ़ते हो? कौन से वेद का मंत्र पढ़ते हो? iskcon वाले कौन-सा मंत्र व- iskcon वाले कितने यज्ञ करते हैं बताओ हमें?
देखो, मैं यज्ञ नहीं करता हूँ, मैं यज्ञ नहीं करता हूँ। नरसिंह यज्ञ करते हैं।
कौन से करते हैं?
नरसिंह भगवान का यज्ञ करते हैं।
नरसिंह भगवान का कौन से वेद पढ़ते हैं बताओ तो वेद के कौन-सा मंत्र पढ़ते हैं?
उसमें कौन से श्लोक आते हैं वो मैं यज्ञ नहीं करता हूँ, यज्ञ मैं नहीं करता हूँ।
अरे सीधे कहिए ना आप आपके गीता में यज्ञ से ऊपर उठने की बात हुई है। यज्ञ का जो कर्मकांड है जिसमें रुके थोड़ा-सा, रुके नहीं, नहीं यहाँ पे साफ-साफ क्लियर लिखा हुआ है, आप भाग रहे हो।
नहीं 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 नहीं, ये गलत है। तो महाभारत में यज्ञ क्यों होता है अगर कृष्ण ऐसा कहते हैं?
अरे क- अरे तो महाभारत की बात कर रहे हो, चलो अब महाभारत पे आ जाता हूँ।
आप मुझे ये बताओ। हाँ, तो महाभारत भगवत गीता महाभारत के ही पार्ट है।
हाँ, अब हाँ, है ना है ना?
भगवत गीता महाभारत के।
अब उस पे भी आ जाता हूँ, रुके थोड़ा-सा। अब महाभारत की आप छेड़े हो ना हुँ, हुँ।
भगवान ने अश्वमेध यज्ञ क्यों करवाए थे युधिष्ठिर को?
अ आ आ जाता हूँ, आ आता हूँ आता हूँ, उस पे भी आ जाता हूँ।
बताओ।
तो साथियों यहाँ पे आपने देख लिया कि यहाँ पे साफ-साफ यहाँ पे इनका जो है इस बात की चर्चा हो रही है कि वेदों के जो अ, जिन जिन चीज़ से निर्मित हुआ है तीनों गुण से, उससे ऊपर उठने की बात की गई है, यानी यहाँ पे कंट्राडिक्ट आ रहा है।
हाँ हाँ जी।
चलें अब नहीं यही यही कंट- नहीं, नहीं अब हमसे नहीं सुनना है ना, नहीं है ना, आपसे थोड़े सुनेंगे हम।
कॉन्ट्राडिक्ट नहीं है वो, आप समझो, कॉन्ट्राडिक्शन है ही नहीं। नहीं है।
यहाँ साफ नहीं तो आप क्यों नहीं बता रहे हैं?
नहीं आपका, इसीलिए आपको सोचता है ऐसा।
आप क्यों नहीं ब- क्यों कह रहा है ऊपर उठने के?
हाँ तो बोलने दो, तो बोलने दो।
आप बताओ वेद में वेद में कहीं लिखा है कि इससे गीता के में कोई भी बात लिखी हो उससे ऊपर उठो?
बोलो, मैं बताओ।
हाँ बताओ हाँ बताओ।
मैं आपको क्या बोला, कोई भी एक ज्ञान होता है ना, उसके भी एक लोअर सेक्शन और हायर सेक्शन होता है।
बताओ। हुँ। हुँ। हुँ।
तो जो कर्मकांड वाला है ना, वो ज्ञान, वो वेद का लोअर सेक्शन है।
आप आप अ आप जो है आप इसका अनुवाद पढ़ो थोड़ा पहले, 45 का अनुवाद पढ़ो तो क्या लिखा हुआ है?
समझ रहे हो? वेदों में मुख्यतः प्रकृति के तीन तीनों गुणों का वर्णन है।
हुँ, कौन से
हे अर्जुन, इन इन तीनों गुणों से ऊपर उठो, समस्त द्वैत और लाभ तथा सुरक्षा की सारी चिंताओं से मुक्त होकर आत्म परायण बनो।
हुँ। अब ये बताओ हमें कि प्रकृति के 3 गुण का वर्णन है और उन्हीं प्रकृति के 3 गुण से ऊपर उठने की बात हो रही है। आप बार-बार कर्मकांड कह रहे हो।
जी।
भई जब वेदों में जब प्रकृति के 3 अ, गुण हैं, ये तो कह नहीं रहा है अनुवाद कि भई प्रकृति में 3 कर्मकांड की बात हो रही है।
जी।
प्रकृति के 3 गुण का वर्णन हुआ है और उन्हीं 3 से ऊपर उठने की बात कर रहा है, तो कॉन्ट्राडिक्ट हुआ कि नहीं हुआ?
हम्म। जी।
आप बताओ मुझे।
कॉन्ट्रेडिक्ट अभी मैं बताता हूँ, अभी सुनो सुनो बताता हूँ।
हाँ, बताओ। हाँ, बताओ, बताओ, मैं सुनूँ।
जो कर्मकांड वगैरह होता है ना, कर्मकांड, ज्ञान कांड और उपासना कांड, ये जो तीन कांड होते हैं ना, वो प्रकृति के तीन गुणों के अंदर आते हैं।
हुँ।
समझ रहे हो?
कौन से हैं 3 गुण कौन से 3 गुण हैं बताओ ज़रा हमें?
सतोगुण, रजोगुण, तमोगुण, सतस, रजस, तमस।
हुँ, हुँ। क्या अ, स सतगुण से क्या क्या उत्पन्न होता है सतगुण से?
अभी जो सतोगुण से ज्ञान उत्पन्न होता है।
अच्छा, उसी से ऊपर उठ जाओ।
नहीं नहीं, वो कौन सा ज्ञान होता है वो आपको समझना है।
हाँ, अच्छा दूसरा ज्ञान क्या है दूसरा ज्ञान क्या है?
हम्म?
3 गुण जो होते हैं, 3 3 गुण जो है अरे सुने र- स- स- थोड़ा-सा शांति से सुने, ये 3 गुण में पहला आपने सतगुण बताया, सतगुण से ज्ञान उत्पन्न होता है।
प्योर ज्ञान, दिव्य ज्ञान। जी।
अच्छा दूसरा कौन-सा गुण है?
रजोगुण।
रजोगुण, रजोगुण से क्या उत्पन्न होता है?
वो अगर आप चौदहवां अध्याय पढ़े bhagavadgita का तो उसमें बताता है कि भाई ये जो काम वासनाएं हैं, क्रोध है, लोभ है, ये सारी जो ऐसा विकार है वो रजोगुण से उत्पन्न होते हैं मनुष्य के अंदर।
हुँ। हुँ, हुँ। हुँ। अ, तीसरा क्या है, तीसरा चीज़?
तमस।
तमस, उससे क्या उत्पन्न होता है?
उसमें भगवान श्लोक यूज करते हैं, निद, अ, प्रमाद आलस्य निद्रा बीज। ये जो प्रमाद होता है, पागलपन होता है, अ, आप बहुत ज्यादा आलस्य होता है, ठीक है, निंद्रा होती है और इनएक्टिवनेस, मतलब बंदा कुछ काम नहीं करता, पड़े रहता है, नशे में डम होता है, दारू सिगरेट, वो सब तमस से उत्पन्न होता है।
हुँ। हुँ, हुँ। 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 चलें, 3- 3 गुण तो ये हो गया, लेकिन जो सतगुण से जो आपने बताया कि ज्ञान उत्पन्न होता है, इन उससे ऊपर उठने की क्यों बात कर रहा है अर्जुन को?
हाँ। जी। हाँ वो मैं बताता हूँ, वो मैं आपको बताता हूँ।
हाँ, बताओ, बताओ, बताओ।
जी।
हुँ।
अगर एक ब्राह्मण कोई सत्वगुण में है, ठीक है, देखो अगर आप वेद पढ़ो ना तो वेद का परम लक्ष्य पता है क्या है? कि इस जन्म, नहीं बता रहा हूँ।
नहीं, ये सब मत बताओ हमें, यहाँ पे लिखा हुआ है कि प्रकृति के 3 गुण और उन्हीं तीनों गुणों से ऊपर उठने की बात कर रहा है।
हाँ बताओ।
आप सिर्फ़ गुण बताओ गुण बताओ।
हाँ जी जी। जी जी।
हुँ।
तो जब तक एक बंदा, जब तक मनुष्य तीनों गुण से ऊपर नहीं होता ना, तब तक उसकी मुक्ति नहीं हो सकती। और मुक्ति परम लक्ष्य है जीवन का, वो तो आपको पता होगा।
अच्छा। हुँ।
मुक्ति परम लक्ष्य, मुक्ति मतलब वापस ये जन्म मृत्यु के चक्कर में आना नहीं है। तो जब तक बंदा,
रुक जाएँ आप, थोड़ा रुक जाएँ। आप लोगों का टाइम क- खत्म हो चुका है, 10 मिनट 11 मिनट अधिक ही हो चुका है, तो मैं बहुत ज़्यादा अब एक्सप्लेनेशन नहीं ले पाऊँगा। लेकिन यहाँ पे हाँ, यहाँ पे सुने थोड़ा-सा थोड़ा-सा सुने यहाँ पे।
नहीं कोई बात नहीं।
यहाँ पे साफ-साफ इस अर्थ से पता चल रहा है, आप चाहें जो एक्सप्लेनेशन दें, लेकिन यहाँ पे लिखा हुआ है कि वेद में मुख्यतः प्रकृति के 3 गुणों का वर्णन हुआ है, मुख्यतः 3 गुणों का, और वही 3 गुणों से ऊपर उठने की बात कह रहा है गीता।
जी। जी।
यानी कि गीता स्पष्ट रूप से यह कह रहा है कि वेद के जो तो 3 मुख्य गुण हैं, उन्हीं तीनों से ऊपर उठ जाओ तभी मुक्ति मिलेगी। जब तक उन 3 गुणों में आप फंसे हुए हुए हो, यानी कि वेदों को आप मान रहे हो, उनके तीनों गुणों को मान रहे हो, आपको मुक्ति नहीं मिलेगी।
जी। हम्म,
तो इससे क्लियर क्लियर अ, रुके, अरे रुके थोड़ा-सा, यही लिखा हुआ है।
नहीं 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 अभी,
आप क्यों झूठ-मूठ का बार-बार इधर-उधर क्या लिखा हुआ है?
नहीं नहीं, वो आपका वो आपकी समझ है ना, वो आपकी समझ है।
तो क्या क्यों ऊपर उठने की ऊपर उठने की बात क्यों कर रहा है?
सुनो, बता रहा हूँ बता रहा हूँ बता रहा हूँ, वही वही कह रहा हूँ कि जो कर्मकांड, ज्ञान कांड और उपासना कांड है, ये 80 से 90 परसेंट वेद को ढकते हैं, ठीक है।
बताओ ना हमें। हुँ, हाँ। हुँ। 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 हुँ।
मतलब अगर वेद ले तो उसमें 80 से 90 परसेंट ये कर्मकांड, ज्ञान कांड और उपासना कांड है, दूसरा सारा भौतिक ज्ञान भी है, ठीक है।
हुँ। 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 हुँ।
अभी उसमें से दस परसेंट हिस्सा ही ऐसा है कि जो अ, भगवान की भक्ति और मुक्ति के रिलेटेड है, ठीक है।
हुँ।
तो इसीलिए मुख्यता लिखा है, सारा ज्ञान नहीं लिखा है कि मुख्यता जो अस्सी ज्ञान।
मतलब आप कह रहे हो कि आप मतलब कह रहे हो कि 90% से ऊपर उठ जाओ। वेद के जो 90% ज्ञान है उससे ऊपर उठ जाओ।
हाँ, क्यों कर्मकांड से ऊपर उठ जाओ, क्योंकि अगर देखो,
हाँ, बस हो गया ना बस हो गया ना बात, खत्म हो गई ना, खत्म हो गई। अब यहाँ पे बात नहीं अब नहीं सुनेंगे ना, अब रुको ना भाई, अब समय नहीं बचा है, नहीं समय खत्म हो गया ना, अब नहीं सुनेंगे ना हम।
सुनो सुनो, क्यों काटो मैं, क्यों काट क्यों रहे हो? ये तो आप झूठ साबित हो रहे हो, काट रहे हो।
अरे नहीं झू फिर फिर ये ये ऐसे थोड़ा ही काम चलेगा। यहाँ पे आप कितना भी लीपा-पोती कर रहे हो, सबको क्लियरली दिख रहा है। आपने यहाँ तक कह दिया 90% मुख्यतः का मतलब आपने 90% कह दिया, हमने मान लिया। चलो ठीक है भाई, 90% भी हम मान लेते हैं। आप मुझे बोलने नहीं देते हो मेरी बात को। आपने कह दिया, हमने सुन लिया, लेकिन हमें भी तो बोलने दो। यहाँ पे मुख्यतः का 90% लेकिन आपने क्या कहा कि 90% भी वेदों के काम से आप ऊपर उठ जाओ, सिर्फ वेद के 10% आप एक्सेप्ट कर रहे हो। तो भाई साहब ऐसे तो दुनिया में और भी धर्म मजहब हैं, ईसाइयत भी है, कोई ईसाइयत को भी 100% नहीं खारिज करता है, 10%, 20%, 30% तो लोग उसको भी एक्सेप्ट करते हैं, इस्लाम को भी एक्सेप्ट करते हैं, उसके भी जो अच्छी बातें हैं 10%, 5% उसको एक्सेप्ट करते हैं। तो किसी के भी 10% बात को मान लेना, अगर उसका बहिष्कार करना नहीं है, तो यहाँ पे आप कह क्या रहे हो? यहाँ पे तो वही बात कह रहे हो आप कि वेदों के 90% बात को कह रहे हो कि आप उनसे ऊपर उठ जाओ, उनको मत मानो। तो भाई साहब इसका मतलब ये है कि आप वेद को 100% खुद ही नहीं मान रहे हो, और यही कारण है कि जो वेद को मानते हैं वो आपके गीता को ही नहीं मानते। आपके गीता जो है ना, जो सेवन हंड्रेड श्लोक आज बची हुई है, ये सेवन हंड्रेड श्लोक कहते हैं कि इनमें से जो है आपके स-, अ, 630 श्लोक मिलावटी हैं, वेद वाले कहते हैं। आप यहाँ पे कह रहे हो कि नहीं उसके नब-, वेद के 90% मत मानो, और यहाँ पे क्या कह रहे हो कंट्राडिक्शन भी नहीं है। अरे किसको बेवकूफ बना रहे हो आप? दोनों की कहानी मैं बहुत सारे स्ट्रीम में दिखा चुका हूं कि आप दोनों में क्या झंझट है। पब्लिक के सामने आपको एक्सेप्ट करने में दिक्कत आती है कि आप दोनों आपस में लड़ते रहते हो। लेकिन अब ये यहाँ पे क्लोज करता हूं ये पॉइंट। आपने चूंकि बात की थी महाभारत की कि महाभारत का अंश है, तो थोड़ा सा उसका भी चर्चा कर देता हूं मैं, और नहीं तो फिर अधूरा रह जाएगा और आपको भी लगेगा कि महाभारत वाला पॉइंट छूट गया है। चलें, तो महाभारत का मैं पॉइंट खोल के यहाँ पे दिखा देता हूँ। ये महाभारत में क्या होता है कि आपका जो गीता जो है, कृष्ण जो है, हाँ ये, ये देखिए, ये कि कैसे आपके भीष्म पर्व में क्या लिखा हुआ है।
जी।
आपके आज, आज 700 श्लोक मिलता है, आज जो है 700 श्लोक मिलता है, लेकिन वास्तव में जो आपका महाभारत है, जो भीष्म पर्व का 43 सर्ग जो है उसका फोर या 43 चैप्टर जो है उसका फोर्थ फाइव श्लोक देखें तो वहां पे लिखा हुआ है कि ये 745 श्लोक होनी चाहिए।
जी। अब बोलिए, हमें बताओ।
हाँ, बताइए ना हमें कि आपका ये 45 श्लोक कहाँ गया है?
आपने आपने हाँ बताता हूँ।
45 श्लोक कहाँ गया ये महाभारत का?
जी बताता हूँ। हम्म, बताता हूँ, सुन।
हम्म, बताइए।
पहली बात, आपने ये जो श्लोक कोट किया है ना, वो महा देखो पूरे इन भारतीय पूरे भा- भारत के सभी द्वीप पर महाभारत की मैन्युस्क्रिप्ट्स मिलती है, साउथ में मिलती है, नॉर्थ मिलती है।
हम्म हम्म।
आप अभी जो वर्जन दिखा रहे हो, हाँ बता रहा हूँ, सारे मैंने मतलब सभी को सब कॉन्टिनेंट्स पे मिलते हैं।
कहाँ मिलती है? कहाँ मिलती है? कितनी पुरानी मिलती है? कहाँ मिलती है?
कुछ 500 साल पुरानी को 400 कुछ हजार साल।
अच्छा, सब सब
अभी मैं, मैं मेरी बात काटो मत, अभी मुझे बोलने दो।
हजार साल पुरानी, हजार हजार साल पुरानी, आप सबूत दिखाएं।
मुझे बोलने दो, मुझे बोलने दो, आप काटो मत, बोलने दो, बोलने दो, बोलने
मैं न, न, नहीं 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 नहीं, रुकें रुकें रुकें, मैं आपको बोलने दूंगा। आप जो क्लेम कर रहे हैं ना, न, फिर नहीं नहीं, ऐसे बोलने ही नहीं दूंगा मैं।
दो। आप झूठ साबित हो रहे हो, काट दीजिए।
आप क्लेम, पता है आपने कितना क्या क्या क्लेम किया? आपने विमान शास्त्र का क्लेम किया है जिसको ऑलरेडी मैं डिबंक करके रखा हुआ हूँ, उसका आपने क्लेम किया, अभी उस पर बात अभी बाकी ही है। अभी सुश्रुत पे आपने बात की थी, वो उसका भी डिबंक अभी बाकी ही है, अभी बहुत सारी बातें बाकी हैं। आप यहाँ पे क्या कर रहे हो कि आपको सबूत मैं मांग रहा हूँ, आप सिर्फ क्लेम ठोक रहे हो। आप कर रहे हो हजार साल पहले, उससे पहले का आपको मैनुस्क्रिप्ट मिला है। अरे भैया, जैसे मैं आपको खोल खोल के दिखा रहा हूँ, आप डिबेट के लिए खुद ही बोले थे कि मैं डिबेट करूंगा, मुझे दो घंटा समय चाहिए, मैंने दिया। आपको सबूत लेकर आना चाहिए था। आप क्लेम ही अभी ठोक रहे हो कि ये मिला है वो मिला है। आपको हजार साल पहले की क्या लिपि थी वो तक नहीं पता है आपको। आप बोल रहे हो कि मैनुस्क्रिप्ट मिला है, मैनुस्क्रिप्ट मिला है। अरे मिला है तो आप दिखाइए ना हमें, आप हमें दिखाएंगे तो मैं मान लूंगा। ये आपके जो महाभारत का जो आप पढ़ेंगे, ये महाभारत गीता प्रेस से लेकर जितने भी प्रेस में छपती है सब में दिया हुआ है। भीष्म पर्व का 43 चैप्टर का 4-5 श्लोक देखिए, उसमें कहता है कि गीता ने श्री कृष्ण के 620 श्लोक हैं, अर्जुन के 57 श्लोक हैं, संजय के 67 श्लोक हैं और धृतराष्ट्र का एक श्लोक है। सबको जोड़िएगा तो 745 श्लोक बनेगा। लेकिन आज इनके पास क्या है, 700 श्लोक है गीता में। 45 श्लोक इनने मिसिंग कर दिया। इनके महाभारत का जो श्लोक है वो कह रहा है कि नहीं 745 होना चाहिए, और गीता लेके ये जो घुमा रहा है उसमें 700 श्लोक है, 45 श्लोक कहाँ लेके चले गए? इन 45 श्लोक में से आपको तो अभी मैं ये भी दिखा देता हूं कि पहले इनसे पॉइंट ले लेता हूं, देन मैं आगे बातें करूंगा। हाँ जी बताइए, ये जो आपके महाभारत में आप महाभारत ओपन करके दिखाइए अगर ये आपको गलत लग रहा है तो।
हम्म। हम्म हम्म।
आप हाँ।
जी जी बता दो। आपने ये जो श्लोक कोट किया है वो महाभारत के काश्मीरी वर्जन के सिर्फ एक ही काश्मीरी वर्जन में आता है, बाकी कोई भी महाभारत का वर्जन ले लो, ये श्लोक नहीं आता।
हम्म। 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 हम्म।
इसीलिए अगर हम बोरी देखें, वज्रंकर ओरिएंटल रिसर्च इंस्टीट्यूट, उन्होंने एक काम किया, उन्होंने नहीं ना बा- काटना मत, अभी काटना मत, बोलने दो, काटो मत।
अच्छा। हम्म। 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 चलिए, च, च, आप सबूत दिखाइए। नहीं नहीं, मैं काट काट नहीं रहा हूं, मैं सबूत बोल रहा हूं कि आपको सबूत दिखाना पड़ेगा।
हाँ अब बोलने दो, बोलने दो।
हम्म। हम नहीं, बोलिए, आप बोलें, सुने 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 सुने, आप बोलिए, जितना मन करे उतना बोलिए, लेकिन आप स्क्रीन शेयर कर दीजिए सबूत का, फिर आप बोलते रहें ताकि पब्लिक को भी न, तो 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 फिर क्लेम हम लोग नहीं ले सकते ना, फिर आप तो क्लेम ठोकते रहेंगे और क्लेम को हम लोग सबूत थोड़े मानते हैं।
देखो जो हम्म। मैं बोला ना मेरा फोन है, स्क्रीन शेयर नहीं होगा, बोला ना मेरा फोन है, स्क्रीन शेयर नहीं होगा। क्लेम नहीं है, प्रूफ है ना, प्रूफ है ना, बता दूँ।
नहीं, क्या प्रूफ, क्या प्रूफ है, क्या प्रूफ है?
आप नेट पर सर्च करो, आपका तो स्क्रीन चल रहा है, ये आपने जो श्लोक दिखाया है वो सिर्फ कश्मीर वर्जन के महाभारत में आता है, बाकी कोई महाभारत, और जो क्रिटिकल एडिशन है महाभारत, मतलब जो अभी सारे स्कॉलर्स है जो महाभारत के वर्जन को एक्सेप्ट करते हैं, जिसमें से स्टडी करते हैं, उस महाभारत में ये श्लोक नहीं आता है।
हम्म। हाँ, बोलिए ना, बोलिए। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म। हम्म, हम्म।
इसीलिए जो श्लोक है वो इंटरपोलेशन है।
अच्छा, ये नहीं आता है।
bhagavadgita में 700 ही श्लोक है, समझे?
अच्छा।
ये कश्मीरी वर्जन का श्लोक दिए आप।
अच्छा, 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 अच्छा। अच्छा, सबसे पुराना महाभारत का मैनुस्क्रिप्ट कहाँ मिला है?
हम्म?
सबसे पुराना महाभारत का स्क्रिप्ट कहाँ मिला है?
देखो बात मत बदलो, पहले मेरी बात आओ, तो आप ये गलत प्रूफ
अरे नहीं, आप आप भाग क्यों रहे हो? आप बोले कि ये कश्मीरी वर्जन है, तो आप कश्मीरी वर्जन है फिर भाग रहे हो।
घूम रहे हो, घूम रहे हो, सुनो।
यार ऐसे कैसे काम चलेगा भाई साहब? आप क्लेम पर क्लेम ठोकते हो, और जैसे मैं प्रश्न पूछता हूं तो भाग जाते हो। आपने कहा कि ये कश्मीरी वर्जन का महाभारत है, तो भाई साहब अगर ये कश्मीरी वर्जन का महाभारत है तो आपको साबित करना पड़ेगा ना कि सबसे पुराना मैनुस्क्रिप्ट कहाँ का मिला है, कौन सा ओल्डेस्ट महाभारत है और क्यों ये खराब क्यों है, ये आपको बताना पड़ेगा ना। आप नहीं बताओगे तो काम कैसे चलेगा? घूम रहे हो, घूम रहे हो, केवल एक दो शब्द बोलने से काम नहीं होता है, समय बहुत कम है, आपको दिखाना पड़ेगा। मैं साथियों आपको पूरा दिखा देता हूँ। इसमें से अब क्या इन लोगों ने किया है कि वर्तमान में ये 574 श्लोक मिल रहे हैं कृष्ण जी के, 46 श्लोक कम है। कृष्ण के जो होने चाहिए जितने श्लोक, उसमें से 46 श्लोक गायब कर दिए हैं। अर्जुन के 84 श्लोक मिलते हैं और जो कभी 57 थे, देखिए अर्जुन के श्लोक जो है इन्होंने बढ़ा दिए हैं, कृष्ण के कुछ गायब कर दिए हैं। 27 श्लोक कहाँ से कहाँ आधम के हैं, देख लीजिए। संजय के 41 श्लोक मिलते हैं जबकि कभी ये 67 थे। 26 कहाँ चले गए, इस तरह का बहुत गड़बड़ दिखाई देती है। जब अर्जुन के 57 श्लोक मूल गीता में थे तब 27 श्लोक क्या वो बाद में जोड़ दिया गया? स्पष्ट है कि ये जाली श्लोक ही हैं। कुल मिलाकर इस तरह से 45 श्लोक लुप्त हो चुके हैं। ये इनकी कहानी है। अब आप मुझे ये बताइए, कुछ और सबूत दिखा देता हूं, इनके गीता का बात आ ही गई है तो सबूत भी दिखा देता हूं। ये अश्वमेधिक पर्व है, चैप्टर 16, इसका 6 और 7 श्लोक है। इसमें क्या होता है कि गीता जब अर्जुन जब भाषण दे रहे थे, अपने अपने संस्कृत में सुना रहे थे 5000 साल पहले, मतलब 5000 साल पहले ये लोग कहते हैं, लेकिन ये पुराण के शुरू में शुरू में चर्चा किए थे। इनके पुराणों में कहीं कहीं ढाई हजार साल पहले महाभारत की घटना बताई गई है, कहीं कहीं पे 3000 साल, कहीं पे 3500 साल। आप लोग पुराणों की सीरीज मेरी मैंने बनाया है, उसमें आप लोग देखेंगे पूरा डिटेल से मैंने खोल खोल के दिखाया है। अभी समय कम है तो मैं नहीं दिखाऊंगा, यहाँ पे सिर्फ बता देता हूँ, अलग अलग चर्चा है। तो वहां पे महाभारत के अश्वमेधिक पर्व के 16 चैप्टर के 6-7 श्लोक में क्या लिखा है, कृष्ण जी से कहता है ये युधिष्ठिर जो है, नहीं अर्जुन कहता है कृष्ण जी से कि आप जो है ना, जो मुझे सुनाए थे गीता का, फिर से मुझे सुना दीजिए, मैं तो भूल गया हूँ। ये देखिए क्या कहता है, केशव आपने सौहार्दवश पहले मुझे ज्ञान का जो उपदेश दिया था वह सब ज्ञान मुझे इस समय चित्त के विलित, विचलित हो जाने के कारण भूल गया है। माधव, उन विषयों को सुनने के लिए मेरे मन में बार बार उत्कंठा होती है। आप जल्दी ही द्वारिका को जाने वाले हैं, अतः यह सारा ज्ञान मुझे एक बार फिर से सुना दीजिए। यानी कि गीता जो है जब कृष्ण ने उस समय सुनाई थी वो चीज कृष्ण भूल चुका है, यानी गीता का कोई रिकॉर्ड नहीं था, न किसी ने वहां पे लिखा था। जो संजय और युधिष्ठिर हैं, युधिष्ठिर तो खैर अंधा था, वो तो लिख ही नहीं सकता था, संजय से लिखने के कोई प्रमाण नहीं है। यहाँ पे अर्जुन और कृष्ण की बात हो रही है जिसमें अर्जुन भूल चुका है और कह रहा है कृष्ण से कि मुझे दोबारा सुना दीजिए। अब आगे देखिए, अब अश्वमेधिक पर्व के ही 16 चैप्टर के 9 12 जो श्लोक है इसमें देखिए क्या आता है। क-, आ, कृष्ण क्या कह रहे हैं कि मैंने तुझे गुप्त व सनातन ज्ञान सुनाया था, वह ज्ञान आज तुझे सारा फिर से याद आना संभव नहीं, अतः वह ज्ञान मैं पूरी तरह से फिर से नहीं कह सकता, मैं वह ज्ञान पूरी तरह फिर से कहने में असमर्थ हूं। तो यहाँ पे कृष्ण ये फिर से एक बात कह देते हैं, देखिए आप जाइए मत, भागिए मत, आपको रहना पड़ेगा कि अगर आप मेरी बात सुन रहे हैं तो आपको वापस लौट कर आना पड़ेगा, आपको अपनी बात रखनी पड़ेगी। मैं फिर से कह रहा हूं, अगर आप मेरी बात सुन रहे हैं तो वापस लौट आइए। यहाँ पे आपको ये सारी बातें, अ, कंक्लूजन भी आपको देकर जाना है, भले ही समय खत्म हो गया है लेकिन आपको कंक्लूजन देकर जाना है, आप ऐसे नहीं जा सकते हैं। तो यहाँ पे कृष्ण ये बात साफ-साफ यहाँ पे कह दे रहे हैं कि देखो मुझे ना याद नहीं है, बहुत गुप्त ज्ञान था वो, मैं वो कहीं से पढ़ा वढ़ा था, एग्जाम उग्जाम का समय रहा होगा, रट्टा मार के आया होगा, आके रट्टा मार के सुना दिया तुमको, अब सुना दिया सुना दिया, खत्म हो गया, खेल खत्म, काम खत्म, अब हम मुझे थोड़े याद है कि मैं सुनाऊंगा तुम्हें। तो वो जो है वो यहाँ पे साफ-साफ अश्वमेधिक पर्व में कह देते हैं कि देख भैया मुझे नहीं याद है, तुझे नहीं याद है, मुझे भी नहीं याद है। अब वहां पे युधिष्ठिर और धृतराष्ट्र और संजय वाली बात है, उनके लिखने का कोई सबूत ही नहीं है। तो भैया ये इनका बोल रहे थे कि शास्त्र ही मेरे प्रमाण है। मैं इनको पहले आर्कियोलॉजी से लेकर आना चाह रहा था कि आर्कियोलॉजी के आधार पर आप मुझे साबित करें, नहीं दे पाए सबूत, इनको लिपि और भाषा तक का नहीं पता था, 5000 साल का किए लेकिन नहीं बता पाए। अब मैं शास्त्र जब खोल के दिखा रहा हूं तो ये गायब हो गए हैं, नहीं आ रहे हैं। अगर आप मेरी बात सुन रहे हैं तो आ जाइए, आकर आपको यहाँ बताना पड़ेगा कि आपका शास्त्र जो है कैसे ये सबूत दे रहा है कि आज जो आप लोग गीता लेकर घूम रहे हैं वो आपका ही गीता है। अभी आपने कश्मीरी वर्जन का उदाहरण दिया था, अब मैं आपको महाभारत का ये खोल के दिखा रहा हूं ना, इसका आप उदाहरण दीजिए, आकर सबूत दीजिए कि कैसे आपका, अ, कह रहा है। तो कृष्ण भी सीधे-सीधे बोल रहे हैं यहाँ पे कि मैं वह ज्ञान पूरी तरह से फिर से कहने में असमर्थ हूं, नहीं दे पाते हैं कृष्ण। अब बताइए आप लोग, तो साथियों ये था, आप देख पा रहे हैं यहाँ पे कि इनके शास्त्र भी ये बात की पुष्टि करते हैं कि भैया वो जो ज्ञान था भूल चुका है, नहीं है। गीता को इन लोगों ने बाद में बनाया, लिखा और जबरदस्ती बीच में घुसेड़ दिया। उसकी भी आप चर्चा देखेंगे जो ये भीष्म पर्व है उसका ये ट्वेंटी फाइव पर्व में घुसेड़ा गया है, 25 पर्व में घुसेड़ा गया है और 10 दिन की लड़ाई ऑलरेडी 24 जो चैप्टर है ना भीष्म पर्व के, उसमें खत्म हो चुकी है, बीच में घुसेड़ने वाला घुसेड़ रहा है। अच्छा, एरर की बात चल रही थी, वो भी दिखाने वाला था, अब ये भाग गए हैं। इनको मैं बोला था कि भैया आप आओ, मैं आज सब चीज दिखाऊंगा। अच्छा, ये तो Legal Disclaimer है, तो वो भी ये देखिए, इनको दिखा देता हूँ। इनके लिखने वालों को संस्कृत तक नहीं आती थी। ये चैप्टर वन का थर्टी टू श्लोक है, ये एरर्स है। इसमें क्या कहता है, हे कृष्ण मैं न तो विजय चाहता हूं न राज्य चाहता हूं। मतलब ये जो श्लोक है इसमें देखिए इन्होंने यहाँ कांछे शब्द, आत्मपदेन जो होता है कांछे, ये अशुद्ध है, शुद्ध शब्द का, कांछती होगा यहाँ पे, परस्मय पद, तो ये इस्तेमाल होना चाहिए कांछती, तो यहाँ पे इन्होंने कांछे इस्तेमाल किया है। ये सब एरर है, ऐसे तमाम एरर भरे पड़े हुए हैं। ये देखिए कि आप अगर मुझे सुन पा रहे हैं तो वापस लौट आइए, आपको कंक्लूजन भी देना है, नहीं तो फिर बाद में आप कहेंगे कि भैया आपको जो है समय नहीं दिया गया। मैं आपसे जानना चाहता हूं, ये लास्ट पॉइंट है ना, ये कंक्लूजन का समय है ना। आपने शास्त्र शास्त्र बोल रहे थे, शास्त्र ही प्रमाण है, तो लीजिए ना ये, तो कहाँ चले गए। अच्छा, इसके बाद से जो है ये देखिए, ये पूरा एरर है अध्याय टू का, ये देखिए पूरा एरर ही एरर है, इसमें हर चीज में एरर है इन्होंने, ऐसे बहुत से एरर है। अध्याय चैप्टर थ्री में भी एरर है, पुरुषः शब्द इस्तेमाल किया है, ये देखिए पू वाला देखिए, ये पू इधर से होना चाहिए, इधर से कर रखे हैं, ये पूरा एरर है। ये देखिए चैप्टर थ्री के थर्टी सिक्स पूरा का पूरा ये सब एरर है। तो इसमें एरर ही एरर है, ये देखिए एरर है। ऐसे बहुत से तमाम मैंने सैंपल के लिए यहाँ पे दिखा रखे हैं मैंने कि इतने सारे, ये यहाँ पे यहाँ वर्तयम गलत है, इसका ठीक आत्मपदेन रूप गीता 322 और 66 में उपलब्ध होता है। तो संस्कृत भी जो लिख रहा था उसको भी लिखने नहीं आया है, किसी ने बाद में गीता को लिखकर और यहाँ पे जो है पेस्ट किया हुआ है। इसको ये बोल रहे थे कि भैया उसमें गलती नहीं हो सकती, ईश्वर की वाणी है, ईश्वर कहाँ है कब है कुछ प्रमाण नहीं दे पाए। और साथियों इन्होंने जो शुरू में चर्चा की थी ना कि विमान शास्त्र की, तो उस पर तो मैंने ऑलरेडी डिटेल्ड में ही बना रखा है, स्ट्रीम कर रखी है बाकायदा, वो आप देख लीजिएगा। sciencejourney पे वीडियो 15, वीडियो 19 भी अवेलेबल है। इस चैनल पे भी मैंने राजीव दीक्षित का गपोड़ विमान शास्त्र है, वहां पे पूरे सबूत दिखाए हैं विमान शास्त्र का, देखिएगा कैसे डिबंक है, उस पर डिबेट कर रहे थे। और ये इन्होंने बताया था कि ये कंप्यूटर साइंस से बीटेक फाइनल ईयर के हैं, iskcon से जुड़े हुए हैं और iskcon के से ये डिबेट के लिए आए हुए हैं और बताइए ये हाल है। अब बताइए ऐसे बंदे जो हैं, अगर आप डिग्री भी ले लेते हैं, बीटेक की भी डिग्री ले लेते हैं और आपको ये तक नहीं पता है कि हिस्ट्री कैसे हो, शास्त्र को प्रमाण बताने चले हो, उसकी उसमें भी कुछ और लिखा है। तो भारत का भविष्य इन हाथों में, इसको ये मेरिट कहते हैं। दरअसल ये इनकी मेरिट है, जिनको सोचने समझने तक भी नहीं आ रहा है कि भविष्य पुराण में, भविष्य पुराण में महारानी विक्टोरिया की चर्चा कैसे है, और उसको जस्टिफाई कर रहे हैं कि भाई जो है पाँच हजार साल पहले वो बैठ के लिख रहा था वेद व्यास, विक्टोरिया के राज्याभिषेक होगा, वो भविष्यवक्ता था, ये बात ये कह रहे हैं। तो देखिए ये नहीं आ रहे हैं। अब साथियों मैं लिंक शेयर कर रहा हूँ, आप लोग आए, अब आप ही लोगों से बात होगी। अब ये नहीं आएंगे, चले गए, भाग गए। अब इसको तो मैं क्या कहूँ, भाग गए या भगोड़ा ही तो कहा जाए ना इसको फिर। भाई इतना हमको रहता तो फिर आ जाते हैं, ये स्पष्टीकरण तो देने आते ना, नहीं आ रहे हैं, अब क्या किया जाए इसका। तो साथियों मैं अब लिंक शेयर कर रहा हूँ, आए आप लोग की भी जो डिबेट हुई है उस पर अपनी कोई बात रखनी हो तो आप लोग रख सकते हैं। और सुपर चैट वगैरह से भी आप लोग अगर प्रश्न पूछेंगे तो मैं प्रेफरेंस देता हूँ, मैं ज़रूर उत्तर दूंगा। जी चले, ग्रेट मार्टिन आए हुए हैं, इनसे थोड़ी सी बातें करते हैं। जी ग्रेट मार्टिन जी।
नमस्कार सर, जय भीम।
हम्म, नमस्कार, जय भीम।
सर कितना गपोट रहा था सर, बहुत बोर किया इसने। इसके पास तो सबूत कुछ भी नहीं था, कुछ भी गपोट रहा था। सही में सर आपका मतलब बहुत जबरदस्त नॉलेज है सर, सही में। सही में सर आपको मैं ना सही में गुरु मानता हूँ सर। सही में।
अरे ये आप लोगों का बड़प्पन है, ये आप लोग इतना सम्मान देते हैं। बहरहाल हमें तो इनसे इनसे सबूत लेने होते हैं, ये लोग सबूत नहीं देना चाहते हैं, भाग जाते हैं।
नहीं नहीं सर, आपने जो बोला ये साफ साफ गीता में लिखा है। मैंने मतलब वो फ्री वाली गीता जो है ना वो मंगाई थी, वो स्वामी अड्डा कुछ तो भी समथिंग लाइक दैट।
हम्म हम्म।
मैं जो वो श्लोक में यहाँ पे ओपन कर रहा था, इसके ऊपर भी लिखा है पाँच हजार दो सौ साल पुरानी वाणी है, तब से गीता चला आ रहा है।
<laughs>
पोस्टर पे ही लिखा है, हाथ में कुछ ऐसे कन ये लिखा है, मतलब हम्म, वुडन का ऐसे ब्लॉक हाथ में लेके यथार्थ गीता लिखा है वहां पे।
हम्म हम्म।
कुछ भी गपोड़ते हैं ये लोग, सही में।
हम्म हम्म। <laughs>
और मैं एक मेरा एक सवाल था।
हाँ पूछें।
अ, मैं थोड़ा सा एक बात के लिए चिंतित हूँ सर। अ, मैं कुछ अ, महायान और हीनयान का जो है ना मैं कंपैरिजन कर रहा था।
हम्म हम्म।
तो मैं एक किताब लिख रहा हूँ, ठीक है।
तो मुझे एक प्रॉब्लम एक अ, ये हो चुकी है कि मतलब अ, जो हीनयान में था ना वो भिक्खु संघ है ना अ, उनको ज्यादा ये करते थे और मतलब प्रे तो वैसा कुछ कंसेप्ट नहीं था लेकिन जो महायान में बोधिसत्वों को अ, और बुद्धा के मूर्ति को डिवोट करते थे ऐसा कुछ अ, है क्या?
हम्म। नहीं, देखिए हीयान और महा महायान जो है ना, महायान में मूर्तियां बननी शुरू हुई हैं। हीयान वाले तो नहीं बनाते मूर्तियां।
हम्म।
हीयान वाले विपश्यना पर फोकस करते हैं।
हाँ।
और, और इन दोनों की ब्रांचेज भी है ना, वैभाषिक सौतांत्रिक तो इनकी हीयान की ब्रांचेज हैं। और अ, योगाचार और जो ये माध्यमिक या शून्यवाद, ये इनकी ब्रांचेज हैं।
अ, विपश्यना यानी मेडिटेशन बोल रहे हो सर आप?
अ, हाँ, मेडिटेशन। अभी भी आप जाएंगे ना बोधगया, जब जाएंगे तो देखिएगा वहाँ दो चीज है, एक बोधगया टेम्पल है, उसके पीछे पेड़ है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो पेड़ के नीचे बैठ के विपश्यना कर रहा होगा वो लोग जो है, वो वहां पे भिक्षु होंगे, वो सब हियानी होते हैं। और जो टेम्पल के भीतर जाकर मूर्ति की जो पूजा अर्चना कर रहा होगा वो सब महायानी होते हैं।
अच्छा। अच्छा, तो इधर साफ साफ लिखा गया कि जो महायानी थे वो संस्कृत का इस्तेमाल करते थे, बोधि लिपि करके, और जो हीनयान थे वो पाली का इस्तेमाल करते थे।
हाँ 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 हाँ
यानी ये साबित हो जाता है, ज्यादातर टिबेट से ही मेरे ख्याल से ये संस्कृत भाषा जो ये टिबेट से ही आई थी, तंत्रयान से मेरे ख्याल से।
हाँ। नहीं तो वो वो संस्कृत, उसको संस्कृत कहा जाता था, लेकिन वो कंप्लीट संस्कृत नहीं था।
हम्म। हाँ।
वो प्रोटो संस्कृत था, मतलब कि वो उसमें पाली ही रहते थे, अस्सी नब्बे परसेंट पाली ही रहते थे, मुश्किल से दस परसेंट संस्कृत के वो अ, स्वरूप, मतलब पाली के वो स्वरूप थे जो आज संस्कृत के पूर्वज कहे जा सकते हैं।
हाँ। और हीनयान के बारे में, हाँ हाँ हाँ, हीनयान के बारे में ये बताया जाता है ये पंथ सनातनी कर्मठ संन्यास मार्गी था।
समझ रहे हैं मेरी बात को? एक नई भाषा। हाँ। <laughs>
इसके बारे में ये कहा जाता है। और मेरे ख्याल से मैं इसको प्रैक्टिस करूंगा, मेरे ख्याल से दुनिया में मतलब मैं ही अकेला इंसान होगा। और ये शून्यवाद की बात भी करते हैं हीनयान वाले।
अच्छा। अच्छा।
शून्यवाद पता है? बुद्ध जन्म ले चुके हैं, वो कॉमन मैन है, जन्म ले चुके हैं, बौद्ध धर्म के गुरु जन्म ले चुके हैं, वो मर चुके हैं, उनका कोई अस्तित्व नहीं, वो फिर से जन्म नहीं ले भी नहीं वाले, वो समा गए हैं।
हाँ हाँ। हम्म हम्म।
शून्यवाद ये बात करता है।
हम्म, हम्म।
तो मतलब मेरे रोंगटे खड़े हो गए मतलब ये देख के। मैं हीनयान के बारे में स्टडी कर रहा हूँ सर, मतलब वो मैंने केओ भी दिखाया था ना आपको, तो उस रिगार्डिंग।
<laughs> ओके। हम्म, हम्म, हम्म।
हाँ तो यही। अ, सर मैं एक बात ये बोल, बोलना चाहता हूँ एक।
ठीक है, हाँ बोल लीजिए।
हाँ हाँ हाँ।
हम्म, हम्म।
अ, ये टुन्नी लोग जो होते हैं ना, इनका प्रचार मतलब ये ना इंग्लिश लैंग्वेज का ना ज्यादा यूज करते हैं सर।
हम्म, हम्म।
तो ये इंटरनेशनली इनका एजेंडा बहुत पावरफुल बन चुका है।
अच्छा।
मतलब ये वहाँ पे ऐसे ही गपोड़ते हैं, जे अभी ये बंदा आया था ना ऐसे गपोड़ रहा था ना, वैसे इंटरनेशनली ये ऐसे गपोड़ के ना मतलब ये बुद्धिज्म का अपमान करेंगे, दूसरे धर्म को नीचा दिखाएँगे।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हाँ, हाँ।
स्पेशली iskcon वाले ये बहुत डेंजर है, मतलब ये आस्तीन के सांप है सर, ये आस्तीन के सांप है।
हाँ, हाँ।
ये मतलब इंडिया को रिप्रेजेंट वहाँ पे अलग कुछ बताते हैं और बहुत कट्टर प्रैक्टिस करते हैं सर, ये बहुत डेंजर है सर।
<laughs>
ये रशिया में तो इनकी पूरी अ, फौजी है सर, बहुत डेंजर है ये लोग।
हम्म, हम्म।
हाँ और अ, बस ठीक है सर, थैंक यू लाइव स्ट्रीम में लेने के लिए।
ठीक है।
बस ठीक है, गुड नाइट सर।
हम्म, हम्म, ओके, ओके, शुक्रिया। हम्म, गुड नाइट, गुड नाइट।
ओके। ओके।
अच्छा, यहाँ पे ना आ, बहुत सारे बीच में सुपर चैट भी आए थे जो मैं मिस कर गया था, तो थोड़ा सा एक व्यू डाल लेते हैं उस पे भी। विवेक जी ने लिखा था, compilation of Veda and Gita is first observed confirmed, क्या है ये, Brahman community conflict in history between two philosophy of Brahmanical system. हाँ, वेदा जो है, वेदा जो है ना वो सेवेंथ एट्थ सेंचुरी की जो वेदा है वो आज वाली वेदा नहीं है। गीता भी इन्होंने बाद में ही लिखी है। गीता में कृष्ण शब्द की मिलावट इन लोगों ने की है। इलेवेंथ सेंचुरी तक कृष्ण शब्द किसी गीता या महाभारत भी नहीं, भारत शब्द था उस समय। और भारत में ट्वेंटी फोर थाउजेंड ही श्लोक होते हैं, एक लाख वाला महाभारत है। तो ये बहुत ज़्यादा जो है ना इन लोगों ने मिलावट की है। अभी तो उस पर चर्चा ही नहीं हो पाई, वो भाग ही गए फिर। अच्छा, वरुण जी ने सुपर चैट किया था, उनका ये कहना था जब तक ब्राह्मण ब्राह्मणवाद का गपोड़बाजी रूपक नशा करते रहेंगे लोग इंडिया प्रोग्रेस नहीं कर सकता। ब्राह्मणवाद से सिर्फ ब्राह्मण का ही प्रोग्रेस होता है। हाँ, बहुत शुक्रिया आपका, ये बिल्कुल सही कहा आपने। फिर लाल रतन जी का भी सुपर चैट था, शुक्रिया आपका। तारिका चौहान जी का भी सुपर स्टिकर था, शुक्रिया आपका। योगेंद्र मास्के जी का था, इन्होंने लिखा था, Even Orthodox scholar Tilak had described that Gita was written in 400 AD in Gita Sar. हम्म 400 AD, हाँ बिल्कुल सही कहा आपने कि इवन तिलक वगैरह भी 400 एडी तक का बता रहे हैं जी। अच्छा, जनक चौधरी जी का ये लिखते हैं, बी-, बीस ने पाम पत्र पे लि-, अच्छा व्यास ने पाम पत्र पे लिखा और वो खत्म हो गए, तो आपको कैसे पता चला कि वेद और पुराण, अ, व्यास ने लिखे थे? हाँ बिल्कुल सही, जेन्युइन सवाल था ये। ये इसका वो कभी उत्तर ही नहीं दे पाए, इधर उधर घूमते रह गए। सर्वजीत धमाका इन्होंने लिखा था, सर जय भीम आपको, आपके महान कार्य को मेरा स-, नमस्कार जी, बहुत शुक्रिया आपको। नवनीत गोहेल लिखते हैं, एस जे सर मैं मेंबरशिप एंड एरर ऑकर्ड आता है। अच्छा नवनीत गोहेल जी, मेंबर्स मैंने ना वीडियो 199 बनाया है साइंस जर्नी पे, एक बार उसको देखिएगा। मेंबरशिप लेने पर अगर कोई एरर आ रहा है ना तो इसका मतलब, आ, कई चीज़ें हो सकती हैं। एक तो ये हो सकता है ना कि आपके जो कार्ड है उस पर इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन ना ऑन हो, तो उसको बैंक से आप जरूर ऑन करवा लीजिएगा। एक बार वीडियो आप 199 जरूर देख लीजिएगा साइंस जर्नी पे। अच्छा, अकबर अली जी का ठीक है, इनका सुपर स्टिकर था। विवेक कुमार जी उससे पहले एक बार लिखे थे, अनएजुकेटेड है, कुछ स्पिरिचुअलिटी पर बोलते हैं, कुछ हिस्ट्री पर पता है, है नहीं चलता, मैं स-, आ, समझ नहीं पा रहा हूँ इनको। हाँ जी, आरआर जी का भी सुपर स्टिकर था, शुक्रिया। जयप्रकाश कांबले जी का भी शुक्रिया, और वाइब्स स्टूडियो का भी बहुत शुक्रिया। ये लिखे थे अंध भगत टुन्नी है, गुड जॉब सर। अच्छा, इसके पहले था हर्ष, हर्षद कांधेकर जी का सुपर स्टिकर था, बहुत शुक्रिया आपका। तो ये कुछ सुपर स्टिकर थे जिनको अभी हमने देखा, और अभी एक और आया हुआ है, ये अमित, अमित तिवारी जी का है। ये लिखते हैं, जय भीम सर आपको और सभी दोस्तों को, वो प्रभुपादी भाग गया। हाँ जी, वो भाग ही गए, शुक्रिया आपको। वो भाग गए, बीच में भी भागे थे, तो लेकिन उनका ये कहना था कि भाई कट गया कट गया, लेकिन इस बार तो कंक्लूजन पोर्शन पे ही भाग गए। जब उन्होंने शास्त्र का प्रमाण कहा और जब मैंने दिखाया कि भाई कृष्ण तो कह रहा है उसे याद ही नहीं है, अर्जुन कह रहा है मुझे भी याद नहीं है, तो लिखा किसने, गीता किसने दिया, तो शास्त्र ही तो प्रमाण हुआ ना भाई, आप कौन सी गीता कहाँ से उठा कर लेकर घूम रहे हैं। तो फिर वो भाग ही गए, वो फिर उनके पास कोई जवाब नहीं था। अच्छा जी, अब कौन आया हुआ है, चले थोड़ी सी और बातें करते हैं। योगिता आई हुई हैं, इनसे चले बातें करते हैं। जी योगिता जी।
हाँ नमस्ते सर।
हाँ जी नमस्ते नमस्ते।
आप बहुत बहुत अच्छा लगा। <laughs> बहुत अच्छी धुलाई की आपने।
जी जी शुक्रिया।
और लेकिन आपको एक बात नहीं पता है कि अ, वो जो उनके जो सब कुछ अ, सबूत है ना, वो मंगल ग्रह पे है।
हम्म, हम्म। अच्छा।
तो अभी वहाँ पे जाना नहीं होता है, इसलिए वो नहीं ला सकते।
अच्छा, ये मोबाइल बज रही है आपकी। ये आपकी बैकग्राउंड साउंड भी आती है।
हेलो हेलो हाँ।
हाँ, आप बोलते जाएँ, मैं म्यूट करता हूँ इधर से।
बैकग्राउंड।
हाँ।
हाँ, और अ, वही बताना था मुझे। और ये अ, उस दिन की वो आपकी परसों की स्ट्रीम थी ना, तो इससे पहले मैं आई थी तब आपको वो उसके बारे में बताया बताया था मैंने। वो जुन्नर तालुके में जो लेण्याद्री वगैरह है ना, वहाँ पे आपको बताया था ना मैंने, वो गणपति का मंदिर है अष्टविनायक, यहाँ पे महाराष्ट्र में बहुत फेमस है वो अष्टविनायक, उसकी यात्रा भी होती है। मतलब वो पूरे अ, जैसे बारह ज्योतिर्लिंग है ना, उसी तरह अष्टविनायक है महाराष्ट्र में।
हम्म, हम्म।
और अ, उसकी पूरी परिक्रमा होती है ऐसे अ, तो घूमने जाते हैं। तो उसका एक अ, जो प्लेस है वो लेण्याद्री में है, जहाँ पे पूरे अ, बौद्ध स्तूप है। वो जो आपने परसों के स्ट्रीम में दिखाया था, आपको किसी ने वो पीडीएफ भेजी थी शायद, अ, नहीं आप सर्च करके देखा था वो।
हम्म, हम्म।
तो उसी तरह और है अ, पुणे में अ, कार्ले लेने हैं, कार्ले, और आप सर्च करके देख सकते हो, वहाँ पे भी बहुत बड़ा स्तूप है। और अ, ये अ, लेनी है, अ, बंद कर दिए बहुत सारे। और वहाँ पे ना एक वीरा देवी का मंदिर बनाया है उन्होंने, उसी अ, अ, ये क्या बोलते हैं उसको, अ, उसी केव्स में है ना, अ, मंदिर बना दिया है उन्होंने एक वीरा देवी का। आप एक वीरा देवी डाल के सर्च करोगे ना तो भी आपको वो मिल जाएगा।
अ, क्या बताया? एक वीरा?
हाँ, एक वीरा।
एक वीरा देवी।
हाँ, और कार्ले, कार्ले लेनी अ, ऐसा डालोगे ना तो भी मिल जाएगा, कार्ले केव्स।
अच्छा, ये एक वीरा देवी टेंपल, हाँ, इस नाम से देखिए, ये सही कहा आपने। ये देखिए केव्स को ही इन्होंने टेंपल बना दिया है।
हाँ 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 हाँ।
ये देखिए केव्स के बाहर इन्होंने अपनी झुग्गी, मैं खोल के दिखा देता हूँ पब्लिक को भी। ये कैसे जो है बताइए, भारत की जो संस्कृति है, सभ्यता संस्कृति, उसको ही ये पूरे खत्म करने पर तुले हैं।
हम्म।
कहीं भी अपना कुछ भी खोल के बैठ जाते हैं।
वहाँ पे एक बड़ा स्तूप है ना, वो उसको खुला रखे है, अ, लेकिन उस उसमें क्या है ना, सिर्फ वो क्या बोलते हैं, सिर्फ देखने के लिए है, मतलब ऐसे एग्जीबिशन टाइप का अ, है। एग्जीबिशन नहीं कहेंगे उसको, सिर्फ अंदर जाके देख सकते हैं हम, लेकिन बाकी जो केव्स है वो पूरे बंद कर दिए उन्होंने, सिर्फ वो जो मंदिर के।
ये, ये देखिए,
हाँ हाँ, यस यस यस, वही।
ये जो ये, ये केप्स है और इसके आगे इन्होंने छोटा सा ये लगा लिया है, ये देखिए ये लगा लिया है और उसको जो है, हाँ, इसको जो है ये लोग वो बना लिया है।
हाँ हाँ, ये मंदिर।
हाँ उसके बाजू में ना बड़ा बहुत बड़ा स्तूप है उसी के बाजू में ऐसे हम्म, चैत्य स्तूप। हाँ ये देखो अभी दिखाई देगा आपको।
ये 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 पूरा ये केव्स है।
बहुत
हम्म।
हाँ ये केव्स है ना यही खुला है सिर्फ, बाकी सब है ना बंद कर दिए उन्होंने।
ये तो बाद में ये साफ साफ पता चल रहा है कि ये बाद में इन लोगों ने रखा है यहाँ पे। ये पहाड़ पर ये देखिए, ये पुराना ओल्डेस्ट केव है, ये तो पूरा कब्जा करके रखा है इन लोगों ने।
हाँ हाँ हाँ। अभी ना ये मतलब आपकी स्ट्रीम जब देखी हमने तब अभी समझ में आ रहा है कि ये सब तो बौद्धों का है और यहाँ पे ये लोग कब्जा करके बैठे हैं, नहीं तो हम लोग को बहुत बार लेकिन हमें पता ही
ये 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 पिलर पर जी जी ये ये पिलर पर यहाँ स- आ, आ, वो है, लायन भी है जो सम्राट अशोक का रहता था। ये देखिए पिलर पे लायन भी बाकायदे खड़ा है ये।
हाँ हाँ हाँ
जी।
ये देखो।
ये तो पूरा बौद्ध स्तूप है ये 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 पूरा बौद्धों की ये मूर्ति है ये तो प्रॉपर। बुद्ध भी हैं ऊपर, देखिए बुद्ध बैठे हुए हैं यहाँ पे, यहाँ पे। ये देखिए बुद्ध बैठे हुए हैं, ये बुद्ध बैठे हुए हैं, ये देखिए।
देखो दर्शक भी देखो जब महाराष्ट्र तो उनको समझ में आएगा कि ये कैसे कर रहे हैं हमारे साथ।
हम्म ये यहाँ पे बुद्ध बैठे हुए हैं, ये देखिए।
हम्म
तो ये तो है इन लोगों का, ये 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 देखिए पिलर पर यहाँ पे वो लायन ये सब खड़े हैं, यहाँ ऊपर बैठे हुए हैं पिलर पे।
हम्म
पूरा इन्होंने कब्जा कर लिया है एक एक चीज को, बौद्धों की ही सारी विरासतें हैं, ये देखिए ये।
तो हाँ आम जनता जानती नहीं है ना, लेकिन अभी मैं दो ती, तीन चार साल पहले गई थी, तो हमें पता नहीं था ये सब अ, है।
हाँ, पब्लिक।
अभी आपकी स्ट्रीम देखते हैं तो पता चल रहा है कि ऐसा ऐसा है करके। इसीलिए ऐसे ऐसे सबूत ढूंढने चाहिए, इन लोगों को ऐसे जागरूक करना होगा, दिखाना होगा कि देखो सच क्या है और ये क्या दिखा रहे हैं। <clears throat>
हम्म। जी जी, बिल्कुल बिल्कुल सही कहा युक्ता जी आपने। ये जो चीज़ें हैं ना इसको, और मेन चीज़ है कि आप बहुत सारे ऐसे भी तो लड़के हैं ना जो ये चीज़ें ना देखे हैं ना जानते हैं, और उनको लगता है कि यार ये लोग ना हर चीज़ में बुद्ध की बात कर देते हैं कि बुद्ध थे बुद्ध थे।
हाँ
वो उन सोर्सेज से उन जगहों पे दिन रात मैसेज देखते हैं, उनको वही चीज़ सच लगने लगता है।
हाँ
और एक कहावत है ना कि जो चीज़ें दिन रात आप देखते हैं वही चीज़ आपको सच लगने लगता है। तो इस कारण से वो बच्चे जो है फंस गए हैं।
हाँ वही वही
हाँ।
बराबर है।
जी, ठीक है, ठीक है योगिता जी, ओके।
और मुझे और एक दो सवाल थे एक्चुअली आपसे नहीं, आप अ, जब ये दूसरे लोग आएंगे तो उन्हीं लोग तो उनको पूछ लेना अ, कि वो जो अ, स्वर्ग में जाने का जो रास्ता है ना, मतलब वो अर्जुन तो गया था ना, वो अ, दिव्यास्त्र लाने उसके पापा के पास गया था, तो वो पूरा अ, ऐसे ही गया था ना, वो तो आत्मा बन के नहीं गया था।
अच्छा। हम्म, हम्म। अच्छा।
अभी तो लोग बोलते हैं ना कि मरने के बाद स्वर्ग में जाएंगे, अभी तो वो तो जिंदा ही गया था, तो वो कौन से रास्ते से गया था वो जरा पता करना था।
हम्म, हम्म। <laughs> जी, जी, जरूर, जरूर, जरूर।
<laughs> यार ठीक है, एक दो सवाल थे मेरे बाद में।
ठीक है, ठीक है योगिता जी, जब कोई, जब कोई आएगा ना तो मैं आपको जोड़ लूंगा। हम्म।
हाँ जरूर जोड़ लेना मुझे। ठीक है, ठीक है।
ठीक है, चलें, ओके। अच्छा, तो अ, जो महिला साथी जैसे जब कोई आता है जिसको आप लोग कहते हैं कि भाई अ, टुन्नियों से हमें पूछना है, तो जब कोई आए ना तो अगर आपको लगता है कि आपको प्रश्न पूछने चाहिए तो आप लोग अ, जरूर चैट करें या प्राइवेट चैट में करें, मैं आप लोगों को जोड़ लूंगा, क्योंकि आ, महिलाओं के भी सवाल इनके पास जाने चाहिए ना। भाई महिलाओं के इनके शास्त्रों ने तो हमेशा दबा के रखा है, तो महिलाएं भी तो अब इनसे पूछेंगी ना, सीधे पूछ लेंगी इनसे ना कि भैया अब तू हमें ही बताओ, तो उनको बताना पड़ेगा। हम लोग उसे तो ये सोचते हैं कि भाई ये लोग तो आलोचक हैं तो ये तो कुछ भी बोल देते हैं। आप लोग जब ये आए ना और आपको लगे तो आप लोग जरूर जुड़ें और जरूर सवाल रखें। अच्छा जी, और कौन आए हुए हैं? अल्टीमेट बुद्धा आए हुए हैं, इनसे भी बातें कर लेते हैं। जी अल्टीमेट बुद्धा बताएं, क्या आप हमें सुन पा रहे हैं? नहीं आवाज आ रही है। चलें, सूरज प्रताप आए हैं, इनसे चले बातें करते हैं। जी सूरज जी बताएं, क्या कहना चाहते हैं?
हेलो।
हाँ जी बोले।
सर आवाज अ, आवाज सही है ना मेरी?
हाँ हाँ आवाज आ रही है, बताइए।
हाँ सर, अ, सर अ, मेरा कुछ अ, पूछना था आपसे अ, क्योंकि सर हम जिस समाज में रहते हैं अ, जिस समाज में हम लोगों से जुड़े रहते हैं और अ, जहाँ पे हम लोग की एक, एक चीज़ होती है ना, इज्जत नाम की चीज़ होती है, तो क्या उस समाज में हमें उस समाज के हिसाब से चलना चाहिए या फिर कुछ अपना तर्क लगा के उस हिसाब से चलना चाहिए?
अच्छा जी।
ये तो आपको तय करना पड़ेगा कि आप जो है भीड़ के साथ चलना चाहते हैं या भीड़ को अपने साथ लेकर चलना चाहते हैं। आपका आपकी इच्छा शक्ति क्या है? आप अपने में कितना अ, ज़्यादा वो अपने को महत्व देते हैं कि आप एक ऑडियंस बन के रहना चाहते हैं या स्टेज पर खड़े होकर ऑडियंस को भी अ, अपने से इन्फ्लुएंस करना चाहते हैं? क्योंकि होता क्या है कि जो लीडर होता है, वो क्या करता है ना कि हमेशा अ, जो पब्लिक होती है वो उससे इन्फ्लुएंस्ड होती है। आप देखेंगे कि जो फ़िल्मों के हीरो होते हैं, वो कोई लीडर नहीं होते हैं, वो सिर्फ़ एक्टिंग करते हैं। और आप देखेंगे कि समाज के लोग जो हैं उनकी तरह चाल-ढाल कर लेते हैं, उनकी तरह कोई हेयर स्टाइल रखता है, कोई उस तरह के जो है अपने टैटू लगवा रहा है, कोई कुछ कर रहा है, उनकी तरह देख के कपड़े पहन रहा है। तो हमेशा ही जिनको लोग इन्फ्लुएंस्ड होते हैं, कुछ सेलिब्रिटीज़ होते हैं, उनके स- हो जाते हैं या जो फ्रंट में चलता है उसके हो जाते हैं। यहाँ पे आपको ये तय करना है या हर व्यक्ति को तय करना है कि हमें किसी के पीछे चलना है या जो सच्चाई है उसके पीछे चलना है। मान लीजिए कि कभी-कभी क्या होता है कि कभी ऐसी भी जगह पे आप फँसते हैं जहाँ पे आप सही हों और बाकी सामने वाले सभी आपके अ, आपके उलट हों। जैसे आप मान लीजिए कि आप किसी नास्तिक हैं, किसी मुस्लिम कंट्री में फँस गए या किसी ईसाई कंट्री में फँस गए या किसी धार्मिक कंट्री में, ब्राह्मणों के इलाके में फँस गए। वहाँ पे आप देखेंगे कि आप पूजा-पाठ नहीं करते हैं, वो सब करते हैं। वो नमाज़ पढ़ते हैं, वो प्रेयर करते हैं। अब आपको लगेगा कि यार अब मैं क्या करूँ? क्या मुझे उनके साथ ए, या तो मुस्लिम बन जाना चाहिए या मुझे ब्राह्मण धर्म बनना चाहिए या उनकी तरफ फ़ॉलो करना चाहिए या मुझे उनको भी अपनी तरह इन्फ्लुएंस करना चाहिए कि सच्चाई क्या है? तो ये सारी चीज़ें ना अपने आप पर डिपेंड करती है। जी। जी, सूरज प्रताप।
बिल्कुल सर मैं <clears throat> जी मैं एक चीज़ और कहना चाहता हूँ कि चूँकि मैं सर इन सब चीज़ों को नहीं मानता जो भी इतने सारे हिपोक्रेसी हमारे मतलब है ना हमारे समाज में से पाखंड बोलते हैं तो ये चीज़ें मैं बिल्कुल नहीं मानता। तो अगर कल को मेरे साथ ऐसा कुछ होता है जैसे मरना तो सभी को एक दिन क्योंकि सभी लोग अच्छे जानते हैं इस चीज़ को। तो कल को अगर मेरे घर में ही मेरे फादर की डेथ हो जाती है या फिर मेरे मदर की डेथ हो जाती है तो उस डेथ के डेथ के बाद जो प्रोसेस होते हैं ना वो मैं बिल्कुल पसंद नहीं करता। जैसे कि उन जो क्रिमेशन के बाद जो होता है आने के बाद सारी चीज़ें वो मैं बिल्कुल एक्सेप्ट नहीं करता चीज़ें। तो क्या अगर मैं अपने मन से वो सब सारी चीज़ें करूँगा तो क्या उसके लिए मतलब वो सही है या फिर चूँकि समाज में आप जानते हैं कि क्या क्या होता है चीज़ें तो मेरा ये थोड़ा सा पूछना था।
नहीं, आप मतलब क्या कहना चाहते हैं कि मरने के बाद से जो लोग करते हैं, लाश का जो निपटारा होता है कर्मकांड, उसकी आपको चिंता है?
हाँ, हाँ जी। हाँ, उसके हाँ। हाँ, उसके बाद के जो प्रोसेस है, जलाने के बाद जब हम घर पे आते हैं तो उसके बाद इतने सारे उसमें अ, मतलब प्रोसेस है ना कि मतलब वो सब चीज़ें मुझे बिल्कुल पसंद नहीं आती।
हुँ, हुँ।
जैसे कि अगर मैं बात करूँ तो डेली का 10 दिन का जो नहाना होता है, उसके बाद बाल का छिलवाना होता है, उसके बाद एक अंत्येष्टि वाला प्रोग्राम जो होता है और उसके बाद अ, जो भी चीज़ें उसमें है ना बहुत सारी ऐसे हैं कि मतलब मुझ, मैं मुझे तो नहीं पता अभी क्या-क्या चीज़ें हैं, पर शायद मुझे भी आगे ये सब चीज़ें झेलनी पड़ सकती है। और ये ये मेन मतलब मेरा क्वेश्चन था।
जी, देखिए इसमें जो है ना आ, एक चीज़ आपको ध्यान देना पड़ेगा कि आपको ये सब कराने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो आपके पास और भी ऑप्शन हैं। आपको पता है कि भारत में अ, जो और भी कई सारी संस्थाएँ हैं पैरेलल में जो मृत्यु के बाद के जो कर्मकांड हैं उसका ऑप्शन प्रोवाइड कराती हैं। आपने सुना होगा कि जो जो हिंदू वर्ग है, हिंदू वर्ग में भी कई सारी ऐसी विचारधाराएँ खड़ी हुई हैं जो कर्मकांडों को नहीं मानती हैं। हालाँकि मैं उनका सपोर्ट नहीं करता हूँ क्योंकि वो दूसरे तरह से कर्मकांड करवाती हैं, जैसे आर्य समाज हुआ। वो कहेगा कि भैया हिंदू जैसे काम कजिया करता है वैसे मत करो, तुम मेरी तरह से करवा लो, हवन करवा लो। वो हवन करवाने की बात कहेगा, कहेगा इतना ये सब फॉलो करने की जरूरत नहीं है, बस तुम हवन करवा लो, हो जाएगा तुम्हारा। गायत्री परिवार है, वो कहेगा कि अच्छा आपने ये सब कर्मकांड वैसे मत कराओ, 13 दिन वाला ये सब छोड़ छाड़ दो, तुम बस एक दिन तय कर लो, 5 दिन 10 दिन या जिस दिन मुझे बुलवा लेना, मैं आऊंगा, हवन करूंगा और तुम्हारा निपटारा कर दूंगा, हो जाएगा। तो अच्छा, अर्जक संघ है, अर्जक संघ इन सब में सबसे अच्छा है क्योंकि वो तो इन सबको भी खत्म कर देता है, मृत्यु भोज पर ही लात मार दिया उसने। एक तो मृत्यु हुई है, उस पर से भोज खिलाएं, अरे आइए आप लोग मिलिए जुलिए चलिए, और कोई डेट का भी निपटारा नहीं।
जी।
तो ये ना हमें गट्स उठानी पड़ेगी एक्सेप्ट करने की, क्या हम सक्षम हैं, हमारे जो लोग हैं उनसे हम सक्षम हैं निपटने के लिए, थोड़ी सी हम इस चीज की बात सह सकते हैं कि पड़ोसी क्या कहेगा तो भी हम सुन के उसको चल सके आगे, या हम निंदा से डरते हैं?
जी।
क्या हम हमारे आइकन राम तो नहीं जो निंदा से डरकर अपनी बीवी को, गर्भवती बीवी को लात मार के बाहर भगा दिया? अगर ऐसे हम लोग हैं, ऐसी हमारी मानसिकता है कि निंदा से हम डरते हैं कि कोई पड़ोसी क्या कह देगा, चार लोग क्या कह देंगे, तो फिर हम जो है ना, हम लोग कायर लोग हैं।
जी। हाँ, बिल्कुल।
फिर अगर हम वास्तव में इंसान हैं, वास्तव में मानव हैं, तो हमें इन सब चीजों से डरना नहीं है, इनसे ऊपर उठना है। हमें ऊपर उठना है इस चीज से कि पड़ोसी क्या कहेगा, हमारे रिश्तेदार क्या कहेंगे, चार लोग क्या कहेंगे, इससे ऊपर उठना है।
ये
जिस दिन ऊपर उठ जाएंगे फिर आप एक ऑप्शन चूज कर लीजिए, क्योंकि जब ये आप काम करा रहे होंगे ना तो आपके सहायता के लिए उस दिन कुछ और लोग भी पहुंचेंगे, और आप ये भी देखेंगे कि आपके बाद 20, 25, 30, 50 साल बाद जो है आपके गांव के लोग भी वही चीज कर रहे होंगे कि हाँ यार वो तो बड़ा अच्छा से कर लिया।
वो ये ठीक था, ये लोगों में एक्सेप्टेंस आएगी। ये प्रैक्टिकल उदाहरण है। शुरू में जब अर्जक संघ आया था, उसने जब इस तरह की पद्धति अपनाई थी तो बहुत लोगों ने विरोध किया था, कई लोगों को गांव निकाला दिया गया था, लेकिन धीरे से लोगों ने एक्सेप्ट कर लिया। अ, अर्जक संघ के अलावा भी ये जो गायत्री वाले परिवार थे या जो आर्य समाजी थे, इनका भी विरोध हुआ था। इन्होंने थोड़ा सा मॉडिफाइड किया, लेकिन ये फिर भी कर्मकांडी बने रहे। तो मैं, मैं तो ये कहता हूं कि कर्मकांड छोड़ के बिल्कुल वैज्ञानिक पद्धति से जो नियम कानून है उसको अपनाइए, और ये गट्स उठानी पड़ेगी, हमारी ही जनरेशन को उठानी पड़ेगी। समझ रहे हैं मेरी बात को?
बिल्कुल बिल्कुल सर।
जी।
जी, और अ, मैं ये भी सर देख रहा हूँ क्योंकि अ, सर एक दो तीन बातें और कहना चाहता हूँ बस बहुत शॉर्ट में।
ठीक।
अ, क्योंकि मेरे अंदर तो पहले से ये रेशनल वाली जो प्रवृत्ति थी बहुत पहले से थोड़ी बहुत थी।
जी।
अ, पर सर पर सर मुझे एक ना सपोर्ट नहीं मिल पा रहा था कि मतलब कहीं से थोड़ा और नॉलेज थोड़ा ग्रहण की जाए। अ, पर सर आपका ये जो मतलब चैनल के बारे में मुझे मिला तो यहाँ से बहुत कुछ सीखने को मिला। और सर एक बात और कहना चाहता हूँ कि अ, जब मैं पढ़ता था क्लास टेंथ और ट्वेल्थ में तो अ, नहीं सॉरी टेंथ में पढ़ता था तो उस टाइम सर हिस्ट्री में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं हुआ करता था। लेकिन सर अ, अब क्या था ना, अब बीटेक चूँकि मैं किया हुआ हूँ तो अ, तो ये भी अब इतना इंटरेस्ट आता है सुनने के लिए ना कि मैं खोजता रहता हूँ कि कहीं से मुझे अच्छी हिस्ट्री के बारे में पता चला। मॉडर्न हिस्ट्री नहीं, जो पहले की हिस्ट्री हुआ करती थी वो हिस्ट्री। तो अ, सर आप बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, इस बात के लिए तो मैं बिल्कुल सर तहे दिल से सर शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ।
जी। जी, ओके, ओके, शुक्रिया, शुक्रिया अ, सूरज जी।
जी जी।
जी। अच्छा, यहाँ पे जो है अ, नियो इस, अ, क्या है ये लियो नो, नोरनहा जी का सुपर स्टिकर है, बहुत शुक्रिया आपका नियो जी। अच्छा, इसके बाद से जो है अ, मेंबरशिप भी लिया था कुछ साथियों ने, इसमें नीरज जी ने भी मेंबरशिप लिया है, बहुत शुक्रिया आपका। अच्छा, और कौन आए हुए हैं? राघव ईश आए हुए हैं, ये जुड़ना चाहते हैं, चले इनसे बातें करते हैं। बोले राघव जी, क्या कहना चाहते हैं?
देखिए सर।
जी, जय भीम।
हाँ सर, अभी मैं एक वो किए आके गया ना बंदा,
<laughs> जी।
वो कृष्ण भगवान का इतना बड़ा भक्त है ना, बहुत बहुत ज्यादा बड़ा भक्त है।
अच्छा।
और दूसरी बात कैसा है कि उसको सिर्फ आप इतना ही बोलने का था, तो कृष्ण का भक्त भक्त है ना, तो मथुरा जा एक बार, और मथुरा जाके वो जिधर अ, कृष्ण भगवान का मेन जो बोलते हैं मेन उनका ये अ, घर, वो मथुरा माना जाता है।
हम्म।
मथुरा में जाके एक बार देख लेना, वहाँ जो म्यूजियम है वो म्यूजियम में क्या रखा है, और तेरे कृष्ण की मूर्ति कहाँ है उधर, और कौन सी मूर्ति वो दिखा एक बार, फिर कृष्ण को उसको ये करने आ, साबित करने आ।
हम्म, हम्म।
आप ये बोलना चाहिए था।
वो तो उनको हमने क्वेश्चन तो बहुत सारे अभी आने थे, डिस्कशन होने थे, लेकिन वो टिक नहीं पा रहे थे ना, तो मुद्दे बार-बार बदल रहे थे। और जब कोई मुद्दा बार-बार बदलता है ना, तो किसी एक टॉपिक पे अ, डिबेट सही हो नहीं पाती। मैंने उनसे जो सबूत मांगे थे, उस पर एक भी नहीं सबूत दे पाए ना वो। गॉड पे नहीं सबूत दे पाए, व्यास ने कैसे लिखा, किस चीज़ पे लिखा, वो कुछ नहीं दे पाए। वो इधर-उधर करते रहें, भागते रहें, तो वो कहाँ से कर पाएँगे? हाँ, हालाँकि अगर वो डिबेट को दोबारा ध- तिबारा ध्यान से सुनेंगे और जो-जो प्रश्न मैंने जो खड़े किए हैं, उसका जब वो सवाल वास्तव में खोजना शुरू करेंगे, तो तो वो सच्चाई तक पहुँच जाएँगे। अगर वो ऐसा प्रयास किए तो।
हम्म,
और अगर नहीं प्रयास किए हैं, इसको वो ऐसे मान के चल दिए हैं कि भई अ, हम तो मानेंगे, कोई माने या ना माने, तो फिर उ- उनको समय लग सकता है सुधरने में।
हाँ।
जी।
और दूसरी बात सर, वो कार्ला लेनी के जो बारे में जो बताया ना, वो कार्ला लेनी का उधर भी, उधर के जो ट्रस्टी लोग हैं, वो ट्रस्टी लोगों ने डिक्लेयर किया है कि हम कोई अ, देवी बीवी को नहीं मानते, हम यहाँ हमारी जो है अ, महामाया है, गौतम बुद्ध की महामाया है, म- उनकी माँ है, वो माँ के हम दर्शन करते हैं।
हुँ, हुँ। हाँ, हाँ। हुँ, हुँ, हुँ।
और वहाँ जितने भी लोग जाते हैं, ज्यादा करके कोली लोग जाते हैं, कोली और आगरी लोग जाते हैं।
जी।
हाँ, और वो लोगों ने कहा है कि हम लोग महामाया का दर्शन करते हैं, हम किसी देवी की दर्शन नहीं करते, हम बुद्ध के माँ की दर्शन करते हैं।
हुँ।
ऐसा उन्होंने डिक्लेयर किया, उनके ट्रस्टी ने उधर की। मैं न्यूज में भी सुना था उनका वीडियो, उसमें वो बता रहे थे कि हम महामाया जी का दर्शन करते
अच्छा। अच्छा, ओके।
हैं। ऐसा अपन उधर कोई किसी लोगों ने फिर उधर जादू मंत्र, वो मुर्गी काटना, ये काटना, तो उधर बलि देना, वो सब उधर चालू किया
हुँ, हुँ।
है। ऐसा है।
जी, जी। तो देखें अब आते हैं, अगर वो तो आए नहीं, चले ही गए बेचारे।
हम्म।
अब शास्त्र प्रमाण बोल रहे थे।
और सर आप है ना एक बार है ना, सर आप है ना एक बार वो म- मथुरा का जो म्यूजियम है ना, उसके ऊपर एक बार आप है ना बहुत अच्छी स्ट्रीम रखी है।
<chuckles> हुँ, हुँ। हाँ, हाँ, वो लाएँगे, उसको भी लाया जाएगा।
हाँ हाँ, उधर के सब फोटो वीटो है, सब फोटो वीटो एडिट करे वो सब दिखा के आप स्ट्रीम रखिए।
जी, जी। ज़रूर, ज़रूर। जी, राघव जी, ओके, शुक्रिया।
ओ- ओके सर, जय हिंद, ओके।
हुँ, जय भीम। अच्छा, यहाँ पे विवेक जी ने भी अ अ, मेम्बरशिप लिया है, शुक्रिया आपका विवेक जी। और यहाँ पे जो है अ, लियो नोरहान जी ने भी अ, मेम्बरशिप लिया है, आपका भी बहुत शुक्रिया। अच्छा, कुछ साथियों को जो हम लोगों ने अ, बुक की जो बातें चल रही थी, तो कुछ डिले हुआ है, अ अ, बुक डिलीवरी में कुछ डिले हुआ है, तो पिछले जो 4-5 शिपमेंट होंगे ना, वो थोड़ा डिले हुए हैं पहुँचे हैं, लेकिन पहुँचेंगे, उसमें क्या अ, दिक्कत आई है, क्या शिपमेंट में वो देखेंगे हम लोग, उस पर बात चल रही है, वो दोबारा शिप कर दिया जाएगा। अच्छा, आगे इसमें हम देखते हैं और कौन आए हुए हैं।
देवा की अदालत आए हुए हैं, चलें इनसे बातें करते हैं। हाँ जी, बताएँ।
हेलो।
हाँ, हाँ।
हाँ नमस्कार सर, प्लीज सर ये दो भेजे हैं, ये खोलना।
क्या चीज़ भेजा है आपने?
ये दो दो लिंक भेजे हैं, ये खोलना जरा।
अच्छा जी, खोल देता हूँ मैं। आपका बैकग्राउंड साउंड आ रहा है।
अ, शायद फैन का होगा, मैं बंद कर देता हूँ।
अच्छा जी। ये एक मिनट। हम्म, एक तो ये खुल रहा है।
अ, दोनों खोलना। ये ये ऊपर वाली है ना जो फोटो,
हाँ हाँ।
ये कौन से वाली सर?
ये पहली वाली है जो पहली लिंक आपने ग्रेट
हाँ हाँ, सब सबसे ऊपर है ना सर, ये ये किस चीज की है? स्टोरी क्या है इसकी?
ये तो अ, बताएँ आप, आप बताएँ।
ये मेरे ख्याल से अ, घर अ, घर से जब वो गए थे ना,
अच्छा।
तब की है।
अच्छा, बुद्धा जो घर से गए थे।
हाँ, अ, अभी दूसरा लिंक खोलना।
दूसरा लिंक, एक मिनट। तो इसमें क्या आप कहना चाह रहे थे, मतलब घर से जो गए?
मैं ये कह रहा हूँ कि जो दूसरा लिंक खोलोगे ना, वो पशुपति नाम से है एक मंदिर, उसको कहते हैं नेपाल के बाद से ना दूसरा जो टेंपल मौजूद है ना दुनिया में पशुपति के नाम से, वो उस शहर में मौजूद है।
हम्म हम्म। अच्छा।
उसका नाम भी फोटो के ऊपर मिलेगा। लेकिन मैं उस टेंपल में मेरा एक बार वहाँ पे जाना हुआ था, मैं किसी मैरिज वगैरह में गया था, तो ऐसे फंक्शन में तो मैं वहाँ पे चले गया। वहाँ पे मान्यता अच्छी थी, लोग बहुत ज्यादा आते हैं क्योंकि नेपाल के बाद जो है इंडिया में ही पशुपति का दूसरा टेंपल है। अब जो मैंने फोटो भेजी है ना पहले वाली, वो पहली फो, फोटो जो है ना, मतलब वैसी ही बिल्कुल सेम, लेकिन टूटी हुई हालत में, आधी टूटी पड़ी है वो। हाँ, ये ये मुँह देख रहे हो सर, ये बने हुए जो, ये बुद्ध के है, आँखें आँखें बंद करी हुई है बुद्ध ने, बुद्ध के जो वो सिर पे पगड़ी बनाई हुई है, और चार मुखी है ये।
हम्म हम्म।
और इस ये ना वहाँ पे जो वो पहली फोटो भेजी थी ना, बिल्कुल सेम घर छोड़ने वाली, जिसमें वो ग- सिर के ऊपर छत्र नहीं किया हुआ है, वो टूटी हुई हालत में पीछे रखी हुई है उन्होंने, मतलब फ्रंट में नहीं रखी हुई।
हम्म हम्म। अच्छा।
और उन्होंने उन्होंने उसको ना पीछे एक खाली जगह पड़ी है, कमरा पुराने ईंटों का बना हुआ, उसमें घेरा हुआ है सर उसको, उसके टुकड़े टुकड़े पड़े हैं सिर्फ उसके।
हम्म हम्म। ओके। मैं तो पूरा उठा के इन्होंने बुद्ध को बना दिया है शिवलिंग।
और ये हाँ, पशु पशुपतिनाथ बना रखा है वहाँ पे। और ये नेपाल नेपाल के बाद कहते हैं दूसरा जो अ, दुनिया में पशुपति का वो इधर ही है।
पशुपतिनाथ बना दिया है।
काफी मतलब इस पे कमाई होती है बहुत ज्यादा, और शिवरात्रि वगैरह के टाइम पे तो इस पे भीड़ लगती है।
हम्म
और वहाँ पे जो मैं घर छोड़ने वाले हैं ना, घर छोड़ने वाली जो बनाई जाती है मूर्तियाँ, वो उसकी उन्होंने तोड़ के पीछे रखी हुई है।
हम्म।
एक ख- खाली कमरा कमरा सा बना हुआ उसमें घेरी हुई है। मैंने उसकी फोटो वगैरह खींची थी, मेरे पास नहीं रही अब।
ओके।
और अब मतलब अभी जो योगिता जी कह रही थी कि इन्होंने क- ये सर आए थे, ये भी कह रहे थे कि इन्होंने क- कब्जा लिया है ये स्थानों को।
हम्म। ओके।
अरे भाई इन्होंने तो बुद्धि कब्जा लिया है, इन्होंने तो उसको दसवां अवतार बना दिया। स्थान का कब्जाना तो बहुत दूर की बात, ये कैरेक्टर ही कब्जा चुके हैं।
हम्म हम्म हम्म। पूरा पूरा एक टू जेड जो है, इस
तो ऐसे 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 ना एक एक सर वो हो, आप बोलिए।
इस तरह से इनका जो है हिंदू धर्म खड़ा हुआ है। यही ना आप ग्रेट ये बोल रहे थे, ये जो आपने लिंक भेजा था ग्रेट रिनुंसिएशन।
चोरी चकारी पे। हाँ हाँ, ये आधी टूटी हुई ना बिल्कुल, हाँ हाँ, ऊपर छ- हाँ, छत्र कर रखा ना, देखो आप।
तो ये तो लिख रहा है कि बुद्ध जो है जब घर से जो जा रहे थे, घर घर छोड़ के।
ये ये कहीं और की है, लेकिन ये कहीं और की है, लेकिन सेम यही ना इस मंदिर में रखी हुई है।
अच्छा।
अगर कोई सुन रहा हो तो जाके देख सकता है, वहां पीछे कमरे में टूटी पड़ी हुई है ये। ये किसी और जगह की है, लेकिन सेम ऐसी ही।
नहीं, इसमें इसमें लिखा है, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट। ये ये विकिपीडिया का पेज है और ये इसने यहाँ पे लिखा हुआ है कि Prince Siddhartha leaving the place on a horse during the great renunciation, deities support the hoofs of the horse, approximately second century India. तो ये ग्रेट रेनुशिएशन ये कब हुआ था, जब पूरी पब्लिक इनके सपोर्ट में इनको छोड़ने जा रही है घोड़े पर बैठ के?
हाँ वो कहते हैं ना कि घर छोड़ के भाग गया ये।
तो तो झूठ है ना।
तो आपके सामने है, सबूत है, कहाँ छोड़ के जा रहा है घर इसको तो बकायदा इसके साथ तो पब्लिक चल रही है सिर पे छत्र करके।
और ये तो वहां पे भी अ, देखा गया था कि जब जब वो जो है सेवेंथ सेंचुरी में हैंडसोंग आया था, उसने भी लिखा है कि जो पांच जिसको ये लोग ब्राह्मण बोलते हैं कि पांच ब्राह्मण को अ, ये लोग आज बना दिए हैं, वो बोल रहा है कि उसमें से दो तो उसके मामा थे या तीन उसके सेवक थे जो उसको इनके पिताजी ने भेजा था कि भैया जाइए उसके साथ, आप लोग साथ रहिएगा, उसके अकेले है वो।
हाँ, वो वो हाँ वो ए, दो- उसमें दो, दो सैनिक थे और दो जो है कोर, कोर्टियर थे, उन उनको भेजा गया था उसकी हेल्प करने के लिए।
हम्म। मौतुल थे, दो मौतुल थे हेल्प करने के लिए। हाँ, तो वही पांचों वही पांचों को उन्होंने पहली बार शिक्षा दिया था।
हाँ
ये हैंडसोंग लिखा है सेवेंथ सेंचुरी, यानी कि सेवेंथ एट्थ सेंचुरी तक जो बुद्ध की कहानी थी ना, ये कुछ अलग थी। और आज की डेट में जो ये लोग कहानी हम लोगों को परोसे हैं अ, बुद्ध चरितम या कुछ अ, बना के संस्कृत में लिख के बुद्ध चरितम को जो इन लोगों ने परोसा है, इसमें घर से जाते हुए दिखाया जा रहा है, बीवी बच्चों को छोड़ के जा रहे हैं, ये करके जा रहे हैं। तो इसका मतलब कि इन्होंने जो है फ्रॉडिंग किया है कहानी के साथ, मिला इसी को मिलावट कहते हैं।
देखिए, अगर अगर कोई ये कह अगर कोई ये कहता है कि ह्यून सांग का जो है, मतलब वो कहते हैं ना कि एक तो देवकी प्रसाद ठाकुर जो है उनकी है, एक और थे वर्मा जी उनकी है, दो बुक्स है।
<laughs>
म- वैसे तो कई सारी बुक्स होंगी ह्यून सांग की, वो कह देते हैं कि भाई आपने इसमें बदल दिया है। अरे भाई पत्थरों को थोड़ी बदल सकते हैं, वो तो आपके सामने है।
वेरिफ़िकेशन भी तो हो रहा है ना।
किताब की लाइनें तो बदल दी। हाँ किताब की लाइनें बद, हाँ किताब की लाइनें बदल दी।
वेरिफ़िकेशन तो हो रहा है ना।
किताब जैसे मैंने मैंने कुछ और लिखी, आपने कुछ और लिखी, आपके आगे को, कोई और चला उसने कुछ और लिख दी। अरे पत्थर की लकीर है ये तो यार, पत्थर थोड़ी बदल दोगे, उसमें तो साफ है उसके सर पे एक बंदे ने छत्र कर रखा है, उसको वो छोड़ के आ रहे हैं बकायदा। अरे वो भागा नहीं था, वो तो अपनी मर्जी से गया था और फैमिली को ऐसी स्थिति में छोड़ के गया था कि राज परिवार के बीच में छोड़ के गया था वो, सारी सिक्योरिटी के बीच, सारा मतलब खाना दाना उनका करके परिवार के बीच में, वो भागा नहीं था। आप अपने मर्जी से कुछ भी बना रहे हो। खैर बा, बात यह सर, एक पिछली बार जो एक बंदा आया था नो रिजर्वेशन के नाम से, उसमें सर मैं बहुत जुड़ने की कोशिश की पर मैं जुड़ नहीं पाया। सर उसको एक चीज दिखानी थी, वो कह रहा था कि आ, आपने कहा था कि अभी ओबीसी का जो कोई भी बंदा जो है ना यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर नहीं बन पाया है, तो आपने वायर की दिखाई थी। मैं, उसने कहा कि वायर की जो आप दिखा रहे हो ये तो प्राइवेट है, आपको सर उसी टाइम पे वो दिखा देनी थी ना पुराने वाली सफदरजंग हॉस्पिटल की, वो तो सरकारी है, उसको तो नहीं नकार सकता। मैं मैं जुड़ने की कोशिश की पर बस जुड़ नहीं पाया। पर बात यह है कि आपको उसको सफदरजंग की दिखानी चाहिए थी, वो तो सरकारी है, उसको नहीं नकार पाएगा वो।
नहीं, देखिए नहीं, देखिए नहीं, डेटा तो बहुत सारे हैं ना, उनको तो हमने एक सैंपल दिखाया था। एक मीडिया का सिर्फ़ एक सैंपल दिखाया था हमने। ऐसा थोड़े था कि हम लोग अ, हमारे पास प्रमाण की कमी है या सबूत की कमी है। यहाँ जितने कॉलर्स आते हैं सबूत सारे रखे हुए हैं हम लोगों के पास। हम अब होता क्या है ना कि कॉलर्स को एक-एक सैंपल दिखाया जाता है। कुछ रखा जाता है ना कि फर्दर डिस्कशन करें, वो तो उससे पहले ही बेचारे उतने में ही सरेंडर करके भाग जाते हैं। वो जब डिस्कशन करेंगे तो फर्दर आगे हम उनको और दिखाएँगे ना सबूत।
वो
अभी तो शुरू में ही बेचारे सरेंडर कर जाते हैं। तो ये इनके चक्कर है।
बस ये था कि वो प्राइ, प्राइवेट था ना, वायर जो था वो प्राइवेट था, तो मैं सोचा उसको सरकारी दिखाते। जब हाई कोर्ट ने ऑर्डर दिया था, जब सफदरजंग के सफदरजंग के 25 बच्चों को हर हर बार फेल कर दिया जाता, वो शेड्यूल कास्ट थे सारे, एस सी एस टी थे सारे, उन बच्चों को फिर से डॉक्टर डॉक्टर बनना चाहते थे, फिर फेल कर दिया जाता।
<chuckles> हुँ।
वहां पे फिर हाई कोर्ट में उन्होंने केस कर दिया कि हम जो है अच्छी स्टडी कर रहे हैं, अच्छा पेपर दे रहे हैं, उसके बाद भी हमको फेल कर देते हैं उठा के। हाई कोर्ट ने एक अलग से समिति बनाई थी, उन बच्चों का सबका दोबारा से पेपर हुआ और 25 में से 23 बच्चे पहली ही बार में पास हो गए थे। ये चीज तो सरकार के कोर्ट ऑर्डर के बाद हुई है बकायदा, जब जांच समिति वो क्या नाम है, सबके सामने एग्जाम दोबारा से वो सारे के सारे बच्चे पास हो गए। अरे भाई सरकार सरकारी रिकॉर्ड है, उसको थोड़ी नकार दोगे। अब वायर को या दूसरे चैनल को तो आप ये कह दोगे ये तो चैनल प्राइवेट है, कम्युनिस्ट है, ये फ्रॉडबाजी चलते है, सरकारी रिकॉर्ड भी नकार नहीं सकते अब आप। रिजर्वेशन तो इसलिए दी थी क्योंकि पहली बात तो रिजर्वेशन थी ही नहीं, ये तो रिप्रेजेंटेशन है, इसका तो नाम ही जो है बदल दिया इन्होंने, सिद्धार्थ का वो सुगति का सिद्धार्थ कर दिया, रिप्रेजेंटेशन का रिजर्वेशन कर दिया, बमन का ब्राह्मण कर दिया, मतलब ये क्या नाम बदल रहे हैं।
हुँ। हुँ।
क्या जो जो भी है सर, ऐसे ऐसे बहुत से। एक क्वेश्चन और था सर, ये महायान में कौन सा देवता है जो राइनो के ऊपर बैठता है, गेंडा, उस उस जानवर के ऊपर बैठने वाला कौन सा देवता है सर महायान में?
नहीं, महायान में देखिए हुआ क्या था ना कि जितने भी उधर के गॉड
मतलब कोई सा भी यान विमान जोन से भी चलते थे ये बाद में, वो कोई है ऐसा जो उसमें गेंडे के ऊपर बैठता हो?
हाँ, हाँ, हाँ। नहीं वो है, राजा है ना, राजा है ना, राजा है ना।
कौन?
बहुत सारे राजा थे जो हॉर्स पे बैठा हुआ है और नीचे राइनो खड़ा है, ऐसे भी वो मिले हैं, कॉइन्स मिले हैं।
ये
तो और हाँ बोलिए बोलिए।
गेंडे के ऊपर बैठने वाला ना एक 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 ना वो है राइनो, राइनो जो जानवर होता है गेंडा, उसके ऊपर बैठे हुए की मूर्ति मैंने हरियाणा में देखी थी। और उस जगह को ना, उस जगह का नाम है बुध कुंड। लेकिन अब जो है ना उसको वो प्रचारित किया जा रहा है, वो सूर्य चंद्रमा मंगल वो वाला वो वाला बुध, वो जो नवग्रह वाला बुध होता है ना, वो वाला बुध प्रचारित वो वाला बुध प्रचारित किया जाता है। और उसमें ना फिर वो आजकल ना वो होता है उपाय वगैरह होते हैं अपने ग्रहों को ठीक करने वाले उपाय, के बुध ग्रह का उपाय है, वहां जाके बुध कुंड पे जो है पूजा कराओ। उसमें उसमें जो है अ, मेरा फ्रेंड गया था, उसने मेरे को फोटोज भेजी थी। उन, उन्होंने बताया कि यहाँ पे ना जो बुध कुंड है उसमें बुध ग्रह की जो मूर्ति बनी हुई है उसकी लोग पूजा करते हैं, तिलक करते हैं। लेकिन जो उसमें बुध ग्रह है वो राइनो के ऊपर बैठा दिखाया गया है, गेंडे के ऊपर बैठा। फिर मैंने उसको सर्च किया कि मतलब बुध ग्रह ऐसे लिखा मैंने गूगल पे, वो तो शेर के ऊपर बैठा, बब्बर शेर होता है ना जो, बुध ग्रह को बब्बर शेर के ऊपर बैठा दिखाया जाता है। लेकिन वहां जो बुध कुंड है, जो बुध ग्रह का कुंड बकायदा ये बताते हैं, वहां पे वो राइनो के ऊपर बैठा हुआ है। ऐसा मतलब इसलिए मेरे दिमाग में आया कि यार नाम तो इसका बुध कुंड है, बैठा ये राइनो के ऊपर है, लेकिन गूगल पे सर्च करूँ तो फोटो फोटोज में जो बुध ग्रह है वो शेर के ऊपर बैठा। तो मैं सोचा यार आपसे पूछ ही लूं, कौन सा जो है ये राइनो के ऊपर बैठता था, अगर आपको या मतलब नॉलेज आपको है ये बता दो कौन सा होगा, मुझे नहीं पता इस बारे में।
नहीं, उसमें उसमें बहुत सारे देवी देवता हैं। उसके लिए ना पूरा सको सको ने जितने भी सको के पहले वो थे ना देवी देवता थे उधर के, यूचेई के कबीलों के, उन सब का ग्रीकों के जितने देवता थे, हाँ कुषाणों के, यूचेई का ही तो थे ना, शक ब्रांच के कुषाण भी थे।
कुषाणों के। युजई कुषाणों को हो गया ना, युजई कुषाणों को हो गया, वो सूर्य के उपासक थे।
हाँ हाँ। नहीं उसमें पांच है, उसमें पांच ब्रांच है ना, यूचेई में पांच ब्रांच है, उसमें से एक कुषाण है।
ए, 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 एक चीज और बताता हूँ, एक चीज और बताता हूँ, वो जो बुध कुंड है ना, उसके एक किलोमीटर दूर, सिर्फ एक किलोमीटर दूर आपको सूर्य कुंड भी मिलेगा।
हाँ एक कुषाण है। हम्म हम्म हम्म।
और वहां पे जो है एक किलोमीटर दूर सूर्य कुंड है और उस वहां पे बुध कुंड भी है। और ऐसे करके ना उन्होंने कहा कि ऐसे ना नवग्रह कुंड होते थे वहां पे, और नवग्रह कुंड जो होते थे ना वो अब नहीं रहे, उसके ऊपर घर बनाए जा चुके हैं ऐसे। तो वहां पे सूर्य कुंड भी मौजूद है और ये अपना राइनो के ऊपर बैठा हुआ कोई देवता है बुध कुंड नाम से, वो भी जगह है। तो मेरे हिसाब से यहाँ पे जो शक मतलब कुषाण थे मेरे हिसाब से, उन्हीं के जो है वो यहाँ पे रहते होंगे, तो उन्होंने वो जगह बनाई होगी जिसको आजकल ये आ, अपने ग्रह बना चुके हैं। और वहां पे अब शिवलिंग और माता और ये काली माता, इनके नाम से जो है ना बलियां दी जा रही हैं वहां पे। अभी नवरात्रे आएंगे, वहां पे काली माता के नाम से ना बलि होएंगी, बलि में खून का ढेर लगा देंगे वो बकरे और वो मुर्गियां काट के।
जी, हरियाणा और पंजाब जो है ना, जो पहले पंजाब ही था, ये दोनों जगह तो बुद्ध मार्ग का गढ़ था। हरियाणा में ही तो इन्होंने सरस्वती की खुदाई करवाई ना, तीन जगह पे खुदाई करवाई थी, पता लगा के अपने पुराणों से।
मिला तो कुछ नहीं मिला।
नहीं नहीं मिला था ना, तीनों ज, तीनों जगह से मिला। और रातों रात इन लोगों को बंद करके तुरंत सील करके भागना पड़ा वहां से, कि लोगों को सच्चाई ना पता चल जाए कि क्या मिला है। इसको मैंने दिखाया है ना, वीडियो 91 में दिखाया है sciencejourney पे।
हाँ वो घग्गर नदी है ना, हाँ घग्गर नदी।
हाँ, ग- ये इनकी जो सरस्वती नदी जिसका इन्होंने क्लेम किया था, इन्होंने लोगों ने बैठ गए, कह रहे हैं कि तुम लोग केवल बुद्धिस्टों का एक्सकवेशन कराते हो, कभी हमारे पुराण का पढ़ के एक्सकवेशन कराओ। तो इन्होंने पुराणों से साइट निकाली और जगह बताया कि इन इन तीन जगहों पे खुदाई हो, सरकार ने खुदाई करवाई। जब खुदाई चली तो जब खुदाई चलनी शुरू हुई या खुदाई से जैसे जैसे सबूत निक, निकले तैसे तैसे मसी पसीने निकलने लगे सबके, और सरकार की ऐसी हालत हो गई सबूत को देखकर कि रातों रात उसको दफा कर दिया गया, बंद उंद करके, किसी से बताया भी नहीं गया कि क्या निकला। और उसका जो चीफ था उसने जारी किया जो स्टेटमेंट, वो बोल रहा है कि यहाँ से ना बुद्ध स्तूप निकले हैं, यहाँ दांतों का सेट निकल रहा है, यहाँ पे बौद्धों से जुड़ी हुई कलाकृतियां निकल रही हैं, तीनों के तीनों साइड पर। ये उसको ये सरस्वती नदी बता के अभी भी बद्री क्षेत्र बता के उसकी पूजा पाठ ये करते हैं, अभी भी उसको घेर के बैठे हुए हैं। तो ये इनकी सच्चाई है।
अ, हरियाणा में कुरुक्षेत्र के इलाके में एक खुदाई हुई थी, मेरे ख्याल से पाँच पाँच चार पांच साल पहले हुई थी वो।
<laughs> हम्म हम्म हम्म।
और उसमें अ, अखबार में ये आया था कि अ, वहां पे कुछ नहीं मिला है, और एक जो है नीचे से थोड़ी अ, नाला बह रहा था, उसी को सरस्वती मान लिया गया और अब खुदाई बंद हो गई है। अखबार में ये पढ़ा था मैंने।
नहीं, आप एक बार देखिएगा वीडियो, वीडियो जो है ना, एक मैंने वीडियो 91, वीडियो 91 आप सेकंड पार्ट देखिएगा।
हाँ मु- मुझे याद है मैंने वो वीडियो, हाँ वो मैंने आप भी सुनी थी।
हम्म, 91 का से, सेकंड हाफ
हाँ ठीक। हाँ मुझे याद है घग्गर नदी के, हाँ घग्गर नदी के बारे में आप बात कर रहे थे, तब मैं अ, गाड़ी में था।
sciencejourney पे। नहीं नहीं, वो वेदों वाला नहीं, वो वेदों वाला, वो तो स्ट्रीम है, वो तो स्ट्रीम है, वो तो एक डेढ़ घंटे की स्ट्रीम है। ये वीडियो है, दस, दस से पंद्रह मिनट की वीडियो होगी, उसमें सेकंड हाफ में मैंने दिखाया, 91 है sciencejourney पे।
ठीक ठीक है। वीडियो नाइन नाइन्टी वन।
हाँ 90।
ठीक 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 ठीक। ठीक है सर। ठीक है सर, काफी टाइम ले लिया मैंने, thank you sir.
ओके। हम्म, हम्म, ठीक है, ओके। अच्छा जी, इसके बाद से आए हुए हैं मानव, आए हुए हैं, चले इनसे भी थोड़ी बातें करते हैं। जी मानव जी, बताएं क्या कहना चाहते हैं।
नमो बुद्धाय सर।
हाँ जी, नमो बुद्धाय।
हेलो।
हम्म हम्म।
सर मैं मेरे को ये जानना था कि ये पाली और प्राकृत वो धम्म लिपि या बोल बोलते हैं वो पाली और उसमें डिफरेंस क्या है?
हम्म।
पाली की लिपि है उसको धम बोलते हैं या प्राकृत को बोलते हैं? और दूसरा सवाल मेरे को यह जानना था कि आपने ये कोई शॉर्ट वीडियो बनाया हुआ है ये वाल्मीकि के ऊपर, कि वाल्मीकि कौन था?
जी जी मानव जी, मैंने आपका सवाल ले लिया है। अच्छा, यहाँ पे ललित मखवाना जी का सुपर स्टिकर था, बहुत शुक्रिया आपका। और यहाँ पे एक और सुपर स्टिकर नहीं, सुपर चैट है ये, जी डब्ल्यू राहिज ये लिखते हैं, सर आपके जैसा कैसे बने, प्लीज़ गाइड मी। <laughs> देखिए जी एस राहिज, मेरे जैसे बनने की, मैं तो कहता हूँ कि आप मुझसे बेहतर बने, ठीक है ना, मुझसे बेहतर बने, आप बाबा साहब की तरह बने, आप जो है आप बने बाबा साहब की तरह बने, आप फूले पेरियार जो हैं इन लोग की तरह बने, इनका आइकल आप लेकर चलें। हम लोग तो सिर्फ एक राह के बंदे हैं, हम आप लोगों जैसे ही हैं। हाँ, मैं ये ज़रूर कहूँगा कि स्ट्रीम आप सारी देखें, ये आपको ना वहाँ तक पहुँचने में ज़रूर मदद करेंगी, क्योंकि ये सारे सोर्स जो हैं हम लोगों का वो वहाँ से आता है। हमने उनसे एक ही चीज़ सीखा है कि शिक्षित शिक्षित बनो पहले। तो इसको जब आप पढ़ेंगे, देखेंगे और बाबा साहब की किताबें पढ़ें तो आप ना बनेंगे, आप बाबा साहब की तरह बने। जी। अच्छा, यहाँ पे जो है सुरेंद्र कुमार जी लिखते हैं, जय भीम, लिंक प्लीज। जी, लिंक प्रोवाइड की गई है और आपको मेरे ख्याल से मोड्स आप लोग लिंक प्रोवाइड करा दिया करें अगर कोई लिंक माँगता है तो। अच्छा ठीक है, शुक्रिया आपका सुरेंद्र काटकर जी। और यहाँ पे राम मोहन जी का क्वेश्चन है, आयुर्वेद का जड़ी बूटियों एवं नाड़ी ज्ञान मुस्लिम हकीम लोगों को कैसे प्राप्त हुआ, या तो वैद्य और हकीम ने एक ही जगह से सीखा या हिंदू वैद्य मुस्लिम बन गए। हाँ, ये तो बड़ा अच्छा खूबसूरत प्रश्न है राम मोहन जी। मानव जी, आपका जो प्रश्न था उसका मैं उत्तर दूँगा, लेकिन इनका भी मैं उत्तर दे देता हूँ। राम मोहन जी ने एक खूबसूरत प्रश्न उठाया है। देखिए, आयुर्वेद जो है ना, इसका कोई वो है नहीं, इसको ज़बरदस्ती धर्म से जोड़ा गया है और ब्राह्मण धर्म ने जोड़ा है, क्योंकि बौद्ध मार्ग जब चला गया तो उन्होंने जितने विश्वविद्यालय खुलवाए थे। देखिए, जब विश्वविद्यालय खुलते हैं ना तो केवल एक ही चीज़ की थोड़े पढ़ाई होती है, विभिन्न सब्जेक्ट की पढ़ाई होती है। तो चिकित्सा को तो ब्राह्मण धर्म में हमेशा गाली दिया गया है, चिकित्सा को नीच कहा गया है, उसके घर का खाना को पीप कहा गया है, तो उसका तो चिकित्सा से कुछ लेना देना नहीं था। लेकिन जब भारत से बौद्ध मार्गी चले गए, अच्छा ये चले गए क्या ये मानव जी, कोई बात नहीं, तो उसका कुछ लेना देना नहीं था। लेकिन आ, क्या है कि आ, जैसे ही जो आयुर्वेद है, हाँ, जो आयुर्वेद है इसको हम ये देखते हैं कि इसका इन लोगों ने ब्राह्मणीकरण किया है। तो ब्राह्मणीकरण करके इन लोगों ने इसको संस्कृत में लिख लिया, और जब कोई जिसका मालिकाना हक नहीं रहता है तो जो बची चीज़ें होती हैं उसको कब्जा कर लो, या फिर कब्जा कर लो पहले से और तो लोग वहाँ से दूसरों को हटा दो, रिप्लेस कर दो। तो इस तरह से करके इन लोगों ने बर्बाद करके एक अपनी पीढ़ी लिख दी है। आज के डेट में लोग क्या सोचते हैं कि आयुर्वेद का मतलब है कि ब्राह्मण धर्म का निकला हुआ कोई जड़ी बूटी, वो नहीं है। आयुर्वेद जो प्रकृति में जो पेड़ पौधे होते हैं, जो वनस्पतियां होती हैं, उसका इस्तेमाल करके इस्तेमाल किए जाने वाला एक काम चलाऊ चिकित्सा व्यवस्था थी, जो मॉडर्न साइंस आने से पहले पूरी दुनिया के लोग इस्तेमाल करते थे। इसका किसी ब्राह्मण धर्म से लेना देना ही नहीं है। पूरी दुनिया में आदिवासी लोग जो कभी हॉस्पिटल में नहीं गए थे, वो लोग सदियों से उनको कोई जख्म होता था तो वो लोग पेड़ पौधों का उनको अच्छा ज्ञान था कि किस पेड़ पौधे का क्या तोड़ के खा लेंगे। हालांकि इसकी ड्रॉबैक ये होती है कि अमाउंट नहीं पता होता है कि कितना अमाउंट इस्तेमाल करें, कितना अमाउंट से क्या फ़ायदा होगा। लेकिन यहाँ पे क्या हुआ कि जो है ये चीज़ चलती रही, लोग इस्तेमाल करते रहे क्योंकि ऑप्शन नहीं था, मॉडर्न साइंस ने ऑप्शन दिया है। तो इसी तरह से मुस्लिम देश जो हैं उन लोगों को भी जड़ी बूटियां अपने देशों में अपने लोगों के इलाज के लिए तो खोजी ही होगी। चाइनीज ने खोजी, सबने, हर देश ने खो, खोजी। यूनानी पद्धति होती है, हर तरह की पद्धति होती है, तो ये सारी चीजें होती हैं। इसीलिए ये हम ये नहीं कह सकते हैं कि किसने किससे चोरी किया है, लेकिन ब्राह्मण धर्म ने बौद्ध मार्ग से चोरी किया है, ये सबको पता है, क्योंकि इनका अस्तित्व उस समय नहीं था, जिसका अस्तित्व था उससे इन्होंने जरूर चोरी किया, ये प्रूफ्ड है। और उसका ब्राह्मणीकरण किया गया है, गंदी गंदी चीजें लिख दी गई हैं, इसीलिए सच्चाई नहीं पता चल पाती है। जी। बाकी मैंने इस पर स्ट्रीम की है और आगे भी स्ट्रीम करूंगा आयुर्वेद पे, और भी चीज़ें लानी हैं। बहुत लोगों के इस पर सवाल आते रहते हैं सुश्रुत संहिता और तरह तरह की संहिता पे, तो उस पर भी हम देखेंगे। अच्छा, इसके बाद से जो है एक और सुपर स्टिकर थी, रणजीत जी की थी। आपका बहुत शुक्रिया रणजीत जी। अच्छा, मानव जी ने दो प्रश्न खड़े किए थे तो वो चले गए हैं, लेकिन मैं जवाब दूंगा। उनका पहला जो प्रश्न था वो ये था कि पाली प्राकृत जो है वो क्या लैंग्वेज है। उसमें देखिए, प्राकृत जो है वो एक समूह को हम कहते हैं, उस समूह के अंदर जो मेन भाषा है उसको हम कहते हैं पाली है। जैसे मान लीजिए कि कोई राजा है और वो राजा जो है उसके बहुत सारे सैनिक हैं, बहुत सारे लोग हैं, उसमें से जो मुख्य होता है, जो सेनापति होता है, एक होता है ना सैनिकों का जो सेनापति, बाकी वो भी है सैनिक ही, लेकिन उसका पोस्ट बड़ा है क्योंकि वो थोड़ा व्यापक है, वो सब पे कंट्रोल करता है या सब जगहों पे देखता है, उसको सेनापति कहते हैं। तो प्राकृत में पाली जो है वो सर्वोच्च थी, इसलिए सर्वोच्च थी क्योंकि एंशियंट जो भारत के दर्शन थे उस उसको पाली में ही लिखा जाता था और आम जनमानस की भाषा भी पाली थी, पाली लोग समझ लेते थे, इसलिए उसका ज़्यादा प्रभुत्व था। बाकी जो क्षेत्रीय लैंग्वेज थी तो अपने अपने क्षेत्र में थी, ज़्यादा नहीं पहुंच पाई थी। जैसे आज अंग्रेजी है, ग्लोबली चारों तरफ प्रचारित है, तो दुनिया के हर देश में लगभग सारे देश के लोग समझते हैं, तो वो एक ग्लोबल है। भाषाएं तो बहुत सारी हैं, लेकिन इंग्लिश जो है वो ज़्यादा ग्लोबल है। तो उसी तरह से पाली प्राकृत प्राकृत भाषाओं में से जो पाली थी ना, वो ग्लोबलाइज थी एक तरह से पूरे भारत में, तो इस वो उसकी मुख्य भाषा थी। दूसरा आपका क्या प्रश्न था उसमें शायद आप चले गए हैं और मुझे रिपीट करके देखना पड़ेगा कि क्या प्रश्न था, तो फिर मैं उसका जवाब दूंगा। चलें, हालांकि आपको जाना नहीं चाहिए था, शायद टेक्निकल प्रॉब्लम रही होगी तो आप चले गए हैं, कोई बात नहीं है। अच्छा, और कौन आए हुए हैं? के एस ए आए हुए हैं।
ये आए हुए हैं।
अरे सर।
देखिए आपकी फिर से
देखिए आपकी फिर से
बैकग्राउंड साउंड आ रही है।
बैकग्राउंड साउंड आ रही है।
हेलो।
हाँ जी, बताएं।
हाँ जी बताएं।
सर नमो बुद्धाय जय भीम। हेलो।
जी, आपका डबल साउंड आता है, आप ना अपना माइक ठीक करके आया कीजिए या फिर आप बोल के तुरंत ही म्यूट कर लिया कीजिए, क्योंकि मैं बोलता हूँ तो फिर डबल साउंड आती है। जी, नमो बुद्धाय, जय भीम, बोलिए।
सर मेरा दो तीन सवाल है और मैं आज पाँच मिनट कम से कम आपसे आपसे बात करूंगा। <laughs> एक पर्सनल चीज भी शेयर करूंगा आपसे।
देखिए, कोई भी ऐसी पर्सनल चीज़ मत शेयर <laughs> कीजिएगा जो सार्वजनिक तौर पे सही नहीं हो। अच्छा, बोलें क्या कहना चाहते हैं? जी।
पहला सवाल ये है कि ये जो औरतें व्रत रखती हैं, क्या नाम है, करवा चौथ, ये कब से और क्यों मनाया जा रहा है और इसके क्या फायदे हैं? मेरे हिसाब से तो कोई फायदे नहीं है। आपके क्या कहना है इस पे?
नहीं, उससे तो कोई फ़ायदा नहीं है।
नहीं उससे तो कोई फ़ायदा नहीं है ये।
ये देखिए डबल साउंड आ रही है आपकी। इस पर स्ट्रीम हुई है, इस पे हम लोगों की ऑलरेडी स्ट्रीम हुई हुई है, इसको आप देख सकते हैं करवा चौथ पे, और इसी चैनल पे हुई है। जी।
सर दूसरा सवाल ये है, सब पाखंडों के ऊपर है ज़्यादातर मेरा। ये जैसे किसी भी लड़की को अगर उसकी शादी नहीं हुई है तो उसको माँ तो नहीं बोल सकते ना?
लेकिन जो हमारे देश में देवियां जितनी हैं तो उनको माँ कैसे बोलते हैं? हमने सर यही सवाल अपने कुछ रिश्तेदारों से, खास जो मेरे हैं, उनसे मैंने खड़ा कर दिया था, तो उनसे मेरा लफड़ा हो गया था।
नहीं, बिल्कुल सही कहा है आपने कि जो अविवाहित हैं उनको माँ नहीं कह सकते हैं। देखिए, सम्मान देना किसी को बहुत अच्छी बात है, लेकिन अति उत्साह में अति सम्मान देना और वो सम्मान जो है मतलब अ, कहना एक तरह से वो चापलूसी की कैटेगरी में चला जाता है। तो हम बहुत ही गौर से कह सकते हैं किसी चीज़ को, जैसे धरती है, इसको हम कह सकते हैं कि धरती हमारी माँ के समान है, गाय है उसको हम माँ के समान है। तो गाय को कहने में हमको माँ है, भैंस है, बकरी है, अ, सुअरी है, सबको माँ कहने में अ, अच्छा लगना चाहिए फिर। सिर्फ़ ऐसा तो नहीं होना चाहिए कि भई गाय तक ही सीमित हो। भई जब सब चीज़ माँ है तो हर चीज़ को माँ कहना चाहिए ना, हर फीमेल को माँ, लेकिन ये तकनीकी रूप से सही नहीं है। तो इसीलिए अति आवेश में या भावेश में आकर इस तरह का जो संबोधन होता है, वो सही नहीं होता है। जी।
हाँ सर <laughs> ए, बता रहा हूँ जैसे ये टुन्नी लोग जलते क्यों हैं? जैसे वो टुन्नी लोग का कहना है कि जैसे आप नास्तिक हैं, किसी को नहीं मानते हैं, लेकिन आप खुदा को नकारिए मत, किसी देवी देवता ईश्वर को नकारिए मत। तो हमने कभी जब सबूत ही नहीं है, हमने हमको कभी महसूस ही नहीं हुआ तो हम क्यों ना नकारें। सर एक दिन मैं टुन्नी मछली बनाया था, आजाद सर का लाइव था, तो एक टुन्नी को हमने इनवाइट किया था। तो इसी बात पे चर्चा होने लगी, तो वो बोलता था, बोल उसने बहुत क्लेम किया, तो हमने कहा मैं आपसे बात करवाऊंगा किसी का, तो बोलते हैं हाँ हाँ करवाओ। तो सर आप लोगों का जो लाइव स्ट्रीम था टाइमिंग खत्म हो गया था, यहाँ पे ज़्यादा टाइम हो रहा था, ग्यारह बारह बजा था, इंडिया के दो ढाई बज रहा था। तो हमने देखा कि लाइव कहाँ चल रहा है, तो गालिब जो पाकिस्तान वाले हैं उनका हमने लिंक ज्वाइन कर दिया और हमने कहा बात करिए, तो बोलते नहीं नहीं ये लोग तो बेवकूफ़, ये इन लोगों से मैं बात ही नहीं करूंगा। मैंने क्यों, आप इतना लंबा क्लेम कर रहे हैं तो बात करिए ना। फिर थोड़ा और भी मतलब सर पूरा तो नहीं बता सकता हूँ। उसके बाद में बोलता है कि एक आदमी है अभी जो मरा ही नहीं है। हमने कहा ऐसे कैसे हो सकता है, पता नहीं सर कौन से देश में क्लेम कर रहे थे वो कि वो मरा ही नहीं है। क्या सर ये सही बात है?
नहीं, नहीं, ये झूठी बातें हैं, जो भी इस तरह का क्लेम करते हैं, वो फेक बातें करते हैं।
सर आखिरी <laughs> आ, जैसे मैं 2014 तक टुन्नी था, लेकिन उतना भी नहीं था जैसे लोग सब लड़ते झगड़ते हैं या धर्म पे बात आती है तो मैं उतना नहीं था, लेकिन हाँ मैं था उसी चीज़ में।
हुँ, हुँ।
लेकिन मेरे को बहुत बार समझाते थे बहुत लोग कि ऐसा मत करिए, ये सब अच्छा बात नहीं है, लेकिन मैं समझता नहीं था, लेकिन धीरे धीरे समझ गया। यानी मेरे पूरे गांव में, मेरा गांव जो है मतलब सौ घर का होगा, तो मैं बाबा साहब खुले आम मानने लगा, मतलब हर जगह बाबा साहब का नाम, गाड़ी पे, घर पे बुद्ध जी का फोटो, जितने भी देवी देवता सबको निकाल के बाहर कर दिया।
घर वाले मेरे को विरोध किए, लेकिन मैं उनसे लॉजिकली सवाल पूछा कि बताइए इनसे हम, हमको कुछ फायदा नहीं, हमारे बाप दादा आज तक पूछते आए हैं। और एक सीधा सिंपल सा सवाल सर, हमारे बाप दादा इतने सालों से पूजा पाठ करते आए हैं, लेकिन समाज में आज तक बाबा साहब ने इतना बड़ा सम्मान दिलाया कि उनका तो हम कर्ज कभी पूरे जीवन में उतार ही नहीं सकते हैं, कई जन्मों तक। चल आज तक बताइए हमारे हाथों का अभी तक पानी नहीं पीते हैं लोग, तो हमको इन देवी देवताओं से मिला क्या है? कुछ नहीं मिला है। दूसरा नंबर, दो हजार सोलह से मैं नास्तिक हो गया सर, और बाबा साहब के विचारों पे चलने लगा और कोशिश कर रहा हूँ अभी भी आगे भी चलूंगा और अपनी फैमिली को भी करूंगा इसमें। और उसके बाद में मैं सर अकेला था गांव में, बहुत से लोग उसके बाद में लड़के आए कि चाचा मैं या भाई जो भी हैं, बहुत से लोग आए कि मैं भी आपके साथ हूँ, मैं भी आपके साथ हूँ, लेकिन कुछ दिन रहे उसके बाद में आउट हो गए, फिर चले गए। सर अब की बार जो गांव के बहुत से लोग पता नहीं कैसे मेरे मेरे से संपर्क किए कि यार भाई चौदह अप्रैल मनाना है। तो हमने कहा भैया कितने लोग हो, तो बताया सर पचास साठ लोग अचानक में आ गए। मैं तो सर कंफ्यूज हुई, ये चमत्कार कैसे हो गया।
हम्म, जी।
सर कंप्लीट हो गया।
तो तो ठीक है, ठीक है केसे जी, आपने अपनी बातें रखी हैं और अ, अ, अच्छा किया आपने। आप लोग, मैं चाहता भी हूँ कि आप लोग अपने अनुभव जो हैं, जो विचार हैं, उसको शेयर करें और रखें। जब आप बातों को रखेंगे तो कुछ तथ्यों को भी खोजेंगे और बाकी के जो लोग होंगे उनसे वो बातें मैच भी कर रही होंगी, क्योंकि ब-, एक, एक जैसे विचार बहुत सारे लोगों को आते हैं, तो ये जानना समझना बहुत जरूरी भी है। जी केसे जी। जी।
सर आप बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, मैं क्या बोलूं आपको, टुन्नी का डॉक्टर बोलूं क्या बोलूं, गॉड बोलूं। सर बहुत बहुत शुक्रिया आपका जुड़ने के लिए, धन्यवाद, जय भीम।
जी जी, जय भीम, जय भीम के एस ए जी। अ, मैं कोई गॉड नहीं हूँ, <laughs> गॉड तो कतई ना बोलिए, और गॉड शब्द वैसे अस्तित्व में भी नहीं है तो ठीक भी नहीं है। ओके चले। अच्छा, राम मोहन जी यहाँ पे उन्होंने जो प्रश्न पूछा था आयुर्वेद पे, उसका इन्होंने लिखा है आपने संतोषजनक उत्तर दिया, अ, धन्यवाद जी, बहुत शुक्रिया आपका। अच्छा, इसके बाद से जो है, आ, वंश, वंश गौतम जी ने भी कुछ लिखा है, ये भी हम लोग पढ़ लेते हैं। ये लिखते हैं, आत्मा अमर अजर है ना, आ, कथी है ना, अच्छा कहीं है ना, खाती है न खाती है न जलती है, फिर ये नरक में सजा किसको देते हैं, जबकि शरीर तो जला दिया जाता है। हाँ, ये बड़ा आपने सही क्वेश्चन पूछा है कि स्वर्ग नरक जो है, स्वर्ग नरक में किसको प्रताड़ना मिलती है भाई? जब आपके शरीर को यहीं पे जला दिया जाता है और आपके शरीर में कहानी बताई गई है कि सिर्फ आत्मा उसमें से बाहर निकलती है और कहानीकार जो है ये भी घटना बता रहा है कि भाई जो आत्मा निकल रही है उसको ना जलाया जा सकता है, ना मारा जा सकता है, ना डुबाया जा सकता है, ना काटा जा सकता है। तो उस पे कोई असर ही नहीं है, अजर अमर है, तो प्रताड़ित किसको करते हो? ये वही वाली बात हो गई ना कि वहाँ पे <laughs> ये जाते होंगे तो इनको एक स्पेशल शरीर देते होंगे ना, फिर से शरीर देते होंगे। धरती पे तो शरीर ये दे नहीं पाते हैं, तो बच्चा जो है वो जन्म लेता है, जो नेचुरल प्रोसेस है उसको ये बोलने लगते हैं कि भाई भगवान ने जन्मा दिया। ऊपर भी कोई रखते होंगे ना, ऊपर भी जन्म वन्म देते होंगे, 20-25 साल 30 साल इंतजार करते होंगे जवान हो तब सजा देते होंगे। <laughs> मतलब इनके अनुसार देखिए कैसी गपोड़ गाथा इन्होंने बना रखी है। हम्म। नॉर्मल से सवाल से इनके जो पूरे धर्म खतरे में आ जाता है। जो आपने प्रश्न किया है, इस प्रश्न से भी इनका धर्म खतरे में है कि भैया जब अगर आप जो है जब कह रहे हो कि स्वर्ग नरक में भी आपको सजा मिलती है तो क्या बात की सजा मिलती है फिर? हम्म? जी। अच्छा, इसके बाद से जो है और किसी ने कुछ कहा है क्या? चलें, अच्छा मानव जी फिर आ गए हैं, इनका कुछ दूसरा प्रश्न था। हाँ मानव जी पूछें।
हाँ हाँ सर ये मेरा दूसरा सवाल ये था कि वाल्मीकि जी के ऊपर कोई शॉर्ट वीडियो आपका बनाया हुआ है सर, ये कौन था?
आप
और सर ये मैंने आप
अ- अच्छा एक मिनट।
मैंने आपका वीडियो, लेकिन ये थंबनेल में नहीं मिल रहा है ना।
हाँ। अच्छा अच्छा, ये देखिए, आ, थंबनेल से कभी भी पता नहीं चल पाएगा आपको। वाल्मीकि पर वीडियो पड़ी हुई है, आप जो है ना इसी चैनल पे पड़ी हुई है, स्ट्रीम हुई है बाकायदे वाल्मीकि पे, और शॉर्ट वीडियो भी एक क्लिप कट करके भी मैंने, अ, डाला हुआ है वाल्मीकि पे। तो दो दो वीडियो पड़ी हुई है, आपको मिल जाएगा। आप जो है ना वीडियो सेक्शन में अगर मोबाइल से ओपन करते हैं तो Rational World आप ओपन करेंगे, उसके बाद से आप चैनल पर जाएंगे, चैनल पर जाने के बाद से नीचे आपको दिखेगा ना वीडियो दिखता है, उसके पहले होम दिखता है, उसके बगल में कम्युनिटी रहती है, प्लेलिस्ट रहता है, तो आप वीडियो पे स्क्रॉल कीजिए, वीडियो पे क्लिक कीजिए और नीचे स्क्रॉल करके जाएंगे तो उसमें आप देखिए, पढ़िए थोड़ा सा, उसमें वाल्मीकि का आ जाएगा कहीं ना कहीं, वो थोड़ा सर्च करना पड़ता है आपको। तो स्क्रॉल करके वो आप चेक करेंगे ना, आपको मिल जाएगा। वाल्मीकि पे एक नहीं दो दो वीडियो पड़ी है, एक स्ट्रीम भी पड़ी है, एक वीडियो भी पड़ी है, इसी चैनल पे पड़ी है। जी मानव जी।
ठीक है ठीक है सर।
ठीक है, ठीक है, ओके ओके।
अच्छा जी, अब कौन आए हुए हैं यहाँ पे? अल्टीमेट बुद्धा आए हुए हैं, चलें इनसे बातें करते हैं। जी, बताएँ अल्टीमेट बुद्धा।
सर आवाज आ रही है मेरी?
आ रही है।
सर जय भीम, नमो बुद्धाय। बहुत शुक्रिया ऐड करने के लिए।
हुँ, हुँ।
आज का टॉपिक आपका गॉड के,
जी, जय जय भीम, नमो बुद्धाय। हाँ, बोलिए।
आज का टॉपिक जैसे कि गॉड के एग्जिस्टेंस पे है, तो मैं वही बारे में बात करूंगा। एक देख, इन लोगों को, इन टुन्नियों को, इनके सर पे ये बात मारो कितना कि ये बुरी चीजें क्यों होती है, तो, तो उनको समझ नहीं आता। वो फालतू कोई थ्योरी उठा के लेके आते हैं सामने की भाई वो कर्म और वगैरह वगैरह जो भी वो बकवास है। लेकिन मैं बोलता हूँ कि एक इमेज है जो मैं अभी इधर कोई शेयर करने का तरीका है क्या?
हाँ, आप लिंक अगर उसका लिंक हो तो आप प्राइ प्राइवेट चैट में डाल दीजिए, मैं शेयर कर दूँगा।
ओके ओके ओके। बात क्या है कि एक कॉन्फ्लिक्ट चालू था सऊदी अरेबिया और यमन का। तो वो क्या कर रहे थे बेसिकली, यमन पे वो अटैक कर रहे थे। तो एक इमेज है बहुत, वो इमेज इतना वो थॉट प्रोवोकिंग है ना कि उसके आगे कोई बोल ही नहीं सकता। वो जो फाइटर पायलट होता है वो दुआ कर रहा है, नमाज पढ़ रहा है वो अल्लाह से उधर जाके बॉम्ब डालने से पहले, और उधर यमनी लोग वो भी अल्लाह से दुआ कर रहे हैं कि हम बच जाए, हम मर ना जाए। तो यहाँ तो अल्लाह क्लियरली वो साइड पे है।
हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
तो इससे मतलब फिर इस पे कुछ बकवास सा एक्सप्लेनेशन आएगा, जैसे कि वो <laughs> उसका जन्नत में होगा इंसाफ वगैरह वगैरह, उधर मैं जाने नहीं वाला।
हुँ।
लेकिन बात यह है कि हम यहाँ पे आपके चैनल पे साइंस से कंपेयर करते हैं ये पुराने इनकी भगवानों की कथा कथाओं। मुझे लगता है ये साइंस की बेइज्जती है इनके कथाओं को साइंस से कंपेयर करना। लेकिन अगर एक दूसरा तरीका है कि इन्हीं के लॉजिक से और इन्हीं के इनसे कंपेयर करो तो इनका सब टूट के बिखर जाएगा। जैसे कि बोलते हैं कि वो हनुमान ने सूरज खाया था वगैरह, सूरज ऐसा हनुमान को तो पता नहीं, मैं कोई और चीज के बारे में बात करूंगा। मैं बोलूंगा कोई बंदर ने सूरज खाया था। मैं इनके धर्म के बारे में बात ही नहीं कर रहा, आप जिसको रिलेट करना है वो कर ले, मेरी गलती नहीं। कोई बंदर अगर सूरज खा सकता है तो फिर वो पुल बांधने की क्या जरूरत है श्रीलंका जाने को?
हुँ, हुँ।
वो बाकी वानरों को हाथ पे उठा के ले जाता वहां पे, और वो बोले कि हाथ पे कैसे उठा के ले जाएगा, तो फिर संजीवनी पर्वत तो लेके गया था ना, वो लेके गया था तो उनको भी उठा के ले जाता, पुल बांधने की क्या जरूरत है?
हुँ।
ये इन्हीं के लॉजिक में अगर आप इनको सवाल पूछो तो इनका सब टूट के बिखर जाएगा। फिर, फिर इसी वजह से तो ये सब वायलेंस करते हैं, इसी वजह से तो गोलियां मारते हैं लोगों को, इसी वजह से तो ये डरते हैं कि डर इनको है कि अगर किसी ने सवाल उठाया तो ये उसको छोड़ते नहीं। जैसे कि गोविंद पानसरे थे, नरेंद्र दाभोलकर थे, एम एम कलबुर्गी थे, गौरी लंकेश। तो मतलब ये, ये चीजें करते हैं क्योंकि इनको डर है, क्योंकि इनका धर्म कोई मतलब पत्तों का घर है जो बिखर जाएगा ऐसे ही करके। मुझे लगता है यही कि साइंस के पास जाने की जरूरत ही नहीं है। इन्हीं के लॉजिक से कंपेयर करें तो इनका धर्म और सब इनकी कहानियां टूट के बिखर जाएंगी यहीं पे।
यही बोलना चाहूँगा बस।
हुँ, हुँ। जी, जी, बहुत सही कहा आपने अल्टीमेट बुद्धा जी, कि ये जो बातें बोलते हैं, उनके लॉजिक पे ही सिर्फ़ अगर प्रश्न खड़े कर दिए जाएँ, तो इनको दिक्कत हो जाती है। और वो दिक्कत इतनी होती है कि इनका जो अभी तक भगवान अवतार लेता था, ये खुद ही अवतारी पुरुष बन जाते हैं हत्या करने के लिए।
हाँ। हाँ।
<laughs> तो ये
मतलब क्या ही बस मतलब कि भगवान हथियार भी रखते हैं साथ में, लेकिन कोई आके बोलेगा वो डिवाइन है, वो कुछ भी कर सकता है।
हाँ, हाँ।
कुछ भी कर सकते हैं तो हथियार क्यों रखते हैं हाथ में? ऐसे ही करे कुछ भी आयरन मैन जैसे मारे सामने वाले को, सुपरमैन जैसा एक्स-रे विज़न से मारे।
अच्छा अच्छा सबसे अ, अच्छा सबसे ख़ास बात ये है कि इनके जो हथियार थे या देवी-देवता थे, ये कभी अ, मुस्लिमों के खिलाफ नहीं आए। म- इनको मुस्लिमों के लिए अल्लाह उपनिषद लिखना पड़ा, अल्लाह उपनिषद, इनकी चाटिकारिता में गीत गाना पड़ा, उनके मंत्री बनने पड़े, बहू-बेटियाँ उनको देनी पड़ी, उनके लिए जो है तुलसीदास जो है उनके मस्जिद में सोकर अपनी जान बचाता था।
हाँ।
तो इनको कभी भी जो है ना इनके सारे हथियार या सारे काम जो हैं, जो भारत के जो लोग हैं, उन्हीं पर अप्लाई होते हैं। इनका कभी भी जो है ईश्वर जो है, वो कभी अल्लाह के लिए या फिर ईसाई जीसस के लिए इनसे कभी इन लोगों को दिक्कत नहीं हुई, कभी उनके लिए अवतार नहीं लिया। एक जो है कछुआ अवतार हुआ, कच्छप अवतार, एक जो है वराह अवतार हुआ, इनका जो है मत्स्य अवतार हुआ, नरसिंह अवतार हुआ, ये सब अवतार लिए।
हाँ।
लेकिन इनने कभी भी अ, जो न जीसस थे उनके खिलाफ कभी अवतार नहीं लिए, इन्होंने कभी अ, अल्लाह के खिलाफ अवतार नहीं लिए। शूद्रों के जितने भी थे जिनको ये दैत्य कहते थे, जो भी कहते इनके लिए ये अवतार ले लिए। तो ये हमें समझना पड़ेगा कि वास्तव में अ, जड़ में ही जो ब्राह्मण सिस्टम है ना, उसके जड़ में ही प्रॉब्लम है। इसीलिए ब्राह्मणवाद जो है वो नहीं स्वीकार है किसी किसी भी कीमत पे, इसीलिए नहीं स्वीकार है। क्योंकि इसे दुनिया से नहीं प्रॉब्लम है, इसको प्रॉब्लम सिर्फ़ भारत के लोग से ही प्रॉब्लम है, उसी में सारी चीज़ें दिक्कत आती है। ठीक है, ओके अल्टीमेट बुद्धा।
और सबसे ब- और और एक सबसे बड़ी बात है क्यों ये लोग ये चीज़ें मानते हैं, क्योंकि अगर कोई आदमी अपने घर पे रह रहा है, उसको सब है, खाने को खाना है, सब सब ठीक है उसका चल रहा है, वो एक पीसफुल सोसाइटी में रहता है, काम पे जाता है, घर आता है, उसको बुरी चीज़ें देखने को मिलती ही नहीं, तो फिर वो सब ये फालतू चीज़ें करने लगता है कि भगवान पे यकीन रखो वगैरह।
जी।
जो आदमी के ज़िंदगी में हार्डशिप्स है, जैसे कि एक एक कोई जॉइन हुए थे, उन्होंने बोला था कि मैं भगवान को मानता था, मेरे पापा जी थे, उनकी तबीयत बहुत खराब हो गई, वो उनके लास्ट मोमेंट पे थे, मैंने इतना ही बोला कि भगवान है तो इनको ठीक कर दो और नहीं वो नहीं बच पाए, तो तब से मेरा भरोसा उठ गया भगवान से। तो वैसे ही अगर किसी की लाइफ में बुरी चीज़ें हैं ना, कोई आपके के सामने रह देख रहा है, जैसे कि कोई स्लम में रहने वाले लोग हो जिनको तो वो लोग समझ सकते हैं ये चीज़ को, ये भगवान भगवान कुछ नहीं होता, भगवान इसने इतने सालों से तो किया नहीं, लेकिन ये लोग आराम से जो अपनी ज़िंदगी बिता रहे हैं ना, इनको इनको लगता है कि अरे होगा भगवान क्योंकि इनको ज़रूरत ही नहीं पड़ी, इनकी आराम से ज़िंदगी चल रही है, तो ये सब फालतू चीज़ें करने का इनको सोचने का वक़्त मिलता है। और मैंने वो इमेज शेयर भी कर दिया है चैट में, आप चाहे तो खोल सकते हैं, देखना है तो।
अच्छा, वो नहीं खुल पाएगा, वो एफबी का पेज है ना, तो यहाँ पे एफबी पेज नहीं खुल पाता, यहाँ पे सीधे लिंक ही खुल पाती है।
ओके ओके, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, शुक्रिया, चलिए।
हाँ। अच्छा, ठीक है, ठीक है अल्टीमेट बुद्धा, ओके, शुक्रिया।
ठीक है, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया।
जी, शुक्रिया। अच्छा, यहाँ पे दिलीप सुरवादे लिखते हैं, आत्मा शरीर बदलती तो स्वर्ग नरक किस लिए? बिल्कुल सही सवाल खड़ा किया है आपने दिलीप जी। भाई आत्मा जो है जब शरीर बदलता है तो स्वर्ग नरक का लालच क्यों? ये इन, यही तो इनका वैदिक तथाकथित वेदांती मार्ग है ना। वेदांत में इन लोगों ने पुराणों की रचना की, गीता की रचना की। गीता में कह रहा है कि स्वर्ग नरक और कर्म कांड से ऊपर उठो, पुराण में कह रहा है कि मरोगे तो तुमको सजा मिलेगी, या गीता कह रहा है कि भाई स्वर्ग नरक से ऊपर उठो, मोक्ष मोक्ष ले लो। ये बुद्धिस्टों की तरह बात कर रहा है कि मोक्ष मोक्ष की प्राप्ति करो, हैं? तो कौन सी मोक्ष की प्राप्ति हो रही है यहाँ पे? इनका पुराण जो है ये कौन सा वेदांती सिद्धांत है कि ये खुद ही वेदांती भी बने घूम रहे हैं, गीता भी लेके घूम रहे हैं, पुराण भी लेके घूम रहे हैं, और तीनों इनकी ही ब्रांच है। एक में स्वर्ग नरक की बात कर रहा है, दूसरा का पुनर्जन्म की बात कर रहा है, एक बोल रहा है कि आत्मा को कष्ट नहीं जा सकता है। तो ये आपस में ही कंट्राडिक्ट है, पब्लिक ये बात नहीं समझ पाती है। तो बहुत अच्छा सवाल खड़ा किया आपने। अच्छा, यहाँ पे जो है शिशुपाल वाघमरे जी लिख रहे हैं, debit card option is not available for Patreon membership. हाँ देखिए शिशुपाल वाघमरे जी, शायद क्रेडिट कार्ड ही वहाँ पे लगता है। अब डेबिट कार्ड का मैंने नहीं चेक किया है, एक बार आप लोग थोड़ा सा देख लीजिएगा गूगल पे। अ, शायद क्रेडिट कार्ड जो है ना वो एक्सेप्ट करता है Patreon, और मेरे ख्याल से अगर डेबिट कार्ड से अगर करता हो तो कोई यहाँ पे जो कमेंट सेक्शन में हो कोई साथी, इनको ज़रूर सजेस्ट करें शिशुपाल वाघमरे जी को। जी, और आपने Patreon का याद दिलाया, बहुत शुक्रिया साथियों। Patreon जो है ना बेस्ट तरीका है science journey आर डब्ल्यू को सपोर्ट करने का। Patreon मेम्बरशिप, अगर आप मेम्बरशिप के इच्छुक हैं, सपोर्ट करना चाहते हैं तो आप लोग Patreon मेम्बरशिप जरूर लीजिए। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, हर वीडियो जितनी भी लेटेस्ट वीडियो है सबके डिस्क्रिप्शन में लिंक प्रोवाइड की गई है। और science journey का जो बैकअप चैनल भी दो बनाया गया है, जिस पर अभी वीडियो नहीं पड़ी है, सिर्फ एक पर वीडियो एक कटिंग डली है, आगे उस पर भी काम होगा, लेकिन बैकअप चैनल है तो आप सभी लोग उसको भी सब्सक्राइब करके रखें। और उसको लिंक जो है यहाँ पे मोड्स बार-बार चैट बॉक्स में शेयर कर भी रहे होंगे। फीचर्स जो चैनल, फीचर्स जो सेक्शन है चैनल का, जहाँ पे वीडियो प्लेलिस्ट, जहाँ पे आपको दिखता है कम्युनिटी पेज, उसके बगल में चैनल का जो सेक्शन आता है वहाँ पे अब आपको वो दोनों चैनल दिख रहे होंगे, तो सब्सक्राइब करके रखिएगा। बैकअप चैनल है, आगे उस पर भी काम किया जाएगा। अच्छा, और कौन आए हुए हैं? राजपूत आए हुए हैं, चले इनसे भी बातें करते हैं। जी राजपूत, बताएं क्या कहना चाहते हैं?
हेलो हेलो।
हाँ हेलो
जी, पिछले बार ऐड हुए थे, याद है?
हमें तो नहीं याद है, राजपूत नाम से ऐड हुए थे, कट्टर राजपूत नाम से ऐड हुए थे? किस नाम से ऐड हुए थे?
आ, कट्टर राजपूत। आपको प्रॉब्लम थी?
अच्छा, कट्टर राजपूत से आप राजपूत बन गए।
अरे कट्टर से आपको प्रॉब्लम थी तो इसलिए चेंज कर लिया नाम।
अ, तो ये तो बड़ी अच्छी बात हो गई कि आपने कम से कम इतना तो समझा कि चलो कट्टर ना होके अब सर राजपूत तो बने। एक चीज़ तो हटी।
अच्छा जी, आप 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 बोलते हो कि ये आत्मा वात्मा नहीं होती, लेकिन ये जो एक तो केस आया था अनीता मजूर म- मूरजानी का 2000 2006 में, इनका ये नियर डेथ एक्सपीरियंस था।
हुँ। हुँ। अच्छा। अच्छा जी। हुँ।
ये जब अ, एक पल के लिए डेथ हो गई थी इनकी, तो ये इनका जो दो हजार छह के दो हजार छह
कब आया था? कब आया था? अच्छा जी।
ये टेड टॉक्स में भी आई थी। इन्होंने शेयर किया है कि जब डेथ हुई थी इनकी तो इन्होंने उड़ अपनी लाश को देखा इन्होंने, और सारी चीजें उन्होंने बताई भी,
अच्छा जी। हुँ, हुँ।
पूरी एक्सपीरियंस बताया उन्होंने। तो आप अ, फिर बताएं कैसे उनको उनको पता चल गया, और वो कुछ फीट ऊपर चली देख रही थी अपने लाश को कुछ फीट ऊपर से, तो बताएं ये कैसे हुआ?
अच्छा, इसकी फैक्ट चेकिंग आपने पढ़ी थी क्या?
फैक्ट चेकिंग नहीं, उनका एक इंटरव्यू है, उन्होंने बताया है।
नहीं, इंटरव्यू तो बहुत लोगों का होता है, इंटरव्यू थोड़े ट्रुथ होता है। फैक्ट चेकिंग देखनी पड़ती है ना एक्सपर्ट की राय। देखिए जो बीमार होता है, बीमार जब डॉक्टर के पास जाता है ना अरे अरे रुक अरे रुको भाई, अब अब बोल लिया तो मुझे भी तो बोलने दो।
नहीं, कैंसर था उनको, कैंसर था उनको।
जब जो है कोई जैसे कोई बीमार व्यक्ति होता है तो वो अपनी बात रख लेता है। वो जाता है डॉक्टर के पास, अपनी जो-जो उसको भ्रम होता है, अपनी जो बीमारी फ़ील करता है, वो बता देता है। बहुत सारे लोगों को जो बीमार लोग होते हैं उनको सपने भी आते हैं, डरावने सपने आते हैं, नाइटमेयर्स आते हैं, बहुत लोगों को बहुत सारा चीज़ एक्सपीरियंस होता है, तो अपनी बातें रखते हैं, बात रखने में कोई गलतफ़हमी थोड़ा ही है। जब उसकी फैक्ट चेकिंग की जाती है, शांत रहें थोड़ा-सा, जब उसकी फैक्ट चेकिंग की जाती है, रिसर्च की जाती है, तब जो एक्चुअल सच्चाई होती है वो सामने आती है।
अरे उन्होंने एक और चीज देखी,
जैसे कोई बीमार है, वो कहेगा कि मुझे बीमारी है, जब उसका पूरा शरीर का बॉडी चेकअप होगा तब बीमारी पता चलती है कि एक्चुअल इनको बीमारी कहाँ है। कई बार वो भ्रम निकलता है, कई बार वो झूठ निकलता है, कई बार चेकअप होता है तो कोई बीमारी नहीं निकलती है, मानसिक रोग निकलता है, ये भी चीज़ें होती हैं। तो हमें ना उसकी फैक्ट चेकिंग देखनी पड़ेगी। आपने फैक्ट चेकिंग देखी थी क्या उसकी? उस पर जो रिसर्च हुई, रिसर्च रिपोर्ट कोई देखी क्या?
उनको अपने मरे हुए वो दिखे थे, दादा, दादा परदादा दिखे थे।
अच्छा। हुँ, आपको कभी दिखे हैं?
नहीं, मुझे नहीं दिखे,
अच्छा, नहीं दिखे हैं। बताइए उनको दिख गए, आपको नहीं दिखे हैं। अब कोई चीज़ रहेगा तो अ, कोई अ, आप हाँ, तभी तो तभी तो ये बात सही वो सही हो रही है ना कि वो फिर झूठ बोल रही थी।
क्योंकि मैंने देखा ही नहीं अपने दादा को, मैंने देखा ही नहीं अपने दादा को। नहीं तो
अगर आपको दिखते, जब आपने नहीं देखा था अ, तब आपको दिखते हैं और कोई चीज़ें सही होती तो फिर होता। इसी तरह से पूरे दुनिया को दिखनी चाहिए। जो सत्य होता है सबको दिखता है। आप भी हवा का साँस लेते हो अरे रुको भाई, रुको बोलने दो।
अरे उनको डेथ के टाइम दिखा था।
जब जो हवा होता है ना हवा, आप भी हवा लेते हो, मुस्लिम भी हवा लेता है, सिख ईसाई भी लेता है, एक जो भी ज़िंदा व्यक्ति है वो भी साँस लेता है, जो कोमा में होता है वो भी साँस लेता है। ये ट्रुथ है कि जीने के लिए साँस की ज़रूरत है। उसी तरह से अगर किसी को पुरानी चीज़ें दिखने लगे ना, तो वो ट्रुथ होगा ना तो सबको दिखेगा, एक को नहीं दिखेगा। एक को जब दिखे तो समझिए कि उसको कुछ भ्रम हुआ है। हाँ, बोलिए आगे। बोलिए।
अरे तो डेथ के टाइम उनको ये सब दिख रहा था ना, वो डॉक्टर ने उनको डेथ घोषित कर दिया था, सपना थोड़ी ना देख रही।
हुँ। अच्छा, तो? तो? उसका गारंटी कोई देगा?
तो फिर आत्मा आत्मा नहीं होती तो कैसे उन, अरे उन्होंने वो चीजें बताई ना, उन्होंने वो चीजें बताई जो उनके डेथ के टाइम जो जैसी हरकतें हो रही थी, डॉक्टर जो जो कर रहे थे सब बताया, पूरा सही बताया।
कि वो सही ही बोल रही थी। अ, बोल रहा हूँ उसकी कोई गारंटी देगा? हुँ। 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 अच्छा, तो? हाँ, तो पेशेंट थी ना, पेशेंट कुछ भी बता सकता है ना, जो उसको फ़ील होगा वो बताएगा।
कैसे आप बोल रहे हो आत्मा नहीं होती? अरे उन्होंने एकदम सही सही बताया, आप फंस रहे हो, आप, आप फंस रहे हो।
अरे अ, ये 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 फँसना इसको नहीं कहते हैं, इसको फँसना नहीं कहते हैं। फँसना इसको कहते हैं ना जब आप सबूत दे सको कि अगर उनको दिख रहा था, अगर ये सत्य था, तो सबको ऐसा दिखता है, इसको सबूत कहते हैं। अगर कोई एक बंदा क्लेम कर रहा है, जैसे अगर मैं यहाँ पे रहे-रहे ये क्लेम कर दूँ कि मुझे रात में सपने में जो है ना अ, कोई भगवान आते हैं। जैसे तुलसीदास 17वीं सदी में क्लेम कर रहा था कि भगवान आते हैं, चंदन लगा के चले जाते हैं पैर में। तो ये सब इस तरह के जो लोग हरकतें करते हैं, एक बंदा कह रहा है कि नहीं-नहीं हम ना हमारे सपने में वो भगवान आए थे, ये बता के गए थे। तो बहुत सारे लोग ये जो क्लेम करते हैं एक तरफ़ा ना, ये एक तरफ़ा क्लेम सबूत नहीं होता है। सबूत आप समझें सबूत किसको कहते हैं। कोई एक व्यक्ति अपने क्लेम कह दे वो सबूत नहीं होता है, सबूत के लिए सबूत दिखाना पड़ता है। आप समझ नहीं पा रहे हैं कि सबूत क्या होता है।
तो उनको टेड टॉक वाले बुला के इंटरव्यू ले रहे हैं, सब बेवकूफ है।
अच्छा आप एक काम कीजिए सब थोड़ा दिखाइए तो फैक्ट चेकिंग उनकी, शेयर कीजिए तो मैं यहाँ सबको शेयर करूँगा। आप क्या कहना चाहते हैं?
आप सर्च कर लीजिए, Indian women who experience near death,
हुँ। हुँ।
near death लिख दीजिए, आ जाएगा।
अच्छा, उसमें क्या आ जाएगा उसमें?
अन, अरे उसमें उसमें आ जाएगा आपके पास।
अच्छा जी, चेक करता हूँ, अभी चेक कर लेता हूँ। ऑथेंटिक सोर्स बताएँ, कोई ऑथेंटिक सोर्स ने इसको कवर किया हो तो।
उनको
अच्छा, ये टाइम्स ऑफ इंडिया में कुछ छपा है, चलिए उसको पढ़ लेते हैं, देखते हैं क्या भई आपका क्या आप कहना चाह रहे हैं।
अनीता अनीता मूरजनी, अनीता मूरजन।
अच्छा, देखते हैं जी, वही लग रहा है कि वही है क्या ये? हम्म, देखिए तो वही है क्या ये?
Anita Moorjani.
हाँ जी हाँ जी हाँ जी हाँ जी।
Love more, laugh more and live fearlessly, Anita Moorjani. It wasn't until died that understood that life is not a zero sum game. I had been suffering from what should have been the final stage of क्या लिखा है, lymphatic cancer when my organs shut down and I went into a coma. I was a death's door. थोड़ा शांत रखें, म्यूट कर लीजिए, बैकग्राउंड साउंड आप दे रहे हैं। हम्म। I experienced what I would call me awaking, also called a near-death experience. During this state, I realized that I had my priorities wrong and had spent a lifetime trying to something I am not. देखिए क्या लिख रही हैं भाई साहब। During this state, I realized that I had my priorities wrong. ये कह रही हैं कि मैंने उस समय रियलाइज किया कि मेरी जो प्रायोरिटीज थी वो गलत थी, and had spent a lifetime trying to be something I am not, और पूरे जिंदगी भर मैंने वो चीज करने का प्रयास किया जो मैं नहीं थी। ये बात कह रही हैं भाई साहब। जब कोई व्यक्ति अपने अंतिम स्टेज पे होता है तो इस तरह की बातें आती हैं। आप इसमें क्या कहना क्या चाह रहे थे, थोड़ा बताइए तो मुझे, क्या साबित करना चाह रहे थे?
नहीं, जब डेथ हो गई थी तो उस टाइम पे अ, उन्होंने कुछ एक्सपीरियंस शेयर किया था कि जैसे मैं कुछ फीट ऊपर,
हम्म। हाँ तो कर तो रही हैं ये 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 क्या कह रही हैं, डेथ हो गया नहीं था, ये कह रही है ना कि मैं कोमा में थी। ये नहीं कह रही है कि डेथ हो गया है, ये बोल रही है कि however while in the coma, मैं कोमा में थी, उस समय इन्होंने एक्सपीरियंस किया था नियर डेथ एक्सपीरियंस। नियर, एक मिनट आप
तो उन्होंने कैसे तीन फीट ऊपर देख लिया?
अरे थोड़ा शांत से रहें, इसमें कहाँ इसमें तीन फुट की बात आ रही है, थोड़ा शांत भी तो रहे ना, पढ़ रहा हूं मैं और आप जो है बैकग्राउंड साउंड दे रहे हो यहाँ पे। यहाँ पे बात आ रही है कि इन्होंने डेथ की बात नहीं की है, इन्होंने ये कहा है। आप ये बताओ, आप कहाँ से खबरें ये सब कहाँ से लेके आते हो, सोर्स थोड़ा बताओ तो आप।
मैंने मैंने न्यूज में देखा था।
कौन से न्यूज में, न्यूज चैनल का नाम बताओ।
यूट्यूब यूट्यूब पे पड़ा रहता है।
हाँ, यूट्यूब पे पड़ा रहता है, बस यही काम करो आप, ऑथेंटिक सोर्स से नहीं पढ़ो, ये सब आलतू-फालतू आलतू-फालतू जगहों से पढ़ो जो मसाला बना के आप देते हैं, फिर आके यहाँ टाइम पास करो।
अरे तो उनका
ये देखो, ये लिख रही हैं कि ये कोमा में थी, नियर डेथ कह रही हैं, मरने के बाद नहीं कह रही हैं, आफ्टर डेथ नहीं कह रही हैं, नियर डेथ कह रही हैं। कोमा का मतलब वही होता है जो व्यक्ति कुछ कर नहीं सकता है, सिर्फ थोड़ा सा सोच सकता है या आंखें पलके थोड़ा सा झपक सकता है या नहीं भी झपक सकता है, तो वो कह रही हैं, उसका एक्सपीरियंस बता रही है।
अच्छा अच्छा।
इसमें कहाँ ऐसा कुछ लिखा हुआ है? ये तो ये तो अपना एक्सपीरियंस कर रही है कि भाई मैंने उस समय रियलाइज किया कि मैं जिंदगी भर वो काम करती रही जो जो मैं थी ही नहीं, जबरदस्ती का कुछ और काम कर रही थी, ये बोल रही हैं। और हर व्यक्ति को, आप भी जब जाओगे ना लास्ट स्टेज में, और आपको ऐसा लगेगा कि यार अब मैं मरने वाला हूँ, तो आपको भी रियलाइज़ होगा कि मैं ज़िंदगी में क्या चीज़ बच गया, क्या चीज़ मुझे करना चाहिए होता करना चाहिए था, क्या ज़िंदगी में मैं मिस कर गया, किस लिए मेरा जन्म हुआ था, मैंने ज़िंदगी भर आज तक किया क्या? हर इंसान को पछतावा होता है, कुछ चीज़ें बची होती है। थोड़ा-सा आप कभी शांत होके ना बैठ के आधा 1 घंटा डेली जो है ना, तो अपने बारे में सोचो। जैसे कट्टर राजपूत से राजपूत बन के आए हो, ऐसे अब आगे आके ना ह्यूमनिस्ट लिख के आओगे। वो करोगे काम है ना, तो आप ह्यूमनिस्ट भी लिखना शुरू कर दोगे, परिवर्तन आएगा।
मैं कर लूंगा लेकिन आपके सवाल के जवाब पहले लूंगा।
आप हाँ।
अच्छा एक बात बताइए, आप एक और चीज क्लेम करते हो, एक और चीज क्लेम करते हो आप।
हाँ, तो बताओ ना आप कहाँ इसमें लिखा है? इसमें कहाँ कहाँ इसमें कहाँ लिखा हुआ है? नहीं, इसमें कहाँ लिखा हुआ है?
अरे मैंने न्यूज में देखा था, उसमें बताया गया था उनका, उनका बताया।
आप जो कह रहे थे वो तो गलत निकल गया ना। अरे तो उसमें बताया गया एक
अरे एक एक्सपीरियंस थोड़ी ना है।
थोड़ा रुकें, आपने जो क्लेम किया, मैंने टाइम्स ऑफ इंडिया का खोल के दिखाया जो थोड़ा-सा ठीक माना जाता है। आपने यूट्यूब का उतना नहीं जेन्युइन है, उससे ज़्यादा जेन्युइन ये है, ये तो कहीं वैसी बात ही नहीं कर रहा है। यहाँ तो आप गलत हो गए। अब दूसरा क्लेम बताइए, क्या कह रहे हैं आप? बोलिए।
आप एक और क्लेम करते हो कि हिंदू धर्म में समुद्र पार करना अलाउड नहीं है।
हुँ। अच्छा जी।
लेकिन लेकिन अगर आप चोला एम्पायर देखो ना, वो तो समुद्र पार करके गए थे, पूरा रूल किया था उन्होंने।
हुँ। अच्छा।
अब बोल दोगे आप वो, वो हिंदू ही नहीं थे?
हुँ।
बोल दो, बोल दो, आप बोल दो।
अच्छा, अच्छा, अच्छा। चोला एम्पायर कौन थे?
शिव जी की
कौन थे चोला एम्पायर?
राजा राज चोला, राजेंद्र चोला।
हुँ, कौन थे चोला एम्पायर कौन थे?
राजा राज Chola the great, Rajendra Chola the great.
हाँ, कौन थे चोला एम्पायर?
अरे चोला एम्पायर साउथ के साइड के थे।
उम, कौन-सी सदी में बनवाए थे?
ये
टेंपल कौन से सदी में बनवाए थे?
बृहदा टेम्पल
कौन से सदी में बनवाए थे, ये तो बताओ?
राजा राज चोला के पीरियड में बना था ये।
अरे तो सदी तो बताओ तभी तो पोल खुलेगी ना कि को कहाँ के थे, कैसे थे, थे भी कि नहीं थे?
अ, ये ट्वेल्थ सेंचुरी के बाद होगा शायद।
कौन सी सेंचुरी?
ट्वेल्थ सेंचुरी के बाद।
12th century. अच्छा, रामानुजम का कब जन्म हुआ था?
अच्छा चोला एम्पायर तो बहुत पहले से है ना, वो तो बा- वो तो अ, राजराज चोला तो बाद में पैदा हुए, ये चोला एम्पायर तो बहुत पहले से माना जाता है, अशोक के काल से।
हुँ। हुँ, हुँ। अरे तो आप अरे तो अशोक के काल के थे हाँ, तो अशोक के काल हाँ, तो अशोक के काल के थे तो सबूत भी तो मिलना चाहिए ना कि उस समय उन्होंने आपके हिंदू नाम का कोई टेंपल बनवा रखा था।
अशोक से भी पहले माना जाता है, उससे पहले भी माना जाता है। अच्छा अच्छा, राजा राजा चोला टेन टेंथ में थे, राजा राजा चोला टेन टेंथ में थे, टेंथ सेंचुरी।
हुँ। अच्छा, 10th में 10th century में। तो कब बनवाए कब थे उन्होंने?
तो उसी में बनाए होंगे, टेंथ सेंचुरी में ही बनवाए होंगे बृहदा टेम्पल। अच्छा है, पद्मा शिवानी टेम्पल जो है वर्ल्ड का रिचेस्ट टेम्पल, वो कौन सा टेम्पल?
अरे रुको यार, काहे काहे भाग काहे रहे हो? इतना टॉपिक क्यों बदल रहे हो, ये बताओ पहले। एक-एक टॉपिक पे चर्चा करेंगे ना। अभी आपका टॉपिक आना शुरू हुआ कि आप फिर शिफ्ट शिफ्ट करना शुरू कर दिया। ऐसे इतना जल्दी-जल्दी मत भागो यार। पहले इस पे चोल एम्पायर पे बात कर लेते हैं ना कि चोल एम्पायर था क्या? वो भी तो जानना ज़रूरी है ना, नहीं जानोगे तो कैसे काम काम कैसे चलेगा?
हाँ हाँ बताइए, हाँ बताइए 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 बताइए, मैं इच्छुक हूँ, बताइए।
हुँ। अच्छा, राम रामानुजाचार्य था, इसका नाम सुने हो कभी?
हाँ, नाम सुने हैं लेकिन मैं जानता नहीं उनके बारे में।
अच्छा, रामानुजाचार्य के बारे में। अच्छा, ये बताओ कि आप जो है हिंदू में कौन से ब्रांच के हो?
अरे हिंदू में कोई ब्रांच होती है क्या?
हिंदू में हाँ, हिंदू में ब्रांच होती है ना, आप कौन से ईश्वर को मानते हो? आपके यहाँ कौन-सी पूजा होती है?
अरे हमारे यहाँ सबकी पूजा होती है।
सबकी पूजा मतलब?
सबकी पूजा मतलब ब- चार पाँच छह भगवान रख लो, पूजा कर लो और क्या। मेरे यहाँ बुद्ध बुद्ध की भी मूर्ति है मेरे यहाँ।
अच्छा, बुद्ध की भी मूर्ति है। राजस्थान के हो?
हाँ जी।
अच्छा जी, तो राजस्थान तो जितने भी पुराने अभिलेख हैं, वो तो अशोक के ही अभिलेख हैं।
अशोक के अभिलेख है तो अशोक का स्तूप मिला है आपको?
राजस्थान के राजस्थान के जितने पुराने हैं?
अशोक का जो डेथ के बाद जो बनाया जाता है, आप बोल रहे थे बुद्धिज्म में डेथ के बाद स्तूप बनाते हैं, तो वो मिला है क्या अशोक का स्तूप?
हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। अच्छा, इंस्क्रि- अच्छा इन- इंस्क्रिप्शन मिला है क्या?
मिला है क्या वो वाला? इंस्क्रिप्शन पिलर मिला है उसका, वो जो पिलर पे लिखवाया था मैसेज वो मिला है।
हुँ। अच्छा, कितने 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 पिलर मिले हैं, कितने इंस्क्रिप्शन मिले हैं?
अफगानिस्तान साइड मिला है, ग्रीक साइड मिला है, बहुत जगह मिला है, पर्शिया साइड बहुत जगह।
अच्छा, जू- जूनागढ़ कहाँ पे आता है?
जूनागढ़ जू, जूनागढ़ शायद गुजरात में आता है।
अच्छा, जूनागढ़ गुजरात में आता है। अच्छा जी, राजस्थान में क्या-क्या आता है? ब- बैरठ बैरठ कहाँ पे आता है, बैरठ?
राजस्थान में जयपुर आता है। राजस्थान में जयपुर आता है।
हुँ।
मैं बैरट बैरट साइड का नहीं हूँ मैं।
बैरठ कहाँ पे आता है?
मुझे नहीं पता, आइडिया नहीं है मुझे।
अच्छा, सम्राट अशोक का वहाँ कुछ मिलता है कि नहीं मिलता है?
मैं उदयपुर का हूँ और ज- बैरट बैरट मेरे मेरे आइडिया नहीं है किधर।
अच्छा, अच्छा। अच्छा, ये ये एक चीज़ मुझे ये बताओ कि जो आपके यहाँ जो पूजा पाठ होती है, आपके यहाँ अ, जो शादी वगैरह होती होगी, तो पंडित कौन अ, आता है तो वो कौन-सी कथा पढ़ता है?
अच्छा एक बात बताइए, घुमा क्यों रहे हैं आप चोला एम्पायर पर रहिए।
मैं घुमा नहीं रहा हूँ ना, आपका पता लगा दूँ ना आपको, मैं बता दूँगा ना कि आप कौन से हिंदू हो। अभी आपको तो ये भी नहीं पता है कि आप कौन से हिंदू हो, कौन से ब्राह्मण धर्म के आप अनुयायी हो।
अब आप फंस गए हो चो, चोला एम्पायर।
नहीं अ, अरे चोला एम्पायर पे ही लेके आऊँगा ना आपको तो रामानुजन मैंने पूछा था, जब पहला सवाल पूछा मैंने उसका उत्तर दे दिए होते, तो मुझे इतने सवाल पूछने नहीं पड़ते। आपको तो मुझे ये भी बताना पड़ रहा है कि रामानुजाचार्य ज- हाँ।
चोला हिंदू था, कैसे समुद्र पार करके चला गया, आपको बस बता नहीं पा रहे हो।
हाँ, हाँ। हुँ। अरे भाई चोला समुद्र पार करके गया इसका मतलब वो हिंदू नहीं था। समझे पहले? पहले आप ये समझो कि चोला किस समय में था, किस समय टेंपल बना और उस समय आपका जो कौन-सा धर्म है, जो हिंदू धर्म बोल रहे हो, आप कौन से धर्म का पालन करते हो? पहले ये तो बताओ तब तो मैं बताऊँगा ना चोला के बारे में। आपको तो यही नहीं पता है। मैंने पूछा रामानुजाचार्य कौन था?
अच्छा वो आर्य आर्य समाजी नहीं हूँ मैं। आर्य समाजी नहीं हूँ।
आएँ?
1 मिनट, आप आप आर्य समाजी नहीं हो, ठीक है, लेकिन आप जो है हिंदू में हिंदू की कितनी ब्रांच होती है? हिंदू की पहली ब्रांच कौन है?
वैश्यम वैष्णविज्म
पहली ब्रांच कौन-सी है?
वैष्णिज्म है शायद।
वैष्णविज़्म है, दूसरी ब्रांच है वैष्णविज़्म। अच्छा वैष्णो मार्ग का संस्थापक कौन था? किसने किसके समय में वैष्णो मार्ग आया था?
गुप्ता गुप्ता शायद।
नहीं, गुप्ता शायद नहीं आया था, ये आपको नहीं पता है, यही तो आपको नहीं पता है, यहीं पे तो आपकी दिक्कत है ना।
गुप्ता हिंदू नहीं था क्या?
गुप्ता अरे गुप्ता हिंदू तब होगा ना जब हिंदू शब्द उसने लिखवाया होगा खुद को या अपने कहीं पे भी उसका हिंदू शब्द मिला होगा।
गुप्ता हिंदू नहीं था क्या? तो सर नेम तो एकदम हिंदू है। अभीरा एम्पायर भी था, आप भूल गए होंगे, यादव वाला एम्पायर, अभीरा एम्पायर।
आपसे अरे! ये अ, सब सब एम्पायर थे, लेकिन आप जो है ना स- जवाब नहीं दे रहे हो कि आप कौन से हिंदू हो? उसका पहले जवाब दो फिर मैं आपको सारा चीज़ बताता हूँ एक-एक करके।
अरे मैं अरे मैं नॉर्मल हिंदू हूँ, जो आज सब होते हैं हिंदू, वो वाले हिंदू।
हुँ। नहीं, यही तो नहीं पता है ना, इसीलिए तो मैं बोल रहा हूँ आपसे। आपके घर जो पूजा पा- पाठ के लिए जिस पंडित को बुलाते हो, वो आँगन में बैठता है तो कौन-सा मंत्र पढ़ता है? ये तो बताओ पहले, फिर मैं आपको बताता हूँ ना आप कौन से हिंदू हो।
हम पंडितों को बुलाते ही नहीं।
अच्छा, कौन-सा गोत्र है आपका?
अरे गोत्र वोत्र छोड़िए ना, मैं मानता ही नहीं गोत्र सोत्र।
नहीं, नहीं, आप बता नहीं नहीं, क्यों नहीं मानोगे फिर काहे का हिंदू हो तुम? काहे का हिंदू हो बताओ? हिंदू हो अगर तो आपको बताना पड़ेगा ना आप कौन से गोत्र के हो, आपके यहाँ ब्राह्मण आता है तो कौन-सा मंत्र पढ़ता है?
नहीं बुलाता ब्राह्मण को, मुझे पसंद ही नहीं ब्राह्मण को, जातिवादी होते हैं।
अच्छा, अच्छा, अच्छा ब्राह्मण नहीं पसंद है। अच्छा जातिवादी होते हैं। अ, तो आप हिंदू नहीं हो इसका मतलब।
नहीं, हिंदू हूँ लेकिन मुझे ये ब्राह्मणवाद पसंद नहीं।
कैसे हिंदू कैसे हिंदू?
ये ब्राह्मणवाद वाला नहीं, वो साफ सुथरा रिलेशन जिसमें जातिवाद है।
आपके यहाँ अच्छा आपके मंदिर में कितने राजपूत हैं? ये बताओ आपके मंदिर में कितने राजपूत हैं?
नहीं, राजपूत को पूजा नहीं करने देते।
नहीं करने देते, बस यहीं पे आ गए ना फिर लाइन पे, कि राजपूत को पूजा नहीं करने देते, आप पंडित बुलाते नहीं, हिंदू काहे के हो फिर? आप बताओ फिर काहे के हिंदू हो? जब आपका कोई मतलब ही नहीं है। आप ये बताओ आपको संस्कृत आती है?
नहीं, बहुत कम पढ़, थोड़ा बहुत पढ़ लेता हूँ।
ब- अच्छा, अच्छा। अच्छा ये बताओ कितने राजपूत वेद पढ़ाते हैं?
नहीं, राजपूत अब वेद कहाँ पढ़ाया जाता है।
अच्छा, राजपूत वेद नहीं अ, पहले कितने पढ़ाते थे?
अरे किंग मेकर होते थे ब्राह्मण तो।
किंग मेकर होते थे, कैसे किंग मेकर हो जाएँगे? जो व्यक्ति जो है, जो जो मराठों में मराठों में जो पेशवा बन के जो जो पेशवा बन के राजा बन गया, वो किंग मेकर हो जाएगा?
अरे बताया तो यही जाता है।
किंग मेकर रहता तो वो खुद राजा बन जाता, पेशवा बन जाता।
अब अब जितने भी राजा के पीछे देखोगे सब ब्राह्मण लगाया गया है, सबको ब्राह्मण लगाया गया है।
अच्छा ये परशुराम कौन था? परशुराम कौन था?
चंद्रगुप्त में चाणक्य लगाया गया है।
पूछ रहा हूँ पर अरे तो परशुराम कौन था ये तो बताओ पहले? परशुराम कौन था?
अरे वो परशुराम वो होगा कोई ब्राह्मण, ब्राह्मण का दाता होगा कोई।
अच्छा, अच्छा उसके बारे में उस- उसके बारे में लिखा गया है कि ह- महाभारत रामायण में भी है।
वो महाभारत वाला, महाभारत वाला है।
रामायण में भी है।
अरे रामायण में कहाँ से आ गया?
अ, रामायण में ही तो है।
रामायण में
र- रुको यार, पढ़ते हो नहीं, जानते हो नहीं। ये बताओ कि रामायण में जब धनुष तोड़ता है राम स्वयंवर के समय वही पहुँचता है उसको गाली देने। ये बताओ मुझे कि जो परशुराम है वो 21 बार अ, ढिंढोरा पीटा गया है ब्राह्मण ग्रंथ में कि क्षत्रियों का विनाश कर दिया, नाश कर दिया। तो आप कौन से क्षत्रिय बने अभी घूम रहे हो? कहाँ से आप आए हो? वो तो ब्राह्मण कह रहा है कि भई हमारा परशुराम जो है 1 बार नहीं, 2 बार नहीं हाँ, मतलब कि प- अच्छा परशुराम अशोक, सम्राट अशोक की औलाद हो।
अरे हम परशुराम की औलादे नहीं परशुराम की औलाद नहीं, हम हम अशोक की औलाद है, अशोक की।
मतलब कि आप क्षत्रिय नहीं हो, ब्राह्मण वाला क्षत्रिय आप नहीं हो।
हाँ उनको नहीं नहीं, वो वो हमको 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 अशोक सम्राट से बहुत अ, लगाव है।
नहीं हो, तो हिंदू काहे हुए? सम्राट अशोक तो बौद्ध था ना? आप हिंदू कहाँ से हो गए?
अब बौद्ध था तो क्या हुआ, इतना बड़ा वॉरियर तो था ना देश का।
हाँ, तो वॉरियर था तो बौद्ध वॉरियर था ना, आप कहो ना कि बौद्ध वॉरियर था। जापान भी तो बौद्ध वॉरियर है। 1905 में अ, रूस को गुलाम बना लिया था, हैं? उसने जो है इतना छोटा-सा देश जो है 1939 में जाके अमेरिका के पर्ल हार्बर तबाह कराया था 500 से ज़्यादा अ, ग्लाइडर लेके अ, 1939 में उतना छोटा-सा देश है, वो तो वॉरियर था कि नहीं था?
लेकिन ये मैं ये बात बता दूँ कि अशोक का नाम नहीं लेता।
वो वॉरियर था ना? है तो बौद्ध ही देश वो भी। तो ये जो है आपकी ये जो कहना आप हिंदू कहाँ से हुए? ये बताओ ना पहले आप मुझे। आप हिंदू हो गए?
अरे हिंदू पैदा हुआ हूँ हिंदू घर में तो।
हुँ। तो हिंदू घर में पैदा नहीं हुए, ये कहो कि आपको लोग कहते हैं हिंदू, आप हिंदू हो नहीं। आप जिसकी संतान हो उसका इतिहास किसी ने छुपा दिया है, ये कहो ना।
अरे यहाँ पे या राजस्थान में कौन कोई हिस्ट्री की बात नहीं होती, यहाँ से राजपूतों की हिस्ट्री की बात होती है।
हुँ। हुँ।
अशोक अशोक का नाम नहीं लेता कोई।
हाँ, तो राजपूत राजपूत की हिस्ट्री अ, कहाँ पता चलती है?
अशोक की एक मूर्ति भी नहीं है, अशोक की देश में मूर्ति भी नहीं है।
10 ग्यारह 11वीं 10वीं 11वीं 10वीं 11वीं सद नहीं कौन कह रहा है मूर्ति नहीं है?
इतना बड़ा सम्राट।
कौन कह रहा है कि मूर्ति नहीं है?
कहाँ मूर्ति बड़ी अलेक्जेंडर की मूर्ति, अलेक्जेंडर की मूर्ति देखा है कैसे बनाया है उन्होंने ग्रीक में, बड़ा सा।
आपने किताब ही नहीं पढ़ी है। हाँ। अच्छा, अच्छा। सम्राट अश- सम्राट अशोक की मूर्ति आपको नहीं पता है?
शिवाजी महाराज की है मूर्ति, महाराणा प्रताप की है, अशोक की तो नहीं जानता।
अच्छा, सम्राट अशोक की मूर्ति आपको नहीं पता है?
किधर है, नहीं दिखाता है गूगल में भी।
अ, गूगल में थोड़े दिखाएगा, आप जाके देखो ना मैंने तो सम्राट अशोक पे 3-3 सीरीज़ बना रखी है। उसमें सम्राट अशोक का पूरा जो है एक टेम्पल जो है 1986 में
नहीं, मैंने आपकी वीडियो देखी, मुझे लॉजिकल लगी है, लॉजिकल लग रही है।
हाँ।
कुछ दिनों से आपकी वीडियो मैं देख रहा हूँ, इसलिए मैंने कट्टर हटा दिया।
हुँ, हुँ, हुँ।
मुझे थोड़ा हो रहा है कि ये वो जो जातिवाद है बड़ा बहुत गलत चीज़ है, क्योंकि मैं ये चीज़ देख रहा हूँ अपने सोसाइटी में भी बहुत नफरत है इस नाम के, बहुत बहुत ज़्यादा ट्रोलिंग होती है, ये बहुत ज़्यादा ट्रोलिंग होती है, इसलिए मुझे मुझे जातिवाद से नहीं, मुझे जातिवाद से प्रॉब्लम है।
हुँ। हुँ। गलत चीज़ है। हुँ, हुँ।
और बाकी मुझे कुछ क्वेश्चन है, जैसे अहीरा डायनेस्टी जो थी, यादव डायनेस्टी कैसे हो गई वो, और अ, अहीरा डायनेस्टी, अभीरा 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 A B H R I R A, Abhira dynasty एक थी, वो कैसे राजपूत बन, वो यादव कैसे लोग क्लेम करते हैं, तो यादव यदुवंशी डायनेस्टी थी।
hmm, hmm, hmm. हुँ, हुँ।
पोरस को भी यादव बताते हैं।
वो सबको बता देंगे ना, पोरस को पहले ब्राह्मण बताएँ, फिर ब्राह्मण से जो है कुछ और बताएँ, अब जो है वो भी बताना शुरू कर दिए, कुछ भी बता सकते हैं। ख़ैर देखें, आप जो है वीडियो 87 देखिएगा साइंस जर्नी पे, 90 देखिएगा, उसमें मैंने 87 में ही वीडियो 87 में मैंने दिखाया है कि सम्राट अशोक की मूर्ति बाकायदा मिली है और उस पर लिखा भी हुआ है राया अशोक। और वहीं से ये मिला था तकरीबन, ये तो ख़ैर इधर 1915 के बाद ही सम्राट अशोक का पता चला था, लिखा हुआ कि सम्राट अशोक नाम का कोई व्यक्ति था भारत में। उससे पहले इन लोगों ने उनका भी इतिहास गायब कर दिया था। और ये सा हुँ।
तो ये अबीरा डायनेस्टी के बारे में कैसे बोलते हैं? अहि, अहिर डायनेस्टी है ऐसा कुछ बोलते हैं।
वो वो भी मैं बता दूँगा वो भी बता दूँगा मैं, वो भी बता दूँगा। थोड़ा-सा मैं चर्चा कर रहा था जो चोल वंश वाली जो बात थी ना, उस पे मैं बात करना चाह रहा था जो कि थोड़ी मिस कर गई।
इसका तो आप जवाब नहीं दे पाए, चलिए कोई बात।
नहीं, जवाब नहीं दे पाया, उसी को जवाब देने के लिए आपसे बात कर रहा था मैं, आप ही भागते चले गए। मैं आपसे यही पूछ रहा था कि आप कौन से हिंदू हो? लेकिन आपको ये पता चल गया कि भई अ, मैं तो हिंदू नहीं हूँ, मैं बौद्ध ही हूँ। ये आपने स्वीकार भी कर लिया। चलिए, अब देखिए मैं आपको बताता हूँ, जो हिंदू हैं वो 3 भाग में बँटे हुए हैं। और 3 भाग में बँटे हैं, जो नॉर्थ इंडिया है उसमें ज़्यादातर लोग जो हैं वो वैष्णव हैं, शैव मार्ग अब बहुत कम है, बहुत कम है। पूरे भारत में शैव मार्ग जो है पहली ब्रांच जो 9वीं सदी में हिंदू पहली बार आया था, हिंदू नहीं आया था, शैव आया था, वो कम है, वैष्णव हैं, अशाक्त हैं जो बंगाली वगैरह होते हैं, ये होते हैं। आप जो है वैष्णव में आते हो, ठीक है ना? लेकिन सही से इतिहास पकड़ोगे तो आप भी बौद्ध ही पाए जाओगे हिस्टोरिक रूप से। अच्छा, अब चोल वंश का क्या चीज़?
अच्छा, बौद्ध में वंश नहीं चलता था क्या? वंश नहीं चलता था, जैसे शाक्य वंश चलता था, मौर्य वंश चलता था।
हाँ, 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 मौर्य वंश ही 7th सेंचुरी में नहीं वो वो जातिवाद नहीं था, थोड़ा समझें इस चीज़ को।
हाँ, तो वो जातिवाद नहीं था?
वंश जो परंपरा होती है ना, वो जातिवादी नहीं होती है। वंश परंपरा क्या होती है कि जैसे आपके यहाँ राजस्थान में 7th 8th सेंचुरी में वीडियो 108 देखिएगा। अ, चित्रगंध मौर्य नाम का शासक था। उसने अ, दुर्ग बनाए थे, किले बनाए थे और उसने 7th 8th सेंचुरी में हाँ, तो हाँ, हाँ, तो वो हाँ, शादियाँ भी करते थे, कट्टरता आई है ब्राह्मण धर्म के आने के बाद।
हाँ हाँ हाँ, पता है मुझे, ये मुझे पता है, खरीद लिया। अच्छा, ये ये शादी करते थे एक दूसरे से?
ब्राह्मण ने क्या किया, अपना गोत्र बना लिया, खुद भी अ, डिवाइड करके शादी करने लगा और दूसरों में भी खाई पैदा किया कि अगर ये आपस में शादी करेंगे तो एकजुट होके रहेंगे, जब आपस में नहीं शादी करेंगे ना तो अलग-थलग रहेंगे, तो मैं आसानी से इनका भी मंत्री बनूँगा, उसका भी मंत्री बनूँगा। जब दोनों आपस में नहीं बात करेंगे तो दोनों को आपस में मैं फीडबैक देकर दोनों को लड़वाते रहूँगा। और यही कारण था कि जो राजस्थान जो 7th सेंचुरी में मौर्यों का गढ़ था, वो पूरा बर्बाद हो गया। धीरे से फिर वहाँ पे जो है अ, राजपूत बनाए जाने लगे लोग, वहाँ पे जो लोग हैं अ, 15वीं सदी तक राजपूत की उपाधि दे दी गई। 15वीं सदी से पहले राणा सांगा ने राजपूत नहीं कहा, वो अपने को अ, राणा कह रहे हैं, प्रताप लोग कह रहे हैं, खंभा कह रहे हैं, लेकिन कोई भी अपने को राजपूत नहीं कह रहा था। 15वीं सदी के बाद किसी ने उनको हाँ, अब चोला का बताता हूँ मैं, चोला का बताता हूँ।
हाँ जी जरा चोला का बता दीजिएगा। चोला का बता दीजिए। हाँ चोला का बताइए। हाँ जी।
चोल वंश जो है, चोल, पांड्य ये सब शब्द आए हैं सम्राट अशोक के इंस्क्रिप्शन पे आए हैं और ये सब अ, जो है ना वो थे उस समय अ, इवन ईसा से 250 साल पहले। और तब जो है सम्राट अशोक ने महादेव नाम का और और भी बहुत सारे भिक्षु थे, इनको साउथ में भेजा था कि आप जो है आप जाओ वहाँ पे बौद्ध मार्ग का प्रचार प्रसार करो और इन सब लोगों ने इनको एक्सेप्ट किया था और एक्सेप्ट करने के बाद से सारे के सारे बुद्धिस्ट बन गए थे। 12वीं सदी में रामानुजाचार्य जो था वो गया था साउथ का जो चोल वंश है ना, जो चोल राजा था वो बुद्धिस्ट था। ये मैंने आपको दिखाया है। एक मेरा जो स्ट्रीम किया था मैंने साइंस जर्नी पे स्ट्रीम किया था, S J six statue of equality जो रामानुजाचार्य का जो बना है, उसमें मैंने दिखाया है कि जब जब रामानुजाचार्य उस चोल राजा के यहाँ गया तो उसने उसकी, वो बौद्ध था, तो उसने बौद्धों को बुलाकर और इसके साथ डिबेट करवाई रामानुजाचार्य से। उसके मंत्री सारे बौद्ध थे चोल, चोल वंश के। सोचो ये 12वीं सदी की घटना है। तो 12वीं सदी में साउथ में चोल वंश बुद्धिस्ट था। अच्छा, ये भी गया है, क्या नाम है इसका, हेनसोंग, सेवेंथ सेंचुरी से।
तो, तो ये हिंदू कैसे बन गए?
मैं बता रहा हूँ ना, आप सुने तो सही। जैसे आप हिंदू बन गए हैं ना, जैसे आप हिंदू बन गए हैं कि आप हिंदू हैं नहीं, आप, हाँ नहीं सुने हैं मेरी बात को, आपने धर्म, धर्म परिवर्तन आपने थोड़े किया है, आप पे तो थोप दिया गया ना कि किसी ने हिंदू कहा आपने मान लिया।
तो उस टाइम तो हिंदुइज्म आ गया था ना आपके हिसाब से?
उसी तरह से पूरे भारत के जितने लोग आज अपने को हिंदू कह रहे हैं, किसी ने धर्म परिवर्तन नहीं किया है, सब जो है अपने आप कहने लगे। आपको तो पता है कि हिंदू शब्द गाली होती है, आपको तो ये भी पता है कि हिंदू शब्द जो है वो किसी बाहरी ने हमको कहा है। भाई आपने मुस्लिम को, मुस्लिम को भी तो लोग यहाँ गाली दे रहे हैं ना, अपशब्द कह रहे हैं, वो कभी कहा है अपने को?
अच्छा अच्छा। अच्छा छोड़िए।
नहीं सुने मेरी बात को, मुस्लिम का आप गाली देते हो।
गुप्ता एम्पायर को हिंदू बता दिया लेकिन मौर्य को क्यों नहीं ब...
अरे रुकिए भाई साहब, थोड़ा शांत रहें, मैं जो पूछ रहा हूँ उसको कहें। तो जब मुस्लिम को आप गाली देते हो कुछ कह के, उसको कभी अ, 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 केटुए इस तरह की चीजें आप कहते हो, तो वो जब कहते हो क्या वो अपने को ये आइडेंटिटी पकड़ लेता है कि अब मेरा ये नाम है? आप उसको कभी मुल्ला कहने लगते हो, क्या वो कह लेता है कि अब मैं मुल्ला ही बन गया हूँ? नहीं कहता ना। आप वो अगर आपको हिंदू कहा, गाली दिया, आप क्यों एक्सेप्ट कर लिया? आपका इसका मतलब कि आपका अपना जो धर्म था उसको आप भुला दिए। क्या था आपका धर्म? और आप एक गाली को अपना आइडेंटिटी कैसे बना लिए?
तो इससे ये पता चलता है कि आप जो है आपका धर्म कुछ और था, किसी और ने आपको पकड़वा दिया गाली, आप पकड़ के बैठ गए, ये चक्कर है।
तो आप कुछ क्लियर नहीं हो क्योंकि गुप्ता एम्पायर को हिंदू बता दिया गया लेकिन मौर्य को क्यों नहीं बता?
हुँ। कौन बता दिया कौन बता दिया कौन बता दिया? बताओ तो हमें।
अभी आज आप सर्च करोगे, आप अभी सर्च करोगे आप हिंदू दिखाएगा उसमें।
हुँ। हाँ, बताओ ना, तो आप सब सबूत दिखाओ ना हमें, सबूत दिखा दो।
वो मंदिर बनवाया, पता नहीं क्या क्या बनवाया दिखाते हैं।
अच्छा, कौन बनवाया? कौन-सा मंदिर बनवाया बताओ हमें, बताओ गुप्ता ने कौन-सा मंदिर बनवा दिया बताओ?
अच्छा मैं बताता हूँ, रुक जाइए। अब द पद्मशिवानी टेंपल के बारे में जानते हैं, the world richest temple.
दिखाओ। hmm. नहीं, आप दिखाओ ना, मैं अभी दिखाऊँगा ना यहाँ पे, आप बताओ ना सही, मैं अभी खोल के दिखाऊँगा ना यहाँ पे।
The Pad the Padma Shivani temple जानते हैं, वर्ल्ड का रिचेस्ट टेंपल है।
कहाँ पे है?
World richest holy place Kerala में।
अरे, आप बताएँ ना हमें, केरला में, नाम बताइए तो ज़रा, नाम बताइए।
द अरे वर्ल्ड रिचेस्ट होली प्लेस लिखेंगे तो आ जाएगा।
इस स्पेलिंग अरे द वर्ल्ड क्या कहा आपने?
Richest holy place, the world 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 richest holy place.
richest. अच्छा, वर्ल्ड रिचेस्ट होली प्लेस। कहाँ पे केरला में?
हाँ।
अच्छा जी, अभी सर्च करके देखता हूँ। आप जो है ना आपको पता नहीं कहाँ से हिस्ट्री आप पढ़ के आते हो, गुप्ता पीरियड को आप बोल रहे हो।
दसवरथरा टेंपल, अरे गुप्ता का नहीं बता रहा हूँ, दसवरथरा टेंपल गुप्ता ने बनाया है।
हुँ। कौन-सा कौन-सा टेंपल बनवाया है?
दसवरथरा।
10 वर्थरा, फिर से अच्छा, अच्छा 1 मिनट रुक जाएँ, वो भी खोल देता हूँ मैं।
दशावरथरा।
स्पेलिंग बताएँ 10 डी ए एस। वर्थरा। दर्स वर्थरा टेंपल। हाँ जी। ये दर्शवर्थरा टेंपल। हाँ, बताइए इसमें क्या कहना चाहते हैं? किसने बनवा दिया?
ये गुप्ता एम्पायर ने बनाया था।
कब बनवा दिया?
और द पद्मश्वानी टेंपल किसका है ये भी बता दीजिएगा कि वो गुप्ता काल का है क्या, वो वर्ल्ड का सबसे रिचेस्ट होली प्लेस।
अच्छा। अच्छा, वो दोन वो हम वो हम पू पूरा चेक करेंगे ना, पूरा चेक करेंगे।
नहीं चेक कर पाओगे आप।
1 मिनट। क्या कर पाएँगे?
आप नहीं चेक कर पाओगे, आप थोड़ा आप थोड़ा फंस।
क्या? अरे आप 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 जो है ना एक थोड़ा रुकें। आप एक चीज़ तो यहाँ शेयर करते नहीं हैं, सब चीज़ तो मुझसे ही ओपन करवाते हैं। और फिर आप खुद ही तुरंत ही गाना भी गा देते हैं कि भई अ, आप नहीं कर पाओगे।
अरे साहब,
ऐसे काम नहीं चलेगा, थोड़ा संत थोड़ा थोड़ा शांत रखें।
तुरंत गूगल पे सर।
गूगल पे यही तो आपका चक्कर है ना कि आप कुछ खुद से सर्च करते नहीं हो कभी, कभी रिसर्च करके आते नहीं हो, गूगल पे सर्च करोगे आपको तो ये भी नहीं पता है कि ऑथेंटिक सोर्स क्या होता है। कहीं से भी फेसबुक, व्हाट्सएप का गप गूगल पे पढ़ लोगे, वहीं पहुँच जाओगे कि यही सबूत होता है और फिर थोड़ा-सा शांत रहे ना, जब सर्च अरे सर्च कर रहा हूँ तो थोड़ा शांत तो रहें।
अरे पूरे देशवासियों को पता है।
ये नहीं कर पाओगे, वो नहीं कर पाओगे या तो लाके आप ही दिखा देते हैं, तो फिर मैं समझ लेता कि हाँ भैया क्या च चक्कर क्या है आपका। या तो जब मुझे सर्च करवाना है हो तो थोड़ा शांति से रखें, बोले थोड़ा कम बोला करें, ठीक है ना? अच्छा जी, इस इसकी जो स्टैचू है वो भी निकालनी पड़ेगी ना आपको। आप जो है इतने सारे अर्डी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी क्लेम करते हो।
थोड़ा-सा समय भी देना पड़ेगा ना सर्च करने के लिए।
क्या सर्च कर रहे हो आप?
आप उम उम, जो बताए हो वही तो सर्च कर रहा हूँ ना।
World richest holy place.
नहीं, आपने एक दूसरा भी तो नाम बता दिया ना जब वो सर्च कर रहा था मैं तो।
हाँ, लेकिन वो वर्ल्ड रिचेस्ट जो होली प्लेस है वो किसका है?
हुँ।
वो वर्ल्ड दुनिया का सबसे अमीर टेंपल है, उसमें सोने वोने बने हैं, उसमें बहुत बहुत अमीर है, सात दरवाजे हैं उसमें, खजाने की भंडार उसमें खोला गया था लेकिन सातवां दरवाजा नहीं खुल पाया है।
अच्छा। अच्छा, अच्छा, अच्छा। अच्छा, अच्छा। ठीक है, ठीक है, अब से
The Padmaswani temple.
ठीक है, ठीक है, ठीक है जी, आपने अभी बताया ना कौन-सा कौ- कौन-सा टेंपल बता दिया गुप्ता का थोड़ा-सा मैं सर्च करके दिखा देता हूँ। सबको दिखाना पड़ेगा ना आप कहाँ-कहाँ से कौन से
आप बोल रहे हो सबको हिंदू बना दिया लेकिन मौर्य को नहीं बना पाया हिंदू, मौर्य बुद्धिस्ट बन गए।
अरे वो किसी को किसी को नहीं बना पाए हैं, हिंदू तो गुप्ता को भी नहीं बना पाए हैं, लिपि तो पढ़ ही नहीं पाए हैं।
गुप्ता का तो सब पता था।
आपको तो ये गुप्ता की गुप्ता की लिपि किसने पढ़ी थी?
देखिए,
गुप्त वंश की लिपि किसने पढ़ी थी?
डबल हिंदू चैनल गर्व करते हैं समुद्रगुप्त पे।
गु- गुप्त गुप्त वंश की अच्छा गुप्त वंश की लिपि किसने पढ़ी थी?
मुझे कहीं पता।
मैं पूछ रहा हूँ कि गुप्ता अगर हिंदू था अरे अरे रुको भाई साहब, गुप्ता अगर हिंदू था तो उसकी लिपि किसने पढ़ा?
अरे गुप्ता वर्ड कहाँ से आया आज गुप्ता?
गुप्ता तो लिखवाया था ना इंस्क्रिप्शन, वो तो लिख रहा है अपने को देवानपिय, देवानपिय लिपि पढ़ रहा बोल रहा है। आपको तो ये भी नहीं पता होगा कि समुद्रगुप्त जो है समुद्र हाँ, तो सब अ, यही तो आपको नहीं पता है कि उसने भी लिखवाया था।
अरे वो तो अशोक लिखा था।
उसने भी लिखा है कि इयम धम्म लिपि लिखवाया है और देवानपिय की उपाधि भी लिया है। आपको नहीं पता है, नहीं पता है तो इसीलिए आप ये बकर-बकर बोले जा रहे हो। ये देखो ध्यान से ये मूर्ति दिखा दी जो आपने अभी कहा। ये आपने कहा ना अ, देव अ, देव का क्या नाम देव देशवतारा टेम्पल। अब देखो तो इसमें ध्यान से ये कि, किसका ये कौन से भगवान है? बताओ हमें ज़रा। बोल रहे हो कि ये आपका जो है ये देखो तो इसको ध्यान से।
ये बुद्ध दिख रहे हैं आपको? ये बुद्ध दिख रहे हैं आपको?
नहीं, नहीं, आप बताओ ना, नहीं बु- बुद्ध नहीं दिख रहे हैं तो ये देखो ना आप, आप देख के तनी बताओ तो ये आपके कौन से भगवान हैं?
देखिए ना ऊपर, ऊपर, ऊपर तीन सर वाले ब्रह्मा जी हैं, ऊपर देखिए।
हुँ। कहाँ? हाँ, देख रहा हूँ ना ये। कहाँ 3 सर वाले ब्रह्मा जी?
हाँ, ऊपर देखिए।
हाँ, बताओ हमें।
हाँ ये ऊपर, ऊपर, ऊपर।
हाँ, ये ये ये?
नहीं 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 नहीं, ऊपर, ऊपर जस्ट ऊपर ये दो दो आदमी जो बैठे, हाँ हाँ।
हाँ, हाँ। हाँ, ये ये? अरे यही यही तो बोल रहा हूँ ना, ये बुद्ध दिख रहे हैं। ये बुद्ध दिख रहे हैं ये।
ये ब्रह्मा है।
ये ब्रह्मा नहीं है, ये यहाँ पे यहाँ पे जो है ये चीवर चीवर पहना है ये यहाँ पे बंदा चीवर पहना है और बाल इसके देखो ये कैसे है, कान देखो ना इसके कैसे है।
ये तीन सर वाले, तीन सर कैसे?
ये आपको दिख रहा है? इसके नीचे वाली ये मूर्ति देखो, इनके बाल के पकड़ने का स्टाइल देखो और हाथों के ये देखो ये ये आपको क्या दिख रहा है? ये ब- ये आपके भगवान दिख रहे हैं क्या ये?
अरे कौन से बुद्ध के तीन सर? कौन से बुद्ध के तीन?
अरे भैया कौन से बु- अच्छा कौन से बुद्ध के 3 सर होते हैं? अवलोकितेश्वर बुद्ध का नाम सुना है क्या?
गुप्ता टाइम में कितनी मूर्तियां बनी? अरे लोग के
अवलोकितेश्वर बुद्ध का नाम सुना है? मैं पूछ रहा हूँ अवलोकितेश्वर बुद्ध का नाम सुना है कभी? हैं जी? मैं पूछ रहा हूँ कि अवलोकितेश्वर बुद्ध का नाम कभी सुना है?
देखो ये साइलेंट ही हो।
हाँ जी हाँ जी हाँ जी हाँ जी सुने हैं सुने हैं।
कौन होते हैं कौन होते हैं अवलोकितेश्वर बुद्ध कौन होते हैं? बताओ तो ज़रा।
अरे वो ब्रह्मा जैसे थोड़ी ना दिखते हैं।
नहीं, मैं पूछ रहा हूँ वो कौन से कौन होते हैं?
हाँ चार पांच हाथ होते हैं लेकिन ऐसे कमल पे बैठ के तीन सर थोड़ी ना होते हैं, एकदम ब्रह्मा जैसे टू कॉपी।
अवलोकितेश्वर बुद्ध कौन होते हैं? हुँ। अच्छा, अच्छा, कैसे कैसे होते हैं?
तीन चार हाथ होता है उनका, कुछ ऐसे होते हैं, दिखा देखा हूँ आपकी स्ट्रीम पे ही देखा हूँ।
अच्छा, ती, 3-4 हाथ होता है और सर ऐसे नहीं होता है?
सर होता है लेकिन ऐसे बैठ के कमल पे ऐसे तो मैंने नहीं देखा।
अच्छा, कमल कमल पे कमल पे बैठे हुए नहीं होता है?
हाँ तो ऐसे तो ब्रह्मा जी बैठते हैं।
अच्छा, ब्रह्मा जी बैठते हैं। अच्छा ब्रह्मा ये ये ब्रह्मा हैं ये?
लग तो रहा है पूरा।
लग तो रहा है पूरा, आपको यही नहीं पता ये कौन-सी सदी का बताया आपने?
आप ऑडियंस को कन्विंस नहीं कर पाओगे।
मैं पू मैं पूछ नहीं ऑडियंस को कन्विंस नहीं ऑडियंस पूरी तरह से चालाक है ये। ये आपने छठी सदी का बताया हो ना, आप छठी सदी का टेंपल। आपको अगर कन्विंस करना है, अगर ऑडियंस को कन्विंस करना है तो आपको ये बताना पड़ेगा कि बुद्धा से पहले का है ये, क्योंकि छठी सदी दिखा दे रहे हो और ऐसी तमाम मूर्तियाँ छठी सदी से पहले की अवेलेबल है।
जी जी। बुद्ध से पहले का नहीं है गुप्ता एम्पायर बुद्ध।
अरे तो गुप्ता एम्पायर है तो यही तो बोल रहा हूँ ना, तो आपका ब्रह्मा ही कहाँ से हो जाएगा? आपको सबूत देना पड़ेगा ना कि भई जो पहले जो मूर्तियाँ बनी हैं, आपको गंधार कला नहीं पता है। गंधार कला का खोलना शुरू करूँगा तो अभी सारी पोल खुल जाएगी। आप बोल रहे हो कि कमल पे बैठा हुआ है तो ये ब वो ब्रह्मा हो गया, ये आप बता रहे हो?
पर पूरा उस ब्रह्मा जी लग रहे हैं।
हाँ, आप रुको मैं दिखाता हूँ ना, थोड़ा-सा रुक जाओ, थोड़ा ठंड रखो आप।
पूरे ब्रह्म-
अभी ये इसको आप बता रहे हो कि ये ब्रह्मा है। आपको लिखित प्रमाण अ, लिखित लिखित प्रमाण आपको पता होता है क्या होता है?
वो वर्ल्ड रिचेस्ट होली प्लेस भी देख लीजिए।
लिखित प्रमाण और जो ऑथेंटिक अरे वर्ल्ड रिचेस्ट प्लेस आप शेयर करो ना, क्यों नहीं शेयर कर रहे हो?
वर्ल्ड रिचेस्ट होली प्लेस।
करो ना शेयर।
आप गूगल पे लिख लीजिए, एक बार गूगल पे लिखिए, अच्छा यही लिखिए।
नहीं, नहीं, हम सा सारा चीज़ हम ही शेयर करें सारा चीज़ हम ही शेयर कर दें। ये थोड़ा चित्र देखो तो ये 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 क्या है ये?
मैं स्पेलिंग बता दे रहा हूँ आपको।
ये चित्र देखो तो ये?
सर आपको ये नहीं पता है तब
नहीं, आप बताओ ना ये मुझे क्या है ये? चित्र देखो थोड़ा-सा, ये बताओ ना मुझे क्या है ये?
तब पद्मश्वाणी टेंपल पूरी पूरी दुनिया जानती है।
बताओ थोड़ा-सा। अरे ये बताओ ना मुझे ये क्या है ये? ये चित्र देख के बताओ ना मुझे ये क्या है ये?
एक मिनट।
ये दिख रहा है चित्र?
नहीं ये तो बुद्ध लग रहे हैं लेकिन वो ब्रह्मा लग रहे थे इसमें।
नहीं, ये बु ये बुद्ध कैसे लग रहे हैं? बताओ ना मुझे ये कैसे बुद्ध लग रहे हैं? ये जो है क्या है ये?
क्योंकि इनका थोड़ा शक्ल शक्ल बुद्ध जैसी है।
हुँ।
शक्ल बुद्ध जैसी है।
अच्छा, सकल बुद्ध जैसी है। अच्छा जी, हाथ कितने हैं इसमें?
सर तो बहुत सारे हैं लेकिन उसके तो तीन सर ही थे ना सर, जितना ब्रह्मा जी का बता।
अरे तो 3 सर हैं तो अवलोकितेश्वर बुद्ध पढ़ोगे तब तो जानोगे कि अवलोकितेश्वर बुद्ध क्या होते हैं। ये ये देखो ये, ये क्या है ये? ये दिख रहा है क्या ये?
इसमें तो कड़े हैं।
इस पे खड़े हैं ना? किस चीज़ पे खड़े हैं?
कमल पता नहीं दिख नहीं रहा।
नहीं दिख रहा है, 1 मिनट, थोड़ा और क्लियर करके शेयर कर देता हूँ ना। हाँ।
अच्छा मैं लिंक शेयर कर देता हूँ एक मिनट।
हाँ, ये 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 देखो तो ये ये क्या चीज़ है ये? ये बताओ तो ये किस चीज़ पे बैठे हुए हैं? बताओ तो ज़रा।
हम्म।
क्या चीज़ पे बैठे हैं?
अरे इसी तो लेकिन बुद्ध लग रहे हैं इनके तीन सर कहाँ हैं?
अरे भाई इनके तीन सर नहीं है, तीन सर नहीं इससे भी ज्यादा सर दिखा दूंगा। अभी चिंता चिंता काहे ले रहे हो? मैं तो अभी पूछ रहा हूँ ना, अभी एक एक करके दिखा रहा हूँ ना, सब एक ही बार जान लोगे क्या अभी? अभी पहले देखो ना बैठे हुए पोजीशन में, ये कमल पे ये बैठे हुए हैं, दिख रहा है ये?
ये कमल के बैठे हुए हैं लेकिन
और ये क्या, ये कौन है? ये ये कौन है? अवलोकितेश्वरवा, अवलोकितेश्वर, एट्थ सेंचुरी सी, नालंदा बिहार, ये सब मिला हुआ है नालंदा में। और ये देखो, ये देखो चार हाथ दिख रहा है, चार हाथ कमल पे खड़े हुए, कमल पे खड़े हुए, ये कौन है ये?
दिख रहा है। दिख- जी मैंने शेयर कर ली है लिंक।
हाँ चलो वो भी देख लेता हूँ ना। ये देखो बैठे हुए, ये पूरा नालंदा का ये सारा स्क्रिप्चर, सारी चीजें मिल रही हैं।
खोलिए, चैट बॉक्स में खोलिए।
हाँ खोल लेता हूँ, वो भी खोल लेता हूँ। आज सारा चीज दिखाऊंगा ना मैं, इसमें क्या दिखाना है बताओ?
ये देखिए पूरी दुनिया की सबसे हो रिचेस्ट होली प्लेस है, इससे ज्यादा पैसे वाली जगह।
हम्म। कौन सी, कौन सी सदी की है? कौन सी सदी की है?
अरे देखना पड़ेगा, रुकिए। लेकिन इसमें छह दरवाजे हैं जो खोल चुके हैं, कुछ दरवाजे आज तक नहीं खोले क्योंकि श्रापित ऐसा बोला जाता है, खोल देंगे तो तबाह हो जाएगा सब।
अच्छा अच्छा। अच्छा अच्छा।
खजाना बहुत सारा मिला है इसमें, बहुत सारा खजाना मिला है, बहुत सारा बिलियन बिलियन बिलियन
हम्म हम्म। अच्छा। दिखा, हाँ, तो दिखा दिखा देता हूँ ना, वो भी दिखा देता हूँ।
सरकार को मिला है।
खुलने तो दीजिए, आपने कौन सा लिंक दिया है कि ये खुल ही नहीं रहा है?
सर तो सर्च कर लीजिए ना, ये ना ये स्पेलिंग तो आप देख लेंगे, एट्थ सेंचुरी का दिखा रहा है।
क्या चीज़ एट्थ सेंचुरी का दिखा रहा है?
The Shri Padma Shivani temple dates back to eighth century Christ era.
हाँ तो एट्थ सेंचुरी का दिखा रहा है ना, एट्थ सेंचुरी का दिखा रहा है, लेकिन खुल क्या क्या हो गया है?
दुनिया की सबसे रिचेस्ट, दुनिया की सबसे अमीर, सबसे रिचेस्ट होली प्लेस है।
हाँ हाँ। अच्छा अच्छा अच्छा।
दुनिया की सबसे, दुनिया नहीं पूरे अर्थ, पूरे अर्थ की।
अच्छा सबसे अमीर प्लेस है। हम्म। क्या है इसमें दिखाइए तो, मूर्ति दिखाइए तो इसमें कौन सी मूर्ति मिल गई है इसमें आपको?
देख ली, देख लीजिए ना सर्च करके, श्री पद्मा शिव, स्पेलिंग भी दिख दिख गई होगी चैट पर।
नहीं वो दिख रही है, लेकिन मूर्ति तो मुझे दिखाइए, कौन सी मूर्ति है आपकी इसमें?
अरे फोटो आ जाएगी, आप सर उस पे जाओगे गूगल पे।
गूगल पे, गूगल पे तो आपका यही तो चक्कर है ना कि गूगल पे आपका है नहीं कुछ भी।
ये विष्णु जी की फोटो, विष्णु, विष्णु जी की, विष्णु जी की।
अच्छा विष्णु के साइट तो आपने दिया नहीं, साइट आपने एक खोल के दिया जिसमें अ, फिर से पचास साइट खुल रहे हैं।
मोस्ट मिस्टीरियस प्लेस में भी आता है जी, मोस्ट मिस्टीरियस प्लेस में भी आता है।
एक मिनट, आप फिर से लिंक शेयर करें या थोड़ा ऑथेंटिक लिंक शेयर करें।
अच्छा रुक,
एक आप सिंक यहाँ पे शेयर किए हैं जो कुछ भी नहीं खुल रहा है, एरर बता रहा है।
अच्छा अच्छा ये लिंक, लिंक वाला ऑप्शन, लिंक वाला ऑप्शन यहीं से तो आता है ना, ये जो तीन डॉट बना हुआ है।
आ, वही- वहीं से आता है, वहीं से आता है।
ये मैं शेयर तो कर रहा हूँ लेकिन आ तो नहीं रहा है, पता नहीं क्यों।
तो यही तो चक्कर है ना। अब आपने जो शेयर किया था वो एक बार दिखा दो ना पब्लिक को। ये आप इसको दिखा के बता रहे थे कि ये जो है आपका हिंदू टेंपल है और गुप्ता ने बनवाया है।
आप
कौन व्यक्ति होगा जो इसको देख के, शांत रहें थोड़ा, कौन व्यक्ति होगा जो इसको देख के कह देगा कि ये जो है किसी हिंदू देवी देवता का वो है बना हुआ है।
सर आप डर क्यों नहीं रहे हो?
ये जो बैठने की पोजीशन है और इसके नीचे जो यहाँ पे हिरन बना हुआ है, ये जो इसके नीचे जो हिरन बना हुआ है और ये बैठने की जो पोजीशन बनी है, हाँ हाँ हाँ, ये बोधिसत्व, बोधिसत्व और अवलोकितेश्वर, थोड़ा स्टडी किया करें ध्यान से।
बुद्ध ऐसे कभी बैठे थे क्या?
बुद्ध में और बोधिसत्व में अंतर होता है। बोधिसत्व जो है कुशाना के बाद से बोधिसत्व बनने शुरू हो गए थे। बुद्ध बनते थे और बोधिसत्व बनते थे। बोधिसत्व जो होते थे उनके बैठने की पोजीशन, उनके मल्टीपल हाथ होते थे।
अच्छा अच्छा सर, सर आप,
बुद्ध के कभी मल्टीपल हाथ नहीं दिखाए गए हैं। रुके थोड़ा सा, शांति से रहें।
आप खोल नहीं रहे हो, आप डर।
अरे थोड़ा थोड़ा रुके भाई साहब, आपको तो यही नहीं पता है अवलोकितेश्वर क्या होता है। यहाँ पे जो है, हाँ, क्या क्या हो, क्या होता है बताओ तो हमें, बताओ क्या होता है अवलोकितेश्वर।
पता है सर जी, पता है, पता है सर। आपकी वीडियो में देखा था, आपने बताया था कि वो जो चार पांच हाथ होते हैं, सर होते हैं, वही होते हैं लोकेतेश्वर बुद्ध, और ये कुषाण एम्पायर वाले लोग लेके आए थे।
हम्म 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 हम्म
पता है, पता है, पूरी कोई को पता है।
हम्म हम्म। तो उससे पहले का क्यों नहीं दिखा रहे हो? उसके पहले का अपना ब्रह्मा दिखाओ ना थोड़ा मुझे। जब कुषाण लेके आए थे मल्टीपल हैंड और कहाँ साबित हो गई, कहाँ साबित हो गई, कहाँ साबित हुई?
तो ये बात तो साबित हो गई ना कि गुप्ता एम्पायर में था ही। और ये पद, ये पद्मशिवानी टेंपल खोल नहीं रहे हो।
आपकी इससे ये साबित हो रही है, आपका आपका यहाँ से ये साबित हो रहा है कि गुप्ता वंश जो है, जो एट्थ सेंचुरी में गुप्ता वंश नहीं था, आपको ये भी नहीं पता है। गुप्ता वंश एट्थ सेंचुरी में नहीं था, ये आपको नहीं पता है।
हाँ जी सर, वो अलग चीज बता रहा हूँ ना मैं, वो सर जी आप, सर जी आप खोल क्यों नहीं रहे हो, वो डर क्यों रहे हो?
क्या अलग बता रहे हो? क्या क्या बता रहे हैं, थोड़ा बताएं तो, क्या डर रहे हैं? क्या आपने शेयर किया है जो नहीं खोल रहा हूं मैं, बताएं तो जरा।
आप श्री प- पद्म पद्म भस्वाणी टेम्पल सर्च करिए ना।
नहीं, मैं मैंने सर्च करके दिखा तो दिया, वही तो आपने जो कहा था वही तो खोल के दिखा दिया है मैंने। अब इसमें क्या दिखाऊं?
अरे वो तो गुप्ता काल का है, ये ये जो सबसे रिचेस्ट वाला है ये।
हाँ, ये ये अच्छा सबसे लेटेस्ट वाला है तो शेयर करें, लिंक शेयर करें, मैं दिखाऊं थोड़ा।
अच्छा मैं स्पेलिंग लिख दे रहा हूँ ना, आप सर्च कर लीजिए द तो चैट बॉक्स पे।
अब ये सुनो, यहाँ पे जो ये मुद्रा जो है ना, ये जो दिखा रहे थे, बता रहे थे गुप्ता वंश ने बनवाया है, इस मुद्रा को कहा जाता है, ये अवलोकितेश्वर बुद्ध की मुद्रा है और इसको ललित सेन मुद्रा कहा जाता है, ठीक है ना?
अभी अभी मैं आपसे इतना इम्प्रेस हो गया था स्टार्टिंग में, अभी आप थोड़ा वो कर रहे हो मेरे को डिप्रेस, सर्च नहीं कर रहे हो।
हम्म। नहीं नहीं, आप लिंक शेयर करो, मैं आपको दिखाऊंगा। आप लिंक शेयर करो ना।
ये देखिए प्राइवेट चैट, प्राइवेट चैट पे लिख दिया हूँ, लिख दिया हूँ मैं स्पेलिंग।
हम्म। आपने यहाँ पे लिखा है अ, पद्मन स्वामी टेम्पल, ये सर्च मुझे करके देना है आपको, ये कह रहे हो आप?
आप ये सर्च करिए, वर्ल्ड की रिचेस्ट होली प्लेस है।
नहीं, मैं ये टेम्पल सर्च करके आपको दिखाता हूँ ना।
हाँ जी सर्च कर लीजिए। स्टार्टिंग में आप तो बहुत हीरो हीरो एकदम लग रहे थे, लेकिन अभी आप थोड़ा फंस रहे हो।
हम्म। अच्छा अच्छा, फ- फंस नहीं रहे, फंस आप रहे हो ना, फंस आप रहे हो। ये मैं ये
कि मैंने आज तक कभी बुद्ध को तीन सर नहीं देखा, मैंने ऐसे बगल बगल एकदम ब्रह्मा जैसे।
अच्छा, तो आप कहाँ से देखोगे, कहाँ से, कहाँ से देखोगे आप, ये बताओ कहाँ से देखोगे?
अच्छा लोकेतेश्वर बुद्ध के भी सर जो ऊपर ऊपर लगे हुए थे, ऐसे तीन बगल बगल एकदम ब्रह्मा जैसे नहीं लगे।
हाँ, नहीं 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 नहीं, आप थोड़ा गूगल में सर्च करो तो, थोड़ा सर्च करो तो कि फोर हेडेड बुद्धा, 4
आप एक भी बैठी हुई फोटो नहीं दिखा पाए।
अच्छा, अच्छा, नहीं दिखा पाया।
सब खड़ा हुआ फोटो दिखाए हो आप, और ये पद्मश्वाणी टेंपल के बारे में भी नहीं बता पाए।
अच्छा, अच्छा। अच्छा, अच्छा। अरे रुको भाई साहब, इतना काहे आप चिंता हो ले रहे हो? मैं दिखा रहा हूँ ना अभी आपको। आपको फोर हेडेड बुद्धा चाहिए ना? एक सीधे बोल देते कि फोर हेडेड बुद्धा चाहिए तो लाइन से भरा पड़ा है।
थ्री थ्री थ्री।
लो ये लो ये देख लो, लो अभी देख लो, मैं दिखा देता हूँ। इतना निराश नहीं हो कि मैं नहीं दिखा पाया, ये मत कहा करो। आपको खुद आपका भी चीज़ मुझे ही दिखाना पड़ रहा है और मेरा भी चीज़ मुझे ही दिखाना पड़ रहा है। फिर रो भी रहे हो कि दिखा नहीं रहे हो। थोड़ा शांत रखो, सब्र रखो, दिखा देता हूँ, एक-एक करके दिखा देता हूँ। ये लो, फोर फोर हेडेड बुद्धा आपकी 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 दिल्ली दिली इच्छा जो है ना ये पूरी कर देता हूँ आपकी।
ये iskcon वाले हथियार लिए।
आपको फोर हेडेड बुद्धा भी देखना है, वो भी मुझसे ही देखना है। ये लो, ये कुछ दिख रहा है क्या यहाँ पे?
हाँ, थोड़ा नीचे करिए।
ये कौन है ये थोड़ा बताओ तो मुझे?
हाँ, ये तो बुद्ध लग रहे हैं।
लग रहे हैं बुद्ध?
हाँ।
अच्छा जी, अब देख लो ये लिखा भी हुआ है।
हाँ, अब आया थोड़ा।
ये ये च हाँ, आ गया ना ये?
अब थोड़ा चलो, अब तसल्ली हुई।
हाँ।
हाँ जी, अब अब तसल्ली हुई।
तसल्ली हो रही है? ये देखो, अब सिंगल सिंगल वाला भी ये देख लो। ये सिंगल भी है, ये मल्टीपल भी हेडेड बुद्धा है। तो ये बताओ ये सारा काम आप खुद भी कर सकते हो, मुझसे यहाँ पे लाइव क्यों करवा रहे हो?
अच्छा, वो लास्ट वाला सर्च कर लीजिए, द पद्मस्वामी टेंपल।
हुँ। चलो वो भी दिखा देता हूँ मैं, वो भी दिखा
और ये जो iskcon वाले हैं ये तो कृष्ण जी को मानते हैं, अब इनको क्यों बीच में लाते हो? ये सिर्फ कृष्ण जी को मानते हैं, अलग हिंदू धर्म भी नहीं मानते अपने आप को हिंदू, और ये जातिवाद के खिलाफ हैं।
अच्छा हिंदू जा जातिवाद के ये खिलाफ नहीं है ना ये? ये वर्ण व्यवस्था ये मानते हैं ना?
है।
ये वर्ण व्यवस्था मानते हैं।
ऐसे तो पूरे दुनिया में जातिवाद फैला देंगे ये।
हाँ, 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 ये पूरे फैलाए हुए हैं। ये आपका पद्मस्वामी मंदिर टेंपल आ तो गया है।
पता चला रशिया में भी जातिवाद फॉलो हो रहा है, राजपूत बड़े घूम रहे हैं वहां पे।
हुँ। हुँ, हुँ, हुँ। अच्छा 1 मिनट, इसमें इसमें मूर्ति मूर्ति इसमें मुझे दिखाओ, इसकी कोई मूर्ति मुझे नहीं दिख रही है।
लेकिन ये तो मना करते हैं। विष्णु जी की मूर्ति है, विष्णु जी की मूर्ति है।
इसमें?
हम्म, पूरी दुनिया का सबसे अमीर वाला वो है होली प्लेस।
हुँ। कौन-सी कौन-सी सदी का है?
ये आठवीं सेंचुरी दिखा रहा है, और वन वो, वो रहस्यमय बहुत है ये बहुत। और ये कैसे दुनिया की सबसे रिचेस्ट होली प्लेस है पूरे अर्थ की, कैसे?
अच्छा। अच्छा, अच्छा, अच्छा। कौन-सी सदी में ये बना था, आपने क्या बताया इसके बारे में?
रुकिए मैं दिखाता हूँ, मैं पढ़ पढ़ के बता देता हूँ आपको। The Sri Padmaswamy temple dates back to 8th century Christ era.
hmm, hmm.
Say historian the temple built in Chera style, in the Chera style of architecture in unique to Kerala and the neighboring state.
hmm.
Construction was done keeping local weather. ये तो क्या है? और ये सबसे रिचेस्ट होली प्लेस है। आप कहीं भी लिखोगे richest holy place on earth, यही दिखाएगा।
हुँ। हुँ, ये ये चित्र ये दिख रहा है ना ये?
रिचेस्ट होली प्लेस।
और हाँ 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 जी हाँ ये टेंपल नहीं है पर ये तो अंदर का दिखा रहा है वो आप।
ये चित्र जो है, ये नागों न ये ये नागों का चित्र दिख रहा है, नाग हाँ, तो वही मैं बोल रहा हूँ ना, ये नागवंशी ये नाग की पहचान कौन होती है, किसकी होती है?
तो इसमें बहुत खजाना मिला है।
नागवंशी जो होते हैं हाँ, ये किसकी पहचान होती है? और ये नाग जो है ये क कौन-सी उसमें बने हुए हैं? ड्रैगन के आकृति में बने हुए हैं।
नाग तो हिंदू धर्म में भी बहुत बोला जाता है।
अरे ड्रैगन बना हुआ है, ड्रै ड्रैगन ये देखो ध्यान से नाग भी ड्रैगन बना हुआ है। चाइनीज़ जो होते हैं ठीक है ना? ये भारत का भी नहीं है, ये चाइनीज़ से कॉपी किया गया है। और ये देखो आकृति बनने की आकृति देखो टेंपल, टेंपल की आकृति भी देखो, ये भी चाइनीज़ स्टाइल में है।
हाँ जी हाँ यही है यही है।
जब आप जाओगे चाइना में ना इसी तरह के बौद्ध महाविहार बनते हैं। ये पूरा ये सोलह 16वीं सदी यहाँ लिख रहा है ना 16th सेंचुरी में structure addition to it made throughout uh, 16th century.
तो ये बनाया किसने है? ना eight
आप फर्जी में इसको 8वीं 8वीं सेंचुरी कर रहे थे, 16वीं सदी में ये बनाया गया है।
एट एट अरे यार तो फिर महाराजा महा- महारा- महाराजा मरथंडा वर्मा बनवाए हैं सब लिख के आ रहा है कुछ।
नहीं, पहले बहुत छोटा हुआ करता था। आज से अंग्रेज़ों के समय में यही टेंपल देखोगे ना और भी छोटा हुआ करता था। ये अभी बाद में पिछले जब आज़ादी के समय या पिछले 100 साल के अंदर में हाँ, तो उससे कोई मतलब नहीं है, वो तो आप स्वामीनारायण चले जाओ ना ब्रिटेन में, दुनिया का सबसे धनी वे अ, वो टेंपल बना हुआ है, स्वामीनारायण।
तो ये दुनिया का रिचेस्ट कैसे बन गया? इतना
आप जाओ ना ब्रिटेन में, ब्रिटेन में जाओ ना।
ना ना जी यही है यही है आप सर्च करिए गूगल पे।
हुँ।
ना वो ब्रिटेन ब्रिटेन नहीं यहीं पे है केरला पे है दुनिया का सबसे रिचेस्ट होली प्लेस।
हुँ। हुँ। नहीं, नहीं, ये आप नहीं जानते हो फिर। आप जो है क्या स मैं मुझ मैं ही क्यों सर्च करूँ?
तो आप सर्च क्यों नहीं करते हो गूगल पे आप?
आप सब चीज़ मुझसे ही क्यों करवाते हो?
आपको डाउट है ना?
नहीं 1 मिनट 1 मिनट, सब चीज़ मुझसे ही क्यों सर्च करवाते हो? कुछ खुद से भी शेयर कर दिया करो।
अरे मैं अरे मैं सर, अच्छा सर
यार देखो सुनो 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 थोड़ा-सा सुनो सुनो थोड़ा शांति से रहो। ये ये देखिए, एक कुछ कुछ लिख रहे हैं हरमीत सिंह जी, ये लिख रहे हैं being rich uh, richest proof nothing. अब ये भी बात बिल्कुल सही है कि अगर आ ये बात आप जो बार-बार रिप रिपीट कर रहे हो कि अ, बहुत ज़्यादा जो है अ, कोई चीज़ धनी है, इससे ये भी नहीं प्रूफ होता है, उससे कुछ भी प्रूफ नहीं होता है। अगर कोई बहुत धनी भी बन गया है, जैसे ब्रिटेन में अभी इन लोगों ने बना रखा है, स्वामीनारायण का मंदिर है और बहुत अ, बड़ा मंदिर है और वो है अ, धनी भी मंदिर है, उससे कुछ भी प्रूफ नहीं होता ना। उससे ये थोड़ी प्रूफ होता है कि वहाँ पे विष्णु अवतार लिए थे या बहुत पुराना हो गया या कोई चीज़ हो गया, कुछ भी नहीं प्रूफ होता उससे। खैर लेकिन इससे भी आप नहीं प्रूफ कर पाए, ये स्ट्रक्चर भी पूरा चाइनीज़ स्ट्रक्चर है।
ये शेयर कर दिया लिंक
हाँ, ये 1 मिनट। हाँ, क्या शेयर किया है आपने? बताएँ ज़रा।
लिंक लिंक शेयर किया हूँ।
अच्छा जी, उसको भी देख लेते हैं। ये विकिपीडिया का लिंक यार कितनी बार शेयर करोगे यार? ये क्या लिख रहे हो? लिस्ट ऑफ रिलीजियस साइट, क्या इसमें दिखाना है बताओ?
अरे वो लिख के आ रहा है ना दुनिया का सबसे रिचेस्ट होली प्लेस। अच्छा मैं इसलिए पूछ रहा हूँ क्योंकि ये बुद्ध का है, ये बुद्ध का है कि हिंदू धर्म का है, मुझे नहीं जान।
क्या हो गया इससे इससे क्या हो गया? इससे क्या साबित हो गया? नहीं, आप मुझे बताओ कि इससे क्या साबित हो गया?
तो ये बुद्धिस्टों ने बनवाया है कि हिंदुओं ने बनवाया है, ये बताना था मुझे।
नहीं अ, स्ट्रक्चर थोड़ा देखो ना इसका, इस टेंपल का स्ट्रक्चर देखो, आप बताओ ना मुझे इस तरह के नहीं स्ट्रक्चर कौन बनाता है?
नहीं स्ट्रक्चर से क्या लेना देना, वो तो अडॉप्ट भी किया जा सकता है।
आप बताओ ना मुझे इस तरह का स्ट्रक्चर नहीं हाँ।
वो तो अडॉप्ट भी किया जा सकता है, मुगलों ने अडॉप्ट नहीं किया।
अच्छा, अच्छा, मुगलों ने अडॉप्ट किया। ये स्ट्र ये स्ट्रक्चर कौन बनाता है?
मुगल आए वो अडॉप्ट नहीं किया फर्जी
आप मुझे बताओ ना इस तरह के स्ट्रक्चर कौन बनवाता है?
तो अडॉप्ट कर लिए होंगे सर।
अरे तो एडॉप्ट करेंगे तो उनके बाद ही तो बनाएँगे ना।
तो हिंदुओं ने बनवाया इसका
उसके बाद ही तो बनाए। नहीं, हिंदू कहाँ से बनवा देंगे? हिंदू कहाँ से बनवा देंगे? हिंदू तो था ही नहीं कोई ना। हिंदू तो आज भी इनके धर्म ग्रंथ में नहीं पाया जाता है शब्द।
अरे
ये का हिंदू कहाँ से बना देगा?
अरे जो भी धर्म मेजोरिटी फॉलो होता है आज।
हाँ। अरे तो जो मेजॉरिटी फॉलो होता अच्छा उम, साउथ साउथ में कब तक था? ये बताओ मुझे साउथ में कब तक था ये अ, बौद्ध मार्ग? बताओ तो ज़रा मुझे। साउथ में बौद्ध मार्ग कब तक था?
वो वो साउथ में अ, पता नहीं, मुझे नहीं पता, शायद चोला एम्पायर तक।
उम, नहीं पता है। हुँ, चोला एम्पायर तक, अभी चोला एम्पायर को हिंदू बता रहे थे, अब चोला एम्पायर तक 16वीं सदी तक था। चलें राजपूत आपसे आज बहुत बातें हो गई, बहुत समय भी दिया और अगले दिन थोड़ा ना आप खुद से तैयार होके आएँ। एक काम कीजिए थोड़ा पीपीटी वगैरह बना के लाया करें। आपको जितने-जितने क्लेम है ना कि जो हिंदू हैं या अ, गुप्ता को आप बोल रहे थे जिसका नहीं सबूत है, उसकी लिपि अंग्रेज़ आके पढ़ के गया है, उसको आप नहीं उम, रुकें थोड़ा-सा, रुक जाएँ।
नहीं सर जी, मेरे को सारे सब सुन लीजिए, लास्ट वर्ड मेरा वो सुन लीजिए।
हाँ, बोलें, बोलें।
मेरा अगर सारे सवाल का जवाब मिल गया ना तो मैं सच में ये ये नाम वाम सब हटा दूंगा, मैं बुद्ध की राह पे चलने लगूंगा।
हुँ, हुँ। अच्छा।
मेरे को सारे सवाल का जवाब।
अच्छा ये बात है। तो आप आते रहें आप आते रहें जो-जो सवाल है और जहाँ से आप कन्फ्यूज़ हैं, वो सारे लिंक भी लेकर आया करें, ठीक है ना?
हाँ
उसको खोल-खोल के यहाँ पे दिखाया जाएगा।
ठीक है, ठीक है।
चलें। ओह! तो साथियों काफ़ी हाँ, बातें हुई हैं और इनसे भी काफ़ी देर तक बातें हो गई। और और भी जिनके-जिनके कन्फ्यूज़न है दूर हो जाएगा। बहरहाल अ, एक अच्छी बात है कि ये लोग जितने लोग भी आते हैं, रोज़ हमा हम लोगों के लिए कुछ न कुछ पॉइंट ज़रूर दे जाते हैं, कि कौन-कौन से टेंपल पे ये लोग कन्फ्यूज़ हैं और किन-किन टेम्पल्स पे और हम लोगों को काम करने की और उसकी सत्यता सामने लाने की ज़रूरत है। तो ठीक है, हम लोग ज़रूर इस पर और भी आगे काम करेंगे। बहरहाल अ, चलते हैं, आगे बढ़ते हैं। अच्छा, यहाँ पे और कौन आए हुए हैं, ये भी हम देखते हैं। स्ट्रीम टेक आए हुए हैं। जी। जी, स्ट्रीम टेक बताएँ, क्या कहना चाहते हैं? हाँ जी, बताएँ। ये मेरे ख़्याल से ये सुन नहीं पा रहे हैं। ओके। चलें, पंकज वाघेला आए हैं, इनसे चले बातें करते हैं थोड़ी-सी।
जी सर नमस्कार।
हुँ, हुँ, हुँ। जी, बताइए।
सर मेरा कोई प्रश्न तो नहीं है, लेकिन सर मैंने एक, एक दो स्ट्रीम में देखा था कि आपने जो एक बुक बुक का नाम दिया था उसमें बताया गया है कि जो अ, बौद्ध काल की जो पाली लिपि है, बौद्ध धम्म लिपि, उसमें कुछ आठ खड़ी बताई है। बाद में उन लोगों ने ब्राह्मण ब्राह्मण धर्म में बारह खड़ी बताई है।
हम्म हम्म हम्म।
तो वो वो बुक कौन सी है? और आपने कुछ उस गौरीशंकर का नाम लिया, को ओझा करके कुछ नाम लिया था, तो वो कौन सी बुक है नाम मुझे सर बता दिए तो मैं वो बुक को शायद ऑनलाइन मिल जाए तो मैं खरीद लेना चाहता हूँ, तो पढ़ना है मुझे बुक।
हम्म हम्म हम्म। देखिए यहाँ पे जो आपने कहा ना आठ खड़ी वाली, वो बुक का नाम है सांची दानंग। सांची दानम किताब है, लेखक है मोतीलाल आलमचंद्र। इन्होंने क्या किया है, बौद्ध मार्ग पे जितने भी जो सांची स्तूप है उस पर जितने भी बौद्ध मार्ग की जो धम्म लिपि लिखी हुई है उन सबको आपको खोजना है और उसको उन्होंने लिखा है अनुवाद करके हिंदी में, इंग्लिश में और उसमें पाली पाली में भी लिखा है, अनुवाद किया है और धम्म लिपि को पूरा उन्होंने डिस्क्राइब किया। उसमें उन्होंने साफ साफ लिखा है कि धम्म लिपि में मूलतः नौ खड़ी है। वैसे तो आठ खड़ी थी, फिर नौ खड़ी हुई, फिर उन्होंने ग्यारह खड़ी बताई है कि ग्यारह खड़ी विकसित हुई और विकास क्रम चलता रहा है, गुप्ता वंश उसके बाद भी चलता रहा है। तो जब ये विकास क्रम चला है ना, तो हुआ क्या कि सातवीं आठवीं नौवीं सदी तक जो है धम्मलिपि में जब ग्यारह खड़ी हो गई तो फिर जो आ, आ, संस्कृत जो संस्कारित हो रही थी वो भी धीरे धीरे लिखी जानी पॉसिबल हो गई। तो पूरी तरह से नहीं लिखी जा सकती थी, लेकिन कुछ कुछ शब्द लिखे जा सकते थे जिसको ये लोग प्रोटो संस्कृत कहते हैं। तो इसीलिए आपने सुना होगा कभी कभी ये लोग क्या कहते हैं कि नहीं नहीं देखो ब्राह्मी लिपि में, धम्म लिपि में संस्कृत लिखी जाती थी, लेकिन वो लोग मूर्ख लोग व्यक्ति हैं, वो ये नहीं जानते हैं कि तब भी कंप्लीट नहीं लिखी जा सकती थी। ये भी तब पॉसिबल हो पाई जब नौ खड़ी से ग्यारह खड़ी बनाई गई और ये गुप्ता काल के बाद हुआ, तब भी बारह खड़ी नहीं बन पाई। तो ये चीजें हैं, ये आपको ना मिल जाएगी सांची दानंग पुस्तक में। दूसरी जो पुस्तक आप जो बोल रहे थे कि जो ओझा, वो वो किताब का नाम है द पालियोग्राफी ऑफ इंडिया, प्राचीन भारत की प्राचीन लिपिमाला, और लेखक है राय बहादुर पंडित गौरीशंकर हीराचंद्र ओझा।
जी।
इस किताब में, में बहुत सारी अच्छी बातें भी लिखी हैं, इसमें कुछ ड्रॉबैक्स भी हैं। ड्रॉबैक्स ये है कि इसमें कुछ फर्दर अपडेट की भी ज़रूरत है, कुछ चीज़ें इसमें अपडेटेड नहीं है क्योंकि ये थोड़ी पुरानी बुक है और 1918 की बुक है, 1918 की बुक है। तो इसमें कुछ चीज़ें प्राचीन काल में जितना सर्च हो पाया था उतनी ही चीज़ें हैं, नई चीज़ें अपडेट नहीं हो पाई है। हालांकि इसको संस्कार फिर से इसका नया वर्जन इन्होंने जुगनू जो है, कृष्ण जुगनू, उन्होंने किया है उन्नीस अभी ये 2018 के करीब में या 16 के करीब में। लेकिन वो चूँकि धार्मिक व्यक्ति हैं, जुगनू जो है ना श्री कृष्ण जुगनू धार्मिक व्यक्ति हैं, तो संशोधन में क्या किए हैं, अपना धार्मिक वाला जो चश्मा है उसको उतार नहीं पाए हैं। तो इस कारण से ये किताब जो है इसको बहुत ध्यान से पढ़ना पड़ेगा, थोड़ा-सा कंफ्यूज कोई हो सकता है, लेकिन फिर भी काफ़ी इन्फॉर्मेशन इसमें से मिल सकता है। जी।
सर तो इसके अलावा कोई दूसरी और कोई किताब है तो बता दीजिए सर।
नहीं, इसके अलावा और भी किताब सारी किताबें पढ़नी पड़ेगी, कोई एक किताब से आपको ना सत्य नहीं पता चल पाएगा। कोई एक किताब से सत्य नहीं पता चल पाएगा।
हम्म। तो वो
आप मैं मैं तो ये कहूँगा कि आप लोग जो है ना, जो ये नए स्कॉलर्स हैं, इनकी किताबें पढ़ें आप डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद सिंह की और जो अ, न ये राजीव अ, पटेल जी हैं, इनकी किताबें पढ़ें, मोतीलाल आलमचंद्र जी हैं, इनकी किताबें पढ़ें और भी बहुत सारे लेखक हैं जो नए रिसर्च पे काम कर रहे हैं, इन लोगों की आप ज़रूर किताबें पढ़ें। इससे आपको आइडिया लगेगा कि सच्चाई क्या है और फिर आप वेरिफ़िकेशन के लिए और भी बुक उठाएँ, आपको फिर घालमेल पता चलेगा।
हाँ।
जी।
जी जी सर, एक तो किताब मेरे पास है, इतिहास का मुआयना और बुद्ध और धम्म, दो दो किताब तो मेरे पास है। और किताब अगर कोई भाषा लिपि की लिपि की है तो शायद वो राजेंद्र प्रसाद जी की शायद होगी, मुझे मालूम नहीं, देखना पड़ेगा अभी तो।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ। ठीक है।
ठीक है सर, सर ओके।
ओके, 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 चलें। अच्छा, यहाँ पे जो है ये सुपर स्टिकर आई थी कामचंद्र अ, सहारे जी की, शुक्रिया आपका। और इसके बाद से जो है और किसी का था, एक मिनट। हम्म, योजना व्लॉग्स, ये हैं नमो बुद्धाय साइंस जर्नी सर जी, नमो बुद्धाय आपको। जी, शुक्रिया। अच्छा, इसके बाद से और भी कौन आए हुए हैं, चलें कुछ और लोगों से, एक आध लोगों से और बातें कर लेते हैं। हालाँकि समय तो हो चुका है, काफ़ी समय हो चुका है, तो ज़्यादा कॉलर्स को मैं नहीं ले पाऊँगा। जय साहू, अच्छा मोनो जॉय आए हुए हैं, चलें इनसे एक दो बातें ले लेते हैं। जी मोनो जॉय जी, बताएँ क्या कहना चाहते हैं?
जय जय भीम सर।
हाँ, जय भीम।
ज्वाइन करने के लिए थैंक यू सर। मैं अपना सवाल पूछने से पहले आपको एक बात कहना चाहूँगा कि यहाँ पे बहुत सारे जो टुन्ने आते हैं विकीपीडिया का शेयर करते हैं और कि हिंदू धर्म बहुत पुराना है।
हुँ, हुँ।
इसी विकीपीडिया में सबसे पीसफुल धर्म अ, मुस्लिम को इस्लाम को बता रखा है। तो क्या आप वो इसको भी फिर जस्टिफाई करेंगे कि इस्लाम सच में पीसफुल धर्म है?
<laughs> नहीं, एक एक्चुअल में आपने बड़ा अच्छा सवाल उठाया है कि जब भी कोई विकिपीडिया का सोर्स उठाए, तो उसको फिर वो मुस्लिम वाला कोट उठा के दिखा देना चाहिए कि भई अगर ये सही है, तो फिर ये भी सही है।
जी।
<laughs> यही बात होगी ना?
जी।
और दूसरी बात कि ये लोग हमेशा ही क्या कर रहे हैं कि गूगल का कोई भी पेज उठा के लाकर और हिंदू, हिंदू चिल्लाने लग रहे हैं।
हाँ जी सर।
सबूत इनसे माँग लीजिए तो सबूत इनको पता नहीं है। गुप्ता पीरियड का किसने लिपि पढ़ा ये नहीं पता है। अ, चित्र दिखा के बता रहे हैं कि ये ब्रह्मा का चित्र है। अरे भैया लिपि वो च अगर ब्रह्मा है तो उसकी लिपि आप लोगों को नहीं पढ़ने आती थी? अंग्रेज़ आके पढ़ के गया। हुँ।
जी।
ठीक है, जी।
हाँ, सर मेरा सवाल आज का ये है, आ, मैं अ, कोई टुन्नी चैनल मेरे को रिकमेंडेशन में आया था यूट्यूब में, तो मैं उसमें कमेंट सेक्शन पे जा रहा था, तो एक उसमें कुछ, अ, किसी का कमेंट था अ, राजा दहीर के बारे में। तो उसको पढ़ के थोड़ा मैं कंफ्यूज हो गया, क्योंकि गूगल पे जब मैंने सर्च किया तो उसके बारे में भी ऐसा लिखा हुआ था कि वो सिंध प्रांत का हिंदू राजा था और सेवन्थ सेंचुरी को बता रखा था उसको, अ, जबकि आपसे जो जानकारी हमको प्राप्त हुई है कि सातवीं सदी में जो आदि शंकराचार्य के बाद ही उसकी नींव पड़ी थी हिंदू धर्म की, तो वो हिंदू धर्म का राजा कैसे हो गया उससे पहले?
हुँ।
ये कंफ्यूजन है मेरे ख्याल से, ये झूठ लिखा हुआ है इसके बारे में, प्रोपेगेंडा।
जी, जी। जी, देखिए एक जी, जी, जी।
इसके बारे में थोड़ी जानकारी दीजिए सर।
देखिए एक्चुअल में क्या है ना कि राजा दाहिर हो या कोई भी हो, वो हिंदू था, ये बात उसको पता थी कि नहीं थी? अच्छा, जो भारत में जो धर्म ग्रंथ के धार्मिक ग्रंथ लिखे हैं, उनको ये बात पता थी कि नहीं पता थी कि 9वीं 10वीं सदी या 8वीं सदी, 7वीं सदी में कौन-सा धर्म भारत में चलता था? ये उनको बात पता थी कि नहीं पता थी? अगर पता थी, तो फिर वो लोग अपने को हिंदू बोलते तो सही। एक बार भी तो किसी ने लिखा होता कि भैया हम हिंदू थे। आज की डेट में प्राचीन काल के सब लोग हिंदू हो जा रहे हैं। आप बौद्धों की कलाकृति उठा के दिखा रहे हो, वो हिंदू हो गया। गुप्त वंश की लिपि आपको पढ़ने नहीं आती, उसके चित्र, उसकी मूर्तियाँ, उसकी सारी चीज़ें दिखा के जो बौद्ध अवलोकितेश्वर बुद्ध के उसको दिखा के आप बोल रहे हो कि ये हिंदू थे। हर चीज़ को आप हिंदू बता रहे हो। तो भैया आप एक बार ये भी तो सबूत दिखा दो कि उस समय हिंदू नाम का कोई अस्तित्व भी था। अगर हिंदू नाम होगा, वो हिंदू होंगे तो कहीं न कहीं उन लोगों को भी तो पता होगी कि वो हिंदू थे। तो ये वाली बात है कि अगर अगर हिंदू शब्द ही नहीं था तो फिर हमें ना एक्चुअल नाम खोजना पड़ेगा। ऐसे तो कोई भी कुछ कह दे कि ये हिंदू था, वो था। अब बताना पड़ेगा ना कि हिंदू था तो कौन-सा हिंदू था? वैष्णव था, शैव था या फिर शाक्त था। ये तीनों तो आई हैं 9वीं सदी के बाद, ये तीनों ब्रांच। 12वीं, 13वीं, 14वीं उससे पहले अगर वो हिंदू था तो कौन-सा हिंदू था? बताएँ फिर लोग। तो ये ना ये ये चीज़ें हाँ, ये पता लगानी ये खोजने की विषय है ना ये।
तो सर ये
ये क्लियर नहीं है कि ये इसको आसानी से ये कह देते हैं एक शब्द में हिंदू था। अरे हिंदू था तो कौन-सा हिंदू था? बताएँ ना हमें। कौन-सा हिंदू था ये?
तो सर ये तो प्रोपेगेंडा एक तरीके से क्लियरली जो मतलब हमको जबरदस्ती हिंदू बनाया जा रहा है।
हाँ, पूर
जी।
हुँ, आ, ये ये एक्चुअल में हर पुरानी चीज को हिंदू कह रहे हैं। क्यों कह रहे हैं? क्योंकि इन्हें लग रहा है कि हम तो ब्राह्मण रहेंगे, हम तो ब्राह्मण ही रहेंगे, राजपूत अपने को राजपूत ही कहेगा और बाकी के जो जाति वाले हैं वो अपने को अपनी ही जाति कहेंगे। हिंदू तो सिर्फ विदेशियों को दिखाना है, सिर्फ मुस्लिम को दिखाना है, सिर्फ ईसाई को दिखाना है, सिर्फ सिखों को दिखाना है कि हम हिंदू हैं। आप मेरी बात समझ रहे हैं? सब अपनी अपनी जाति के बने रहेंगे, हमें बस दूसरों को दिखाना है कि देखो हम हिंदू हैं।
जी बहुत सही कहा आपने।
ये बस इनका चक्कर है।
जी हाँ, थैंक यू सर, मेरा अभी आज का तो यही सवाल था। जी।
जी जी, ओके, शुक्रिया, शुक्रिया मनोज। अच्छा, अजय सानू आए हैं, इनसे एक सवाल ले लेते हैं। बताएं अजय सानू क्या कहते हैं?
नमो बुद्धाय जय भीम सर आप।
हाँ, आपकी साउंड बड़ी कम आ रही है।
नमो बुद्धाय जय भीम सर आपको।
जी जी, नमो बुद्धाय, जय भीम। बताएं बताएं।
सर मुझे किताब का लिंक चाहिए पढ़ने के लिए सर।
कौन सी किताब का चाहिए आपको लिंक?
बुद्ध बुद्ध भगवान का बाबा साहब का। ये लोग।
अच्छा जी, तो वो वो आपको प्रोवाइड करा दिया जाएगा। आप जो है ना, ये जो चैट बॉक्स है, इसमें कुछ साथियों से आप संपर्क करें, उनमें से बहुत सारे ऐसे साथी हैं, उनसे आप जुड़ें टेलीग्राम वगैरह से, व्हाट्सएप वगैरह पे देखें आप किन से जुड़ सकते हैं, कौन से आपके अच्छे फ्रेंड हैं या कौन लोग हैं, वो लोग आपको उस पर प्रोवाइड करा देंगे। ठीक है ना, बुक्स वगैरह, पीडीएफ वगैरह, फ्री पीडीएफ कुछ होगा वो प्रोवाइड करा देंगे।
ठीक।
और अगर आप सक्षम हैं तो बुक परचेज करके पढ़ेंगे ना तो आसानी से वो आपके लिए आसान होगा। टिक मार्क और करके आप आसानी से पढ़ सकते हैं।
गूगल
जी।
जैसे गूगल पे कुछ लिखो तो। हेलो।
हाँ हाँ, बोलिए बोलिए।
जैसे गूगल पे सर कुछ लिखो तो फिर आ जाएगा क्या? कुछ लिंक रहे किताब का पढ़ने वाला।
हाँ हाँ हाँ, वो बुक का नाम लिख के आगे फ्री पीडीएफ डाउनलोड ऐसे कुछ कीजिएगा ना, आपको मिल जाएगा। उसमें से किसी से आप डाउनलोड कर सकते हैं खुद भी। ठीक है, ओके,
ठीक। ओके।
चलें। अच्छा साथियों, एक चीज़ मैंने और गौर किया है कि काफ़ी लोगों को अवलोकितेश्वर बुद्ध के बारे में कन्फ्यूजन है। तो चूंकि अप्रैल सेशन ये थोड़ा व्यस्त सेशन है, क्योंकि इसमें बाबा साहब से रिलेटेड और भी बहुत सारी स्ट्रीम होनी है और सम्राट अशोक से भी रिलेटेड होनी है, इसमें ज्योतिराव फूले जी से भी रिलेटेड होनी है, तो ये सेशन थोड़ा व्यस्त रहेगा। तो अवलोकितेश्वर बुद्ध का हम लोग करते हैं, इसी अप्रैल में करेंगे, सेकेंड हाफ में। उसमें जितने भी इन लोगों के दावे हैं वो सारे दावों का मैं आप लोगों को बिल्कुल ही अकाट्य हथियार दूंगा। यहाँ हथियार का मतलब वेपन्स नहीं है, तर्क है यहाँ पे।
तो वो चीज़ है। अवलोकितेश्वर बुद्ध को खोलना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अभी आपने देखा कि ये जो बंदा आया था वो बार-बार अवलोकितेश्वर बुद्ध को दिखा दिखा के बुद्ध और ब्रह्मा बताया जा रहा था। तो उस पे जो है फर्दर एक स्ट्रीम भी मैं करूँगा ताकि, और वो स्ट्रीम होनी भी ज़रूरी है ताकि पब्लिक को भी पूरा क्लियरफाई हो सके। तो बहरहाल बहुत शुक्रिया आप लोगों का, आप लोग शुरू से जुड़े रहें, अंतिम तक जुड़े रहें, इसी तरह से आप लोग आगे भी जुड़े रहें। हम लोग आपके लिए अच्छी डिबेट्स लाएंगे और जो भी ये लोग डिबेट के लिए जो लोग ताल ठोकते हैं कि मुझसे डिबेट कर लो, इससे कर लो, उससे कर लो, वो सारी चीज़ें हम लोग करेंगे, लाइव होगी, प्रमाणों के साथ होगी, सबूतों के साथ होगी। साइंस जर्नी Rational World हमेशा से ही इस कसौटी पर खड़ा रहा, खड़ा रहा है कि वो सबूतों और तर्कों पर ही ध्यान देगा। और इसके साथ ही आज का सेशन जो है हम लोग क्लोज करते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का, और मिलते हैं हम लोग फिर थर्सडे को। शुक्रिया।